Hello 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 and good evening everyone. क्या मेरी आवाज आप सभी तक आ रही है? क्या मैं आप सभी को दिखाई और सुनाई दे रहा हूं? एक बारी फटाफट बता दीजिए। मोए मोए मोए, वाह बहुत बढ़िया। ये मोए मोए की बीमारी है ना, कोरोना से भी तेज फैल गई है, हैं? बहुत सारे नौजवान नवयुवक इससे ग्रसित हो चुके हैं। Hello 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 and good evening everyone. कैसे हैं आप लोग सभी? बढ़िया। कैसी चल रही है आपकी manzil की one shot क्लासेस? हाँ, ले टोपी, बहुत बढ़िया। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सभी बढ़िया एकदम? आवाज़ मेरी क्लियर है? एक बारी थम्स अप कर दो अगर मैं आपको क्लियरली ऑडिबल हूँ, मेरी आवाज़ एकदम क्लियर आ रही है तो। फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। बहुत सारी चीज़ें आज पढ़ने वाले हैं, मतलब आप समझ लो कि one of the most important chapter of chemistry. ऐसा मैं इनऑर्गेनिक पढ़ा रहा हूँ इस वजह से नहीं कह रहा, आप किसी भी टीचर से पूछ सकते हैं। तो चलिए, बहुत ही बढ़िया, मेरी आवाज़ क्लियर है, मैं आपको क्लियरली दिखाई दे रहा हूँ, आपके स्क्रीन पे आपको एक हीरो जैसा बंदा दिख रहा होगा। तो शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं chemical bonding और ये One Shot में हम पूरा कंप्लीट करेंगे। आज के लेक्चर में क्या-क्या पढ़ेंगे उसकी बात कर लेते हैं। वैसे अगर chemical bonding में टॉपिक्स टू बी कवर्ड की बात करें तो दो तीन स्लाइडें लग जाती, इसी के लिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले अपन पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू केमिकल बॉन्ड, क्या होता है, कैसे कैसे टाइप के बॉन्ड होते हैं। उसके बाद हम valence bond theory and VSEPR theory, ये दो थ्योरीज हैं, इनको कवर करेंगे। उसके बाद हम डाइपोल मोमेंट की बात करेंगे, फिर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की, एंड एंड में वीक फोर्सेस, हाइड्रोजन बॉन्ड और छोटे मोटे टॉपिक। इसके बीच में बहुत सारे टॉपिक्स चलते रहेंगे। आज की क्लास में हम कैसे कैसे क्या क्या पढ़ेंगे मैं वो आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम टॉपिक की थ्योरी को कवर करेंगे। थ्योरी को कवर करने के बाद फिर हम कुछ क्वेश्चंस उससे रिलेटेड और कुछ क्वेश्चन PYQs उससे रिलेटेड करेंगे। ये सारी चीजें कंप्लीट करने के बाद एंड में कुछ PYQs और हम प्रैक्टिस करेंगे और लास्ट में कुछ PYQs मैं आपको होमवर्क दे के जाऊंगा। ड्यूरेशन की बात करें तो देखो, मैं तो चाहूंगा कि ये जितनी जल्दी खत्म हो जाए उतना अच्छा, लेकिन मुझे पता है chemical bonding इतना बड़ा चैप्टर है कि जल्दी खत्म नहीं हो पाएगा, ये मुझे पता है पर्सनली। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि जितनी जल्दी से जल्दी इसको खत्म कर सकूं, कर पाऊं। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं chemical bonding के बारे में। तो याद रखना यार, इससे हर साल आपको सवाल, कम से कम दो सवाल jee mains के हर एक पेपर में देखने को मिलेंगे, at a minimum of two question in JEE mains, और एक सवाल jee advanced में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। लास्ट ईयर कौन सा सवाल आया था jee advanced में इससे रिलेटेड chemical bonding से, अगर आप चाहें तो कमेंट कर सकते हैं। मैं देखना चाहूंगा कि आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो अवेयर हैं इस चीज से कि jee advanced कैसा सवाल पूछ रहा है, कि आपने jee advanced का पेपर देखा है 2023 का। एक बारी कमेंट करके मेरे को बताओ तो कौन से टॉपिक से, इनमें से कौन से टॉपिक से सवाल पूछा था और कैसा सवाल पूछा था jee advanced ने।
मजा आ जाएगा। मतलब आप देखोगे सवाल को आपको लगेगा हाय एडवांस क्या ही कर रहा है यार। <laughs> बहुत ही बढ़िया, एमओटी से पूछा था, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एफ टू, अ, फ्लोरीन की एमओटी से बात करी थी। तो हम स्टार्ट करते हैं सर केमिकल बॉन्ड के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि केमिकल बॉन्ड क्या होता है सर। तो it is an attractive force. Chemical bond क्या है? It is an attractive force. दो तीन बातें और हाँ मैं कहना चाहूंगा, उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये इनऑर्गेनिक का पहला चैप्टर है तो आप लोगों को लगेगा कि सर तुरंत क्वेश्चन करा दो, तुरंत टॉपिक करा दो, लेकिन हम थ्योरी के साथ, हल्की थ्योरी है ना, क्रिस्प में थ्योरी और उसके साथ खूब सारे सवालों के साथ इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। तो अगर हम बात करें it is nothing but an attractive force, तो आपके मन में सवाल आएगा कि सर ये फोर्सेस कितने टाइप के होते हैं। तो अगर मैं बात करूं फोर्स कितने टाइप के होते हैं, तो forces are of two types. कैसे कैसे? एक तो होगा स्ट्रॉन्ग फोर्सेस, दूसरा होगा वीक फोर्सेस, है ना। दो एटम के बीच में लगने वाला फोर्स, दो एटम के बीच में लगने वाला फोर्स ही केमिकल बॉन्ड को जन्म देता है। ये फोर्स दो तरीके के हो सकते हैं, स्ट्रॉन्ग फोर्सेस और वीक फोर्सेस। अगर हम स्ट्रॉन्ग फोर्स की बात करें तो स्ट्रॉन्ग फोर्स को ही हम क्या कहते हैं, हम स्ट्रॉन्ग फोर्स को ही केमिकल बॉन्ड का नाम देते हैं। All the strong forces are called as chemical bond, these are called chemical bond. Weak forces की अगर मैं चर्चा करूं, वीक फोर्सेस क्या होता है सर, तो इसको हम सिंपली फोर्स का नाम देकर के छोड़ देते हैं, या फिर इसको हम सिंपली इंटरैक्शन कह देते हैं। These are forces और इंटरैक्शन। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बॉन्डिंग की बात करूं तो टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड भी आप यहां पे देख सकते हैं। आइए एक एक करके देखते हैं। स्ट्रॉन्ग फोर्सेस में कौन-कौन से फोर्स आते हैं सर? तो आप बोलेंगे आयंस के बीच में force which is called ionic bond. फिर आप देखेंगे कोवलेंट बॉन्ड, फिर हम देखेंगे इसमें मेटालिक बॉन्ड, और लास्ट में हम देखेंगे कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो चार टाइप के बॉन्ड जो हम यहां पे कवर करेंगे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। वहीं अगर हम वीक फोर्सेस की बात करें, वीक फोर्सेस जो कि बनना तो केमिकल बॉन्ड चाहते हैं बट बन नहीं पाते, उनके बारे में अगर हम बात करें तो वो दो टाइप के होते हैं। एक होता है वीक फोर्सेस इन्वॉल्विंग आयन, जिसमें आयंस इन्वॉल्व होते हैं, इन्वॉल्विंग आयंस, और दूसरे वीक फोर्सेस जो होते हैं दे, they are without ion, उसमें आयन का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। और याद रखना, आपने एक टर्म सुना होगा गैसियस स्टेट नाम के चैप्टर के अंदर या फिर chemical bonding के अंदर, जिसको हम कहते हैं van der Waals forces. All the weak forces जिसमें आयन इन्वॉल्व नहीं होते हैं, they are called van der Waals force.
तो इन सब के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट कहां से करेंगे सर, मैं आपको बता देता हूं। हम स्ट्रॉन्ग फोर्सेस यानी बॉन्ड से स्टार्ट करेंगे और एंड हम करेंगे वीक फोर्सेस पे। एंडिंग हम किस पे करेंगे सर? वीक फोर्सेस पे। क्या आप तैयार हैं? अगले पेज पे चलते हैं और शुरू करते हैं सर अपना चैप्टर। बिल्कुल बहुत ही इजी चैप्टर है, मैं आपको बता देता हूं। This is one of the most easy chapter और इससे सवाल आते ही आते हैं सर। इसके बिना जेई का कोई पेपर बना ही नहीं है, इससे बिना जेई का कोई पेपर बना ही नहीं है। चलिए आगे चलते हैं सर, अगले पेज पे चलते हैं। अब हम एक एक करके टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड देखेंगे और टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड में सबसे पहला मैं आपको कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में बता देता हूं। कोवेलेंट बॉन्ड जो कि इस चैप्टर में सबसे मेजर पार्ट होगा। हम इस चैप्टर में जो सबसे मेजर पोर्शन पढ़ने वाले हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं। What is a covalent bond? आप बोलेंगे सर हमें पता है, 10वीं क्लास में ही पढ़ रखा है। मैं भी बस थोड़ी सा आपको इनसाइट दे देता हूं, वापस से आपको चीजें समझ में आ जाए। तो कोवेलेंट बॉन्ड जो बनता है वो कैसे बनता है sir? This is formed by mutual sharing of electrons, mutual sharing of electrons between two और मोर एटम्स। दो या दो से अधिक एटम्स के बीच में अगर इलेक्ट्रॉन का म्यूचुअल शेयरिंग हो रहा है, म्यूचुअल का मतलब दोनों इलेक्ट्रॉन लेके आ रहे हैं और दोनों मिलके दोनों अपनी सहमति से बॉन्ड बना रहे हैं, तो उसको हम कहते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। जैसे इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल आप इसका ले सकते हो H2, इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो F2, इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो Cl2, इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो CO2, इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हो CH4। एक आधा एग्जाम्पल अगर आप बताना चाहें तो please you all are welcome. अगर आप कोई एग्जाम्पल बताना चाहें of a covalent bond, H2O बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, HCl बिल्कुल सही, बहुत ही बढ़िया। एक बच्चा परेशान है सर ब्रश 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 तो मैं कर लिया हूं, तूने किया कि नहीं ये बता। <laughs> NO2 बहुत ही बढ़िया, CCl4 बहुत बढ़िया, I2, HCl, O2, H2O2 बहुत ही बढ़िया। तो ये सभी के सभी कोवेलेंट बॉन्ड के एग्जांपल है, बहुत सिंपल। म्यूचुअल शेयरिंग का एग्जांपल देखना है तो मैं CO2 का एग्जांपल आपको दिखा देता हूं। जैसे देखो इसमें क्या है ना, कार्बन के वैलेंस सेल में टोटल 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो 4 इलेक्ट्रॉन को मैंने क्रॉस के थ्रू बना लिया। ऑक्सीजन के वैलेंस सेल में 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 1 2 3 4 5 6। दूसरे ऑक्सीजन के भी वैलेंस सेल में 1 2 3 4 5 6। अब बॉन्डिंग के लिए कुछ कुछ कारण है जो भी हम आगे देखेंगे, जैसे ऑक्टेट रूल वगैरह। तो ऑक्टेट रूल के हिसाब से ऑक्सीजन भी अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहेगा, कार्बन भी। तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन इसके 2 इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, ये कार्बन ये वाला ऑक्सीजन इसके ये वाले 2 इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। कार्बन बोलेगा कि भैया मेरे दो दो इलेक्ट्रॉन तुमने शेयर किए तो अब अपने भी 2 इलेक्ट्रॉन हमारे साथ शेयर करो। तो ये इस तरीके से टोटल आपका बॉन्ड बन जाएगा, जो कि 10th standard में आपने देखा होगा। 10th standard में ये सारी बातें देख रखी है कि नहीं देख रखी भाई, जल्दी जल्दी बता दो, फिर आगे बढ़ते हैं।
बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से, हाँ, इस तरीके से बॉन्ड चलता है सर। ये कोऑर्डिनेट, ये कोवेलेंट बॉन्ड का एग्जाम्पल है। कोवेलेंट बॉन्ड के बाद अब जिस टॉपिक पे हम चल रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत वेटेड टॉपिक है, इससे रिलेटेड बहुत सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे। That is ionic bond. इसमें कोई दिक्कत नहीं है किसी को, सब कुछ समझ में आ गया, एकदम क्लियर है। कोवेलेंट बॉन्ड का मतलब दो एटम दोनों इलेक्ट्रॉन लाएंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन लाके क्या करेंगे सर? हाँ, दो एटम दोनों इलेक्ट्रॉन लाएंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन लाके क्या करेंगे? नया बॉन्ड बनाएंगे। ठीक है, चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। The second type of bond is an ionic bond. Second type of bond is ionic bond. Ionic bond की अगर हम बात करें तो ये किसके बीच में बनता है सर? तो ये बनता है between a cation and anion. तो it is force of attraction that is between, या अगर इसके बारे में हमें लिखना है तो it is formed by complete transfer of electron, complete transfer of electron. इसका मतलब को, अ, कोवेलेंट बॉन्ड में दोनों अपने इलेक्ट्रॉन, सभी एटम बॉन्डेड एटम अपने इलेक्ट्रॉन अपने पास भी रख रहे थे, सामने वाले के साथ शेयर भी कर रहे थे। यहां पे क्या है सर? यहां पे इलेक्ट्रॉन का कंप्लीट ट्रांसफर होना चाहिए। अगर इलेक्ट्रॉन का कंप्लीट ट्रांसफर हो रहा है तभी हम उसको कौन सा बॉन्ड कहेंगे सर? आयोनिक बॉन्ड कहेंगे। आयोनिक बॉन्ड के बारे में और ज्यादा अच्छे से कुछ बातें करना चाहूंगा, प्लीज बी वेरी अटेंटिव, ध्यान से सुनिएगा। आयनिक बॉन्ड में जो फोर्स होता है ये काम करता है between a cation and anion, cation and anion. Sir cation कौन बनाता है सर? तो ऐसा स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन को लूज करे वो कटायन बनाता है, ऐसा स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन गेन करे वो अनायन बनाता है। अब आप, मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट जो है कुछ इलेवेंथ के भी बच्चे होंगे, because chemical bonding is a topic of eleventh also. लेकिन मैं मान के चलता हूं जो भी अपने ड्रॉपर के स्टूडेंट होंगे या ट्वेल्थ के स्टूडेंट होंगे उनको एक बात पता होगी कि अगर हमारे पास दो चार्जेस हैं, ऑपोजिट चार्जेस हैं, उनके बीच में एक फोर्स लगता है जिसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कह सकते हैं। अगर अपोजिट चार्ज है तो कूलम्ब फोर्स, जिसका फॉर्मूला होता है K Q one Q two upon R square. तो ये इनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है जिसके कारण ये बॉन्ड बना लेते हैं, जिसके कारण ये बॉन्ड बना लेते हैं। बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। इसको एक और नाम से मैंने आप लोगों को बताया होगा, कौन सा नाम से अपन इसको जानते हैं? तो अगर आप, अ, इंटरनेट पे जाके, हाँ इंटरनेट पे जाके ऐसे सर्च करोगे मिस्टर बीन वाला फोर्स है ना, तो आपको देखने को मिल जाएगा मिस्टर बीन वाला फोर्स। इसमें एक मीम बन रखी है कि न्यूटन साहब बैठे हुए एग्जामिनेशन हॉल में और अपना फोर्स दे रहे हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स एफ जी।
जो कि के या सॉरी बड़का G M one M two upon R square के बराबर है। फिर मिस्टर बीन भाई साहब न्यूटन अंकल की चीटिंग करके अपना फोर्स बना रहे हैं, कूलम्ब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या कूलम्ब फोर्सेस, है ना, इस वाले। तो इस फोर्स के कारण यहां पे बॉन्ड बनता है। क्या फोर्स है ये हमने पता कर लिया। जैसे हमने फोर्स के बारे में पता कर लिया, अब जो मैं कहने जा रहा हूं उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि सर इस फोर्स के कारण हमारा बॉन्ड बन रहा है और कंप्लीट ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जैसे आप देख लो, मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं फॉर्मेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड, है ना, मेरे पास है NaCl। NaCl की अगर हम बात करें तो ये बनता है कटायन Na अनायन Cl minus से। इसका फॉर्मेशन अगर हमें छोटे बच्चों की तरह दिखाना है, छोटे बच्चों की तरह, तो हम दिखाएंगे, देखो सोडियम एटम है जिसके वैलेंस सेल में टू कॉमा, जिसके सेल में two comma eight comma one electron था, मतलब वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन था। यहां पे हमारे पास क्लोरीन है जिसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बचपन वाला two comma eight comma seven था, तो इसके इलेक्ट्रॉन को डॉट से दिखा लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह और सात। ये वाला इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली यहां से यहां चला गया, तो ये सोडियम क्या बन गया सर, Na plus बन गया, that is two comma eight. ये क्लोरीन क्या बन गया, Cl minus बन गया सर, एक इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड हो गया, टू कॉमा एट कॉमा एट। अब इन दोनों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा that is electrostatic force, और इसके कारण ये आयनिक बॉन्ड बन गए। क्यों? क्योंकि यहां पे कंप्लीट ट्रांसफर हुआ है, क्योंकि यहां पे कंप्लीट ट्रांसफर हुआ है। बहुत सारे बच्चे इसका एग्जाम्पल भी देने लगे हैं, बहुत ही बढ़िया। इससे पहले कि आप एग्जाम्पल और बताओ मुझे, मैं आपको एक बात बता देता हूं। सॉलिड स्टेट आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, क्योंकि तब तक jee mains का तो रिवाइज सिलेबस नहीं आया होगा। याद रखना जितने भी आयनिक बॉन्ड होते हैं they all are non directional. Ionic bonds are non directional, इनमें कोई डायरेक्शन का रोल नहीं होता। नॉन डायरेक्शनल बॉन्ड का मतलब क्या है समझना, नॉन डायरेक्शनल बॉन्ड का मतलब क्या है समझना। जैसे मान लो ये मेरे पास एक छोटा सा कटायन है, इस छोटे से कटायन के सामने अनायन किसी भी डायरेक्शन से आए, एक नेगेटिव चार्ज जिसके सामने किसी भी डायरेक्शन से आए, इसको फर्क नहीं पड़ता, ये अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा, ये कूलम्बिक फोर्स लगाएगा। क्या बात समझे? बोलो हाँ ना, बताइए, बोलिए, क्या मेरी ये बात आपको समझ में आई कि ये एक कैटायन है, कैटायन पॉजिटिव, आप इसको अपने दोस्त की तरह समझ लो, आप इसको अपने उस दोस्त की तरह समझ लो जिसके सामने कहीं से भी कोई सुंदर कन्या गुजरे उसको पता लग जाता है। तो ये वैसा ही है सर, इस पर डायरेक्शन का कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे तुम ईस्ट वेस्ट कह लो, ये ऐसा नहीं है कि, है ना, वास्तुशास्त्र के हिसाब से नहीं चलता कि भैया वो साउथ डायरेक्शन है वहां नहीं जाएंगे। जैसे हमारे यूपी में ऐसा कहते हैं कि वहां दिशा सूल है, आज नहीं वहां काम करना है, सोमवार के दिन उस दिशा में नहीं जाते हैं, मंगलवार के दिन उस दिशा में नहीं जाते हैं। इसके पीछे कुछ रीजन जरूर रहा होगा, बट हाँ, तो ये ऐसा ही है सर, ये नॉन डायरेक्शनल होता है, चार्जेस के बीच में फोर्सेस लगते हैं। अब जिस बात की मैं आपसे जो पूछने वाला हूं सवाल, फटाफट मेरे को कुछ एग्जांपल्स बता दो ऑफ आयनिक बॉन्ड, फटाफट मुझे एग्जांपल्स बता दो ऑफ आयनिक बॉन्ड। चलिए तुरंत देखते हैं। हाँ, एनाइसोट्रोपिक, अरे वाह।
<clears throat> चलिए जल्दी जल्दी बताते चलिए। एग्जाम्पल सर AlCl3, AlCl3 पे भी आएंगे अभी आगे चल के कि ये आयनिक है कि नहीं। KCl बहुत बढ़िया, KCl very good. और MgO, अच्छा चलो MgO, और सोडियम सल्फेट ले लेते हैं, है ना, फिर K2SO4 ले लेते हैं, फिर बेरियम सल्फेट ले लेते हैं, एटसेट्रा। ठीक है, ये सभी के सभी क्या है सर? कटायन अनायन हो, KOH, NaOH, आप एसिड ले लो, बेसिस ले लो, है ना। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, very good very good. Copy कर लिया तो फटाफट सी के लिख दीजिए। इसके बाद हम आगे चलेंगे। आयनिक बॉन्ड से रिलेटेड बहुत सारी बातें आज हमें करनी है। पहले आयनिक बॉन्ड को अच्छे तरीके से एकदम डिकोड करेंगे, उसके बाद हम आगे चलेंगे। सर HCl क्या है? HCl जो है ऐसे तो एसिड है अगर एक्वस सॉल्यूशन में है, वैसे अगर हम HCl की बात करें it is a covalent compound. HCl एक कोवेलेंट कंपाउंड होता है। बहुत ही बढ़िया। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं अगले पेज पे फटाफट। अब हम बात करेंगे, है ना, अब हम बात करेंगे दो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट की। सबसे पहला लैटिस एंथैल्पी की। लैटिस एंथैल्पी क्या होती है? लैटिस एंथैल्पी जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे? एल ई से या डेल्टा एच एल ई से। इसकी बात कर लेते हैं। सर लैटिस का मतलब आप में से सभी लोगों को लगभग लगभग पता होगा, जिसने भी सॉलिड स्टेट पढ़ा होगा। एक वेल डिफाइंड मैनर में पार्टिकल्स का अरेंजमेंट को हम लैटिस कहते हैं। लैटिस एंथैल्पी क्या होती है सर? इसका डेफिनेशन थर्मोडायनेमिक के टर्म में दिया जा सकता है। क्या कि द एनर्जी रिलीज्ड, ये क्या होती है sir? The energy released on formation of one mole of solid lattice by its constituent gaseous ion, constituent gaseous ion. इसका मतलब क्या है, मैं रिएक्शन लिख के दिखाता हूं। लैटिस एंथैल्पी का मतलब है कि आपको क्या करना है, एक आयनिक सॉलिड का एक मोल तैयार करना है। एग्जाम्पल NaCl तैयार कर रहे हैं सर, तो NaCl तैयार करने के लिए आपको उसमें पहले कटायन और अनायन खोज लो। NaCl में कटायन क्या है? आप बोलेंगे सर इसमें कटायन वह है Na plus and anion है Cl minus. तो कटायन को आपको गैसियस स्टेट में लेना है, ठीक है सर ले लिया। अनायन को आपको गैसियस स्टेट में लेना है, ठीक है सर ले लिया। ये दोनों जब आपस में मिलेंगे, दोनों बोलेंगे आओ बॉन्ड बनाएं, और बॉन्ड बना के ये आपको बना के देंगे NaCl solid. जब ये सॉलिड बना रहे होंगे और जब इनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपको पता है बढ़ेगा, जब हम इनको पास लाएंगे तो एनर्जी रिलीज होगी। और ये जो एनर्जी रिलीज होगी, सबसे पहले ये प्रोसेस कैसा होगा, एंडोथर्मिक या एक्सोथर्मिक ये बता दो। सबसे पहले ये प्रोसेस कैसा होगा, एंडोथर्मिक या एक्सोथर्मिक ये बता दीजिए। चलिए, तो आप बोलेंगे सर एनर्जी रिलीज होगी बॉन्ड फॉर्मेशन के दौरान, तो this process is exothermic.
तभी मैंने वहां पे लिखा था एनर्जी रिलीज्ड। उसके बाद इस रिएक्शन के लिए जो डेल्टा एच होगा, that is enthalpy change for this reaction is equal to lattice enthalpy. Reaction के लिए एंथैल्पी चेंज को हम लैटिस एंथैल्पी बोलेंगे। आप में से किसी का मन किया कि नहीं सर, हम बॉन्ड बनाने के एकदम धुर विरोधी आदमी हैं, हम बॉन्ड बनाने के एकदम धुर विरोधी हैं, एकदम चीर प्रतिद्वंदी है, हम बॉन्ड बनाएंगे नहीं। तो एक और तरीका है सर, सेकंड वे भी है इसको डिफाइन करने का। सेकंड वे में क्या होता है सर, अपन बॉन्ड बनाएंगे नहीं, अपन क्या करेंगे, बॉन्ड या फिर लैटिस कह सकता हूं, बॉन्ड या फिर लैटिस कह सकता हूं, लैटिस को ब्रेक करेंगे सर। अब क्या करेंगे भाई, लैटिस को ब्रेक करेंगे। इसको कैसे करेंगे, आप बोलो सर आप एक मोल आयनिक सॉलिड ले लो, चल भाई मैंने NaCl solid ले लिया, इसको कुछ एनर्जी दे दो, ठीक है एनर्जी दे दी, एनर्जी दे के इसको तोड़ो और तोड़ के इसके कंस्टिट्यूएंट आयन में ब्रेक कर दो गैसियस फॉर्म में। इस रिएक्शन की बात करें तो आप मेरे को बता दो, इस ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगा या एंडोथर्मिक होगा, फटाफट बताइए। ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगा या एंडोथर्मिक होगा, बताइए। सर ब्रेक कब होगा, देख रहे हो शेर अभी ब्रेक मांग रहा है, फिर शेर बिना ब्रेक के ही चला जाएगा समोसा खाने। <laughs> बहुत बढ़िया, ये, ये कैसा होगा सर, ये एंडोथर्मिक होगा। इसके लिए अगर अपन डेल्टा एच की बात करें तो आप बोलोगे इसके लिए डेल्टा एच भी लैटिस एंथैल्पी कहलाएगी, लेकिन इन दोनों में फर्क क्या होगा सर, इन दोनों में डिफरेंस किसका होगा, सिर्फ only of sign, only of sign, सिर्फ साइन का डिफरेंस है सर। आप तोड़ भी सकते हो, आप बना भी सकते हो, आपकी मर्जी है, आप तोड़ो चाहे बनाओ, एनर्जी उतनी ही लगेगी, magnitude will be the same. एक टाइम पे एनर्जी रिलीज हो रहा है उतने ही अमाउंट का, एक टाइम पे आपको उतने ही अमाउंट की एनर्जी देनी पड़ेगी। क्या मेरी बात क्लियर है, बताइए, क्या मेरी बात क्लियर है यहां तक? Anybody any doubt? बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आगे चर्चा कर लेते हैं। जैसे मान लो ये तो था सर NaCl, अगर मान लो मैं आपको बनाने के लिए दूं, आप मेरे को इसका रिएक्शन लिख के बताना। अगर मान लो मैं आपको बनाने के लिए दूं Na2SO4, ये बनाना है आपको सोडियम सल्फेट, तो इसके लिए मेरे को रिएक्शन क्या करना पड़ेगा? इसके लिए लैटिस एंथैल्पी की रिएक्शन में हम कटायन क्या लेंगे बता दो फटाफट। ये तो सॉलिड बना लिया हमने, इसके फॉर्मेशन की हमें लैटिस एंथैल्पी निकालनी है। कटायन क्या लेंगे बताइए और कितना लेंगे, कटायन क्या लेंगे और कितना लेंगे। सर क्या this, uh, lecture will be sufficient for JEE mains? एक बच्चा पूछ रहा है, भाई मैं बता देता हूं jee mains दे ले या एडवांस देने के बाद इसको देख लियो, सवाल यहीं से आएगा। बताइए NaCl, NaCl plus H2SO4 नहीं, अरे वो नहीं पूछ रहा। आप बोलोगे सर यहां पे कटायन सोडियम प्लस होगा सर, और सोडियम प्लस गैसियस स्टेट में लेना है, कितने मोल इसका लेंगे? आप बोलोगे सर इसका 2 मोल लेना पड़ेगा और साथ में हमारे पास सल्फेट आयन होगा। अरे इस सल्फेट आयन का कितना मोल लेना पड़ेगा? 1 मोल लेना पड़ेगा। पता है क्यों? तब, तब जाकर के इस रिएक्शन की एंथैल्पी को लैटिस एंथैल्पी बोल सकते हैं, वरना नहीं बोल सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि सर हमें इसको 1 मोल बनाना है, इसको 1 मोल बनाने के लिए हमें सोडियम 2 मोल चाहिए और सल्फेट 1 मोल चाहिए। ये बात कितने लोगों को समझ में आ गई, जल्दी जल्दी बता दीजिए। फिर एक और एग्जांपल देके इसको आगे करेंगे, फिर आगे चलेंगे। चलिए बहुत बढ़िया। मैं लैटिस एंथैल्पी क्यों पढ़ा रहा हूं भाई, इससे सीधा सवाल आता है, सीधा, और इतने इजी इजी क्वेश्चन आते हैं, तुम देख के मुस्कुराओगे कि अरे सर ये क्या ही पूछ लिया। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे बात करते हैं। तो आपने बोला ठीक है सर ये समझ में आ गया। मैंने बोला अच्छा ये समझ में आ गया, तो एक बारी बेरियम फॉस्फेट बना के मेरे को दिखा दो। क्या बना के दिखा दो सर? मान लो मेरे को बनाना बेरियम फॉस्फेट। बेरियम फॉस्फेट का फॉर्मूला ही बहुत सारे लोग नहीं लिख पाएंगे। B A three P O four whole twice, ये मैंने सॉलिड बना लिया। भैया इसको बनाने के लिए हमें कौन कौन सा कटायन कौन कौन सा अनायन लगेगा, जल्दी जल्दी बताएंगे। कटायन अनायन कटायन अनायन कटायन अनायन, बताइए। हाँ भाई कटायन अनायन, हाँ ऑर्डर के क्वेश्चन इससे बहुत सारे आते हैं, बिल्कुल। कटायन कौन सा अनायन कौन सा। हाँ अब कुछ लोग बोल रहे हैं बेरियम लिख दो सर, अबे बेरियम नहीं, बेरियम प्लस टू होगा, ठीक है बहुत बढ़िया। उसके बाद अनायन कौन सा, आप बोलेंगे anion phosphate PO four three minus. Sir इसका कितना मोल है? अरे बाबा नीचे तीन लगा है ना, तीन लगा दो, मतलब इसके तीन मोल हमें चाहिए होंगे। कितने मोल? तीन मोल। सर इसका कितना मोल चाहिए होगा? यहाँ दो लगा है ना, तो इसका हमें दो मोल चाहिए होगा। अब इस रिएक्शन में इसका तीन मोल, इसका दो मोल लेकर के एक मोल इसका बनेगा। इस रिएक्शन में जो एंथैल्पी चेंज होगा उसको लैटिस एंथैल्पी लिखेंगे। ये बात सभी को क्लियर हो गई, फटाफट थम्स अप बना दीजिए, फिर हम फॉर्मूले पे चलते हैं। What is the formula of lattice enthalpy? The formula you will see lattice enthalpy का is equal to K Q one Q two upon R positive plus R negative. ये है लैटिस एंथैल्पी का फॉर्मूला। बेसिकली एनर्जी का फॉर्मूला है। आपको पता है एनर्जी जो है वो फोर्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा भाई, एनर्जी जो है वो फोर्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा। एफ डी आर का इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमें एनर्जी मिल जाएगी। तो एनर्जी में आर की मैग्नीट्यूड जो आर स्क्वायर था वो आर पे रह गया। अब सुनते जाना, यहाँ पे Q1 Q2 क्या है सर? यहाँ पे Q1 Q2 क्या है sir? These are charge on cation and anion, charge on cation and anion. दूसरा पॉइंट सर, यहां पे आर प्लस क्या है? R plus is radius of cation, radius of cation, और आर माइनस क्या है sir? Is radius of anion. R minus क्या है सर? Radius of anion. अब इससे रिलेटेड सवाल करते हैं, क्वेश्चन आएगा आपके सामने। अब देख लो, अगर मैं बोलूं lattice enthalpy is directly proportional to charges, दोनों का चार्ज का product, and inversely proportional to size. Question आएगा आपसे, कंपेयर लैटिस एंथैल्पी ऑफ सबसे पहला NaCl, KCl, RbCl and CsCl। सवाल है jee mains का, this question is of JEE mains. इन चारों में से कौन सा ऑप्शन, मतलब आपको ऑर्डर बताना है। आपके पास ऑप्शन क्या क्या है देख लीजिए, ऑर्डर का ऑप्शन क्या क्या है, तीन ऑप्शन रहेंगे आपके पास हर सवाल के लिए ऐसे। सबसे पहला ऑप्शन आपके पास रहेगा, ऑप्शन मैं यहां लिख देता हूं। सबसे पहला ए पे आपके पास ऑप्शन रहेगा इक्वल टू, ईटी बोला मैंने मतलब इक्वल टू। बी ऑप्शन रहेगा आपके पास L T, L T बोले तो लेस देन, और सी ऑप्शन आपके पास रहेगा जी टी, जी टी बोले तो ग्रेटर देन। इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए, कैसे करेंगे सर इसको? आप बस ए बी सी बता दो मेरे को, तुरंत कमेंट करो भाई, मेरे को सबसे कमेंट चाहिए। हाँ, इन्वॉल्वमेंट चाहिए आपका, आप इन्वॉल्व रहोगे इस सेशन के बाद आप chemical bonding का सवाल गलत नहीं कर सकते, इसकी गारंटी मैं दे देता हूं, गलती नहीं करोगे तुम कभी chemical bonding का सवाल, पहली बात। और दूसरी बात, जो समय लगेगा ना तुम्हें chemical bonding के सवाल को सॉल्व करने में, वो आज तक जितना लगता था उससे आधा होगा सर, कम से कम तो आधा होगा। इसमें ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन सी का मतलब ग्रेटर देन, ये वाला इसका करेक्ट ऑप्शन है। ऐसे सवालों के लिए नॉर्मली मैं एक कॉन्सेप्ट बताता हूं, उसको सुन लीजिए। इसको सॉल्व करने के लिए आप एक कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं, है ना। उस कॉन्सेप्ट को मैं नॉर्मली नाम देता हूं अपनी क्लासेस में ड्रीम इलेवन कॉन्सेप्ट। पूरी दुनिया ड्रीम इलेवन में पैसा लगा के बर्बाद हो रही है, हम ड्रीम इलेवन से कुछ कॉन्सेप्ट बना के कुछ सीखने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी दुनिया आपको बोल रही है कि मैं ये कर लेता हूँ, तुम ड्रीम इलेवन पे टीम बना लो। मैं आपको कहता हूँ कि दुनिया ड्रीम इलेवन पे टीम बना रही है, अपन ड्रीम इलेवन को एक कॉन्सेप्ट बना के सीख लेते हैं, बहुत जगह काम आएगा। It will help you in organic, it will help you also in physical chemistry, कहीं पे भी कंपैरिजन का सवाल होगा, it will help you always. Dream eleven का कॉन्सेप्ट क्या कहता है समझो। मान लो ड्रीम इलेवन पे आपको टीम बनानी है, आपके एक दोस्त, आप ए हो, आपका एक दोस्त बी है, है ना। ए से अंटी कर लेते हैं, बी से बंटी, अंटी और बंटी दो दोस्त हैं, ठीक है। हाँ, अगर इन्होंने टीम बनाई और टीम में इन्होंने 10 प्लेयर दोनों के, 10 प्लेयर दोनों के सेम हैं, 10 मान लो क्रिकेट की बनाई, 10 प्लेयर दोनों के एग्जैक्टली सेम हैं और इसी में इनका कैप्टन भी है, इसी में इनका वाइस कैप्टन भी है, तो मेरे को पता इन दोनों में जीतेगा कौन, कौन डिसाइड करेगा, इन दोनों में जीतेगा कौन, कौन डिसाइड करेगा। प्रमोशन बिल्कुल नहीं कर रहा भाई। जैसे मैं यहाँ पे जहाँ पे आता हूँ वहाँ पे बहुत सारे यंग, आ, बहुत सारे यंग लोग हैं जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, बहुत सारे, मतलब अलग सर ने बहुत सारे कॉलेज गोइंग स्टूडेंट को भी मौका दिया है, जो कॉलेजेस में जा रहे हैं उनको भी यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे ऐसे जो हमारा स्टूडियो वगैरह ऑपरेट करते हैं, बैक एंड की टीम जो है, उनमें से बहुत सारे लोगों को मैंने समझाया कि देख भाई तू पैसे तो डालेगा इसमें पर निकाल कभी नहीं पाएगा। तेरे को लगेगा कि सर मैंने तो दस रुपये डाले थे पचास हो गए, लेकिन वो पचास रुपये तेरे खाते में कभी नहीं आएंगे, ये इसकी सच्चाई है। तो इसमें अगर आप बात करोगे तो आप क्या बोलोगे, sir eleventh player will be the decider, eleventh player will be the decider. मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि ये कॉन्सेप्ट ड्रीम इलेवन ये कहता है बस कि सर जो अलग होगा वही ऑर्डर डिसाइड करेगा, जो अलग होगा वही गेम चेंजर होगा, वही ऑर्डर डिसाइड करेगा। यहां पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम चार्ज पे चलते हैं। सबसे पहले किस पे चलते हैं, चार्ज पे। आप बोलोगे सर चार्ज इस पे plus one minus one plus one minus one plus one minus one plus one minus one, charge अंतर है क्या? आप बोलोगे नहीं सर चार्ज का फर्क है ही नहीं, चार्ज का फर्क है ही नहीं।
अगर हम यहां पे बात करें दूसरे पॉइंट पे तो आप बोलोगे सर देखो अनायन भी सभी पे सेम है, अरे अनायन भी डिसाइडिंग फैक्टर नहीं होगा, तो बस कटायन बचा, चार्ज का अंतर है नहीं, अनायन डिसाइडिंग फैक्टर है नहीं, तो सिंपल डिसाइडिंग फैक्टर कौन होगा, साइज ऑफ कटायन। आप बोलेंगे अगर साइज ऑफ कटायन है ना, या मैं ऐसे कहूं अगर आर प्लस की वैल्यू ज्यादा है तो लैटिस एंथैल्पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और इसमें अगर आप देखेंगे डाउन द ग्रुप हम जैसे जाते जाएंगे साइज ऑफ कटायन जो है वो बढ़ता जाएगा, लैटिस एंथैल्पी कम होती जाएगी। क्या ये बात क्लियर है, बताइए हाँ या ना, बोलिए क्या ये बात क्लियर है, बताइए यस और no. Is it clear to all of you? आगे चलते हैं सर अगले पेज पे, अभी और सवाल करेंगे, तीन चार और सवाल करेंगे ऐसे ही। बस इसमें दो बातों का ध्यान रखना कि ये कॉन्सेप्ट बस यही बताता है कि जो चीज कॉमन है उस पे फोकस ना करके जो अलग है सभी में उन पे फोकस करिए और उसके बारे में चेक कर लीजिए क्या सही है क्या गलत है। और सवाल करेंगे, अभी डरना नहीं है, एक सवाल और करते, कम से कम तीन चार सवाल करके दिखाऊंगा। हाँ चलिए पहले के बाद दूसरे पे चलते हैं। दूसरे नंबर की अगर हम बात करें तो हम ले लेते हैं बीईओ, एमजीओ, फिर सीएओ। चलिए इन तीनों में बताइए किसकी लैटिस एंथैल्पी ज्यादा किसकी कम। आपके पास वही तीन ऑप्शन है, क्या क्या ऑप्शन विल रिमेन सेम। सबसे पहला आंसर ए होगा, ईटी मतलब इक्वल टू, ईटी का मतलब equal to, B LT, LT का मतलब less than, C GT, GT का मतलब ग्रेटर देन। बताइए इसमें क्या ऑर्डर होगा और कौन डिसाइडिंग फैक्टर होगा। अबे ऑर्डर तो तू किसी दिन बता देगा, डिसाइडिंग फैक्टर क्या हुआ यहां पे। आप बोलोगे सर देखो charge on cation same, anion same, anion same, अलग कौन है उसको एक बार हाईलाइट करते हैं। आप बोलोगे सर अलग यहां पे मेटल आयन है और ये आयन का चार्ज भी सेम है, तो हम साइज पे चलेंगे। तो सीधी सीधी बात है लैटिस एंथैल्पी जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी साइज ऑफ कटायन के। किसके? साइज ऑफ कटायन के। साइज ऑफ कटायन यहाँ पे क्या आ जाएगा? आप बोलोगे सर देखो बेरिलियम प्लस टू से तो बड़ा ही होता है मैग्नीशियम प्लस टू, है ना, मैग्नीशियम प्लस टू से तो बड़ा ही होता है कैल्शियम प्लस टू, ये साइज है सर। तो इसका मतलब हम यहाँ पे बोलेंगे ऑर्डर इनमें क्या हो जाएगा सर, जैसे जैसे साइज बढ़ेगा लैटिस एंथैल्पी विल डिक्रीज। तो C option is the correct option. अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखिए तीसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे मैंने किया NaF sodium fluoride, NaCl, NaBr and NaI। अब इसके बारे में बता दो मेरे भाई, इसका ऑर्डर क्या होगा। यहां पे डिफरेंस कौन है, यहां पे डिफरेंट कौन है ये बताओ, किसके ऑर्डर को हम डिसाइड करेंगे। हाँ सर जितना साइज बढ़ाएंगे कटायन का, बिल्कुल आप कटायन का साइज बढ़ाओ आप अनायन का साइज बढ़ाओ, दोनों में से अगर साइज बढ़ रहा है, अगर दोनों का साइज बढ़ रहा है तो हम डिसाइडिंग फैक्टर क्या होगा, है ना। हाँ बिल्कुल। तो आप बोलेंगे सर यहां पे अंतर किसमें है? आप बोलोगे सर सक, सकल है ना, अलग है। किसकी शकल अलग है सर? अनायन की। कटायन वहां तो सेम है सर, अनायन की शकल अलग है सर। अनायन पे चार्ज सेम है, सभी अनायन पे चार्ज सेम है। साइज पे खेलेंगे सर, यहां पे डिसाइडिंग फैक्टर क्या होगा? साइज होगा। तो हम लिख सकते हैं lattice enthalpy will be inversely proportional to size of anion. Anion के साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। सर ये अनायन सबसे बड़ा है, इसकी लैटिस एंथैल्पी सबसे कम, फिर इसकी सबसे ज्यादा। मेरी बात क्लियर है? बताइए। एक सवाल और करते हैं फिर हम आगे चलेंगे। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, N A F M G O फिर ए एल एन। चलिए इसके बारे में बताइए, इसके बारे में बताइए। यहां पे आप बोलेंगे सर यहां तो ड्रीम इलेवन काम ही नहीं कर रहा है। कहा है सर? सब, सब अलग है सर, कोई सेम जैसा दिख ही नहीं रहा। जब ड्रीम इलेवन काम नहीं कर रहा तो आराम से आप चार्ज वगैरह पे देखो। और मैं आपको जाते जाते एक आरबीआई बता दे रहा हूं, अगर आपको कभी भी चार्ज और है ना, आरबीआई क्या है सर, अगर Q1 Q2 मतलब चार्ज का मल्टीप्ली है ना, चार्ज, चार्ज का product and R plus plus R minus contradicts, ये दोनों एक दूसरे को ऑपोजिट बातें बता रहे हैं कि भाई ये होना चाहिए और ये होना चाहिए। In that case, in that case charge को प्रेफरेंस देना। किसको प्रेफरेंस देना? चार्ज को प्रेफरेंस दो, ठीक है। उस केस में हम क्या करेंगे सर, चार्ज को प्रेफरेंस देंगे, मतलब हम कुछ नहीं देखेंगे। अगर चार्ज ज्यादा है तो साइज वाइज का कोई यही नहीं है सर, सीधा चार्ज को देख के आंसर टिक कर देंगे। आप बोलोगे सर इसमें चार्ज है plus one minus one, plus two minus two, plus three minus three, इन सब का प्रोडक्ट किया तो ये बहुत ज्यादा है सर, तो इसके लिए लैटिस एंथैल्पी सबसे ज्यादा। साइज वाइज के चक्कर में पढ़ना ही नहीं है मेरे दोस्त, साइज के चक्कर में आप पढ़ना ही नहीं है, समय खराब होगा साइज के चक्कर में पढ़ोगे तो। क्या ये बात समझ में आ गई सभी को? लैटिस एंथैल्पी समझ में आ गई? जल्दी से सी के लिख दीजिए और हर्ट बना दीजिए। फिर हम आगे बढ़ते हैं। लैटिस एंथैल्पी के बाद एक और ऐसा ही कॉन्सेप्ट हाइड्रेशन एंथैल्पी का, इसको समझेंगे और हम देखेंगे factors responsible for formation of ionic bond, ionic bond के फॉर्मेशन का फैक्टर, और फिर हम थोड़ा सा फजान रूल को टच करते हुए आगे चलेंगे ऑक्टेट रूल और बाकी के टॉपिक्स पे। चलिए, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सर आरबीआई नहीं समझा। आरबीआई सिंपल ये कह रहा है कि अगर Q1 Q2 और साइज में कॉन्ट्राडिक्शन हो जाए, मतलब साइज का ऑर्डर आपको पता साइज इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, कहीं पे मान लो साइज बढ़ रहा है और चार्ज भी बढ़ रहा है, साइज भी बढ़ रहा है चार्ज भी बढ़ रहा है, साइज बोलेगा लैटिस एंथैल्पी कम करो, चार्ज बोलेगा लैटिस एंथैल्पी बढ़ा दो, तो उस केस में आप हमेशा, आप हमेशा तवज्जो जो देंगे, आप प्रेफरेंस हमेशा चार्ज को देंगे, Q1 Q2 को प्रेफरेंस देंगे सर।
कॉपी कर लिया, सी के लिखिए, अगले पेज पे चलते हैं। बहुत है बढ़िया। इसके बाद अब हम एक और फैक्टर देखने जाएंगे जिसका नाम है हाइड्रेशन एंथैल्पी। हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या होता है, कोई बता सकता है क्या मेरे को? हाइड्रेशन एंथैल्पी ग्यारहवें वाली है ना, इलेवेंथ के बच्चे, अर्जुना वाले जो अभी हैं, जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में थर्मोडायनेमिक्स जैसा भारी भरकम चैप्टर पढ़ रखा होगा, डर भय लग रहा होगा कि सर ये क्या है, उनको बताया गया होगा हाइड्रेशन एंथैल्पी के बारे में। इनऑर्गेनिक में भी आपने पढ़ा होगा सर। सर PYQ, अबे चाचा यहाँ पे ना ये जो सवाल है ना ये आपका, मैं लिख नहीं रहा हूं, इसका मतलब ऐसा थोड़ी है। This is a PYQ of 2020, ये आपका PYQ है फ्रॉम 2021। ये दोनों सवाल PYQs हैं सर। तो अपन PYQ ऐसे कर रहे हैं, बाकी करेंगे अंत में ऑप्शन के साथ भी करेंगे। हाँ बताइए। तो हम बात करते हैं हाइड्रेशन एंथैल्पी। हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या होता है सर? तो बेसिकली बात यह है, सबसे पहले हाइड्रेशन एंथैल्पी की कहानी शुरू होती पानी से। पानी एक पोलर मॉलिक्यूल है। वैसे पोलर क्या होता है वो आज पढ़ेंगे। पानी एक पोलर मॉलिक्यूल है और पोलर मॉलिक्यूल की खासियत क्या होती है? तो आप बोलोगे पोलर मॉलिक्यूल की खासियत होती है कि इस पे पोल्स डेवलप होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव। तो होता क्या है कि when the energy, इसका डेफिनेशन अगर आप देखोगे तो the energy released, energy released when one mole of an ion, one mole of an ion is dissolved in water. एक मोल आयन, चाहे वो कटायन हो चाहे वो अनायन हो, जब पानी में डिसॉल्व होगा तो उस पे जो एनर्जी निकलेगी उसको हम हाइड्रेशन एंथैल्पी कहते हैं। हाइड्रेशन का प्रोसेस कैसा होता है पहले ये समझना, आराम से एक मिनट से देखते हैं। तो हाइड्रेशन एंथैल्पी का मतलब है, जैसे मान लो मैंने पानी में, मैंने नमक को पानी में डाला, NaCl को मैंने किस में डाल दिया सर, पानी में डाल दिया। पहली बात यहां पे हम मैंने लिखा the energy released, इसका मतलब हाइड्रेशन जो प्रोसेस होता है वो हमेशा एक्सोथर्मिक होगा सर, है ना। Energy is always released in this process. अगर हमने इसको पानी में डाला तो ये टूटेगा Na plus ion में। होगा क्या सर, देखो Na plus ion gaseous state में हम मान लेते हैं कि ये अपने, देखो इस इक्वेशन को याद रखना कि जब कोई आयन अपने गैसियस स्टेट में पानी में मिलता है, गैसियस स्टेट में मिलना चाहिए, और ये बना के आपको देता है Na plus aqueous. इसको हम कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं सर, इस एंथैल्पी चेंज को, this delta H is known as, इस रिएक्शन के enthalpy change is known as lattice enthalpy. आप बोलेंगे सर एक बारी ना इसको दिखाओ कि ये कैसे हुआ। आप बोलोगे सर एक बारी दिखाओ कि ये हुआ क्या सर, एनर्जी क्यों रिलीज हुई। तो अगर मैं वाटर मॉलिक्यूल की बात करूं तो वाटर मॉलिक्यूल ऐसा बेंट शेप का होता है, ये बात तो पता है, वैसे हम देखेंगे भी आज, जिसमें से ऑक्सीजन पे क्या होगा सर, क्योंकि ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल करेगा तो इस पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, सॉरी इस पे डेल्टा नेगेटिव चार्ज होगा, हाइड्रोजन पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज होगा, तो इसी के लिए पानी को हम पोलर कहते हैं। पोल्स डेवलप हो जाते हैं, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव। बिल्कुल मैंने यहां पे गलती से एल ई लिख दिया, लैटिस एंथैल्पी नहीं, ये हाइड्रेशन एंथैल्पी है सर।
तो पानी के इन पोल को बार बार ऐसा ना बना के मैं आपको छोटे तरीके से पानी को बना के दिखा रहा हूं कि मैंने ऐसा बोल दिया कि देखो यार पानी को ना अब मैं ऐसे रिप्रेजेंट करूंगा जिसमें इस पोर्शन का मतलब है ये आपका है ऑक्सीजन एटम जिस पे डेल्टा नेगेटिव चार्ज है, और ये दोनों आपके जो है, ये दोनों आपके जो है ये हाइड्रोजन एटम है, और हाइड्रोजन एटम पे क्या है सर, इन पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज है। ऊपर टिप नीचे टेल, ऊपर टिप नीचे टेल। अब होगा क्या सुनना, इतनी फिजिक्स तो तुम सभी को पता है कि जैसे ही एक Na plus ion पानी में जाएगा तो Na plus ion को पानी का कौन सा हिस्सा इसके पीछे लग जाएगा, कौन सा हिस्सा अट्रैक्ट करना चालू करेगा। इसका नाम मैंने दिया टिप, इसका नाम मैंने दिया टेल। बताइए टिप या टेल में कौन इसके पीछे पड़ेगा सर, कौन इसके पास जाके इस पे चिपकना चाहेगा, बताइए कौन इसके पास जाके इस पे चिपकना चाहेगा, बताइए बताइए बताइए। तो आप बोलोगे सर ऑक्सीजन नेगेटिव वाला चार्ज, बहुत ही बढ़िया। तो पानी का नेगेटिव वाला हिस्सा, पानी का नेगेटिव वाला हिस्सा that is oxygen, वो बोलेगा यार मजा ही आ जाएगा, तो इस पे पानी का टिप चला जाएगा सर। तो इस तरीके से हम इसको बना देते हैं ना, टिप टिप चला पानी इसके पास। अब जब पानी इसके पास जाएगा सर तो मेरे को एक बात बता, क्या इनके बीच में थोड़ा सा इत्तू सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करेगा? हल्का फुल्का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करेगा क्या? इनके बीच में हल्का हल्का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करेगा दोस्त? बोल यार, अरे बोलो भैया, हाँ ना बोलो यार, सही बात कह रहा हूं गलत बात कह रहा हूं? अरे हल्का फुल्का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो काम करेगा ही ना यार, तभी तो गए इसके पास। और जब हल्का फुल्का कहीं पे भी अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम किया तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जहां होता है वहां एनर्जी रिलीज नहीं होती, स्टेबिलिटी बढ़ती है और एनर्जी रिलीज होती है। तो इस प्रोसेस में एनर्जी रिलीज होती है सर। पानी का घेरना, इसको पानी जब घेरता है तो एनर्जी रिलीज करवाता है सर। अब तुम सोचो, तुम अपनी कॉपी में जो इतनी आसानी से Na plus aqueous लिख देते हो, उसका मतलब ये है sir, this is Na plus aqueous. इसका मतलब Na plus aqueous का मतलब सिर्फ Na ion नहीं होता, Na plus aqueous का मतलब होता है Na plus ion को घेरा हुआ, Na plus ion को घेरा हुआ बहुत सारा पानी। क्या मेरी बात समझ में आई? बताइए। Na plus ion को घेरा हुआ बहुत सारा पानी, ऐसे ये वाटर मॉलिक्यूल है सर, और वाटर मॉलिक्यूल का एक लेयर और होगा, इसके ऊपर कई सारे लेयर होंगे और कई सारे लेयर मिलके पानी को घेरते हैं। जब पानी को घेरते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है सर। तुम ऐसा समझ लो कि, अ, एग्जाम्पल के लिए अपन ले लेते हैं कि मान लो तुम किसी शॉपिंग मॉल में हो और उस शॉपिंग मॉल में महेंद्र सिंह धोनी आ गया है ना, हाँ माही भाई। अब उस शॉपिंग मॉल में क्या होगा, सब धोनी को घेरने चले जाएंगे, सब धोनी को घेरने चले जाएंगे, है ना। धोनी के साथ क्या होगा कि लड़कों को ज़्यादा अट्रैक्शन होगा उनके प्रति, क्रिकेट प्रेमी होने के कारण ज़्यादा अट्रैक्शन होगा। अब मान लो यही कोई, अ, क्या कहते हैं उसको जिनको आप लोग हीरो बोल देते हो, एक्टर, कोई एक्टर आ गया है ना, हाँ <laughs> विक्की कौशल आ गया मान लो, तो विक्की कौशल आ गया तो भी उन पर अट्रैक्शन होगा उसी शॉपिंग मॉल में, लेकिन अब लड़के उतना ज्यादा अट्रैक्ट नहीं होंगे, जैसे मेरे जैसा आदमी बहुत ज्यादा अट्रैक्ट नहीं होगा, ये ठीक है, लेकिन लड़कियाँ बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होंगी कि अरे विक्की कौशल है ना। तो ये बात है, समझ गए। तो अट्रैक्शन है सर, जो काम करेगा, जहाँ अट्रैक्शन होगा वहाँ एनर्जी रिलीज होगी, वहाँ पे एनर्जी रिलीज होगी। अब आप बोलोगे सर पॉजिटिव चार्ज में तो दिखा दिया और नेगेटिव चार्ज आ गया तो, मैं बोलूँगा ले भाई वो भी देख ले, अगले पेज पे लेके चलता हूँ आपको, नेगेटिव चार्ज देख ले। मैंने बोला मान ले Cl minus आया, Cl minus gaseous state में आया, इसको हमने पानी के साथ रखा, पानी क्या करेगा सर, इसका घेराव करेगा, और पानी इसका जब घेराव करेगा तो उसी को हम बोल देंगे Cl minus aqueous, और इस दौरान जो एनर्जी रिलीज होगी that is hydration enthalpy. It is always an exothermic process. अब आप क्या बोलेंगे, अब आप यहाँ पे क्या बोलेंगे सर, इसको कौन घेरेगा, पानी का कौन सा हिस्सा इसको घेरेगा सर, बताइए, Cl minus को पानी का कौन सा हिस्सा घेरेगा यहाँ पे, तो आप बोलोगे सर पॉजिटिव वाला हिस्सा जो कि है पानी की पूंछ। सर पानी में पूंछ कहाँ होता है, कुछ भी। बचपन में निबंध आया था सर गाय पे, गाय पे तो लिखा था कि गाय के चार पूंछ होते हैं, एक पैर होता है, है ना। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे क्या बोलोगे, मुझे पता तुम में से बहुत सारे लोग बोलेंगे अरे सर आप तो गलत बोल रहे हो सर, गाय के चार पूंछ नहीं चार पैर होते हैं और एक पूंछ होती है। हाँ मैं जानता हूँ तुम में से बहुत सारे लोग पुलिस वाले हैं ना, जिनको पुलिस की नौकरी मिल जाए बस, ए लाल पैंट के साथ सफेद शर्ट कौन पहनता है और लाल पैंट कौन पहनता है भाई। <laughs> ठीक है, तो अगर हम इसकी बात करें तो आप बोलोगे देखो क्लोरीन के सामने पानी का नेगेटिव वाला हिस्सा नहीं पॉजिटिव वाला हिस्सा अट्रैक्ट होगा, ऐसा बना दिया, ऐसा बना दिया मतलब ये हाइड्रोजन है सर, ये इस पे अब क्या करेंगे सर, अट्रैक्शन लगाएँगे, ये इस पे क्या करेंगे सर, अट्रैक्शन लगाएँगे। और जब ये इस पे अट्रैक्शन लगा रहे होंगे, जब ये इस पे अट्रैक्शन लगा रहे होंगे तो क्या होगा सर, फिर एनर्जी रिलीज होगी, और इसी एनर्जी को हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे जो एनर्जी रिलीज एनर्जी होगी उसको हम कह देंगे हाइड्रेशन एंथैल्पी। बात समझ में आई, एनर्जी क्यों रिलीज होता है ये बात समझ में आई, बताइए क्या मेरी बात आपको क्लियर है? एकदम क्लियर है तो फटाफट लिख दीजिए क्लियर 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 क्लियर, या स्प्राइट लिख दीजिए। स्प्राइट वालों मेरे को पैसे दे जाना, बहुत एडवर्टीजमेंट करूँगा आज। स्प्राइट मतलब क्लियर है, है ना? क्या मेरी बात एकदम क्रिस्टल क्लियर? चलिए बहुत ही बढ़िया। तो इन दोनों के दौरान एनर्जी रिलीज होती है, तो इसका मतलब आप एक पॉइंट आरबीआई में लिख सकते हैं, हैशटैग आरबीआई। सबसे पहला पॉइंट कि hydration is always an exothermic process. Hydration is an exothermic process.
दूसरा पॉइंट सर, सभी आयन पे एक जैसा हाइड्रेशन लगे ये तो कोई जरूरी नहीं है ना। सभी आयन पे एक जैसा हाइड्रोजन मतलब एक जैसा हाइड्रेशन एनर्जी लगे या सभी आयन पे एक जैसा अट्रैक्शन लगे कोई जरूरी नहीं है। बहुत सारे क्रिकेटर आएंगे, सबके लिए अट्रैक्शन अलग अलग होगा। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे सर, आप यहाँ पे जैसे एक अपने जीजी भाई साहब हैं जिनको पता नहीं मार उर करने में कितना मजा आता है, कि जहां जाए वहीं मार कर ले भाई। तुम्हारे दोस्त यार में स्कूल में ऐसा लड़का उड़का नहीं होता जो अरे भाई भाई को तू बोल दिया है, है ना। <laughs> चलिए, तो अगर हम इसकी बात करें, hydration is an exothermic process. दूसरा पॉइंट है हाइड्रेशन एंथैल्पी का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है सर, आप बोलेंगे ये है K Q one Q two upon R, बस आर सर, क्योंकि हाइड्रेशन हम एक आयन का किसी एक पर्टिकुलर आयन का चेक करते हैं, हाइड्रेशन हम किसी एक पर्टिकुलर आयन का चेक करते हैं तो सिर्फ उसका रेडियस है ना। यहाँ पे, अ, एक चीज और गलत है, यहाँ पे Q1 के साथ Q2 भी नहीं होगा क्योंकि हमारे पास एक ही आयन है और उसी का रेडियस है। तो आप बोलोगे जहां पे Q1 क्या है sir, Q1 is charge of ion, charge of ion and R is radius of ion, radius of ion. फटाफट इसका भी ऑर्डर देख लें, इसके बाद आगे चले क्या बताइए, ऑर्डर देख के आगे चले। ऑर्डर, ऑर्डर बताओगे क्या है ऑर्डर? <coughs> सर आरबीआई का मीनिंग क्या है? आरबीआई का मीनिंग है छोटे छोटे फॉर्मूले। आरबीआई का मतलब है रामबाण इलाज, जो आपके यकीन के लॉन्च के पहले पीपीटी पे भी यूज हुआ था कि भैया ये जेई का रामबाण इलाज है, है ना। हाँ, आरबीआई का मतलब है रामबाण इलाज। इलेक्ट्रिक फील्ड, वाह इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हाँ चलिए ऑर्डर बताइए फटाफट। अ, आपको क्या करना है, क्वेश्चन है find order of H E for, option वही रहेंगे sir, A E T, E T बोले तो equal to, is equal to, B L T, L T बोले तो लेस देन, लल्लन टॉप नहीं, C G T, G T बोले तो ग्रेटर देन, गुजरात टाइटंस नहीं। वाह, सबसे पहला ऑप्शन है आपके पास एन ए प्लस, फिर के प्लस, फिर आर बी प्लस, फिर सी एस प्लस। बताइए पानी इसमें से सबसे ज्यादा welcome किसको करेगा? पानी इसमें से सबसे ज्यादा welcome किसको करेगा बताइए?
बहुत ही बढ़िया। पानी इसमें सबसे ज्यादा वेलकम किसको करेगा? आप बोलोगे सर सबसे ज्यादा वेलकम उसको करेगा जिसका चार्ज ज्यादा हो, साइज कम। प्रेफरेबल ऑप्शन क्या है? चार्ज ज्यादा और साइज कम। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसमें ऑर्डर क्या हो जाएगा सर, आप बोलोगे Na प्लस और K प्लस में साइज की अगर हम बात, चार्ज तो सभी पे सेम है सर, वही ड्रीम इलेवन कॉन्सेप्ट, वही ड्रीम इलेवन कॉन्सेप्ट, चार्ज तो सभी पे सेम है। बहुत बढ़िया, आप लोगों का आंसर भी आने लगा है। तो आप बोलेंगे सर नीचे जाते जाएँगे साइज बड़ा होता जाएगा, साइज बड़ा होगा तो हाइड्रेशन एंथैल्पी कम होती जाएगी, तो करेक्ट ऑर्डर इसका जे वाला हो जाएगा। क्या मेरी बात सही है बताइए? साइज छोटा, बहुत बढ़िया। उसके बाद second number F minus O two minus N three minus, बताइए बताइए इसमें क्या ऑर्डर होगा? F minus O two minus N three minus G T A, बहुत बढ़िया। चलिए बी हो जाएगा इसमें। इसमें हम क्या बोलेंगे कि भैया अभी आपको सिखाया था कि ऐसे केसेस में आप बस इतना याद रखना, चार्ज डोमिनेटिंग फैक्टर होगा। सर चार्ज ज्यादा, पानी खुश हो जाएगा, गदगद हो जाएगा पानी, बोलेगा अरे भैया इतना चार्ज लेके आए हैं, बाकी सबको भी छोड़ो, इन पे फोकस करो। क्लियर है? क्लियर है तो फटाफट सी के लिख दीजिए, फिर अगले पेज पे चलते हैं। अब हम बात करेंगे factors affecting ionic bond formation या factors helpful for ionic bond formation. क्या क्या फैक्टर फेवरेबल कंडीशन की हम बात करेंगे, है ना। आयनिक बॉन्ड के फॉर्मेशन में क्या क्या फेवरेबल कंडीशन होता है। स्प्राइट, बहुत बढ़िया। चलिए <laughs> सर आप भी स्प्राइट पी रहे हो? नहीं भाई मैं गर्म पानी पी रहा हूं। तो favourable condition for ionic bond formation, favourable condition for ionic bond formation. सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यह है कि मान लो तुम मार्केट में, मान लो तुम मार्केट में सब्जी खरीदने गए हो, है ना, या कुछ शॉपिंग वॉपिंग करने गए हो, तो तुम्हारे पास मैं दो ऑप्शन देता हूं। एक ऑप्शन है ज्यादा पैसा कम शॉपिंग, ज्यादा पैसा कम शॉपिंग, लड़कियाँ खुश हो जाएँगी कि सर शॉपिंग में तो मजा ही अलग है। और दूसरा ऑप्शन है कम पैसा ज्यादा शॉपिंग। बताइए भाई आपका प्रेफर पिक कौन सा होगा, आप कौन सा ऑप्शन प्रेफर करेंगे?
पैसा कम लगे सर, सामान ज़्यादा मिल जाए तो उसका मज़ा ही अलग है, है ना। हाँ, तुम तो आधा किलो आलू लेने के बाद भी फ्री का धनिया और मिर्चा मांगते हो, है ना, कि आधा किलो आलू लेंगे लेकिन धनिया लेंगे फ्री का। एक दो किलो में तो समझ आता है, बोलने में मतलब ऐसे बेइज्जती फील नहीं होती, आधे किलो में तो बेइज्जती फील होती है भाई। तुम तो वो वाले हो कि आधा किलो आलू लेंगे लेकिन फिर भी भैया फ्री का धनिया दे दो, है ना। तो अपन यही वाले ऑप्शन पे खेलेंगे, यहाँ पे भी यही वाला ऑप्शन पे खेलना है। यहाँ पे ये वाले ऑप्शन का मतलब क्या है सर, सुनिए और समझिए। सर हमारी जेब से कम एनर्जी लगनी चाहिए और मिलने वाली एनर्जी ज़्यादा होनी चाहिए। इसका मतलब जितने भी हमारे पास एंडोथर्मिक प्रोसेस होंगे, एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक का मतलब एनर्जी जाएगी, कहां से जाएगी सर, हमारे जेब से, है ना, फ्रॉम our pocket, हमारे पॉकेट से जाने वाली एनर्जी है सर, हमारे पॉकेट से बाहर जाने वाली एनर्जी है। तो जितने भी एंडोथर्मिक प्रोसेस होंगे उनकी एनर्जी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, लेस और मोर, बताइए। जाने वाली चीज कम या ज्यादा, बोलो यार क्या लगता है, जाने वाली चीज कम या ज्यादा, लेस और मोर, बताओ। जितने भी एंडोथर्मिक प्रोसेस यहाँ पे या जितने भी एंडोथर्मिक प्रोसेस होंगे जो हमारी जेब से पैसे लगने हैं वो कम होने चाहिए सर। प्रेफरेबल कंडीशन की मैं बात कर रहा हूं, तुम्हारे जीवन में भी यही बातें लागू होती हैं। ऐसा नहीं कि ये केवल, मैं आपको ईमानदारी से एक बहुत प्यारी बात बताता हूँ, जो आपके इनऑर्गेनिक chemistry में जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं ना वो आपके जीवन से डायरेक्ट रिलेशन रखते हैं, चाहे तू अभी समझ जाएगा चाहे पाँच साल के बाद समझेगा। इसके बाद अगर हम बात करें एक्सोथर्मिक प्रोसेस के, तो जितने भी एक्सोथर्मिक प्रोसेस होंगे मतलब एनर्जी रिलीज वाले प्रोसेस है ना, इन सभी में क्या होगी सर, इन सभी में जो है इसमें रिलीज ऑफ एनर्जी होगी, मतलब हमें मिलेगा लूट कमाल छूट में टाइप का बात है ये। यहाँ पे आप क्या करेंगे सर, यहाँ पे ये वैल्यू कम होनी चाहिए या ज्यादा होनी चाहिए, बताओ, ये वैल्यू कम होनी चाहिए या ज्यादा होनी चाहिए, बोलते जाएंगे सर। तो आप बोलेंगे सर जो लगने वाली एनर्जी है वो तो हमेशा कम, जो मिलने वाली एनर्जी है वो तो हमेशा ज्यादा, ये सबसे प्रेफर्ड कंडीशन होगा। अब आइए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले कंडीशन की हम बात करें तो सबसे पहले बात होगा the ionization energy of, the ionization energy of element forming cation, element forming cation. Cation बनाने वाली एलिमेंट की आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होनी चाहिए सर, फटाफट बताइए, इसमें कम या ज्यादा, कम या ज्यादा। तो आप बोलेंगे ionization energy for any element it is an endothermic process, और जितने भी एंडोथर्मिक प्रोसेस होंगे वो सभी के सभी कैसे होने चाहिए सर, जितने भी एंडोथर्मिक प्रोसेस है वो सभी के सभी कैसे होने चाहिए सर, कम होने चाहिए, लेस होना चाहिए सर। तभी आप देखेंगे, तभी इसको मैं मिटा देता हूं, ये तो कॉन्सेप्ट आपको बस समझाने के लिए था। तभी आप देखेंगे नॉर्मली कि जो कटायन आयनिक बॉन्ड बनाते हैं वो एस ब्लॉक एलिमेंट होते हैं मोस्टली। सेकंड पॉइंट चलते हैं सर। सेकंड पॉइंट क्या है, the electron gain enthalpy of element forming anion, जो अनायन बना रहा है उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। तो आपको यह बात पता है कहीं ना कहीं कि for most of the element electron gain enthalpy 1 is an exothermic process, कुछ को छोड़ के nitrogen, beryllium, magnesium and noble gases. तो आप क्या बोलेंगे इनके लिए, ये सभी जो है, ये जो होंगे ये क्या होने चाहिए सर, ये मोर, मैं ऐसा लिख देता हूं मोर नेगेटिव, ये जितना ज्यादा नेगेटिव हो उतना अच्छा सर, मतलब उतनी ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है, उतनी ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है। उसके बाद ये दोनों जब मिलेंगे, ये दोनों जब मिलेंगे, मिलके क्या बनाएंगे, लैटिस बनाएंगे। तो तीसरे पॉइंट पे हम लिखेंगे द लैटिस एंथैल्पी। अब मेरे को बता भाई, अभी तुम्हारा फोकस किस पे है, आयनिक बॉन्ड बनाने में या तोड़ने में? बता दो भैया, बनाना है या तोड़ना है? तो आप बोलोगे सर हमारा फोकस है to form an ionic bond. जब हम आयनिक बॉन्ड बना रहे होंगे तो the lattice enthalpy of, the lattice enthalpy of bond है ना, आयनिक बॉन्ड आप कह सकते हो, ये क्या होना चाहिए सर? तो आप बोलोगे ये भी एनर्जी रिलीज है सर, क्योंकि we are forming the bond, तो the lattice enthalpy of the bond ये भी क्या होना चाहिए सर, मोर नेगेटिव होना चाहिए, मतलब इसकी भी वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए। तो ये है preferable conditions for ionic bond formation, for ionic bond formation. फिर से एक बार रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। जो भी एनर्जी लग रही है हमारे जेब से वो कम होनी चाहिए, जो निकल रही है वो ज़्यादा होनी चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट आयनाइजेशन एनर्जी, जो कि एक एटम के लिए एंडोथर्मिक प्रोसेस है इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना, तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने की एनर्जी कम होनी चाहिए सर। फिर एक्सोथर्मिक प्रोसेस है इलेक्ट्रॉन लेना, जो एलिमेंट कटायन, जो अनायन बना रहा है, जो एलिमेंट अनायन बना रहा है वो इलेक्ट्रॉन लेगा ना। अगर मान लो वो इलेक्ट्रॉन लेके एनर्जी रिलीज कर रहा है, जितनी ज्यादा रिलीज करे हमारे लिए उतना अच्छा, तो ये ज्यादा नेगेटिव होना चाहिए। ज्यादा नेगेटिव का मतलब है ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है। फिर लैटिस एंथैल्पी की अगर हम बात करें, उस सॉलिड की, उस आयनिक सॉलिड की लैटिस एंथैल्पी भी ज्यादा नेगेटिव होनी चाहिए, क्योंकि ये भी एनर्जी रिलीज्ड है। क्या ये बात क्लियर है? फटाफट बताइए फिर sir why negative? Negative because अगर हम एंथैल्पी की बात करें तो रिलीज्ड एनर्जी को नेगेटिव लिखते हैं सर। रिलीज्ड एनर्जी को हम क्या लिखते हैं? नेगेटिव लिखते हैं sir. Energy which is released is represented as a negative change in enthalpy. Clear है? बताइए, क्लियर है बात? बताइए, क्लियर? चलिए कॉपी कर लिया, ठीक है। अब हम थोड़ी सी बात कर लेंगे, थोड़ा सा मैं आपको ना फजान्स रूल के बारे में भी यहीं पे बता दूंगा, थोड़ा सा, बहुत सारी बातें नहीं करेंगे फजान्स रूल के बारे में, उसके बारे में एस ब्लॉक में चर्चा करेंगे जहां आना है वो। थोड़ी सी बात अभी हम फजान्स रूल की कर लेते हैं। किसकी? फजान्स रूल की।
ये भी आयनिक बॉन्ड में ही थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे, टेंशन मत लेना। फजान रूल क्या कहता है, बड़ा ही मजेदार रूल है, कोटा, अ, कोटा फैक्ट्री में ही शायद ये है, इनऑर्गेनिक के लिए ही है, है ना। तो उसमें एक लाइन बहुत फेमस हुई उसकी, क्या कि no compound is hundred percent, no compound is hundred percent ionic और हंड्रेड परसेंट कोवेलेंट। कोई भी ऐसा कंपाउंड है ही नहीं जो हंड्रेड परसेंट आयनिक भी है और हंड्रेड परसेंट कोवेलेंट भी है, कोई ऐसा कंपाउंड हुआ ही नहीं सर, ठीक है। अब फजान रूल किस पे लगता है सर? तो Fajans rule is applicable to ionic compound. ये किस पे लगता है sir? It is applicable to ionic compound. ये बताता किसके बारे में है? तो it predicts about covalent nature in ionic compound, covalent nature in ionic compound या आयनिक बॉन्ड लिख देता हूं, आयनिक बॉन्ड में। अब मैं तुमसे दो सवाल पूछूँगा, अब मैं तुमसे दो सवाल पूछूँगा, उसकी बात फिर हम आगे की बात करेंगे। एस ब्लॉक की बात नहीं कर रहा, बस इसकी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं क्योंकि jee mains में कुछ सवाल अभी भी इससे आ सकते हैं, है ना। हाँ, jee mains में कुछ सवाल अभी भी इससे आ सकते हैं, ठीक है। बताइए क्या ये बात क्लियर है? <clears throat> jee mains में कुछ सवाल अभी भी इससे आ सकते हैं सर, तो थोड़ी सी चर्चा करेंगे दो पांच मिनट की, उससे ज्यादा नहीं, उससे ज्यादा टाइम ही नहीं लूँगा। देखो बेसिकली, बेसिकली किसी आयनिक बॉन्ड में कोवेलेंट कैरेक्टर का मतलब क्या है, सुनना। कोवेलेंट कैरेक्टर का मतलब है इलेक्ट्रॉन पे खींचातानी, इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन के लिए लड़ाई, इलेक्ट्रॉन के लिए फाइट। ये बिल्कुल वैसी कहानी है जैसा तुम अपने लाइफ में एक्स-, अ, क्या कहते हैं, फील कर चुके होगे, कभी ना कभी फेस किया होगा। मान लो तुम्हारा एक दोस्त है जिसका नाम था सोडियम। सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन की जगह हम बात कर लेते हैं, एक ऐसी किताब थी जो तुम्हें चाहिए थी। सोडियम के पास एक ऐसी किताब थी जो तुम्हें चाहिए थी। बताइए क्लियर है क्या? सोडियम के पास एक ऐसी किताब थी भाई जो तुम्हें चाहिए थी। तुम हो क्लोरीन, और वो मतलब वो किताब एक इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में है ना, ये एक इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में है। सोडियम ने क्या किया, दोस्ती यारी के चक्कर में तुम्हें ये इलेक्ट्रॉन दे दिया, बोला जा यार ले जा इलेक्ट्रॉन। तुम्हें क्या लगता है सोडियम के बैक ऑफ माइंड में ये बात बार बार नहीं चल रही होगी पीछे, इस यार किताब उसको दे दिया, कहीं वो पढ़ के टाप उप ना कर जाए। बताओ हाँ या ना, बताइए, बोलिए, क्या सोडियम के बैक ऑफ माइंड में बात चल रही होगी? बोलिए हाँ या ना।
खुद सोच के देखो कि अगर तुम्हारे साथ ऐसा कंडीशन होता, तुम्हारा कोई दोस्त तुम्हारा किताब लेके चला जाए, तुम्हारा कोई दोस्त तुम्हारा किताब लेके चला जाए, तुम्हें कहीं ना कहीं पीछे पीछे लगेगा कि अरे यार भैया हमारा किताब लेके चल गया, पढ़ के टाप उप ना कर जाए। तो तुम क्या करोगे, तुम कुछ बहाना बनाओगे कि बोलोगे अबे वही किताब से अब काम आ गया, पिछले डेढ़ साल से तो नहीं पढ़ा, लेकिन अब, अब क्योंकि 45 दिन बचे हैं jee main में, तो अब वही किताब काम आ रहा है, तो भाई कल दे देना वो किताब, है ना। आज तक तुमने कभी पढ़ा नहीं है, वो धूल पा रही है पिछले दो साल से, लेकिन तुम्हें अब लगेगा कि वो चाहिए। बस यही खींचातानी है कि भाई कंप्लीट ट्रांसफर ना सबके बस की बात नहीं होती, कंप्लीट ट्रांसफर सबके बस की बात नहीं होती है दोस्त, ये सबके बस की बात नहीं है कि कंप्लीट ट्रांसफर कर दे। तो कैटायन क्या करता है, कंप्लीट ट्रांसफर करने के बाद थोड़ा खींचातानी करता है, और अगर खींचातानी हुई तो कोवेलेंट कैरेक्टर डेवलप हुआ। क्या मेरी बात आप समझ गए? इलेक्ट्रॉन के लिए अगर फाइट चालू हो गई इसका मतलब कोवेलेंट कैरेक्टर डेवलप हो गया। क्या ये बात क्लियर है? बताइए हाँ या ना। इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन क्लाउड का डिस्टॉर्शन। इलेक्ट्रॉन क्लाउड का डिस्टॉर्शन, हम उसके इलेक्ट्रॉन को खींच के अपनी ओर लेकर के आ रहे हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में दो तीन बातें और करते हैं। अब देखो क्या क्या प्रेफरेबल कंडीशन होगा इसके लिए। तो जो भी कटायन है ना, जो भी कटायन है, फजान अंकल ने बोला कि कटायन के पास एक पावर होगी जिसको हम बोलेंगे पोलराइजिंग पावर। क्या होगी सर? Polarising power. Polarisation, ये पोलराइजिंग पावर का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉन को खींचना अपने ओर, है ना। पोलराइजिंग पावर का मतलब क्या है कि कंप्लीटली ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन को पुल बैक करना, ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन को पुल बैक, या पुल लिखने का मतलब है वही हो गया, पुल बैक करना कि अरे नहीं नहीं इसी की हमें जरूरत थी, ये वाला इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा तो कल एग्जाम में हम फेल हो जाएँगे, है ना। भले कल, आ, क्या कहते हैं आपका फिजिकल एजुकेशन का एग्जाम हो, लेकिन मैथ्स की ही किताब आपको चाहिए होगी। तो आप क्या बोलेंगे सर? आप बोलेंगे कि देखो ये कटायन के लिए एक टर्म है पोलराइजिंग पावर, जिसको मैं पीपी लिख देता हूं। पीपी का मतलब है इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना, और याद रखना ये जो पोलराइजिंग पावर है ये दो फैक्टर पे डिपेंड करेगा। कैसे? It will be proportional to charge on cation. Cation पे तुम जितना पॉजिटिव चार्ज कर दोगे ना, कटायन उतना ज्यादा उतावला हो जाएगा। जैसे मान लो तुम एक किताब लेके चले गए अपने दोस्त से तो सह लेगा थोड़ा, दूसरी किताब लेके चले गए उतावला हो जाएगा भाई, और तीसरी किताब अगर उसी का लेके चले गए तो वो सोचेगा यार ये इसको क्या मैं एकदम ऐसे नल्ला टाइप का लगता हूँ क्या कि मेरी किताब लेके जा रहा है, इसको ऐसा लगता है मैं अपनी किताबों से पढ़ता ही नहीं हूँ क्या, ऐसा फील करने लगोगे तुम। समझ गए क्या? बताइए, बोलिए। तो यही सीन है सर यहाँ पे। पोलराइजिंग पावर जो है वो चार्ज ऑन कटायन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और साइज ऑफ कटायन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। किसके? साइज ऑफ कटायन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल।
कटायन का साइज अगर बहुत बड़ा होगा, तुम उससे एक इलेक्ट्रॉन लेके चले गए भी गए तो उसको पता नहीं लगेगा कि अच्छा ये लेके चला गया। मान लो कोई स्टूडेंट है जिसके पास 2000 किताब है, तुम एक आधा किताब लेके चले गए तो भी उसको फर्क नहीं पड़ेगा। क्या ये बात क्लियर है? बताइए हाँ या ना। तो this is polarising power जो कि कटायन की प्रॉपर्टी होती है और ये प्रोपोर्शनल होता है चार्ज ऑन कटायन और साइज ऑफ कटायन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है, वहीं अगर हम अनायन की बात करें, वहीं पे अगर हम अगले पेज पे चल रहा हूं मैं, है ना, मैं अगले पेज पे चल रहा हूं और इससे आपको दो मिनट में अभी समझ में आ जाएगा फजान रूल क्या है। फजान रूल के बाद आयनिक कंपाउंड का लगभग पार्ट खत्म। हाँ, मैं फजान रूल पे जाकर के मैं आपको वो सारी बातें अभी नहीं बताऊंगा, थर्मल स्टेबिलिटी की चर्चा हम नहीं करेंगे, हम सॉल्युबिलिटी की चर्चा अभी नहीं करेंगे, है ना, इन सब चीजों की अभी चर्चा नहीं करेंगे। बट लेकिन मैं ये बता दूंगा कि कोवेलेंट कैरेक्टर कब डेवलप हो जाता है किसी आयनिक कंपाउंड में, बस इतनी बात करके फिर आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर है? बहुत बढ़िया, चलिए अगले पेज पे चलते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें फिर जो अनायन होता है, अनायन क्या चाहता है सर? तो आप बोलेंगे अनायन चाहता है कि इलेक्ट्रॉन मेरे ही पास रहे, मेरे पास से कहीं दूसरी जगह नहीं जाए। तो अनायन के लिए भी एक टर्म है, है ना। अनायन के लिए क्या है कि अब देखो अनायन ये तो चाहता है कि इलेक्ट्रॉन मेरे पास रहे, लेकिन कटायन ने जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाया इलेक्ट्रॉन पे वापस, अनायन चाहेगा उसको रोकना। तो इसके ऑपोजिट का एक टर्म है जो अनायन के लिए होता है पोलराइजेबिलिटी। अनायन के लिए टर्म क्या होता है सर? पोलराइजेबिलिटी। बिलिटी। पोलराइजेबिलिटी का मतलब क्या है sir? Ease of getting polarised, ease of getting polarised मतलब कितनी आसानी से अपने इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट कर सकता है किसके तरफ? कटायन की तरफ। कितनी आसानी से यह शिफ्ट कर सकता है कटायन की तरफ। आराम से सुनना और समझना, दो मिनट दो, अभी सारी बातें समझ में आएगी। अब क्या है सर, जैसे देखो मैं आपको बना के दिखाता हूं, यह है सोडियम। सोडियम का इलेक्ट्रॉन क्लाउड इस तरीके से होगा, मतलब इसके ऊपर ये मान लो Cl negative है, Cl negative का इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऐसा होगा सर। थोड़ी फिजिक्स लेके समझाऊं या नॉर्मल? देखो फिजिक्स से भी अपन समझ सकते हैं, ऐसे भी समझ सकते हैं। अब देखना, सोडियम की अगर हम बात करें, सोडियम की अगर हम बात करें तो सोडियम इसके इलेक्ट्रॉन को पुल बैक करेगा, और पुल बैक करेगा ना तो ये इलेक्ट्रॉन को ऐसे डिस्टॉर्ट करेगा सर, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ पुल करेगा, इसी को हम पोलराइज होना कहते हैं। तो कटायन जो काम करता है उसको हम कहते हैं कटायन की पोलराइजिंग पावर। काम करेगा कौन? कटायन। और आसानी से कितनी पोलराइज होगा वो कहलाएगी पोलराइजेबिलिटी। आप में से कितने लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पढ़ी है, मेरे को ये बता दो, फिजिक्स से समझ आ जाएगा। हाँ, आप में से कितने लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पढ़ी है बता दो, बताइए। ये एक बच्चा कह रहा है तो आंख का डायग्राम बन गया। <laughs> अबे यार, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन में क्या होता है, अगर मान लो ये कटायन है, दो कटायन ले लेते हैं, एक सोडियम प्लस ले लेते हैं और दूसरा सीजियम प्लस ले लेते हैं। सोडियम प्लस और सीजियम प्लस में साइज का फर्क होगा, आप मानोगे मेरी बात। फिर ये है Cl minus. अब अगर मैं तुमसे बोलूं कि सर देखो इससे ना इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन निकल रही होगी, पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जाती है और इससे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन निकल के ऐसे ऐसे जा रही होगी, इससे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन निकल के ऐसे ऐसे जा रही होगी सर। अब अगर इसमें चार्ज की डेंसिटी ज्यादा है, मतलब छोटे साइज पे पॉजिटिव चार्ज है, तो इससे निकलने वाली फील्ड लाइन ज्यादा क्लोजर होगी, ज्यादा क्लोजर होगी तो वो इस पे ज्यादा नंबर ऑफ लाइन इसको पेनिट्रेट करेगी। वहीं अगर हमने साइज बड़ा कर दिया तो इससे निकलने वाली फील्ड लाइन जो है वो वाइडर होगी सर, और वाइडर लाइन होने के कारण कम नंबर ऑफ फील्ड लाइन इसको पेनिट्रेट करके पार करेगी, कम नंबर ऑफ फील्ड लाइन है ना इसको पेनिट्रेट करके पार करेगी। और कम number of field line penetrate करके पार करने का मतलब अगर आप देखोगे तो आप बोलोगे सर इस पे लगने वाला फोर्स कम, इस पे लगने वाला फोर्स ज़्यादा। फोर्स जब ज़्यादा लगेगा तो इलेक्ट्रॉन खींचे चले आएंगे, फोर्स जब कम लगेगा तो इलेक्ट्रॉन खींचे हुए नहीं आएंगे सर। ये है इसकी फिजिक्स अगर हम बात करें तो। तो यहां पे अगर आप बात करोगे तो पोलराइजिंग पावर क्या होती है सर, अनायन की प्रॉपर्टी की कितनी आसानी से वो पोलराइज हो जाए। तो आप देखेंगे अनायन के लिए जो पोलराइजेबिलिटी होती है ये किसके प्रोपोर्शनल होती है, पोलराइजेबिलिटी आप बोलेंगे ये प्रोपोर्शनल होती है। ये फिजिक्स से आपको बताया, अगर किसी को फिजिक्स आता है थोड़ा सा आप रिवाइज करो तो आपको मजा आ जाएगा कि हाँ सर फिजिक्स में हमें यह बताया गया था कि किसी ऑब्जेक्ट से जितनी फील्ड लाइन पास हो रही है, किसी चार्ज से जितनी ज्यादा फील्ड लाइन पास होगी उतना ज्यादा उस पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, जितनी कम फील्ड ऑफ लाइन पास होगी उतना कम। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे पोलराइजेबिलिटी जो है ये प्रोपोर्शनल किसके होगी, तो आप बोलोगे ये प्रोपोर्शनल होगी चार्ज ऑफ अनायन के, चार्ज ऑफ अनायन के। और इंटरेस्टिंग चीज क्या है सर, इंटरेस्टिंग चीज ये है कि अनायन के साइज के भी ये प्रोपोर्शनल है, it is proportional to size of anion, size of anion. कैसे सर? अब एक बात बता, अगर अनायन बड़ा होगा तो उससे ज्यादा फील्ड लाइन पास करेगी। जैसे एक एग्जांपल मैं यहां पे लेके आपको दिखा देता हूं, this is sodium plus, हमने इसको सेम रखा, this is also sodium plus, हमने इसको भी सेम रखा। यहां पे हमने एक बार अनायन लिया क्या, यहाँ पे एक बारी हमने अनायन लिया Cl minus, यहाँ पे हमने एक बारी अनायन लिया क्या, Br minus. अब Br minus का साइज Cl minus से बड़ा है, तो आप बोलोगे सर इससे फील्ड लाइन जो जाएगी, मान लो इससे कुछ n number of field line यहाँ से गई है, तो Br minus से उससे ज़्यादा नंबर ऑफ लाइन निकल के जाएगी, है ना, Br minus से उससे ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकल के जाएगी, और जब उससे ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकल के जाएगी, इसका मतलब इस पर ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड ज़्यादा पुल होगा, और ज़्यादा पुल होने का सीधा सरल मतलब यह है कि सर इस पे खींचातानी बढ़ेगी, खींचातानी बढ़ेगी, आयनिक कैरेक्टर कम होगा, कोवलेंट कैरेक्टर बढ़ जाएगा।
बिल्कुल फ्लक्स जैसा है सर ये, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आप भले कह सकते हैं कि ये रटने की बात है और बाकी सारी बात है, मैं, मैं भी कहूंगा कि orders are there to be remembered. बहुत सारे ऑर्डर हैं जो रटना पड़ता है, जहां पे फैक्टर्स अलग-अलग डोमिनेट करते हैं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट जो है ना पोलराइजेबिलिटी का, ये पूरा का पूरा फिजिक्स की तरह है, ये पूरे का पूरा फिजिक्स की तरह है। तो जब इलेक्ट्रॉन ज्यादा खींचेगा, जहां फाइट फॉर इलेक्ट्रॉन ज्यादा हुई, खींचातानी बढ़ गई, खींचातानी बढ़ने का मतलब ही यही है ना सर कि कोवेलेंट कैरेक्टर डेवलप हो रहा है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं सर, इसके बाद आगे बात कर लेते हैं। तो आप बस यहां पे ये बात याद रखना कि इन दोनों को पोलराइजेबिलिटी, पोलराइजिंग पावर, या इसको मैं पीपी लिख देता हूं या पूरा ही लिख देता हूं, चलो पोलराइजिंग पावर किसके लिए निकालते हैं सर? तो आप बोलोगे this is calculated for cation plus polarizability, ये किसके लिए निकालते हैं सर? तो आप बोलोगे ये अनायन के लिए निकालते हैं सर। इन दोनों को मिला के टर्म बनता है पोलराइजेशन, इसको हम क्या बोलते हैं? पोलराइजेशन। अब बस इतना याद रखना सर, अगर किसी आयनिक कंपाउंड में पोलराइजेशन ज्यादा होगा, पोलराइजेशन क्या होगा ज्यादा, तो उसके लिए कोवेलेंट कैरेक्टर उसमें बढ़ जाएगा सर, कोवेलेंट कैरेक्टर उसका ज्यादा होगा। बस simple, as simple as that. सवाल करते हैं जेई का question, which of the following compound will have maximum polarization? Options are, पहला NaCl, दूसरा KCl, तीसरा RbCl, चौथा BE, या चलो अभी इसी में ले लेते हैं CSCl। चलिए पोल करते हैं और बताइए फटाफट पोल कैसे पिक होगा। आप ऑप्शन 1 2 3 4 कमेंट करेंगे या इसमें ABCD comment करेंगे, ऑप्शन पिक हो जाएगा। पोल स्टार्ट करते हैं 30 सेकंड का। कैसे इसको करेंगे, बहुत ही सिंपल सा सवाल है। फिर यहां पे एक कॉन्सेप्ट लग जाएगा सर, यहां पे एक कॉन्सेप्ट लग जाएगा जिसको हम ड्रीम 11 कॉन्सेप्ट कहते हैं। यहां पे एक कॉन्सेप्ट लग जाएगा जिसको हम ड्रीम 11 कॉन्सेप्ट कहते हैं। तो आप क्या बोलेंगे सर, यहां पे देखो sir, Cl minus ion is same for all, Cl minus ion is same for all, charge on cation is same for all. हाँ सर, तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि सर ये जो पोलराइजेशन है ना, मैं यहां पे लिख देता हूं, देखो पोलराइजेशन जो है ना, इसके बारे में मैं एक लाइन लिख के इसको कंक्लूड करता हूं। It is proportional to charge, चाहे वो कटायन का हो, चाहे वो कटायन का हो, चाहे अनायन का हो, दोनों के प्रोपोर्शनल है सर। इनवर्सली प्रोपोर्शनल है साइज, किसके साइज के सर, तो आप बोलोगे size of cation, and directly proportional है किसके सर, साइज ऑफ अनायन के।
साइज ऑफ अनायन के। तो ये इसका ऑर्डर है। आप बोलेंगे सर यहाँ पे कटायन के साइज के ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब कटायन का साइज जहां पे सबसे छोटा वहां पे पोलराइजेशन सबसे ज्यादा, और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए एन ए सी एल। ये रुक क्यों नहीं रहा भाई, कैसे इसको रोकेंगे? Send the correct option. A option कितने लोगों ने मार्क किया ये बता दो। समझ गए? अब देखो मजेदार बात यह है कि अभी तक लगभग मैं अगर ईमानदारी से कहूँ एक घंटा हुआ है, आयनिक कैरेक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हमने कवर कर लिया। मतलब तुम सोचो हमें फजान रूल भी आ चुका है हल्का हल्का, है ना। ठीक है, हमने अभी, अ, एस ब्लॉक के टॉपिक को थोड़ा छोड़ दिया कि थर्मल स्टेबिलिटी वगैरह क्या होती है, but we have covered a major chunk. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा सर? 95% लोगों ने सही आंसर दिया, बहुत ही बेहतरीन। एक सवाल और करते हैं फिर आगे चलते हैं। ये jee mains का सवाल था। दूसरा सवाल jee mains 2022 का, दूसरा सवाल jee mains 2022 का सेम क्वेश्चन है, maximum covalent character is of, options are 1 LiCl, 2 BeCl2, 3 NaCl, 4 KCl। आपका समय शुरू होता है अब। चलिए तुरंत बताइए, देखते हैं कौन इसका सही आंसर देता है। ओह, हाँ सॉरी भाई, डराने के लिए तुम लोगों को, शेर डर गया। सर फजान रूल की स्टेटमेंट क्या है? फजान रूल की बहुत सारी स्टेटमेंट है यार, बट अगर आप ऐसे देखोगे तो no compound is 100% covalent, no compound is 100% ionic, सबसे प्रीमियर डेफिनेशन ये चलता है। फिर उन्होंने पोलराइजेशन और पोलराइजेबिलिटी की बात करी। लोग ऐसे बेवकूफ बना देते हैं कि कितना गधा आदमी था, लेकिन भाई उसने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के बारे में सोच के ये बातें करी थी। तुम सोचो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, मुझे नहीं लगता आप में से आज के पहले फजान रूल कभी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से में आप में से कभी भी किसी ने पढ़ा था इस तरीके से, इस ये फिजिक्स लगा के तुमने कभी सोचा था कि अच्छा फजान रूल बस ये था इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का खेल, ये तो हम कभी भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो आप बोलोगे अगर इन तीनों में देखें सर, अगर <clears throat> मैं 1, 3 एंड 4 है ना, मतलब इसको मैं ए सी एंड डी की बात करूं तो ए सबसे ज्यादा है। क्यों ए सबसे ज्यादा है? इसमें सबसे छोटा है क्या, कटायन। लेकिन अगर हम इन दोनों की बात करें सर, इन दोनों की बात करें तो इन दोनों में आप बोलोगे सर इस पे चार्ज है प्लस टू, चार्ज ऑन कटायन ज्यादा तो उससे निकलने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ज्यादा क्लोज क्लोज होंगी, वो ज्यादा खींचेंगी सर उस अनायन पे जाके टकरा के। तो इसका correct order maximum covalent character जो है 2, that is B option के लिए सही हो जाएगा, जिसको 37% लोगों ने सही दिया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने यहाँ पे चार्ज देखा ही नहीं, एल आई सी एल देखा, बाकी देखा ही नहीं दोस्त, समझ गए। चलिए तो इसी के साथ हमारा आयनिक, अ, बॉन्ड खत्म होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
अभी तक एकदम बढ़िया स्प्राइट चल रहा है सब कुछ, all thing everything is Sprite. बताइए आगे चलते हैं इसके बाद अगला कॉन्सेप्ट पे। अगला कॉन्सेप्ट बहुत ही छोटा सा है, शुरू होते ही खत्म हो जाएगा। That is coordinate bond. Coordinate bond, coordinate bond क्या होता है सर? तो it is type of mutual sharing, है ना, it is a type of mutual sharing जिसमें donor atom, electrons are donated by one atom but shared by both. इसमें क्या होता है, electron is donated by one atom but shared by both. मतलब अगर मैं ईमानदारी से बोलूं तो तुम ऐसा समझ लो कि तुम्हारे और तुम्हारे पिताजी में जो रिश्ता है अभी तक, जब तक तुम स्टूडेंट हो तब तक ऐसा ही रिश्ता है तुम्हारे और तुम्हारे पिताजी में। रिसोर्सेस सारे तुम्हारे पिताजी से मिलते हैं तुम्हें, है ना, लेकिन वो दोनों के भलाई के लिए, दोनों के भलाई के लिए कैसे कि भाई किसी भी माँ बाप का एक ही सपना होता है, हमारा बच्चा मतलब होता है ना कि सफल हो जाए कहीं। दुनिया में कोई भी माता पिता है ना, उनका फाइनल एम एक ही है कि मेरे बच्चे कहीं अच्छा सेटल हो जाए, कहीं भी अच्छा सेटल हो जाए। वो अभी भले तुम्हें किसी एक्स वाई जेड चीज़ के लिए गाली देते हैं, लेकिन कल को तुम अगर वहाँ से अर्न करने लगो और सारी चीज़ें ठीक हो जाए तो सब कुछ अच्छा लगेगा उनको। उनको लगेगा कि हाँ हमारा बच्चा सेटल है, हमारा बच्चा सेटल है, है ना। तो ऐसा ही सीन है सर कि क्या कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट तो एक जना करेगा लेकिन शेयर दोनों लोग करेंगे। इसके बारे में मैं आपको एक बहुत ही बेसिक बात और बता देना चाहता हूं कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड आपको इसके बारे में एक चैप्टर ही है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जो हम शायद जनवरी में पढ़ने वाले हैं, मतलब फर्स्ट वीक ऑफ जैन में उसकी क्लास लगेगी आपकी manzil की ही। लेकिन जनरली ये P2 के एलिमेंट बहुत ज़्यादा बनाते हुए देखने को मिलेंगे। P2 element जो है ना वो आपको बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हुए देखने को मिलेंगे। इसका एग्जाम्पल आप चाहो तो ले, ये ले सकते हो कि जैसे मान लो मैंने ओजोन का एग्जाम्पल लिया, किसका, ओजोन का एग्जाम्पल। ओजोन के एग्जाम्पल में आप देखेंगे कि दो ऑक्सीजन आपस में एक सिंगल डबल बॉन्ड बना के सेटल है, मस्त मस्त जिंदगी चल रही है इनकी। तब तक एक ऑक्सीजन और आया रोते रोते, बोला भैया हम भी तो तुम्हारे में से ही हैं, हम भी तो <clears throat> तुम्हारे में से ही हैं, हमको भी बॉन्ड वॉन्ड बनवा दो, मेरा भी ऑक्टेट वॉक्टेट पूरा करा दो। तो इस बेचारे ऑक्सीजन का दिल पसीज गया इस पे, इसने बोला कि चलो भैया तुम इलेक्ट्रॉन ले लो, और ये इसने ये इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेट किया। मतलब इस बॉन्ड में लगने वाले जो दोनों इलेक्ट्रॉन हैं वो इस ऑक्सीजन के हैं, बट ये वाला ऑक्सीजन और ये वाला ऑक्सीजन दोनों इसको शेयर कर रहा है। क्लियर है? बताइए, फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। क्लियर है? बताइए, फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। एक बच्चा पूछ रहा है sir what is P two? P two का मतलब है period two element, period second element, है ना।
पीरियड सेकंड के एलिमेंट को आप बहुत ज्यादा देखोगे कोऑर्डिनेट बॉन्ड, मतलब ये जनरली ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें पीरियड टू के अलावा अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड कहां मिलता है तो डी ब्लॉक के एलिमेंट पूरा का पूरा कंपाउंड बनाते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का झड़ी लगा रखी है उन्होंने सर, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की झड़ी लगा रखी है उन्होंने। तो इसमें क्या हुआ, इस बॉन्ड में ऑक्टेट पूरा करने के लिए हुआ बेसिकली क्या है, अगर हम इसका, अ, <clears throat> Lewis dot structure बनाए तो आप बोलोगे इस वाले ऑक्सीजन के पास एक दो तीन चार पाँच छह इलेक्ट्रॉन है, ये दूसर के वाले ऑक्सीजन के पास भी छह इलेक्ट्रॉन है, और एक तीसरा ऑक्सीजन था इसके पास भी छह इलेक्ट्रॉन है। अब मैं क्या करता हूं, इसका कलर चेंज कर देता हूं और इसका कलर भी चेंज कर देता हूं। इसको पहले घुमा लेते हैं इधर, हाँ, और इसका भी कलर चेंज कर देते हैं, इसका कलर कर देते हैं ऑरेंज। आप बोलेंगे सर देखो इनको ना ऑक्टेट पूरा करना है, तो ये दो इलेक्ट्रॉन इस तरीके से डबल बॉन्ड बनाएगा, इसका मतलब इसके पास एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये इलेक्ट्रॉन इसके पास भी है और ये वाले इसके पास भी, आठ आठ इलेक्ट्रॉन दोनों के पूरे हो गए, दोनों का पेट भर गया सर, दोनों का पेट भर गया। यहां पे क्या दिक्कत है कि पेट भरने के बाद कोई बॉन्ड क्यों बनाएगा, ये भी आपके मन में एक सवाल आएगा। जब किसी ने बॉन्ड बना के स्टेबिलिटी पा ली है तो वो फिर बॉन्ड क्यों बनाएगा दूसरे को? होता है ना, अपने घर परिवार को स्टेबल करने के लिए लोग बहुत सारा काम करते हैं, वही सीन यहाँ पे। तो इसने अपने दो इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेट किए, इसका मतलब इस बॉन्ड में सिर्फ ये दो इलेक्ट्रॉन है, सामने वाले ऑक्सीजन का कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बाद अब हम स्टार्ट करते हैं। अब देखिए क्या हुआ कि लोगों के मन में ये सवाल आया कि why chemical bond, why chemical bond, why chemical bond का सिंपल सा आंसर लोगों ने दिया। सबसे पहला रीजन इसका दिया भैया to gain stability, to gain stability. फिर लोगों ने पूछा अच्छा स्टेबिलिटी गेन करने के लिए तो बहुत बड़ी बात बता दिया आपने चाचा, और प्लीज इलेबोरेट, प्लीज इलेबोरेट। तो इन्होंने बोला भैया टू गेन स्टेबिलिटी इससे होगा क्या, तो पहला बोला कि सब नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन सब अटेन कर लिया जाएगा, नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लिया जाएगा। लोगों ने बोला अच्छा नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन करने का क्या फायदा? उन्होंने पूछा नोबल गैस देखे हो? जैसे आज के डेट में लोग ऐसा कहते हैं ना कि यार साधु संत बन जाओ, कोई टेंशन ही नहीं है। आजकल तो नहीं कहते, पुराने ज़माने में यही कहते थे कि, अ, नौकरी वोकरी करो अपना, फिर दीन दुनिया से संन्यास ले लो। अंत में सबका गोल यही होता था। आजकल तो कम कर दिया। आजकल लोग क्या करते हैं, पहले नौकरी करते हैं, पैसा कमाते हैं, एफडी करेंगे, आरडी करेंगे, इधर उधर पैसा जोड़ेंगे, रिटायरमेंट फंड, ये फंड, उसके बाद पैसा निकालेंगे, फिर रिटायरमेंट के बाद सोचते हैं कि मौज करेंगे, लेकिन बीमारी पीछा पकड़ लेती है और बस अस्पताल में रह जाते हैं। इसी के लिए कहा जाता है कि इंजीनियरिंग करो भैया, जल्दी से I T Y T में घुसो, अच्छा पैकेज लो, बढ़िया पैसा कमाओ और मस्ती करो। फिर रिटायर होंगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, तब के लिए मत छोड़ो जिंदगी को, तब क्या होगा कौन जानता है।
अच्छी नौकरी लो, बढ़िया IT में जाओ, बढ़िया नौकरी लो और एंजॉय करो। खैर वापस आते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, पहला लोगों ने बताया। दूसरा इन्होंने बोला कि ये क्या करते हैं, स्टेबिलिटी गेन क्यों करते हैं, to minimise their energy, to minimise energy, energy कम करने के लिए। To gain noble gas configuration को एक्सप्लेन किया एक रूल ने जिसका नाम है ऑक्टेट रूल। मिनिमाइज एनर्जी को एक्सप्लेन किया वैलेंस बॉन्ड थ्योरी ने। अब इन दोनों थ्योरीज को हम पढ़ते जाएंगे, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। अब इन दोनों के बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ऑक्टेट रूल से। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ऑक्टेट रूल से। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं अगला कॉन्सेप्ट जिसका नाम है ऑक्टेट रूल। बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है। ऑक्टेट रूल की अगर हम बात करें तो it is based on stability, it is based on stability of noble gases. Noble gas की स्टेबिलिटी पे दुनिया में क्या है, जैसे एक एग्जांपल लूं तो आप सभी ने एक बहुत ही कॉमन फ्रेज सुना होगा, शर्मा जी का लड़का, है ना, बेचारे शर्मा जी इसमें बदनाम हो गए कि देखो शर्मा जी का लड़का 95% मार्क्स लाया है और उसके बाद गिटार भी बजा लेता है, तुम खुद भी बजते हो और नंबर भी नहीं लाते। <laughs> है ना, तुम खुद भी बजते हो और नंबर भी नहीं लाते। ये तो बड़ा, बड़ी दिक्कत वाली बात है ना यार, ये तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो शर्मा जी का लड़का मतलब एलिमेंट में शर्मा जी का लड़का कौन है? Noble gas. मस्त मौला, किसी से कोई मतलब नहीं, उसके सामने इलेक्ट्रॉन रख दो बोलेगा नहीं चाहिए, उसके सामने बोलो कि इलेक्ट्रॉन निकालने क्या, बोलेगा यहाँ से पहली फुर्सत में निकलो, हम जैसे हैं वैसे ही ठीक हैं, ना हमको बॉन्ड बनाने से मतलब है, ना कुछ करना है, कुछ नहीं करना। Sir can I do all PYQ after this lecture? PYQ तो तू कर लेगा, you can do the coming questions of this year, 2024 के आने वाले सवाल भी कर लेगा दोस्त, बार बार एक ही सवाल क्यों पूछ रहा है। <clears throat> तो अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या बोला गया, यहाँ पे बोला गया कि भाई जितने भी एलिमेंट है नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन करना चाहते हैं तो based on stability of noble gases, और यहाँ पे रूल क्या बोला कि all element, all elements try to या form bond to attain noble gas configuration, noble gas configuration, और इसी को लोगों ने बोल दिया टू कंप्लीट इट्स, है ना, टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट।
इसमें एक बात और इन्होंने ऐड की कि देखो यार, hydrogen for hydrogen, for hydrogen it's duplet. Hydrogen अपने वैलेंस सेल में दो इलेक्ट्रॉन लाना चाहता है, बाकी सभी आठ इलेक्ट्रॉन लाना चाहते हैं, बाकी सभी आठ इलेक्ट्रॉन लाना चाहते हैं। जैसे, जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल की बात करें तो हमने बोला C H four methane, methane में कार्बन भी है हाइड्रोजन भी है। बॉन्ड फॉर्मेशन कैसे होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन कैसे होगा आइए देखते हैं। आप बोलोगे सर देखो ये कार्बन है, कार्बन के वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन लिख लो चार। सर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं कितने, एक। इतना तो पता है ना भाई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसको किसको आता है। अब क्या करो सर, गोला बनाओ। और गोला बनाने के नियम यह है, गोला बनाने के नियम यह है कि हर गोले में एक ही एटम आएगा और उसका ऑक्टेट या डुप्लेट पूरा होना चाहिए। तो आपने बोला कि देखो यार ये हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा कर दिया, ये हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा कर दिया, ये हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा कर दिया, ये हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा कर दिया। यहाँ पे सब हाइड्रोजन के पास दो दो इलेक्ट्रॉन आ गए, हाइड्रोजन खुश, मौज करा, बोला बहुत मजा आया यार, सी एच फोर के पार्टी में गए थे, अरे भैया दो इलेक्ट्रॉन पूरा कर दिया एकदम। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो कार्बन बोल रहा है कि यार हाइड्रोजन आया था, बहुत अच्छा गिफ्ट लेके आया, हमको आठ इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, ये पूरा हो गया इस तरीके से। क्या मेरी बात समझ में आई? बोलिए हाँ है ना। फिर आपके मन में सवाल आएगा कि सर कुछ और आयन या एलिमेंट भी तो ऐसे होंगे, जैसे लिथियम की बात करें, सर लिथियम के लिए क्या सही होगा, उसका ऑक्टेट पूरा होगा या उसका डुप्लेट पूरा होगा? तो लिथियम वगैरह के साथ क्या है ना कि हम अगर वो कोवलेंट बॉन्ड बना रहा है तब तो डुप्लेट की बात नहीं कर सकते, कोवलेंट बॉन्ड में आप डुप्लेट की बात नहीं कर सकते हैं। आयनिक फॉर्म में आप उसके डुप्लेट की बात कर सकते हो, बट इन कोवलेंट फॉर्म उसका इलेक्ट्रॉन उसके पास है तो उसके जो टू एस वन का इलेक्ट्रॉन है उसको आप हटा नहीं सकते, तो you can not form duplet from there, आपको ऑक्टेट की तरफ ही जाना पड़ेगा, आप इलेक्ट्रॉन बढ़ा ही सकते हो। क्या ये बात क्लियर है सभी को? तो ये था इनका <clears throat> बढ़िया सा नियम। अब हम बात करेंगे कि नियम तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन इसमें प्रॉब्लम आ गई सर, और इसके प्रॉब्लम से खूब सारे सवाल पूछे जाते हैं, आइए देखते हैं। फिर हम बात करेंगे limitations to octet rule. Limitations क्या क्या इनमें लिमिटेशंस आई। सबसे पहला लिमिटेशन इसमें आया इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज, जिससे जेई खूब सारे सवाल पूछता है। इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीसीज जिससे जेई खूब सारे सवाल पूछता है। इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीसीज को हम एक और नाम से जानते हैं जिसको हम कहते हैं सब ऑक्टेट या फिर हाइपोवेलेंट एलिमेंट या फिर है ना सब ऑक्टेट, हाइपोवेलेंट एलिमेंट या फिर इनकम्प्लीट ऑक्टेट, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब है ये ऐसे एलिमेंट है जिनके सेंट्रल एटम का ऑक्टेट भी पूरा नहीं हो पाता। एग्जाम्पल की बात करें तो आप ले लो बेरिलियम क्लोराइड BeCl2। यहां पे अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाते हो, नॉर्मल स्ट्रक्चर आप इसका बनाते हो, तो आपको बेरिलियम में कितने इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे वैलेंस सेल में? आप बोलोगे सर इसके वैलेंस सेल में चार ही इलेक्ट्रॉन होंगे। कैसे? देखो बेरिलियम है, इधर क्लोरीन, इधर क्लोरीन, दो बॉन्ड का मतलब एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन।
भाई आप तो कह रहे थे कि बॉन्ड बनता ऑक्टेट पूरा करने के लिए, ये बेरिलियम हुआ तो ऑक्टेट बना नहीं रहा, फिर भी स्टेबल है, फिर भी कंपाउंड बना रहा है सर। इसका मतलब केवल ऑक्टेट पूरा होना सोल क्राइटेरिया नहीं है। फिर और एग्जांपल आप दोगे बी टू एच सिक्स या बी एच थ्री बोरेन, इससे बनता डाइबोरेन, इसके पास बोरोन के पास कै गो इलेक्ट्रॉन, आप बोलोगे छह इलेक्ट्रॉन सर। फिर अगर मैं एग्जांपल ले लूं A L C L three aluminium trichloride, इसके पास एल्यूमिनियम में कितने इलेक्ट्रॉन, आप बोलेंगे इसके पास भी सर छह इलेक्ट्रॉन ही। इसका मतलब इन सभी के पास इलेक्ट्रॉन कम है, लेकिन ये सभी कंपाउंड देखने को हमें मिलते हैं। तो सिर्फ ये क्राइटेरिया नहीं हो सकता कि सर किसी के पास अगर ऑक्टेट है तभी वो बॉन्ड फॉर्मेशन, तभी वो बॉन्ड फॉर्मेशन ऑक्टेट बनाने के लिए ही करें। आगे चलते हैं सर। दूसरा, जिस तरीके से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज हैं उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज भी आपको देखने को मिलेंगे। इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज की बात करें तो इनका नाम क्या क्या हो जाएगा सर, तो सब के जगह सुपर कर दो, इनको हम सुपर ऑक्टेट के नाम से बोलते हैं। फिर हाइपोवैलेंट के जगह हाइपरवैलेंट कर दो, या तो इनको हम हाइपरवैलेंट स्पीसीज के नाम से जानते हैं। फिर हाइपरवैलेंट के बाद इनकम्प्लीट ऑक्टेट के जगह आप क्या बोलोगे सर, एक्सपैंडेड ऑक्टेट। क्या बोलेंगे, एक्सपैंडेड ऑक्टेट। इनका ऑक्टेट एक्सपैंड कर जाता है सर, इनका ऑक्टेट एक्सपैंड कर जाता है। ऐसे भी कंपाउंड हमें देखने को मिलते हैं। कोई एग्जांपल बता दो, मजा आ जाएगा। फटाफट कमेंट बॉक्स में एग्जांपल, बहुत ही बढ़िया, राघव परमार जी हमें एग्जांपल बता रहे हैं, बहुत शानदार। दो तीन लोग अब बताने लगे। P C L five, P C L five का अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो फॉस्फोरस के पास यहाँ पे पांच बॉन्ड बनाएगा, पांच क्लोरीन के साथ, टोटल दस इलेक्ट्रॉन होते हैं। एसओ या ऐसे ले लो, एक बच्चा SO3 कह रहा है, SO3 अगर हम लेंगे तो सल्फर ऑक्सीजन के साथ तीन डबल बॉन्ड बनाएगा और तीन डबल बॉन्ड बनाने के लिए यहां पे टोटल बारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। आप SF6 ले लो, छह सिंगल बॉन्ड, छह सिंगल बॉन्ड के लिए यहां पे बारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। फिर आप ऐसे ही SF4 ले लो, SF4 में सल्फर के पास दस इलेक्ट्रॉन एटसेट्रा। ये सभी कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं, ये सभी कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं सर, लेकिन इन सभी का ऑक्टेट एक्सपैंडेड होता है, इन सभी का ऑक्टेट एक्सपैंडेड होता है। क्या ये बात क्लियर? I F seven बिल्कुल, H two S O four बिल्कुल, H two S O four में सल्फर हो गया, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं सर। क्या यहां तक बात क्लियर है? अब चौथा, अब चौथ मतलब तीसरा लिमिटेशन जो है ना भाई, वो ईमानदारी से अगर हम कहें उस जमाने में मोए मोए था नहीं, ये मोए मोए हो गया भाई, इसके साथ, ऑक्टेट रूल के साथ। तीसरा एग्जाम्पल जो है, चलिए कॉपी कर लिया, सीखे लिखिए, अगले पेज पे चलते हैं। अगले पेज पे चले गया, बहुत बढ़िया। हाँ अब मोए मोए हो गया भाई। सर ऑक्टेट एक्सपैंडेड कैसे है? अबे ऑक्टेट का मतलब आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, यो भाई दस इलेक्ट्रॉन लेके बैठा है। ऑक्टेट का मतलब आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, बारह इलेक्ट्रॉन लेके बॉन्ड बना रहा है।
तो अगला जो है भैया बहुत ही प्यारा एग्जाम्पल है मोए मोए का, किसके साथ? नोबल गैस के साथ, है ना। ऑक्टेट वाला अंकल जो है, जिस अंकल ने ऑक्टेट रूल दिया वो तो पूरा खुश हो रहे, बोले भैया ऑक्टेट रूल है, ये है वो है, नोबल गैस भाई नोबल गैस। मतलब ऐसा समझो कि तुम बाइक पे ऐसे जा रहे हो, पीछे बैठे हुए हो, तुम्हारा रिजल्ट आया है, तुम्हारा रिजल्ट आया है और तुम्हारे पिताजी तुमको दिए हुए हैं कि शर्मा जी का लड़का देखो 98% लेके आया, तुम बेवकूफ़ आदमी 92% में ही खुश है, बोल रहा है कि पापा ठंडा पिला दीजिए, चलो पिला देते हैं। और तुम्हारे पिताजी ऐसे पूरा शर्मा जी का लड़का तारीफ करके गुमटी की तरफ जा रहे हैं और गुमटी की तरफ मुड़े तो देखे शर्मा जी का लड़का छोटी गोल्ड लेके खड़ा हुआ है। वही हुआ इनके साथ भी। इन्होंने बोला भैया नोबल गैस तो कंपाउंड ही नहीं बनाते, बाद में पता चला लो नोबल गैस भी कंपाउंड बना रहे हैं। तो तीसरा इसका जो है वो है compounds of noble gases, compounds of noble gas. तुमने पूरी राम कहानी इसी बात पे कही कि नोबल गैस कंपाउंड बनाता ही नहीं है यार। पिताजी लेके जा रहे हैं और देखा तुम खुश हो गए, बोले देखा मैं कह रहा था बन जाओ इसके जैसा। <laughs> और 6% चाहिए इस ऐसे हरकतों के साथ। <laughs> तो खुद ही बोल देंगे नहीं नहीं तू ठीक है भाई, जैसा है तू ठीक है। <laughs> हाँ, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो compound of noble gases, noble gases भी like noble gases like krypton, xenon and radon forms compound, forms compound. और जैसे ही कंपाउंड इनका देखने को मिला भाई साहब एकदम मोए मोए हो गया इनके साथ कि यार बताओ जिस तर्ज पे हमने पूरी इमारत खड़ी की वो नीचे वाली ईंट ही खिसक ली। एग्जाम्पल के लिए अगर हम क्रिप्टन की बात करें तो क्रिप्टन का एक कंपाउंड देखा गया है फ्लोरीन के साथ के आर एफ टू। अगर हम रेडॉन की बात करें तो आपकी एनसीईआरटी कहती है रेडॉन के साथ भी एक ही कंपाउंड देखा गया आर एन एफ टू। लेकिन भैया ये जो जेनॉन है ना, ये तो आप समझ लो बोरा भर के कंपाउंड बनाता है, बहुत सारे कंपाउंड बनाता है विथ ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन, जैसे कि एक्स जी एफ सिक्स। इन सभी के स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट। X G F four JEE को पसंद है सर, एक्स जी एफ टू, इन सभी का स्ट्रक्चर, इन सभी का रिएक्शन विथ वाटर। फिर X G O F four, X G O two F two, फिर एक्स जी ओ थ्री, ये सभी इनके रिएक्शंस jee advanced को बहुत पसंद है। तो ये बहुत सारे कंपाउंड बना दिया और इसके कंपाउंड को देखने के बाद तो भैया हम तो हाँ जो बातें कर रहे थे सब बेकार, जो बातें कर रहे थे सब फालतू हो गई सर। समझ गए क्या? ये था तीसरा फैक्टर। इसके बाद दो फैक्टर और पढ़ेंगे, फिर हम आगे चलेंगे ऑक्टेट रूल के बाद आगे की बातें करने वाले हैं हम।
अगर आप मेरे से पूछो कि सर हमारा पेस कैसा चल रहा है, तो मैं जैसा सोच के आया था उसके हिसाब से, जैसे मैंने पहले सोचा था कि मैं आपको फजान रूल आज नहीं कराऊंगा, है ना, वो एस ब्लॉक जब हम कर रहे होंगे तब कराएंगे, लेकिन अगर मैंने फजान रूल कराया तो उसके हिसाब से वी आर डूइंग वेल। बहुत सारे सवाल भी हम कर रहे हैं ऐसे बीच बीच में, है ना, अभी अभी और भी सवाल करेंगे, इससे रिलेटेड भी खूब सारे सवाल करेंगे, क्योंकि खूब सारे सवाल पूछे जाते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। बहुत ही सिंपल सिंपल jee mains का आज के डेट में जो लेवल हो गया ना, और एडवांस का इस बार जो पेपर आया उसको देख के तुम्हें क्या लगता है कि ईमानदारी से पढ़ोगे तो तुम इनऑर्गेनिक के सवाल तो कर ही लोगे यार, फिर मतलब मैं तुम chemistry के सवाल भी कर लोगे, समझ गए। तो ये सब कंपाउंड जब बनने लगे तो आपने, आपने पूरा पूरा का पूरा नियम ये बोला कि ऑक्टेट जो है वो स्टेबल होता है। अबे इन ये सभी ऑक्टेट एक्सपैंड कर रहे हैं, ऑक्टेट तो ये पहले से ही थे। जेनॉन के कॉन्फ़िगरेशन की बात करोगे तो आप बोलोगे जेनॉन तो पहले से ही ऑक्टेट कंप्लीटेड था, फिर कंपाउंड क्यों बना रहा है, फिर तो बनाना ही नहीं चाहिए ना सर। चलिए इसके बाद हम आगे आते हैं, तीन नंबर के बाद हम चलते हैं किस पे सर, चार नंबर पे। चार नंबर पे हम बात करेंगे किसकी, odd electron species. Odd electron species. अब जितने भी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हैं वो कभी ऑक्टेट पूरा कर ही नहीं सकते। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का ऑक्टेट ऑलवेज इनकम्प्लीट रहेगा, ऑक्टेट ऑलवेज इनकम्प्लीट होगा, क्योंकि ऑड इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा सर, या इनकम्प्लीट होगा या ऑक्टेट कभी कंप्लीट नहीं होगा, है ना, मोस्टली इनकम्प्लीट ही रहता है, ज्यादा एक्सपैंड नहीं होता। इनका ऑक्टेट जाएगा कहां, जैसे ऑड स्पीसीज का एग्जांपल दे दो, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का, तो आप बोलोगे sir NO2, sir NO, sir ClO2, है ना, एटसेट्रा। ये सभी के सभी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हैं सर, ये सभी के सभी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हैं और इनका कभी भी ऑक्टेट पूरा नहीं हो सकता, इनका कभी भी, हाँ ऑक्टेट। एक बच्चा कह रहा है कि हाँ सर ये भूरा, अबे एक बात बता, अगर किसी के वैलेंस सेल में अगर कोई ऐसी स्पीसीज है जिसके वैलेंस सेल में सात इलेक्ट्रॉन है टोटल, कोई कंपाउंड है जिसके वैलेंस सेल में ऑड इलेक्ट्रॉन मतलब सात इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है, है ना, इन सभी का तू ऑक्टेट कैसे पूरा करवा सकता है? ऑक्टेट तो नंबर ही इवन है ना, octet is an even number. एक इवन नंबर को तू ऑड कैसे, मतलब एक ऑड नंबर को इवन बना ही नहीं सकते ना हम अपने आप। क्लियर है? इसके बाद हम आगे बात करते हैं अगले पॉइंट पे। चार नंबर के बाद पांच नंबर पे चलते हैं। पांच नंबर पे आता है pseudo inert configuration. Pseudo inert configuration. Pseudo inert configuration क्या होता है, किसी को पता है तो बताइए। इससे रिलेटेड अब हम सवाल करने वाले हैं, आने वाले पांच मिनट में सिर्फ और सिर्फ सवाल करेंगे रिलेटेड टू ऑक्टेट रूल, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। हम बात कर रहे हैं सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन की। आप सबसे पहले जान लो कि सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। ये जो कॉन्फ़िगरेशन की हमने बात की, सूडो फोर्स आप सभी ने पढ़ा ही होगा, अभी लॉज ऑफ मोशन वगैरह में पढ़ा ही होगा सूडो फोर्स, है ना। कहीं पे अगर नॉन इनर्शियल फ्रेम हो तो वहां पे हम सूडो फोर्स लगा के उसको वो करते हैं, मतलब एक्सेलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस को वो करके नॉन एक्सेलरेटेड करके फिर सवाल वगैरह करते हैं। यहाँ पे सूडो का मतलब है फर्जी, फर्जी इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो कोई भी आयन, ऐसा कोई भी ion which has n minus one S two n minus one है ना, डी टेन, या ऐसे पहले पी लिख लेते हैं, P six and N minus one D ten configuration, configuration also behaves somewhat inert. ये भी कुछ इनर्ट गैस की तरह या ये भी इनर्ट बिहेवियर दिखाते हैं और इनको हम कहते हैं सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि एग्जैक्टली इनर्ट गैस नहीं है, that is why they are called pseudo inert configuration. Example देके समझाता हूं, ध्यान से देखिएगा, एग्जाम्पल देके समझाता हूं, ध्यान से देखिएगा। जैसे ये क्या है sir, what is N minus one S two फलाना फलाना फलाना, या फिर इसको कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि ऐसा कोई भी कॉन्फ़िगरेशन, ऐसा कोई भी कॉन्फ़िगरेशन जिसके एन माइनस वन शेल में टोटल 18 इलेक्ट्रॉन हो जाए। अगर एन माइनस वन शेल में 18 इलेक्ट्रॉन है तो वो सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन होगा। एग्जाम्पल के लिए जिंक के कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं। आप बोलोगे जिंक का कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two and three D ten. अब यहां पे अगर आप देखेंगे तो आप बोलेंगे सर यहां पे देखो एन माइनस वन एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में छह इलेक्ट्रॉन और डी में टेन इलेक्ट्रॉन, टोटल अठारह इलेक्ट्रॉन है, लेकिन उसके साथ बाहर ये इलेक्ट्रॉन है। अगर इसको रिमूव कर दिया जाए, अगर इसको रिमूव कर दें तो ये सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। इसका मतलब है इसके अलावा और कुछ होना ही नहीं चाहिए सर। तो हमने बोला एक बार एक काम करते हैं, जिंक प्लस टू बनाते हैं। जिंक प्लस टू अगर हमने बनाया तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुआ one S two, two S two, two P six, three S two, three P six and three D ten. आप बोलेंगे सर देखो इसके वैलेंस सेल में, मतलब अब जो ये आयन बना है इसके सबसे आउटर मोस्ट में दस इलेक्ट्रॉन है, जो कि एन, ये एन की वैल्यू थी आउटर मोस्ट शेल, उससे एक कम वाले सेल अब बचा, उसमें एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में छह इलेक्ट्रॉन, डी में दस इलेक्ट्रॉन, टोटल अठारह इलेक्ट्रॉन है। इसको हम बोलेंगे क्या, सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन। इसको हम क्या बोलेंगे सर, सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन। इससे रिलेटेड अभी और सवाल पूछने वाला हूं, इससे रिलेटेड अभी और सवाल पूछूंगा। बस मैं देखो सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन में मैं तुम्हें ये नहीं बोलूंगा रट लो, मैं बस ये चेक करना चाहता हूं कि क्या तुम लॉजिकल अप्रोच लगा सकते हो, क्या क्या तुम लॉजिकल अप्रोच लगा के इसको सॉल्व कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए भी मैं पीरियोडिक टेबल में तुमसे सवाल पूछूंगा, तुम जवाब देते जाना, मैं पीरियोडिक टेबल पे तुमसे सवाल पूछूंगा, तुम जवाब देते जाना।
मतलब सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन क्या है सर? कि ये ये भी बिहेव करेगा इनर्ट। क्यों सर? जिंक टू प्लस के अलावा इसका कोई आयन देखा है? आप बोलोगे नहीं सर नहीं देखा, जिंक टू प्लस के अलावा इसका और कोई आयन नहीं देखा है सर। <coughs> क्लियर है? इसके और एग्जांपल करें। चलो मैं आपको पीरियोडिक टेबल पे कुछ बातें दिखाता हूं। देखो पीरियोडिक टेबल पे हम चल रहे हैं, पीरियड नंबर फोर की बात करते हैं। पीरियड नंबर फोर में ग्रुप नंबर ग्यारह है, ग्रुप नंबर बारह है, फिर तेरह है, फिर चौदह है, फिर पंद्रह है, फिर सोलह है। ठीक है, अब बोलेंगे हाँ सर, सर पीरियड फोर पे ये है कॉपर, कॉपर के बाद आएगा जिंक, जिंक के बाद इधर कौन आएगा सर? गाना गा लो, बाल गंगाधर इंडियन तिलक, कौन सा एलिमेंट आएगा बोलो? तो आप बोलेंगे गैलियम आएगा सर, है ना, बहुत ही बढ़िया। इधर चले तो आपका जर्मेनियम आ जाएगा, फिर आर्सेनिक, फिर सेलेनियम। अगर मैं कह रहा हूं, अगर मैं कह रहा हूं कि आपको बताना है कि which ion, which ion will have pseudo inert configuration, बस मैं यही पूछ रहा हूं तुमसे, सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन। तुम्हें क्रोनोलॉजी समझनी है भाई, तुम्हें इंजीनियरिंग करने जाना है, तुम रट्टा मार के थोड़ी जाओगे। तुम्हें ये पता होना चाहिए कि अगर मेरे को थोड़ी बात पता लग जाए, अगर मेरे को थोड़ी बात पता लग जाए तो हम बाकी काम कर लेंगे। देखिए मैंने क्या बोला कि अगर जिंक के लिए प्लस टू सूडो इनर्ट है तो कॉपर के लिए कौन सा आयन सूडो इनर्ट होगा, फटाफट बता दो। अगर जिंक के लिए प्लस टू सूडो इनर्ट है तो कॉपर के लिए कौन सा आयन सूडो इनर्ट होना चाहिए, बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया सर। नहीं नहीं, अबे जिंक प्लस टू होता है, जिंक नहीं होता है, जिंक का plus two form pseudo inert configuration है सर। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं कॉपर का कौन सा आयन आपका सूडो इनर्ट होगा? बहुत बढ़िया, एक नंबर भैया, कॉपर प्लस वन। मैं तुम्हारे सामने कॉपर प्लस वन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले कॉपर का और फिर कॉपर प्लस वन का लिख के दिखाता हूं। देखो इसकी अगर अपन बात करें तो अपन ऐसा लिख लेते हैं <clears throat> नियॉन, नियॉन का मतलब आपका टू पी सिक्स हो गया, टू पी सिक्स के बाद three S two, three P six, four S one, three D ten. S one हटाया, मतलब अगर अपन ने कॉपर वन कर दिया, अगर अपन ने कॉपर प्लस वन किया तो आप बोलोगे सर कॉपर प्लस वन में ये पूरा का पूरा कॉन्फ़िगरेशन तो एज it is रहेगा, हट कौन जाएगा सर, यहां से बस फोर एस वन गायब हो जाएगा, तो S two P six D ten हो गया कि नहीं हो गया यार, तुम्हारे सामने प्रूफ है। बहुत बढ़िया, अब तुम क्रोनोलॉजी समझ जाओ तो तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। सर गैलियम के लिए क्या होगा, गैलियम का कौन सा आयन हो जाएगा सर सूडो इनर्ट, बताओ गैलियम का कौन सा आयन सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन की तरह हो जाएगा जिसमें n minus one में मतलब आउटर मोस्ट से एक कम में s में दो इलेक्ट्रॉन, p में छह इलेक्ट्रॉन और d में टेन हो। बहुत बढ़िया सर, इस पे प्लस वन था, इस पे प्लस टू था, यही गाड़ी चलाते रहेंगे, यो प्लस थ्री हो जाएगा सर। मतलब हम यहां पे लिख सकते हैं gallium plus three ion will behave this way, फिर germanium plus two ion will behave, sorry plus four ion will behave this way, फिर आर्सेनिक का plus five ion will behave this way और सेलेनियम का plus six ion will behave this way. बोलो हाँ है ना?
यही क्रोनोलॉजी समझनी है सर, रट्टा नहीं मारना है दोस्त कि अगर इसका प्लस वन, इससे दो इलेक्ट्रॉन निकालने पे सूडो इनर्ट बन रहा है तो इसके बाजू वाला तीन इलेक्ट्रॉन निकालने पे बन जाएगा, इसके बाजू वाला चार पे, उसके बाजू वाला पाँच पे और उसके बाजू वाला छः पे। क्या मेरी बात आपको समझ में आई? बताइए हाँ है ना। ये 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 बात समझनी है कि सर इससे दो इलेक्ट्रॉन निकाला, हाँ अगर पहली बात तुम्हें थोड़ा सा पीरियोडिक टेबल में अरेंजमेंट नहीं पता है तो थोड़ा अरेंजमेंट आपको पता होना चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा बहुत आना चाहिए, तो और अच्छे से आप कर सकते हैं, तो और अच्छे से आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक खत्म होता है। अब इस पे हम सवाल करते हैं, आइए क्वेश्चन करते हैं। जो भी सवाल करा रहा हूँ जेई के आए हुए सवाल है। सबसे पहला सवाल है, एक एडवांस का आया हुआ सवाल है, देखिए विच ऑफ द फॉलोइंग, पुराना सवाल है थोड़ा, विच ऑफ द फॉलोइंग है ना, ओबे या ओबे नहीं, does not obey octet rule, इनमें से कौन सा ऑक्टेट रूल ओबे फॉलो नहीं करता है? ऑप्शन है पहला ए एल एफ थ्री, दूसरा A L C L three, तीसरा A L B R three, चौथा ए एल आई थ्री। मान लेते हैं कि ये सभी कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं और ये मल्टीपल चॉइस सवाल है, मोर देन वन करेक्ट है, इसमें एक से अधिक सवाल सही है। आइए देखते हैं आप क्या ऑप्शन करते हैं इसमें। एक से अधिक सही है सर। आप बोलोगे सर आप option A B C D क्यों नहीं देते? क्योंकि मेंस और एडवांस भी ए बी सी डी नहीं देते हैं यार, वो सभी one two three four option देते हैं। चलिए देखते हैं, बहुत बढ़िया, इनमें से कौन सा ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं करेगा? तो आप बोलोगे ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं करने के चार पांच कायदे कानून होते हैं, या तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हो जाए, या फिर आप बोलोगे सर या तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हो जाए, या नोबल गैस का कंपाउंड हो जाए, या सूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन हो जाए, या फिर हम कह सकते हैं कि वो हाइपरवेलेंट या हाइपोवेलेंट हो जाए। बहुत बढ़िया, मोर देन वन करेक्ट है, एक से अधिक सही है। चलिए तो अगर हम इसका सही आंसर देखें, मैं आपको पहले सही आंसर बता देता हूं। इसका सही आंसर है बी, सी एंड डी। देखते हैं कितने परसेंट लोगों ने सही आंसर किया, 41, 19 एंड मतलब बहुत सारे लोग सिंगल करेक्ट मान के इसको आंसर मार्क कर रहे थे। इसका सही आंसर है बी, सी और डी, तीनों ऑप्शन सही होगा। आपके मन में सवाल आएगा सर वाई नॉट ए, पहला बार। और देखिए अगर हम इसकी बात करें तो आप बोलोगे सर इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है। अगर हम इसकी बात करें इसके वैलेंस सेल में छह इलेक्ट्रॉन है। अगर हम इसकी बात करें इसके भी वैलेंस सेल में छह इलेक्ट्रॉन है। कैसे देखना चाहोगे? A L C L three को दिखाता हूं। आप बोलोगे sir A L C L three इस तरीके का कंपाउंड बनेगा, एल्यूमिनियम से जुड़े हुए तीन क्लोरीन, जिसमें एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉन मैं रेड कलर के डॉट से दिखा देता हूं, तीन इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल में इसके हो गए, क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन मैं पिंक कलर के क्रॉस से दिखा देता हूं सर, एक दो तीन चार ये हो गया। तो एल्यूमिनियम के वैलेंस सेल में आप बोलेंगे एक दो तीन चार पांच छह, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है? आप बोलेंगे टोटल छह इलेक्ट्रॉन है सर, इसके, इसके वैलेंस सेल में टोटल छह इलेक्ट्रॉन है। आप बोलोगे sir A L F three की बात करें तो ए एल एफ थ्री ने ऐसा क्यों नहीं किया?
सर AlF3 ने ऐसा क्यों नहीं किया? तो सुनिए, AlF3 जो है it is an ionic compound, ये एक आयनिक कंपाउंड है। ये कैसा कंपाउंड है सर? आयनिक कंपाउंड है। Since it is an ionic compound, चूंकि ये सर पोल कहाँ है, पोल नहीं आएगा। पोल लाने के लिए आपको बस आंसर इसमें कमेंट करना पड़ेगा। आप एबीसीडी कमेंट कर देंगे, कमेंट से पोल अपने आप पिक कर लेगा, चैट से पोल is being picked. तो आप यहां पे क्या देखेंगे, आप बोलेंगे सर ये आयनिक कंपाउंड है और आयनिक कंपाउंड होने के कारण यहां पे एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम प्लस थ्री के तरह काम कर रहा है, फ्लोरीन जो है वो एफ माइनस की तरह काम कर रहा है। एल्यूमिनियम प्लस थ्री के लिए अगर हम बात करें तो आप बोलोगे सर एल्यूमिनियम का बचपन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता था two comma eight comma three, अरे एल्यूमिनियम प्लस थ्री हो गया तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू कॉमा एट। सर फ्लोरीन की बात करें तो फ्लोरीन के बचपन का कॉन्फ़िगरेशन होता था टू कॉमा सेवन, एफ माइनस का कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू कॉमा एट। ये भी ऑक्टेट कंप्लीट है, ये भी ऑक्टेट कंप्लीट है। They are present in the form of ions, not as a covalent compound. Clear है क्या? ये बात क्लियर है? बताइए, बोलिए यस और नो। इस वजह से since it is an ionic compound, ये सभी आयनिक कंपाउंड नहीं है। आपके मन में एक सवाल आएगा, sir how to predict an ionic compound, आप कैसे पता करेंगे आयनिक कंपाउंड है? तो आयनिक परसेंटेज निकालने के लिए आपने हैनी स्मिथ इक्वेशन का नाम सुना होगा, है ना? किसमें सर? अ, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा पीरियोडिक टेबल में, जहां पे परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर जो है वो किसके बराबर होता है, तो आप बोलेंगे ये होता है 16 into delta E N electronegativity का difference plus 3.5 into delta E N का होल स्क्वायर। इस फॉर्मूले से हम परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर निकालते हैं। यहां से अगर हम पॉलिंग स्केल की बात करें, इस फॉर्मूले से अगर हम पॉलिंग स्केल की बात करें तो पॉलिंग स्केल ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में है ना, जो हमारे पास ब्रेक इवन पॉइंट होता है वो होता है डेल्टा ई एन बराबर 2.1। कितना? 2.1। मतलब 2.1 के लिए 50-50% कैरेक्टर आएगा, और अगर if delta E N is greater than 2.1 तो आपको कंपाउंड जो है वो आयोनिक कैरेक्टर का देखने को मिलेगा। एक बच्चा बहुत देर से परेशान था कि sir how B C L two is a covalent compound. मैं बोलूंगा इस फॉर्मूले में वैल्यू डाल और वैल्यू डाल के डेल्टा ई एन निकाल के देख, डेल्टा ई एन निकाल के आपको पता लग जाएगा कि it is a covalent और आयनिक कंपाउंड। यहां पे अगर आप पता करेंगे एल्यूमिनियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है, 1.5, fluorine is 4.0, this is 1.5, 3.0, this is 1.5, this is 2.8, this is 1.5, this is 2.5। यहां पे अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो आप बोलेंगे डिफरेंस आएगा 2.5 का, that is greater than 2.1। तो ये कंपाउंड जो है वो कैसा होगा सर? ये कंपाउंड जो है वो आयनिक नेचर का होगा, आयनिक नेचर का होगा। समझ गए क्या मेरी बात को? बताइए। बिल्कुल सर बाकियों में मैं यही तो बता रहा हूं, इस फॉर्मूले से हैनी स्मिथ इक्वेशन से आप ये पता लगा सकते हैं कि कोई कंपाउंड आयनिक काम करेगा या कोवेलेंट। कैसे? अगर किसी दो एलिमेंट के बीच में, अगर किसी दो एलिमेंट के बीच में डेल्टा ईएन का, डेल्टा ईएन की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 2.1 आएगी तो इसका मतलब कंपाउंड आयोनिक है, आप उसको आयंस की तरह ट्रीट करें। अगर डेल्टा ईएन की वैल्यू लेस देन 2.1 आएगी तो कंपाउंड कोवेलेंट है, आप उसको कोवेलेंट की तरह ट्रीट करें। अब आप में से बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे कि सर अगर 2.1 आ गया तो 2.1 आ गया तो भाई हमें और डेटा चाहिए, इतने डेटा के साथ हम नहीं कर सकते। एक बच्चा बहुत ही परेशान हो रहा है, है ना, पूछ रहा है कि ईएन क्या है। ईएन का मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, ईएन का मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। क्लियर है? फिर कुछ बच्चे आ जाएंगे बीच में कमेंट में बोलेंगे कि हमने ये पढ़ा वो पढ़ा, है ना, उनको मैं बता दूं, वो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे हमने 1.7 पढ़ा है। मैं बोलूंगा कोई बात नहीं, तूने 1.7 पढ़ा है, मैंने भी पढ़ा है और पढ़ाया है। ये जो 1.7 है ये मुलिकन स्केल ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के लिए काम करता है। हम मुलिकन स्केल में सवाल नहीं करते हैं सर, हमें पीरियोडिक टेबल में हम जो स्केल ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ईएन का मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, हम जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जानते हैं वो मुलिकन स्केल में नहीं याद करते हैं, हम पॉलिंग स्केल में याद करते हैं। तो हम तो पॉलिंग स्केल के हिसाब से ही ये खेल खेलेंगे, हम तो पॉलिंग स्केल के हिसाब से ही ये खेल खेलेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम अगले पेज पे चल जाते हैं सर और सवाल करते हैं रिलेटेड टू दिस कॉन्सेप्ट। चलिए अगला सवाल, which of the following compound is, which of the following compound is hypovalent? इनमें से हाइपोवेलेंट कंपाउंड कौन है, फटाफट बताइए। पहला BCl2, दूसरा, अ, दूसरा हम ले लेते हैं SF6, तीसरा SO3, चौथा PCl5। इनमें से हाइपोवेलेंट कंपाउंड कौन है, फटाफट कमेंट बॉक्स में। इसके लिए मैं पोल चालू नहीं कर रहा यार, पोल चालू करने वाला सवाल ही नहीं। 30 सेकंड खराब करेंगे पोल चालू करके, 30 सेकंड खराब करेंगे हम पोल चालू करके, पहले ही बता देते हैं। सर एक बच्चा पूछ रहा है ईएन कैसे फाइंड करें, बेटा कुछ कुछ एलिमेंट के ईएन की वैल्यू आपको याद करनी पड़ती है, है ना। फिर एक बच्चा पूछेगा क्या सबके लिए हम याद करके जाएंगे, क्या हर कंपाउंड के लिए हम चेक करेंगे? मैं बोलूंगा नहीं यार, AlF3 पे सतर्क रहना, बाकी तो सब आपको पता ही है। आप बोलेंगे इसमें सर ये क्या है, अरे 12 इलेक्ट्रॉन रख रहा है सल्फर, इसमें सल्फर के पास 12 इलेक्ट्रॉन, इसमें फॉस्फोरस के पास 10 इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे बेरिलियम के पास 4 ही इलेक्ट्रॉन है, 2 बॉन्ड 4 इलेक्ट्रॉन, तो ये हमारा हाइपोवेलेंट होगा। मेरे को बता दो ऑक्टेट रूल से कोई भी सवाल आएगा हाइपोवेलेंट हाइपरवेलेंट का कर लेंगे नहीं कर लेंगे, बताइए। हाइपोवेलेंट हाइपरवेलेंट का कोई भी सवाल आएगा कर लेंगे, जल्दी से बता दीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। हाँ भाई बोलो यार।
एक सवाल और jee mains का मैं खोज रहा हूं, अगर मिल जाए तो। खोजना क्या है, मैं खुद ही करा देता हूं। बहुत ही सिंपल सा सवाल है यार, एकदम फर्जी सा सवाल jee mains ने पूछा कि सर इनमें से ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज कौन सा है। सोचो एक बारी jee mains ने ये सवाल पूछ लिया, इनमें से ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज कौन सा है, और फिर लोग कहते हैं जेई तो बहुत कठिन है, इतना कठिन पेपर भाई कर सकते हैं, इनऑर्गेनिक तो कर सकते हैं, One Shot में इनऑर्गेनिक पढ़ के तो आप एग्जाम में सब देखो। आ, मैं ये बात कहता हूँ कि तुम One Shot इनऑर्गेनिक पढ़ोगे तो तुम बहुत ज़्यादा विद्वान नहीं हो जाओगे इनऑर्गेनिक chemistry के, क्योंकि तुम्हें नोट्स वगैरह बनाना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन तुम jee mains के सवाल करके One Shot से आ सकते हो इनऑर्गेनिक के, है ना। हाँ चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है <clears throat> कि which of the following, मिल भी जाएगा शायद आगे चल के हमें, which of the following compound is compound does not obey octet rule. JEE Mains 2021 या 22 का सवाल। पहला CO2, दूसरा NO2, तीसरा O2, चौथा HF। Octet rule में हाइड्रोजन का डुप्लेट होता है, ये भी मान के चलेंगे सर। बताइए क्या होगा इनमें से आंसर, बोलिए भैया क्या होगा आंसर, तुरंत कमेंट बॉक्स पे बताइए। क्यों सर? आप बोलेंगे सर इसको अगर मेरे को सॉल्व करना है, मेरे को ना बड़े बड़े बोल्ड लेटर में दिखना चाहिए कि ये तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है और ऑड नंबर कभी 8 कैसे हो सकता है। अबे 8 कभी ऑड नंबर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता सर। इसका मतलब यही हमारा आंसर हो गया। ये इनो सवाल होते हैं सर, याद रखना chemical bonding के most of the questions are eno type question. Eno मतलब सवाल खत्म 6 सेकंड में, सातवां सेकंड भी नहीं लगना चाहिए। क्लियर है ये बात? तो फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए क्लियर का जो सिंबल आपको बताया था। फिर हम आगे चलते हैं, फिर हम आगे चलते हैं, आगे बात करेंगे। कॉपी कर लिया, सी के लिख दीजिए। इसके बाद एक छोटा सा कॉन्सेप्ट, नन्ना मुन्ना सा कॉन्सेप्ट, फिर हम हाँ। बहुत बढ़िया। चलिए अगला कॉन्सेप्ट आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा फॉर्मल चार्ज का। फॉर्मल चार्ज क्या होता है सर? तो फॉर्मल चार्ज बस हमें ये प्रेडिक्ट करने में मदद करता है कि कहीं पे कोवेलेंट या कोऑर्डिनेट बॉन्ड वगैरह तो नहीं है। इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या है, आइए देखते हैं। फॉर्मूला है फॉर्मल चार्ज जो है ये बराबर होता है total valence electron minus number of bonding electron, है ना, या <clears throat> number of non bonding electron minus, ये इक्वल टू नहीं, माइनस बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन। या मैं इसको एक तरीके से और लिख देता हूं, ध्यान से देखिएगा, इसी फॉर्मूले को मैं साइड में लिख देता हूं, आप और अच्छे से लिख सकते हैं। देखो फॉर्मल चार्ज जो है वो किसके बराबर होता है, TVE minus L P E minus B P E by two. आप बोलेंगे सर ये शॉर्टकट में लिख दे रहे हो, समझ कुछ नहीं आ रहा। देखो टीवी का मतलब है total valence electron, total valence electron. अगर हम बात करें एलपीई, एलपी का मतलब क्या है सर? लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, ऐसा इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। और लोन पेयर नहीं, लोन पेयर में कितने इलेक्ट्रॉन हैं। उसके बाद अगर हम बात करें बीपीई, तो बीपीई क्या हो जाएगा सर? आप बोलेंगे this is bond pair electron, मतलब बॉन्ड पेयर में कितने इलेक्ट्रॉन है, ये इसका जनरल फॉर्मूला है। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन की अगर हम टीवीई की बात करें तो टीवीई का फॉर्मूला जो है, टीवीई कैसे निकालेंगे सर? टीवी हम नॉर्मली निकाल लेते हैं ग्रुप देख करके। मैं ग्रुप के हिसाब से आपको टीवी बता दे रहा हूं। अगर किसी के पीरियोडिक टेबल का ग्रुप नंबर यहां पे लिख रहा हूं और यहां पे टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे। अगर ग्रुप नंबर वन है तो एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा, टू के लिए टू, थर्टीन के लिए थ्री, फोर्टीन के लिए फोर, फिफ्टीन के लिए फाइव, सिक्सटीन के लिए सिक्स, सेवनटीन के लिए सेवन, एटीन की जरूरत नॉर्मली पड़ती नहीं है, बट आपको पता है एटीन के लिए एट हो जाएगा सर। तो ये है टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ये है टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन। क्लियर है? अब इससे हम क्या करेंगे, एक दो फॉर्मल चार्ज निकालेंगे, एक जेई का सवाल करेंगे, फिर आगे बढ़ जाएंगे, है ना। इससे हम क्या करेंगे सर, एक दो फॉर्मल चार्ज निकालेंगे, एक जेई का सवाल करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। इसका मतलब क्या है कि कितने इलेक्ट्रॉन बॉन्ड नहीं कर रहे हैं, this is lone pair electron. इसका मतलब है बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन है, उसके साथ बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन है, उसको टू से डिवाइड कर देंगे sir. Clear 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 clear. चलिए <coughs> बहुत बढ़िया। एक बच्चा पूछ रहा है एल एफ थ्री का नाम क्या है, एल्यूमिनियम ट्राईफ्लोराइड। चलिए सवाल करते हैं। जैसे मान लो मैंने आपको पूछा find formal charge on all atoms of, सबसे पहला O three और दूसरा NO2 positive, इन दोनों पे करेंगे सर। इसके लिए आपको सबसे पहले इनका लेविस डॉट स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, बिना लेविस डॉट स्ट्रक्चर के बहुत मुश्किल है। लेविस डॉट स्ट्रक्चर कैसा होगा सर, तो आप बोलेंगे देखो ओजोन ऑक्सीजन के पास कितने, एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन है। ये दूसरा ऑक्सीजन है, कलर चेंज कर लिया है सर, इसके पास एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन है। ये तीसरा ऑक्सीजन है जो इलेक्ट्रॉन मांगेगा कि भैया हमको इलेक्ट्रॉन दे दो, इसके पास भी छह इलेक्ट्रॉन है। अब होता क्या है सर, ध्यान से देखिएगा, ये दो इलेक्ट्रॉन आपस में बॉन्ड में चले जाते हैं तो ये डबल बॉन्ड इनके बीच बन गया। इसका ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है ये पूरी तरीके से कोऑर्डिनेट हो जाता है, ये पूरी तरीके से कोऑर्डिनेट हो जाता है। तो इस इलेक्ट्रॉन के, इसके इलेक्ट्रॉन को हम यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड में दिखाएंगे, मतलब इसके दो इलेक्ट्रॉन जो है इस बॉन्ड में जो दो इलेक्ट्रॉन है वो इस ऑक्सीजन के पूरी तरीके से।
अब अगर हमें फॉर्मल चार्ज निकालना है, अब अगर हमें फॉर्मल चार्ज निकालना है तो हम क्या करेंगे? आप बोलोगे सर हम ऑक्सीजन को नंबरिंग कर देते हैं, इसको ऑक्सीजन वन नंबर कर देते हैं, इसको ऑक्सीजन टू और इसको ऑक्सीजन थ्री नंबर कर देते हैं। तो सबसे पहले निकालते हैं formal charge on oxygen number one. आप क्या बोलेंगे सर? ऑक्सीजन ग्रुप सिक्सटीन को बिलोंग करता है, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए छह, माइनस ऐसे इलेक्ट्रॉन जिन्होंने बॉन्ड नहीं बनाया है एक दो तीन चार, माइनस ऐसे इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में है एक दो तीन चार, और इसको हम टू से डिवाइड कर देंगे, इस पे फॉर्मल चार्ज आया जीरो, इस पे फॉर्मल चार्ज आया जीरो। उसके बाद आगे चलते हैं, अगर हम बात करें formal charge on oxygen number two, कैसे निकालेंगे सर? तो आप बोलोगे सर ये दूसरा है ऑक्सीजन है, इसके पास कितने ऑक्सीजन है? ग्रुप सोलह, छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन, कितने खाली इलेक्ट्रॉन है सर? एक दो माइनस दो, कितने इलेक्ट्रॉन बॉन्ड में गए इसके? इधर चार और इधर दो, छह बाई टू, तो ये कितना आ गया सर? आप बोलेंगे ये हो गया six minus two minus three that is one, हमेशा साइन के साथ इसको लिखते हैं प्लस वन। फिर अगर हम बात करें formal charge on oxygen number three, तो आप बोलेंगे सर इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस सेल में? छह, माइनस कितने खाली इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार, इसने अपना इलेक्ट्रॉन दिया ही नहीं, माइनस इसके बॉन्ड में, ये वाले बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो बटे दो, तो ये कितना आ गया सर? माइनस वन। क्या मेरी बात क्लियर है? बताइए। अब मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक दूंगा, एक छोटी सी ट्रिक दूंगा जिससे आप फॉर्मल चार्ज सिर्फ स्ट्रक्चर बना के निकाल सकते हो, आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आप फॉर्मल चार्ज सिर्फ स्ट्रक्चर बना के निकाल सकते हो, आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। चलिए इसके बाद हम इधर आ जाते हैं सर। अगर हम बात करें NO2 positive की, किसकी बात कर लेते हैं सर? NO2 positive की, तो इसका स्ट्रक्चर आप बोलेंगे नाइट्रोजन बना लो, नाइट्रोजन पे ही पॉजिटिव चार्ज दे लो, तो नाइट्रोजन के पास चार इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एक दो तीन चार। फिर आप क्या करो सर, ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनवा दो, इधर ऑक्सीजन है एक दो तीन चार पांच छह, एक डबल बॉन्ड इधर, दूसरा ऑक्सीजन इधर, एक दो तीन चार पांच छह, दूसरा डबल बॉन्ड इधर। तो आइए इस पे बात करते हैं। आप बोलोगे सर फॉर्मल चार्ज निकालेंगे ऑक्सीजन नंबर वन, नाइट्रोजन तो एक ही है तो इसका नंबरिंग करने की जरूरत नहीं है, और ऑक्सीजन नंबर टू। सबसे पहले formal charge on oxygen number one कितना हो जाएगा सर? तो कोई भी ऑक्सीजन के पास छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसके लिए आपको इसको देखने की जरूरत नहीं है। इसको हम माइनस कर देंगे इस पे टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन से, जो कि कितने हैं आप, मतलब टोटल नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन से, जो कि है एक दो तीन चार, माइनस बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन है एक दो तीन चार बाई दो, ये कितना आया सर? जीरो। इसका मतलब इस ऑक्सीजन पे कोई भी फॉर्मल चार्ज नहीं है। बहुत ही बढ़िया। फॉर्मल चार्ज ऑन फटाफट नाइट्रोजन निकाल लेते हैं। आप बोलोगे सर टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास पांच होते हैं क्योंकि ये ग्रुप फिफ्टीन ऑफ पीरियोडिक टेबल को बिलोंग करता है। इसको माइनस करेंगे, इसके पास कितने खाली इलेक्ट्रॉन है? जीरो। माइनस करेंगे कितने बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ बटे दो, ये कितना आ जाएगा सर? प्लस वन। फिर अगर हम बात करें formal charge on oxygen number two, बेटा अगर तू स्मार्ट है और अगर बस इतना जानता है कि एक जैसी चीजों पे एक जैसा फॉर्मल चार्ज होता तो आप सिर्फ, सिर्फ यहाँ पे ये कहोगे सर ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन में कोई फर्क नहीं है, दोनों हूबहू सेम टू सेम है, तो इस पे भी फॉर्मल चार्ज का यही सेम फॉर्मूला होगा और इस पे जीरो आ जाएगा। अब मैं आपको दो आरबीआई देता हूं, अब मैं आपको दो आरबीआई देता हूं जिससे आप फॉर्मल चार्ज तुरंत कैलकुलेट कर सकते हैं, जिससे आप फॉर्मल चार्ज तुरंत कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, उन दो फॉर्मूले पे चलते हैं जिससे आप फॉर्मल चार्ज एकदम चुटकी बजाते कैलकुलेट कर सकते हैं सर, तुरंत से पहले। बिल्कुल आइडेंटिकल है तो फॉर्मल चार्ज सेम होगा, निकाल के फालतू मेहनत करने की जरूरत नहीं है। हाँ, निकाल के फालतू मेहनत करने की जरूरत नहीं है। बहुत बढ़िया। चलिए इसके बाद अगर हम तीन नंबर पे चलें, तीन नंबर पे हमारे पास क्या है सर बताइए? तो आप बोलेंगे तीन नंबर पे, तीन नंबर पे नहीं, हम अब एक आरबीआई लिखते हैं और खत्म करते हैं इस टॉपिक को, हैशटैग आरबीआई, जिससे आप कोई भी सवाल बिना देखे, मतलब बिना पूरा फॉर्मूला वॉर्मूला लगाए कर सकते हो। सर कहीं पे भी अगर इन केस ऑफ, पहला आरबीआई है, in case of coordinate bond, अगर कहीं तुम्हें कोऑर्डिनेट बॉन्ड गलती से भी दिख गया तो जहाँ कोऑर्डिनेट बॉन्ड दिखेगा वहाँ पे दो चीजें होंगी, एक होगा डोनर एटम, एक होगा डोनर एटम, दूसरा होगा एक्सेप्टर एटम। जो भी डोनर एटम होगा ना उस पे क्या करो, डोनर एटम पे formal charge plus one, acceptor atom पे फॉर्मल चार्ज माइनस वन, याद रखना। जैसे आप देखो यहाँ पे सर, यहाँ पे डोनर एटम ये बीच वाला ऑक्सीजन था, इस पे फॉर्मल चार्ज प्लस वन आया। मैं फॉर्मल चार्ज नहीं निकालता, मैं बस ये स्ट्रक्चर बनाता, देखता अच्छा ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, इस पे प्लस वन कर दो, इस पे माइनस वन कर दो, simple, as simple as that. उसके बाद जो एक्सेप्टर एटम है उस पर माइनस वन कर दो, ये पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट ये याद रखना कि sum of formal charge on all atom, sum of formal charge on all atom will be equal to charge on molecule. ये चार्ज ऑन मॉलिक्यूल के हमेशा बराबर होगा sir, always will be equal to. देख लेते हैं सर, यहाँ पे अगर हम बात करें सबको जोड़ा, zero plus one minus one, total sum zero, इस पे चार्ज जीरो। यहाँ की अगर हम बात करें sir, zero plus one zero, total sum plus one, charge इस पे प्लस वन। ये दो चीजें हमेशा वैलिड होंगी, ये दो चीजें हमेशा वैलिड होंगी सर। फटाफट इसको कॉपी कीजिए, फटाफट कॉपी कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
हाँ भाई कॉपी कर लिया। हेलो, शेर ब्रेक मांग रहा है, शेर को ब्रेक नहीं मिलेगा। क्लियर है क्या ये बात बताइए? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सर नाइट्रोजन का लोन पेयर, अबे नाइट्रोजन कोई लोन पेयर नहीं है नाइट्रोजन पे, है ही नहीं भाई। अब एक सवाल कर लेते हैं jee mains का, आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। What is the formal charge on nitrogen in NO3 minus? NO3 minus पे नाइट्रोजन पे क्या फॉर्मल चार्ज होगा? आपका समय शुरू होता है अब। 30 सेकंड का सवाल है, 30 सेकंड से ज्यादा टाइम मिलना भी नहीं चाहिए, जल्दी करेंगे। जिसने इसका स्ट्रक्चर बना लिया वो बीस, पंद्रह बीस सेकंड में कर देगा, जिसने इसका स्ट्रक्चर बना लिया वो 15-20 मिनट में कर देगा। सर क्लास नोट्स कहाँ मिलेंगे? जितने भी manzil के लेक्चर हो रहे हैं उन सभी के क्लास नोट्स आपको ऐप पे मिल जाएंगे। हमारा एक ऐप है जिसका नाम है pw, है ना, आप गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हैं, और अब शायद ऐप स्टोर पे भी आ गया। मेरे पास तो एप्पल का फ़ोन नहीं है, बट जहाँ तक मेरे को पता अब तो ऐप स्टोर पे भी आ गया। सी ऑप्शन आने लगा है, बहुत तेज़ी से आंसर आ रहा है बच्चों का, बहुत बढ़िया, शानदार, ज़बरदस्त। देख लेते हैं एक बारी सॉल्व करके। अगर इसका स्ट्रक्चर बनाऊंगा तो मैं बोलूंगा देखो यार ये ऐसा नाइट्रोजन होगा, एक सीधा ओ पे नेगेटिव चार्ज, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऑक्सीजन और एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। ये है NO3 minus का स्ट्रक्चर। याद रखना सेकंड पीरियड के एक लाइन में बोल रहा हूं जो कि पता नहीं मैं क्लास में हर बार बोलता हूं, जहां पे भी पढ़ाता हूं, याद रखना पीरियड 2 के एलिमेंट कभी भी पीरियड सेकंड के element can never expand their octet, can never expand their octet, कभी एक्सपैंड कर ही नहीं सकते सर, सोचना भी मत कि ऑक्टेट एक्सपैंड कर सकते हैं। तो अब अगर इस पे फॉर्मल चार्ज निकालना है तो इस नाइट्रोजन को देख के तुम्हें क्या लग रहा है कि अरे ये नाइट्रोजन जैसा है वैसा है, इसमें कुछ खास है नहीं। हाँ, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने के कारण इस पे प्लस वन चार्ज आएगा, बोलो हाँ या ना। एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने के कारण इस पे प्लस वन चार्ज आएगा, बोलिए हाँ या ना। आइए हम देख लेते हैं, आइए हम देख लेते हैं इसको। अगर हम यहाँ पे बात करें तो आप बोलोगे सर देखो नाइट्रोजन के पास वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन थे, एक, ये दो इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के ही हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब अगर इसके लिए हम स्ट्रक्चर बनाते हैं, फॉर्मल चार्ज निकालते हैं, तो आप बोलोगे फॉर्मल चार्ज किसके बराबर हो जाएगा, नाइट्रोजन का टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो कि 5 है, माइनस बॉन्ड पेयर या माइनस इसके पास खाली लोन पेयर के इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 0, माइनस बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन 1 2 3 4 5 6 7 8 बाई 2। सॉल्व किया कितना आया सर, प्लस वन। जो बात मैंने कही थी वो सच साबित हुई, आपके सामने करके दिखाया। आप बोलोगे इसका आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, that is plus one, that is plus one. अठारह परसेंट लोग, अबे माइनस वन इतने सारे बच्चे क्यों मार्क कर रहे हैं? अबे माइनस वन इस ऑक्सीजन पे आएगा यार, ऐसे मत करो, जिस पे माइनस चार्ज उठा के नाइट्रोजन पे रख दिया, ऐसे ना करें मेरे भाई। स्ट्रक्चर बनाएं और स्ट्रक्चर बना के देखें, स्ट्रक्चर बनाएं और स्ट्रक्चर बना के देखें। गजब भाई गजब।
चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। तो अभी तक हम ऑक्टेट रूल की बात कर रहे थे, ऑक्टेट रूल को हमने गलत साबित कर दिया। अब लोगों ने बोला अच्छा एनर्जी वाला फैक्टर भी तो बीच में हमने रेज किया था, तो आइए अब अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं छोटा सा, फिर हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पे चलेंगे। अगला कॉन्सेप्ट है कोवैलेंसी का। अगला कॉन्सेप्ट है किसका सर? कोवैलेंसी का। क्या होती है कोवैलेंसी? देखिए ये बचपन की बात है, छोटे में आपने पढ़ रखा है, पांच मिनट लगेगा, उससे ज्यादा नहीं लगेगा इसको समझने में, पांच मिनट लगेगा, उससे ज्यादा नहीं लगेगा आपको समझने में। देखिए number of covalent bond formed by any atom is its covalency. कोई भी एटम कितने कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है वही उसकी कोवैलेंसी है। एग्जाम्पल के लिए अगर मान लो मैं आपसे पूछूं सी एच फोर में कार्बन की कोवैलेंसी कितनी है, सी एच फोर में कोवैलेंसी ऑफ कार्बन कितनी है, बताएंगे फटाफट, तुरंत बताइए भैया, कोवैलेंसी ऑफ कार्बन कितनी होगी, बताइए बताइए बताइए। सर स्ट्रक्चर बनाना सिखा दो, स्ट्रक्चर बनाना भी वीएससीपीआर और वीबीटी में ही सीखेंगे। बहुत बढ़िया, चार, एक नंबर भाई, एक नंबर। अब सुनना सर, कोवैलेंसी अगर हमें निकालना है तो हम कैसे पता करेंगे? तो हम लिखेंगे एटम, एटम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कोवैलेंसी के बराबर होगा। टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये बराबर किसके होगा? कोवैलेंसी के। क्या मेरी बात आपको समझ में आई? बताइए बताइए बताइए, आराम से, अभी टेंशन नहीं लेना। आपने बोला चार कैसे कर दिया सर, आपने बोला चार कैसे कर दिया? अबे एक दो तीन चार, इसने चार बॉन्ड बनाए, चार लिख दिया। कोई पांच बॉन्ड बनाएगा पांच लिख देंगे, कोई छह बॉन्ड बनाएगा छह लिख देंगे, है ना। <clears throat> चलिए, तो मैंने क्या बोला सर कि जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन किसी के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में होंगे वो उसकी कोवैलेंसी उतनी हो सकती है। आइए देखते हैं। जैसे मान लो मैंने नाइट्रोजन की बात करी, नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन की कोवैलेंसी कितनी हो सकती है सर बताइए। तो आप बोलेंगे नाइट्रोजन की कोवैलेंसी सर एक बार इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, one S two, two S two, two P three. और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कहां पे देखेंगे? वैलेंस शेल में देखेंगे सर। वैलेंस शेल के अलावा किसी को देखने की जरूरत नहीं है, इसको देखने की जरूरत नहीं है। आप बोलेंगे सर देखो टू एस टू का मतलब इस पे दो इलेक्ट्रॉन ऐसे आ गया, टू पी थ्री का मतलब इस पे तीन इलेक्ट्रॉन इस तरीके से आ गया, तो इसकी कोवैलेंसी कितनी हो गई भैया? फटाफट बताएंगे कितनी कोवैलेंसी है सर, बोलो कितनी कोवैलेंसी है बताइए। वही सिखाना हूं कोवैलेंसी फाइंड कैसे करते हैं। तो आप बोलोगे सर कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, खाली इलेक्ट्रॉन, अकेले इलेक्ट्रॉन, सिंगल, तुम्हारे जैसे कितने इलेक्ट्रॉन है? एक दो तीन, आंसर हो गया तीन। अपने जैसों को तो पहचान ही लोगे बे। नहीं सर उसमें भी दिक्कत हो जाती है कभी कभी। अबे अपने जैसों को तो पहचान लोगे। मैंने बोला अच्छा बहुत बढ़िया, ऑक्सीजन के बारे में बता दो। तो आप बोलोगे सर ऑक्सीजन का वैलेंस शेल कॉन्फ़िगरेशन है two S two two P four. फटाफट बताइए इसकी कोवैलेंसी कितनी, इसकी कोवैलेंसी कितनी होगी चाचा बताइए।
हाँ तुम्हारे जैसे इलेक्ट्रॉन खोजो, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं जो तुम्हारे जैसे हैं। बहुत बढ़िया, कितने हो गए? तो इसकी कोवैलेंसी हो गई, बिना देखे भी बता दोगे भाई तुम तो। सर हमें देखने की जरूरत नहीं है, ये सब हम नहीं देखते, हम सीधा आंसर करते हैं। बहुत बढ़िया, एकदम गोली के रफ्तार से आंसर आते हुए। इसके बाद अब सुनना, अगर मान लो मैं तुमसे पूछूँ सल्फर की कोवैलेंसी या सल्फर से पहले कार्बन की कोवैलेंसी कितनी होगी, तो देखो कार्बन की वैलेंस सेल की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे इसका कॉन्फ़िगरेशन है two S two two P two. इसका मतलब इसके पास इस तरीके से इसका कॉन्फ़िगरेशन है। अगर मैं यहां पे पूछूं इसकी कोवैलेंसी कितनी होगी, बताइए कितनी होगी? हाँ भाई, यहां पे इसकी कोवैलेंसी कितनी होगी सर? आप बोलेंगे कोवैलेंसी दो हो जाएगी। सर अभी कोवैलेंसी दो है भैया, उत्तेजित ना हो, कोवैलेंसी इसकी दो है। लेकिन अगर मान लो कुछ करके इस कार्बन को मैंने थोड़ी सी एनर्जी दी, बोली कार्बन भैया थोड़ा सा एनर्जी में आ जाओ ना, तो कार्बन स्टार बन जाएगा सर। एक स्टार में सब इंस्पेक्टर बन जाता है आदमी, तो कार्बन सब इंस्पेक्टर बन गया। अब क्या होगा सर, इसका ये वाला इलेक्ट्रॉन कूद के यहां चला जाएगा। इसका मतलब क्या है सर, अब इसकी कोवैलेंसी कितनी हो गई सर, बोलिएगा। अब इसकी कोवैलेंसी कितनी हो गई सर, बताइए। तो एक्साइटेड, इसको हम क्या बोलते हैं, स्टार का मतलब यहां से यहां जाना, एनर्जी बढ़ना, इसका मतलब ये एक्साइटेड स्टेट है सर, और ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है, पहली बार एक्साइट किया है सर। कितनी हो गई, तो आप बोलेंगे इसका, इसका आंसर हो गया, इसकी कोवैलेंसी जो हो गई वो हो गई चार। बहुत बढ़िया। जेई का एक सवाल करते हैं, जेई का एक सवाल करते हैं, आइए देखते हैं। क्वेश्चन है covalency of second excited state of chlorine will be, options are one, three, two, one, three, five, four, seven. आपका समय शुरू होता है आप चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका आंसर। पांच, बहुत बढ़िया। ये जेई का सवाल है सर, ये jee mains का सवाल है। आप बोलेंगे सर क्लोरीन का एक बार कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। बिना स्टार का क्लोरीन ये हो जाएगा टू एस टू, या सॉरी आउटर मोस्ट शेल में three S two three P five. लेकिन क्लोरीन के पास ना एक एज है, जितने भी थर्ड पीरियड के एलिमेंट होते हैं उनके पास थ्री डी जो है ना ये वेकेंट होता है सर, खाली पड़ा हुआ है। ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो जैसे ही आप देखोगे इसके डब्बे में मैं बनाऊंगा एक दो, इधर से मैंने बनाया एक दो तीन चार पांच, और इधर थ्री डी पूरा का पूरा वेकेंट है ना, थ्री डी पूरा का पूरा वेकेंट। मैंने जैसे ही इसको सब इंस्पेक्टर बनाया, एक स्टार लगाया, तो ये है एक्साइटेड स्टेट वन। इसमें क्या होगा, आप बोलोगे सर ये वाला इलेक्ट्रॉन उड़ के यहां चला जाएगा और ये वाला इलेक्ट्रॉन जैसे उड़ के वहां गया तब इसका कॉन्फ़िगरेशन, अब इसके पास कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए दोस्त, एक दो तीन, इधर चार हो गए, और डी में जो है, तो कॉपी कर लेते हैं, यही उठा के छाप देंगे। हाँ, डी में जो है यहां से एक इलेक्ट्रॉन उड़ के आ गया और डी में जो है एक इलेक्ट्रॉन और हो गया। इसकी कोवेलेंसी कितनी हो गई अब, तीन हो गई सर। देखो पहले एक था, अब एक दो तीन, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में तीन। मैंने बोला सर इसको एक बार और एक्साइटेड करो, सब इंस्पेक्टर से इसको इंस्पेक्टर बना दो भाई, दो स्टार। अब क्या होगा, अब एक और इलेक्ट्रॉन कूद के इधर चला गया, तो इसका अब इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी हो गई, तो आप बोलेंगे अब इसके पास टोटल पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे सर। कितने, पांच, और इसकी कोवेलेंसी हो गई। जेई के सवाल का सही आंसर था थ्री फाइव। एक बार और एक्साइट करेंगे तो क्या कोवेलेंसी हो जाएगी ये आप कमेंट बॉक्स में बता दो। इस सवाल का तो आंसर हो गया थ्री सी ऑप्शन, जो कि सत्तर परसेंट लोगों ने सही दिया। बहुत सही, जबरदस्त, एक नंबर भाई, एक नंबर। शेर को ब्रेक चाहिए, शेर को ब्रेक नहीं मिलेगा। <laughs> चलिए बताइए, अगर मैं एक बार और एक्साइट करता तो सेवन हो जाता। चलो एक और सवाल पूछ लूं भैया, तुरंत आंसर दे दोगे? सल्फर का मेरे को बता दो, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में भैया, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में क्या कोवेलेंसी हो जाएगी? सल्फर सेकंड एक्साइटेड स्टेट में, सल्फर का सेकंड एक्साइटेड स्टेट में क्या कोवेलेंसी हो जाएगी बताइए, बोलो भैया बोलो। तो आप बोलेंगे सर सल्फर को अगर हम नॉर्मल देखें, नॉर्मल सल्फर बिना स्टार वाला, तो इसकी कोवेलेंसी होती है दो। सल्फर को जैसे ही सब इंस्पेक्टर बनाया, एक स्टार लगाया, इसकी कोवेलेंसी हो गई चार। अबे ये ऐसा सवाल है, देखो जैसे बचपन में तुमसे किसी ने ये सवाल पूछा है कि एक रुमाल है उसका एक कोना काट देंगे तो कितने कोने होंगे इसमें, ऐसा कोई सवाल पूछा है तुमसे किसी ने कि एक रुमाल है जिसके चार कोने, चार किनारे, चार कोने बोल लेते हैं, किनारा तो ये हो गया, चार कोने, इसका एक कोना काट दिया तो कितने कोने बचे, बोलो बोलो भाई कितने कोने बचे? तो आप बोलोगे सर इसका एक कोना काट दिया तो ये इसका आंसर दे दो। तो आप बोलोगे सर पांच कोना, क्यों? एक दो तीन और यहां पे दो कोने बन जाएंगे, बस वैसा ही है। अबे एक इलेक्ट्रॉन को उछालेंगे ना तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, कौन सा, जहां से उछाला वो और जिसको उछाला वो। तो आपने बोला अच्छा मतलब सल्फर को अगर सब इंस्पेक्टर बना दिया से इंस्पेक्टर बना दिया तो छह इसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन और इसकी कोवलेंसी छह हो जाएगी। क्या ये बात क्लियर है बताइए, हाँ या ना? बहुत बढ़िया।
चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अरे बहुत सही। अब हम आते हैं दूसरे फैक्टर पे जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है for bond formation, that is VBT, valence bond theory. Valence bond theory की बात करते हैं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या-क्या बातें करता है सर? सबसे पहला यह बात करता है कि bond is formed, bond is formed to minimize energy, minimize energy and to minimize energy and gain stability. Energy कम करके स्टेबिलिटी गेन करने का तरीका है बॉन्ड फॉर्मेशन। पुरानी फिल्मों में आपने देखा होगा कि कोई लड़का बच्चा है जो हाथ से निकल गया है तो माँ बाप कहते हैं इसका ब्याह करा दो। माँ बाप क्या कहते हैं? इसका ब्याह करा दो तो अपने आप लड़का सुधर जाएगा, है ना। तो आप क्या बोलेंगे? ब्याह करा दो इसका, अपने आप लड़का सही लाइन पे आ जाएगा। तो वही सीन यहाँ पे भी है। Bond is form to minimize energy. अगर किसी में एनर्जी बहुत ज्यादा है भैया उसको कम कर दिया जाएगा और स्टेबिलिटी अपने आप बढ़ जाएगी। सर एनर्जी कम होते ही स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। जैसे गौतम गंभीर भाई साहब को देख लो, जी जी भाई साहब को, गुस्से में रहते हैं हमेशा, एनर्जी ज्यादा है तो इधर उधर ट्रोल होते रहते हैं, है ना, इधर उधर ट्रोल होते रहते हैं। वही अगर हम बात करें किस पे सर, कोई ऐसा बंदा है जो एकदम शांत रहता है, राहुल द्रविड़ टाइप का आदमी देख लो, सचिन तेंदुलकर टाइप का आदमी देख लो, ज़्यादा एकदम शांत स्वभाव में रहना। माही भाई देख लो, कोई था जो विकेट के पीछे से मैच पलट देता था, <laughs> है ना। चलिए आगे बात करते हैं। तो हमने बात क्या किया कि bond is form to minimize energy and gain stability, पहला पॉइंट। वीबीटी का दूसरा पॉइंट ये होता है कि bond formation, in bond formation, in bond formation valence shell electron participates. इसमें पार्टिसिपेट कौन करता है सर? वैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करता है, और वैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करके बॉन्ड बनाता है। तो नाम ही लिख दिया वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। क्यों? क्योंकि वैलेंस सेल का, वैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाता है। इसके लिए एक हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ H2 का एक डायग्राम है जो मैं आपको दिखाना चाहूंगा अगले पेज पे ले चल के, है ना। बहुत ही सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट था। ये दोनों वीबीटी के दो लाइनें बहुत सिंपल है सर। क्या कि बॉन्ड फॉर्मेशन होता है वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन से, तभी थ्योरी का नाम है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। दूसरा क्यों होता है सर? एनर्जी कम करने के लिए, स्टेबिलिटी ज्यादा करने के लिए। तो हम देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन, जो आप लोगों ने शायद, जो आप लोगों ने शायद फिजिक्स में, मॉडर्न फिजिक्स में भी पढ़ा होगा। मॉडर्न फिजिक्स में ऐसा डायग्राम पढ़ा है क्या, मेरे को बताना।
इस डायग्राम से सवाल पता नहीं jee mains ने कितनी बार पूछा, अभी दिखाऊंगा तुम्हें सवाल jee mains के। ये है हमारा y axis. इस y axis में हमने एनर्जी प्लॉट किया है। क्या प्लॉट किया है सर? एनर्जी प्लॉट किया है। ये है हमारा x axis. इस x axis में हमने क्या प्लॉट किया है? तो x axis में हमने r मतलब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, दो हाइड्रोजन एटम के बीच का डिस्टेंस प्लॉट किया है। अब मान लो यहां पे मैं एक हाइड्रोजन एटम को रखता हूं, यहां पे मैं एक हाइड्रोजन एटम को रख देता हूं, और मैं क्या कर रहा हूं, दूसरा हाइड्रोजन एटम यहां से इसके पास लाने की कोशिश कर रहा हूं, दूसरा हाइड्रोजन एटम यहां से इसके पास लाने की कोशिश कर रहा हूं। जब इन दोनों के बीच की दूरी इन्फिनाइट होगी तो कोई इंटरैक्शन यहां पे काम नहीं कर रहा होगा, कोई इंटरैक्शन यहां पे काम नहीं कर रहा होगा। सर जैसे जैसे ये हाइड्रोजन पास आएगा इसको लगेगा कि अबे यार हम ओवरलैपिंग करके हम आपस में थोड़ा सा, हम आपस में थोड़ा सा कॉमन एरिया शेयर करके बॉन्ड बना सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा सर, आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये पास आएंगे, सुनते जाना मेरी बात, अगर कभी भी बॉन्ड बन रहा है, अगर कभी भी बॉन्ड बन रहा है तो उस केस में एनर्जी कम होती है। जैसे जैसे इनको पास लाएंगे they will feel कि we can form bond, और यहां पे एनर्जी कम होनी शुरू होगी सर। एनर्जी कम होते जाएगी, होते जाएगी, होते जाएगी, एक पॉइंट पे आके एनर्जी मिनिमम हो जाएगी, एक पॉइंट पे आके एनर्जी मिनिमम हो जाएगी। और एनर्जी मिनिमम होने के बाद इस पॉइंट के बाद अगर हम इसको और पास लेके जाएंगे तो इसकी एनर्जी अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। ये है एनर्जी डायग्राम। अब इसको आराम से समझते हैं। सर अगर हम इस पॉइंट तक की बात करें, इस पॉइंट तक की बात करें तो यहां से लेकर के इस पॉइंट तक में आप देखोगे कि force of attraction is dominant as compare to force of repulsion. F R का मतलब रिपल्सिव फोर्स है, एफ ए का मतलब अट्रैक्टिव फोर्स है। अभी हम अट्रैक्टिव फोर्स और रिपल्सिव फोर्स की भी बात करेंगे, घबराइए मत। लेकिन जब हम इस पॉइंट पे पहुंचेंगे तो इस पॉइंट पे क्या होता है सर, अट्रैक्टिव फोर्स और रिपल्सिव फोर्स दोनों बराबर हो जाते हैं, और दोनों बराबर होने का मतलब अब ये सबसे स्टेबल पॉइंट पे है, अब ये सबसे स्टेबल पॉइंट पे है। अगर हम इससे और पीछे की तरफ चलें तो इस केस में आप देखेंगे एफ रिपल्सिव मतलब रिपल्सिव फोर्स बढ़ जाता है अट्रैक्टिव फोर्स से, और इंस्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाती है। अगर मैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की बात करूं, अगर मैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की बात करूं तो उसके केस में आपको ये वाला कोऑर्डिनेट अगर आप इसके लिए निकालोगे, अगर आप इसके लिए ये एनर्जी वाले कोऑर्डिनेट पे जाके यहाँ पे ये वैल्यू निकालोगे एनर्जी की, तो ये वैल्यू आपको पता है सर नेगेटिव में आएगी। ये वैल्यू आप सभी को पता है ये नेगेटिव में आएगी। ये वैल्यू कितनी आती है सर, आपको वैसे डाटा याद नहीं करना है बट ठीक है, ये वैल्यू कितनी आती है सर, तो ये वैल्यू लगभग लगभग minus four thirty six kilo joule आती है। कितनी आती है? Minus four thirty six kilo joule per mole पे आती है सर ये वैल्यू।
इसका मतलब अगर इस पॉइंट का, इस पॉइंट का मैं एक्स और y दोनों कोऑर्डिनेट निकाल सकता हूं। ये कौन सा कोऑर्डिनेट है, नीचे की तरफ ये y coordinate है, y coordinate आपको एनर्जी देगा। अगर हम x coordinate की बात करें जो कि ऊपर की तरफ यहाँ पे आएगा, अगर हम इसकी बात करें तो आपको पता है ये इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस देगा। इसकी अगर मैं चर्चा करूं तो ये आता है हमारा 74 पिकोमीटर, जो कि बॉन्ड लेंथ है H2 का, that is bond length of H2। तो यहां पे अगर मैं चर्चा करूं आपसे, यहां पे अगर मैं चर्चा करूं, ठीक है, कुछ लोग कमेंट बॉक्स में लिख रहे हैं कि सर ये 436 नहीं, अ, 435.8 होता है, ठीक है, उसको अपन 436 अप्रोक्सीमेटली ले सकते हैं, इतना कोई टेंशन की बात नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं, मेरी बात बहुत ही ध्यान से सुनना, अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो आपने क्या देखा सर, जहां पे force of attraction, force of repulsion दोनों न्यूट्रलाइज हो गया, वो पॉइंट सबसे स्टेबल पॉइंट था और इसी पॉइंट को हम बोलेंगे यहीं पे बॉन्ड फॉर्म हुआ है sir, bond formation is taking place at this point. क्या मेरी बात क्लियर है, बताइए, हाँ या ना? क्या मेरी बात क्लियर है, बताइए। अब मैं जेई के दो सवालों से, अब मैं जेई के दो तीन सवालों से इस टॉपिक को आपको और क्लियर करूंगा, सवालों के थ्रू अब हम इस पर क्लैरिटी लेकर के आएंगे। इसकी बात करें तो ये ग्राफ जो हम बना रहे हैं, एनर्जी मतलब दो हाइड्रोजन एटम के बीच पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ बना रहे हैं with respect to internuclear distance, उन दोनों के बीच के डिस्टेंस की। क्या आप सवाल करने के लिए तैयार हैं, बताइए। क्वेश्चन करने के लिए रेडी है तो फटाफट लिख दीजिए, फिर हम सवाल करते हैं। सवाल सवाल, एक सवाल तो यहां देख गया मेरे को, देखो jee mains 2020 का सवाल है, वैसे एडवांस भी इससे सवाल पूछता रहता है, है ना, मेंस एडवांस दोनों इस पे घुमा फिरा के सवाल देते रहते हैं। चलिए देखते हैं सवाल क्या कह रहा है। The potential energy curve for H2 molecule as a function of internuclear distances. कौन सा ऑप्शन सही है भाई? मुझे नहीं लगता कि इसमें तुम्हें ऑप्शन पढ़ना भी पड़ेगा, तुम खुद जानते हो कौन सा ऑप्शन सही है, तुम खुद जानते हो कौन सा ऑप्शन सही है। पोल पता नहीं मैंने क्यों स्टार्ट कर दिया, गलती कर दी, मेरे को फील हो रहा है कि पोल स्टार्ट करके गलती कर दी भाई, <laughs> पोल स्टार्ट करके गलती कर दी है। हाँ, पोल स्टार्ट करके कुछ नीट वाले बच्चे भी हैं, आप भी देख सकते हो, क्योंकि जेई के सवाल ही रिपीट होते हैं आपके भी पेपर में बहुत सारे। पोल स्टार्ट करके गलती कर दिया, इतना टाइम का तो ये सवाल ही नहीं, मैं आंसर टिक कर देता हूँ, यही वाला ऑप्शन सही होगा, पहले नीचे फिर एकदम मिनिमा फिर ऊपर, है ना, तो पहले आंसर टिक कर देता हूँ। ओहो, मुझे लगता है इसका आंसर लगभग 100% सही हो जाना चाहिए, है ना। यूट्यूब पोल पे 100% सही तो बहुत तगड़ी बात होगी यार, देख लेते हैं। पर कुछ लोग होते हैं ना जो गलती कर ही देते हैं। <laughs> हाँ, कुछ लोगों का अलग ही रिश्ता होता है गलतियों से।
बंद हो जा भाई। शेर अब पोल का आंसर चेक करना चाहता है लेकिन चेक ही नहीं हो रहा। चलो ये सवाल समझ गए, जब तक ये काम हो रहा तब तक एक सवाल और करते हैं। तब तक एक सवाल मैं देता हूं, देखो मान लो मैंने आपको ग्राफ दिया दो बॉन्ड का, अच्छा इसका आंसर आ गया B option is the correct option. ओहो 97.4%, गजब भाई गजब, मतलब 97% अगर यूट्यूब पोल में सही हो रहा है, गजब ही बात है, क्या है ढा दिया। मैं तो इनके बारे में सोच रहा हूं, एक बच्चे दो बच्चे ने ऐसे ऐसे कमेंट कर दिया होगा। एक बार लीडर बोर्ड देख लेते हैं। तो लीडर बोर्ड में इस सवाल के हमारे पास सैम, आदि, शिवा सचन, दीपक, प्रणव, अंशुल, कमलेश, बहुत ही बढ़िया। एक बार लीडर बोर्ड देख लेते हैं। अभी तक कुलदीप भाई हमारे साथ हैं, अंशुल, अंशुल पाल साहब हैं, Govind Jangid, empire of creation, इतने ही अंग्रेजी नाम किसका रख दिया भाई किसी ने। सबसे ज़्यादा अंग्रेजी नाम मैंने आज तक देखा था मिस्टर इंडिया में कैलेंडर रखा था किसी के माँ बाप ने उसका नाम। फिर उनैस इरफान, शिवानी तिवारी, अनिल कुमार, शिवांग तिवारी, ये दोनों एक ही है क्या? अलग अलग है, हाँ। <clears throat> भाग्येश बीस्ट, वाह भाई वाह, सैम, राहुल, ऐसे बहुत सारे नाम है, बहुत ही बढ़िया। लास्ट में अपन चेक करेंगे लास्ट तक जाते जाते कि कौन रहता है इस पोल में सबसे आगे, कौन जीतता है आज का, है ना। हाँ, तो अब मैं सवाल पूछ रहा था कि मैंने बनाया भैया एक डंडा, इस डंडे के पैरेलल इधर, अच्छा एक डंडा और बना दिया। मैंने बोला देखो यार दो बॉन्ड की बात करूंगा मैं, एक बारी बॉन्ड बात करूंगा एच ए बॉन्ड की, एक बारी बात करूंगा एच बी बॉन्ड की। इसके बारे में मैं आपको चार स्टेटमेंट दूंगा, आपको सही स्टेटमेंट चुनना है, ठीक है? बोलो हाँ या ना। सर एच ए बॉन्ड जो है वो मैं रेड कलर से बना के दिखाऊंगा, इसके बारे में रेड कलर से इसको मार्क करूंगा। तो देखिए यहां पे हमने रखा हाइड्रोजन एटम, ठीक है, यहां से हम ए को ला रहे थे, एच ए का ग्राफ कुछ इस तरीके से ऐसे गया और यहां आके खत्म हो गया। This is the graph for H A bond. फिर हमने क्या किया सर, एक दूसरा ग्राफ बनाया, दूसरा ग्राफ इस तरीके से था, वो इस तरीके से आया, ऐसे जाके यहां पे खत्म हुआ ऐसे। This is for H B bond. आपसे सवाल पूछा सबसे पहला, चार ऑप्शन दे रहा हूं, सही ऑप्शन टिक करना है इसमें। सबसे पहला बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर क्या होगा, H A is greater than H B, दूसरा बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर होगा H B is less than H A. Oh sorry, ये तो एक ही बात हो गई, H A is less than H B. पहला दो ऑप्शन हो गए, मल्टीपल करेक्ट है सर। तीसरे में बॉन्ड एनर्जी की बात करें, बॉन्ड एनर्जी की बात करें तो बॉन्ड एनर्जी के केस में आपको बताना है कि एच ए की बॉन्ड एनर्जी और एच बी की बॉन्ड एनर्जी में एच ए ज्यादा है, या चौथा ऑप्शन एच ए और एच बी की बॉन्ड एनर्जी में एच बी की वैल्यू ज्यादा है। चलिए बताइए, इस पर पोल नहीं कर रहा, बस ऐसे ही पूछ लेता हूं। चलिए सबसे पहले बॉन्ड लेंथ का बता दो, बॉन्ड लेंथ किसका ज्यादा? तो आप बोलोगे सर बॉन्ड लेंथ के लिए क्या करना, मिनिमा वाला पॉइंट को सेलेक्ट कर लो, ये मिनिमा पॉइंट इसका, ये मिनिमा पॉइंट इसका, इसको ऊपर लेके जाओ, इसको ऊपर लेके जाओ। आप बोलोगे सर यहां से यहां तक अगर हम बात करें तो ये बॉन्ड लेंथ किसका है, ये एच बी का बॉन्ड लेंथ है। सर यहां से लेकर के यहां तक अगर हम बात करें, यहां से लेकर के यहां तक अगर हम बात करें तो ये एच ए का बॉन्ड लेंथ है। इसका मतलब bond length of H B is greater है ना, एच बी का बॉन्ड लेंथ ग्रेटर है। B option, second option is the correct option. फिर अगर हम बॉन्ड एनर्जी की बात करें तो आप बोलोगे सर जो ज्यादा नीचे है उसकी बॉन्ड एनर्जी ज्यादा, सर एच ए की बॉन्ड एनर्जी यहां तक, एच बी की बॉन्ड एनर्जी इतनी ज्यादा, तो आप बोलेंगे सर बॉन्ड एनर्जी भी एच बी की ही ज्यादा है। तो two and four option is the correct. कितने लोगों का दोनों सही हो गया था बताइए? क्या इस तरीके का कोई भी सवाल आएगा आप कर लेंगे? ये आपको, अ, मॉडर्न फिजिक्स के अंदर भी देखने को मिल सकता है और chemistry में तो आता ही आता है। क्या ये बात क्लियर है बताइए? क्या ये बात सभी को क्लियर है बोलिए? बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया सर, वेरी गुड। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। अभी तक हम बात किसकी कर रहे थे सर कि वीबीटी की। अब होता क्या है देखो, वीबीटी जो है ना दो तरीके से बॉन्ड फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करता है। वीबीटी जो है वो दो तरीके से बॉन्ड फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करता है। सबसे पहला तरीका उसका क्या है सर, ओवरलैपिंग के थ्रू। सबसे पहला तरीका क्या है, ओवरलैपिंग। और दूसरा method of explanation of bond formation है दैट इज ओवरलैपिंग या पहले hybridisation plus overlapping, hybridisation plus overlapping. ये दो तरीके से ये आपस में बॉन्ड फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करता है। ये दो तरीका है इसको एक्सप्लेन करने का। एक एक करके हम थोड़ी थोड़ी बात इन दोनों की करेंगे कि हाइब्रिडाइजेशन प्लस ओवरलैपिंग में क्या अंतर है और केवल ओवरलैपिंग में क्या अंतर है। उसके बाद हम ब्रेक लेंगे। सर बी एल क्या होता है? बॉन्ड लेंथ होता है दोस्त। बी एल कहाँ लिखा है मैंने? बी एल तो लिखा ही नहीं कहीं मैंने यार। बी एल का मतलब बॉन्ड लेंथ है भाई। वैसे बी एल कहाँ लिख दिया?
ला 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 ला, बीएल तो लिखा ही नहीं है भाई कहीं। चलो तो सबसे पहले हम बात किसकी करेंगे सर? ओवरलैपिंग थ्योरी की कर लेते हैं। ओवरलैपिंग की अगर हम बात करें तो आराम से एक मिनट से देखिएगा, ओवरलैपिंग से कई सारे सवाल आते हैं, कैसे कैसे आते हैं देख लेते हैं एक बारी। ओवरलैपिंग थ्योरी की बात करें तो ओवरलैपिंग का मतलब होता है कॉमनली शेयर्ड, कॉमनली शेयर्ड वॉल्यूम, ठीक है, ऐसा वॉल्यूम जो कॉमनली शेयर्ड है, दो चीजों के बीच में कॉमनली शेयर किया गया है। पहली बात। ओवरलैपिंग का मतलब क्या है सर? ये ये कहता है, ओवरलैपिंग थ्योरी ये कहती है कि ऑर्बिटल ओवरलैप करके बॉन्ड बनाते हैं। ओवरलैपिंग थ्योरी क्या कहती है sir? Orbital overlap to form bond, to form bond. अब आपके मन में सवाल आएगा कौन कौन से ऑर्बिटल ओवरलैप कर सकते हैं, तो इसका आंसर है कि half filled orbital, half filled orbital with opposite spin या opposite spinning electron can overlap. तो सबसे पहला सवाल ओवरलैपिंग थ्योरी से जो आपको देखने को मिलेगा वो ये मिलेगा कि इनमें से पॉसिबल ओवरलैप्स आर, इनमें से कौन कौन सा पॉसिबल ओवरलैप है वो देखते हैं। पहला ऑप्शन आपको दिया मैंने वन में, एक ऑर्बिटल लिया मैंने, इसको खाली छोड़ दिया और एक ऑर्बिटल में मैंने एक इलेक्ट्रॉन बना दिया। क्या ये ओवरलैप कर पाएगा बताइए हाँ या ना? क्या ये ओवरलैप कर पाएगा बताइए हाँ या ना? बताइए, बोलिए। एक बच्चा बेचारा फ्यूचर एक्स नाम का बच्चा, वो कह रहा sir bond length inversely proportional होता है ना बॉन्ड एनर्जी के। अरे भाई वो एक जैसी चीजों के लिए ये बात होती है, मतलब अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजन का बॉन्ड बना रहा है तब, अब तुम एक बॉन्ड किसी दूसरे एटम के साथ बना रहे हो, एक बॉन्ड किसी दूसरे एटम के साथ, उसमें ऐसी बातें नहीं कह सकते अपन। खैर यहाँ पे वापस आते हैं, आप बोलोगे सर यहाँ पे ओवरलैप नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन लेते हैं, सर यहाँ पे मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है, क्या इसमें ओवरलैप होगा? तीसरा ऑप्शन, पहले दूसरे ऑप्शन का बता दो, Y N Y N Y N, बस इतना बता दो, Y N Y N Y N, बोलिए। तो आप बोलेंगे सर इसमें भी ओवरलैप नहीं हो सकता। फिर अगर हम बात करें कि एक ऑर्बिटल में मेरे पास ऐसा इलेक्ट्रॉन है, दूसरे ऑर्बिटल में भी मेरे पास ऐसा इलेक्ट्रॉन है, क्या इसमें ओवरलैप, तीसरे में ओवरलैप हो सकता है? आप बोलेंगे सर इस तीसरे वाले में भी ओवरलैप नहीं हो सकता सर, क्यों? क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन का स्पिन सेम है। चौथे पॉइंट की बात करते हैं, क्या इसमें ओवरलैप मेरे को देखने को मिलेगा? क्या मेरे को इसमें ओवरलैप देखने को मिलेगा सर? बताइए क्या लगता है ओवरलैप होगा या नहीं होगा? आप बोलेंगे सर देखो ना, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन ऑपोजिट स्पिन, मतलब दोनों इलेक्ट्रॉन ऑपोजिट स्पिन में है और सिंगली ऑक्यूपाइड है, तो यस यहाँ पे ओवरलैप होगा।
तो ओवरलैपिंग थ्योरी में सबसे पहला पॉइंट आपको यही ध्यान रखना, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन ओवरलैप करके बॉन्ड बनाएंगे। दो ऑर्बिटल तभी ओवरलैप करेंगे जब दोनों में ऑपोजिट स्पिन का इलेक्ट्रॉन होगा और एक एक इलेक्ट्रॉन होगा। फिर अगर हम ओवरलैप की बात करें तो ओवरलैप हमारे पास कितने टाइप के होते हैं सर? आप बोलेंगे ओवरलैप हमारे पास टोटल दो टाइप के होते हैं। एक होता है जिसको हम कहते हैं हेड ऑन ओवरलैप, कैसा? हेड ऑन ओवरलैप, और दूसरा होता है साइडवेज ओवरलैप। जब कभी भी हेड ऑन ओवरलैप होगा तो आप याद रखना इस केस में सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा। जब कभी भी साइडवेज ओवरलैप होगा तो साइडवेज ओवरलैप में या तो आपको पाई बॉन्ड देखने को मिलेगा या फिर आपको डेल्टा बॉन्ड देखने को मिलेगा। वैसे डेल्टा बॉन्ड हमारे सिलेबस में देखने को नहीं मिलेगा, बट हाँ इस तरीके से बॉन्ड बनते हैं। <coughs> मैं आपको एक बहुत ही, मैं आपको एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, बहुत ही सिंपल सा आरबीआई देता हूं कि कौन सा बॉन्ड किस टाइप का है। कभी भी, कभी भी अगर आपको, कभी भी अगर आपको दो लोब्स ओवरलैप करते हुए देखने को मिल रहा है, भाई मेरे को एक बात ये बता दे, लोब्स का मतलब तो जानते हो ना, लोब्स का मतलब तो जानते हो ना sir, what is delta tension मतलब ये सब आगे पढ़ेंगे, अभी डेल्टा क्या है वही तो पढ़ेंगे ना आगे भी, अगला पेज तो दे मेरे को। Sir what is delta, delta is बड़का भैया ऑफ अल्फा। हाँ बताइए क्या ये बात क्लियर है। इसके बाद कभी भी अगर आपको चार लोब आपस में ओवरलैप होते हुए दिखें तो आप आंसर टिक कर देना कि ये पाई बॉन्ड है, बाकी कुछ सोचना ही मत सर, बाकी क्या डेल्टा क्या सोचना मत। कभी अगर आपको आठ लोब आपस में ओवरलैप करते हुए दिखें तो आप बोल देना कि ये बॉन्ड डेल्टा बॉन्ड है। अब हम एक एक करके इन सभी बॉन्ड के फॉर्मेशन को एक एक करके समझेंगे, देखेंगे, जानेंगे, ठीक है। फटाफट कॉपी कर लीजिए, सी के लिख दीजिए। अब मैं आपको ओवरलैपिंग थोड़ी सी समझा दूंगा। ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा टिपिकल होता है, इसको अपन समझेंगे दस पंद्रह मिनट में और फिर हम ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट एंड करेंगे। चलिए क्लियर है यहां तक बात? <clears throat> ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं। अगर हम बात करें कभी भी सिग्मा ओवरलैप की, तो सिग्मा ओवरलैप कैसे होता, कब होता, इसकी बात ना करके मैं आपको सीधा ओवरलैप्स दिखाता हूं। आपको पता है सर जो एस ऑर्बिटल होते हैं वो कैसे होते हैं? आप बोलोगे वो स्फेरिकल शेप के होते हैं सर, ऐसा स्फेरिकल। स्फेरिकल मतलब मैं कह सकता हूं कि एक बॉल नुमा शेप के, इस तरीके से बॉल नुमा शेप का होगा स्फेरिकल ऑर्बिटल, है ना, बॉल नुमा शेप का एक एस ऑर्बिटल होगा। अगर हम पी ऑर्बिटल की बात करें, पी ऑर्बिटल कैसा होता है सर? तो पी ऑर्बिटल आपका डंबल शेप का होता है, डंबल शेप। इसमें जिस पोर्शन को मैं रंग रहा हूं ना वही आपका लोब कहलाता है। जिस पोर्शन को मैं कलर कर रहा हूं वो आपका लोब है सर, ये आपके लोब्स हैं। फिर अगर हम बात करें डी ऑर्बिटल के, तो डी ऑर्बिटल कैसे होते हैं भैया? तो आप बोलोगे जल्दी से शेप बता दो मेरे को डी ऑर्बिटल का, कैसा शेप होता है भैया?
तो आप बोलेंगे डी ऑर्बिटल का शेप, डी ऑर्बिटल का शेप डबल डम्बल होता है सर। हाँ, ये दो तरीके के होते हैं, एक्सियल और <clears throat> inter axial, but ठीक है। अब जो मैं कह रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। मैं क्या करूंगा, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिटल को ओवरलैप कराऊंगा और उनके साथ अपन देखेंगे बॉन्ड फॉर्मेशन। ठीक है, सबसे पहला overlapping of two S orbital, दो एस ऑर्बिटल को हम ओवरलैप करवाएंगे और यहां पे जो आप एस ऑर्बिटल देखेंगे उनको हम अलग-अलग एक्सिस में ओवरलैप कराएंगे। समझना एक्सिस क्या है सर। अगर ऊपर की तरफ मैं जाऊं तो इसका मतलब ये y axis है, अगर मैं इस तरफ जाऊं मतलब इधर इधर मूव करूं तो ये आपका x axis है, और अगर मैं बाहर और अंदर की तरफ की बात करूं तो ये z axis है। मतलब मैं जहां खड़ा हूं ये आपका x axis है, ऊपर और नीचे मेरे y axis है, और मेरे सामने और पीछे इस तरफ ये मेरा z axis है। ठीक है, अब मान लो मैं क्या करूंगा सर, s orbital को s orbital के साथ टक्कर करवाऊंगा तीन एक्सिस के अबाउट। आप मेरे को बताना कितने लोब टकरा रहे हैं। सबसे पहला x axis के अबाउट, फिर y axis के अबाउट, फिर z axis के अबाउट। सवाल आपसे पूछूंगा, जवाब भी आप ही दोगे। सवाल मैं आपसे पूछूंगा और जवाब भी मुझे आप ही दोगे सर। क्लियर है क्या? बताइए। सबसे पहले ये मान लो एक एस ऑर्बिटल है, ये एस ऑर्बिटल है, मैं इसको इस एक्सिस के अबाउट लेके आ रहा हूं, this is x axis. मेरे को फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दो कितने लोब टकरा रहे हैं। मैं इसको एक्स इस तरफ एक्स एक्सिस के अबाउट, आपको पता ना इस तरफ अगर अपन मूव करेंगे तो this is x axis. मेरे को बता दो कि कितने लोब्स टकरा रहे हैं, कितने लोब्स टकरा रहे हैं सर, जल्दी बताइए। दो लोब टकरा रहे हैं, इसका मतलब एस और एस अगर मिलेगा एक्स एक्सिस के अबाउट तो एक्स एक्सिस मतलब दोनों के टकराने की एक्सिस एक्स एक्सिस है, तो आप बोलेंगे सर सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, दो लोब का मतलब सिग्मा बॉन्ड, यही सिखाया था। ठीक है सर, इसको y axis के अबाउट लेके आता हूं, ये एक एस ऑर्बिटल है, ये दूसरा y axis के अबाउट आ रहा है। अब बता ये कौन सा y axis के अबाउट अगर मैं लेके आया, अब बताइए कौन सा। हाँ भाई तुरंत बताइए का है जो, कौन सा ऑर्बिटल, कौन सा, कितने लोब टकरा रहे हैं। आप बोलोगे सर y axis के अबाउट भी दो ही लोब टकरा रहे हैं सर, सिग्मा बॉन्ड। मैंने बोला अच्छा जेड एक्सिस के अबाउट लेके आते हैं सर, जेड एक्सिस किधर? तो आप बोलोगे देखो यार ये सामने की तरफ है, सामने की तरफ से इधर आ रहा है। आप बोलोगे दिख नहीं रहा है सर कुछ, मैं बोलूंगा मुड़ जाता हूं, देख सामने की तरफ से आ रहा है सर, कितने लोब्स टकरा रहे हैं बोलो यार, कितने लोब्स टकरा रहे हैं। आप बोलोगे अभी भी दो लोब टकरा रहे हैं सर, इसका मतलब ये भी सिग्मा। आपने देखा एस और एस कभी भी मिलेंगे, दो बॉल कभी भी टकराएगा, सिग्मा बॉन्ड ही बनाएगा, सिग्मा ओवरलैप ही करेगा, बाकी इसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है। फिर मैं सेकंड पे चलता हूं, मैं क्या करूंगा सर, एस प्लस पी का ओवरलैपिंग कराता हूं। अब पी ऑर्बिटल हमारे पास तीन टाइप के हैं, कितने टाइप के पी ऑर्बिटल है, तीन टाइप के, कौन कौन से, P X, P Y, P Z. तो एक बार क्या करेंगे, S plus P X S plus P Y, S plus P Z, ठीक है। एक बार एक्स एक्सिस से, एक बार y एक्सिस से, एक बार जेड एक्सिस से। मैं ऑर्बिटल ले गया हूं, हाँ ऑर्बिटल हमेशा बन पड़े रहते हैं मेरे पास। ये मान लो पी ऑर्बिटल है, हाँ देख रहे हो डम्बल, तो ये पी ऑर्बिटल है। अगर मैं इस पी ऑर्बिटल की बात करूं, सबसे पहले देखना ये ये कौन सा पी ऑर्बिटल है जल्दी बताओ। हाँ ये कौन सा पी ऑर्बिटल है जल्दी बताओ, तुरंत तुरंत बताते जाओ यार। हाँ गुब्बारे, बहुत बढ़िया। ये कौन सा पी ऑर्बिटल है जल्दी से बता दो यार। तुम भाई ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट एकदम खतरनाक तरीके से करके जाओगे। पी एक्स है, बहुत बढ़िया। सर पी एक्स के सामने अगर मैं एक्स एक्सिस के अबाउट लेके आ रहा हूं, क्या अगर मैं एक्स एक्सिस के अबाउट लेके आ रहा हूं एस ऑर्बिटल, कितने लोब टकरा रहे हैं बताओ, कितने लोब के टक्कर, तुम्हारे सामने टक्कर हो रही है, कितने लोब की टक्कर भाई जल्दी बोलो। आप बोलोगे सर टक्कर तो दो लोब की है, दिख रहा है सर हमें दो लोब की टक्कर है, इसका मतलब मैं कह सकता हूं सर यहां पे सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। अच्छा ये पी एक्स ही है सर, इसको नहीं बदला, देखो एक्स एक्सिस के अबाउट है, ये पी एक्स ही है। अब मैं यही एस ऑर्बिटल को एक्स एक्सिस की जगह y एक्सिस से लेके आ रहा हूं, तो एक्सिस के मतलब ये यहां बीच में आके फंसा, बीच में आके फंसने का मतलब आप बोलोगे सर एक दो और तीन, तीन लोब मिल रहे हैं। मैं बोलूंगा वो छोड़ सर, ये बीच में तो नोड है ना यार, यहां तो इलेक्ट्रॉन नहीं है ना, यहां तो इलेक्ट्रॉन नहीं है। आप बोलोगे सर अगर मान लो मैं इसको लेके आ रहा हूं और ये यहां टकराया तो तीन लोब टकराना है। तीन लोब के लिए मैंने कोई सा भी बॉन्ड बताया था कि सिग्मा पाई कुछ बनेगा, कुछ नहीं ना, तो तीन लोब का मतलब कोई बॉन्ड नहीं बनेगा सर। आप बोलोगे कोई ओवरलैप नहीं हो सकता सर। रीजन तीन लोब के टकराने का नहीं है, रीजन टकराने का है कि यहाँ पे नोड है। अबे जहां इलेक्ट्रॉन ही नहीं है वहां इलेक्ट्रॉन टकरा के वहां ओवरलैप कैसे करवाओगे यार, इस पोर्शन में इलेक्ट्रॉन होने के चांस ही नहीं है, हम चांस ले ही नहीं सकते कि नोड आए। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे आप यहाँ पे कोई बॉन्ड नहीं होगा। अच्छा ये इधर से लाया, कोई बॉन्ड नहीं। मैंने बोला अच्छा एक काम करते हैं, इसको जेड एक्सिस से लेके आते हैं, है ना, इसको कहाँ से लेके आते हैं, जेड एक्सिस से। ये है पी एक्स, अभी भी पी एक्स है सर, ये जेड एक्सिस सामने से आया, कहाँ टकराया देखो, सामने से आया, कहाँ टकराया। आप बोलोगे सर कितने लोब, तीन लोब, तीन लोब का मतलब बीच में नोड फंस रहा है सर, और बीच में नोड फंस रहा है तो कोनो बॉन्ड नहीं, तो आप बोलोगे यहाँ पे भी कोई ओवरलैपिंग नहीं। अब मैं बोलता हूँ अच्छा चलो पी वाई ले लेते हैं। अब तुम पी वाई के बाद क्रोनोलॉजी से करेंगे अपन, क्योंकि मुझे तुम्हें ना सोचने का तरीका सिखाना है। दे, देख के तो तुम कर ही लोगे यार, सोचने का तरीका सिखाना है कि हाँ क्या तुम अपने दिमाग को यूज करके काम कर सकते हो कि नहीं। पी वाई है, सभी को लग रहा है ये पी वाई है भाई, बोलो हाँ सर। सर पी वाई में एक्स एक्सिस के अबाउट लेके आए, एक्स एक्सिस के अबाउट लेके आए, कहाँ फंस गए सर? पी वाई में एक्स एक्सिस के अबाउट लेके आए, कहाँ फंस गए सर? नोड में फंस गए। आप बोलेंगे जीरो, कोनो ओवरलैप नहीं होगा। सर पी वाई में y एक्सिस के अबाउट लेके आए, कितने लोग टक्कर कर रहे हैं बोलो, कितने लोग, और सब हेड ऑन कर रहा है सर, देखो ना सामने सिर से सिर हेड ऑन ही है ये, तो आप बोलोगे sir sigma bond. Sir Z axis से लेके आए, आप बोलोगे जेड एक्सिस से बीच में फंस गए सर, यहाँ पे फंस गए, कोई ओवरलैप नहीं। अब इसको देख करके कोई समझदार बच्चा होगा तो वो बोलेगा सर पी एक्स के साथ एक्स में सिग्मा, पी वाई के साथ y में सिग्मा, पी जेड के साथ जेड में सिग्मा। इतना दिखाने की जरूरत ही नहीं है सर, क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं हम। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए, क्या मेरी बात क्लियर है? <clears throat> Is it clear, yes और नो? क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ sir, no overlap, no overlap and sigma. बहुत बढ़िया, यही क्रोनोलॉजी है यार, यही लॉजिक लगाना सीखना है, यही लॉजिक लगाना सीखना है। इसके बाद हम आगे चलते हैं, तीसरे नंबर पे चलते हैं। तीसरे नंबर पे हम क्या करेंगे सर, P प्लस P को टकरवाएंगे और इसमें याद रखना same type of P, same type of P orbital, P orbital can overlap, can overlap. इसका मतलब क्या है, अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया P x plus P Y कभी ओवरलैप करेगा, बताओ P x plus P Y कभी भी ओवरलैप करेगा? तो मैं तुम्हें एग्जांपल लेके दिखा देता हूं। मेरे पास दो पी ऑर्बिटल है, मेरे पास दो पी ऑर्बिटल है, है ना, मेरे पास दो पी ऑर्बिटल है। मैंने बोला ये है पी वाई, ये है P X. Sir X axis के अबाउट लेके आए, आप बोलोगे अरे सर नोड फंस गया, क्या फंस गया नोड। सर वाई एक्सिस के अबाउट लेके आए, अब क्या फंस गया, नोड फंस गया सर। सर जेड एक्सिस के अबाउट लेके आए, दोनों का नोड फंस गया सर। तो यहां पे क्या होगा, आप बोलोगे इस पे कभी भी ओवरलैपिंग नहीं देखने को मिलेगी सर, ओवरलैपिंग हो ही नहीं सकती। तो मैंने क्या बोला, बहुत अच्छी बात है भाई, बहुत ही बढ़िया। मैंने बोला अच्छा चलो अब एक काम करते हैं, हम एक्स एक्सिस के अबाउट, वाई एक्सिस के अबाउट और जेड एक्सिस के अबाउट कराएंगे तो, पर पी एक्स को पी एक्स से कराएंगे, पी वाई को पी वाई से कराएंगे और पी जेड को पी जेड से कराएंगे। और मैं फिर बोलूंगा भैया क्रोनोलॉजी समझना, जो क्रोनोलॉजी समझ गया उसको आंसर मिल जाएगा तुरंत। सबसे पहला सर ये एक पी एक्स ऑर्बिटल, ये पी एक्स। सर ये वाला पी एक्स कमजोर क्यों है सर? अब इसको टू पी मान लो, इसको थ्री पी मान लो, भाई हट्टा कट्टा है, थोड़ा साइज में बड़ा है। <laughs> तो चलिए बताइए, फटाफट बताइए ये कौन से एक्सिस के अबाउट ओवरलैप कर रहा है? आप बोलोगे सर दोनों P X P X X axis के अबाउट ओवरलैप कर रहा है, है ना, एक्स एक्सिस के अबाउट ओवरलैप कर रहा है, तो ये सिग्मा बॉन्ड बन रहा है सर, दो लोग, है ना, ठीक है सर। सर ये पी एक्स है, ये पी एक्स है, ये वाई एक्सिस के अबाउट ओवरलैप कर रहा है। अरे कितने लोब टकरा रहे हैं, दो और दो चार, कितने लोब आपस में टकरा रहे हैं सर जल्दी बताओ। वाई एक्सिस के अबाउट है ना, वाई एक्सिस के अबाउट अगर इसको टक्कर करें तो कितने लोब टकरा रहे हैं? तो आप बोलोगे सर अब चार लोब टकरा रहे हैं, इसका मतलब पाई बॉन्ड बन जाएगा। सर जेड एक्सिस के अबाउट अगर अपन बात करें तो जेड एक्सिस के अबाउट मैं ऐसे लेके आऊंगा, ऐसे तो कुछ नहीं नजर आ रहा सर, साइड से देखने की कोशिश कर, ये जेड एक्सिस के अबाउट आ रहा है, कितने लोब टकरा रहे हैं? आप बोलोगे सर अभी भी चार ही लोब टकरा रहे हैं सर, तो पाई बॉन्ड बना। अब भैया तुम में जितने लोग समझदार होंगे वो बोलेंगे अच्छा P X P X X में सिग्मा बाकी pi, P Y P Y Y में सिग्मा बाकी पाई।
P Z P Z, Z में सिग्मा, बाकी पाई। समझ में आया कि नहीं मेरे भाई, बताओ क्या ये बात क्लियर है? बोलिए हाँ या ना। क्या ये बात क्लियर है, बताइए हाँ या ना। बोलो, is it clear to all of you? अरे मैं यहाँ पे एक बच्चा कह रहा है same type of P orbital can overlap only. अबे same type of P orbital overlap करेगा, नेवर नहीं लिख सकते ना इसमें, इसमें नेवर क्यों लिखेंगे? क्लियर सर? <coughs> बहुत बढ़िया। अब मैं आपको डी ऑर्बिटल पे लेके जाने का मन तो है, बट डी ऑर्बिटल से रिलेटेड अब पी और डी का एक आपको दिखा देता हूं। पी और डी ऑर्बिटल का एक ओवरलैप आपको दिखा देता हूं, देख लो। पी और डी ऑर्बिटल का एक ओवरलैप आपको बस दिखा दूंगा, एक ओवरलैप दिखाऊंगा, ज्यादा टेंशन मत लो। या दो डी ऑर्बिटल का भी एक ओवरलैप दिखा देता हूं, ये देख लो। और देख लो, उसके बारे में लिखूंगा नहीं कुछ ज्यादा, क्योंकि बहुत ज्यादा सवाल उससे आता नहीं है। ये भी एक डी ऑर्बिटल है, ये भी एक डी ऑर्बिटल है। हाँ सर, ये डी ऑर्बिटल है D X, D X square minus Y square मान लो, है ना, ये D X square minus Y square X और वाई एक्सिस पे। अगर ये एक्स एक्सिस के अबाउट टकराए तो कितने लोब टकरा रहे हैं बताओ, बोलो यार, कितने लोब टकरा रहे हैं, जल्दी जल्दी बताते जाओ। अबे ब्रेक ब्रेक मत लिखो, दे दूंगा ब्रेक भाई, पानी वानी पी ले, तू तो पानी पी भी सकता, कुछ खा भी सकता है, खा ले खाना, ऐसे मैं गला पकड़ के थोड़ी बैठा हूं कि और कुछ नहीं खाएगा, खा ले यार, मैं नहीं खा सकता, तू तो खा ही सकता है दोस्त, खाने पीने में मनाही थोड़ी है। हाँ तो ये दो लोग टकरा रहे हैं। सर अगर हम इधर की बात करें, इधर कितने लोग टकरा रहे हैं, इधर ये, ये कौन सा एक्सिस था, सॉरी ये था आपका एक्स एक्सिस में दो लोग टकरा रहे हैं। सर वाई एक्सिस पे अगर आए तो कितने लोग टकरा रहे हैं बोलो, सर वाई एक्सिस पे भी दो लोग टकरा रहे हैं, है ना। अगर जेड एक्सिस पे लेके आए इसको ऐसे सामने से, जेड एक्सिस पे अगर सामने से ऐसे लेके आ रहे हैं तो अब कितने लोग टकरा रहे हैं सर, देखो इसके चार और इसके चार, ये सब आपस में टकरा रहे हैं। जेड एक्सिस के अबाउट ये क्या बनाएगा सर, जेड एक्सिस के अबाउट ये डेल्टा बॉन्ड बनाएगा। डी पे मैं बहुत ज़्यादा नहीं जाता हूँ। यहाँ पे नोट करने वाली बातें क्या क्या हैं, आइए उसको देख लेते हैं। यहाँ पे नोट करने वाली कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, उसको देख लेते हैं। हमने एक बात सीखी कि सर एस ऑर्बिटल अगर कहीं पे भी है, एस ऑर्बिटल कहीं पे भी है, it will only form sigma bond, only form. P orbital ये बना सकता है सिग्मा और पाई। डी ऑर्बिटल की बात करें तो ये बना सकता है सिग्मा, पाई या फिर डेल्टा। ये तीनों टाइप के बॉन्ड बना सकता है सर, ये तीनों टाइप के बॉन्ड बना सकता है। क्लियर है बताइए, is it clear to all of you? बहुत बढ़िया। अब हम देखेंगे ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी या एनर्जी का ऑर्डर देख लेंगे इनका, ठीक है। स्ट्रेंथ ऑफ ओवरलैपिंग देख लेंगे। चलिए, तो ये बात आप सभी को समझ में आ गई होगी। आगे लिखते हैं स्ट्रेंथ ऑफ ओवरलैपिंग।
Strength of overlapping. Overlapping के स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो इसमें याद रखना सबसे पहला पॉइंट क्या है सर कि सिग्मा बॉन्ड स्ट्रॉन्गर होता है पाई से। सिग्मा बॉन्ड जो है वो क्या होता है सर, स्ट्रॉन्गर होता है पाई बॉन्ड से, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है सर कि अगर हम सिग्मा बॉन्ड को कंपेयर कर रहे हैं, सिग्मा बॉन्ड की बात करें, किसकी बात करें सर, सिग्मा बॉन्ड की बात करें। ब्रेक दे दूंगा, टेंशन मत ले, इसको लिख के फिर देखते हैं, ब्रेक की बात करते हैं ना। हाँ, सिग्मा बॉन्ड की अगर हम बात करें तो सिग्मा बॉन्ड के लिए आप क्या देखेंगे कि सिग्मा बॉन्ड में ऑर्डर कैसा होगा, किसका क्या होगा, उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहला, if n value is same, if n value is same, अगर n की वैल्यू सेम है तो क्या देखने को मिलेगा। जैसे मान लो मैंने बोला सर 2s का 2s से ओवरलैप कराया सिग्मा बनेगा, 2s का 2p से ओवरलैप कराया तो भी सिग्मा बनेगा, और 2p का 2p से ओवरलैप कराया तो भी सिग्मा बनेगा। इनके स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या होगा बताइए, कौन सा बॉन्ड इनमें से 2s 2s, 2p 2p और 2s 2p में कौन ज्यादा होगा बताइए। हाँ भाई बोलो क्या ऑर्डर होगा इसका। <coughs> बहुत बढ़िया, तो आप इसमें देखेंगे, याद रखना इसमें क्या होता है कि सर पी पी ओवरलैप हमेशा स्ट्रॉन्गर होता है, तो एस एस, एस पी और पी पी में पी पी ओवरलैप ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, इस बात को याद रखना। अगर आप पूछो इसके पीछे रीजन क्या है सर, तो इसके पीछे सिंपल सा बहुत रीजन होता है। एस ऑर्बिटल की बात करें तो एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन जो है, एस ऑर्बिटल में अगर हम किसी एक डायरेक्शन में एक्स वाई जेड में डायरेक्शन में बात करें तो आप बोलोगे किसी एक डायरेक्शन में 1/3 इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेगा। इस एस ऑर्बिटल को अगर हम ओवरलैप करा रहे हैं इस डायरेक्शन में, तो इसके भी इस डायरेक्शन में 1/3 इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी है। थ्री डायमेंशन में इलेक्ट्रॉन कहीं भी हो सकता है, तो किसी एक डायरेक्शन में 1/3 प्रोबेबिलिटी है। अगर हम टू एस टू पी की बात करें तो आप बोलोगे सर एस के लिए तो इस डायरेक्शन में प्रोबेबिलिटी 1/3 की है, लेकिन पी के लिए जो प्रोबेबिलिटी होती है सर, पी का इलेक्ट्रॉन या तो इस तरफ होगा या इस तरफ, तो इसके लिए 50% मतलब 1/2 की प्रोबेबिलिटी है इस तरफ होने की। अगर हम टू पी टू पी की बात करें तो आप बोलोगे सर इस पी के लिए 1/2 प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन इस तरफ होने की, और दूसरे वाले पी ऑर्बिटल के लिए भी यहाँ पे 1/2 प्रोबेबिलिटी है। तो सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी का सम इसमें किसके लिए आ रहा है बताइए? सबसे ज्यादा सम यहाँ पे किसके लिए आ रहा है बताइए?
बोलो। तो आप बोलोगे सर सबसे ज़्यादा सम प्रोबेबिलिटी का इसके लिए आ रहा है तो ये सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। ये कब सर? जब n की वैल्यू सेम है। सेकेंड पॉइंट की अगर हम बात करें, if n is different, second point की बात करें, if n is different, उस केस में क्या होगा सर? तो उस केस में आप देखेंगे n1 plus N two जिसका ज्यादा उसका स्ट्रेंथ कम। बस ये याद रखना, N one N to ज्यादा होने से क्या होगा सर? दूरी बढ़ जाएगी, दूरी बढ़ जाएगी तो स्ट्रेंथ कम हो जाएगा, दूरी बढ़ जाएगी तो स्ट्रेंथ कम हो जाएगा। कॉपी कर लीजिए फिर हम सवाल करते हैं फटाफट, कॉपी कर लीजिए फिर हम सवाल करते हैं फटाफट। हाँ बहुत बढ़िया। वन बाई थ्री का मतलब है कि यार अगर मैं किसी एस ऑर्बिटल पे चलूं तो या तो X, X axis, Y axis और जेड एक्सिस, तीन एक्सिस को डिवाइड किया तो तीन जगह में से किसी ना किसी जगह तो इलेक्ट्रॉन मिलेगा ना। तो प्रोबेबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो प्रोबेबिलिटी की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये समझाने का, समझने का रीजन है। चलिए इसके बाद आगे चलते हैं। <clears throat> फिर अगर हम तीसरे नंबर पे चलें, तीसरे नंबर की अगर हम बात करें तो अब हम तीसरे नंबर की नहीं, अब हम सिग्मा बॉन्ड की बात कर रहे थे, अब हम, अ, पाई बॉन्ड की बात कर लेते हैं। For pi bond, pi bond हमने देखा तीन टाइप का होता है, कौन कौन सा? एक तो पी और पी के बीच पाई, तो अगर पी ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल मिलके पाई बॉन्ड बना रहे हैं तो उसको पी पाई पी पाई बोलेंगे। अगर पी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल मिलके पाई बॉन्ड बना रहे हैं तो उसको पी पाई डी पाई बोलेंगे। और अगर डी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल मिलके पाई बॉन्ड बना रहे हैं तो उसको हम D pi D pi bond बोलते हैं। इन बॉन्ड्स को अगर आप देखेंगे ध्यान से तो इन बॉन्ड्स के लिए क्या ऑर्डर होगा आइए इसको देखते हैं। इन बॉन्ड्स के लिए क्या ऑर्डर होगा आइए देखते हैं। आप बोलेंगे सर इसमें अगर मैं देखूँ तो देखो पी ऑर्बिटल जो है, मान लो मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, पी ऑर्बिटल जो है इस तरीके से ये पाई बॉन्ड बना रहा है तो पी वाई ले लेते हैं एक्स एक्सिस के अबाउट पी वाई और पी वाई। आप बोलोगे सर इस न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन की दूरी, इस न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन की दूरी इतनी है, सही बात है। दूसरा ऑप्शन लेते हैं पी और डी, तो ये मान लो मैंने लिया पी वाई ले लिया, दिस इज पी वाई, और यहां पे हमने डी एक्स वाई ले लिया। डी एक्स वाई कैसा होगा सर? इस तरीके से होगा, इंटर एक्सियल। आपने बोला देखो यार इस बार यहां पे जो इस न्यूक्लियस से इसकी दूरी है ना ये इतनी है। अगर मैं तुमसे ये कहूं इस दूरी को डी वन कहूं, इस दूरी को डी टू, तो कंपेयर करके बताओ डी वन डी टू में कौन छोटा कौन बड़ा, बताइए। डी वन डी टू में कौन छोटा कौन बड़ा बताइए, बोलिए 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 बताइए। तो आप बोलेंगे सर डी वन डी टू में डी टू छोटा, सर दूरी कम तो फोर्स ज्यादा, ऑब्वियस सी बात है, दूरी कम तो फोर्स ज्यादा, फोर्स ज्यादा तो स्ट्रेंथ ज्यादा, तो इसी के कारण स्ट्रेंथ का ऑर्डर ये हो जाता है डी पाई डी पाई सबसे ज्यादा, फिर पी पाई डी पाई और सबसे कम पी पाई पी पाई। क्या मेरी बात क्लियर है? तो हम सवालों के लिए तैयार हैं, हम सवाल करेंगे सर आगे, बताइए। दो चार सवाल करेंगे फिर आगे बढ़ जाएंगे सर, बहुत बढ़िया। दो चार सवाल करेंगे फिर आगे बढ़ जाएंगे, बहुत ही बढ़िया। D one is greater than D three, वाह ये तो बहुत सही बताया, डी थ्री, हाँ ये अलग ही <clears throat> ब्रह्मांड में कुछ लोग पढ़ाई कर रहे हैं। <laughs> एक बच्चा कह रहा है अगर इस बॉन्ड पे नेगेटिव चार्ज है, बॉन्ड पे नेगेटिव चार्ज कैसे आता है यार? बॉन्ड पे नेगेटिव चार्ज कैसे आता है ये मैं नहीं समझ रहा। क्या कर रहे हो भाई तुम लोग, जादू वादू कर रहे हो क्या? <coughs> चलो इसके बाद आगे देख लेते हैं, थोड़ा सा थोड़े सवाल करते हैं। Question, compare strength of sigma bond for, सबसे पहला मतलब मैं ऑप्शन दे देता हूं आपको कंपेयर करना है ना। वन एस वन एस, इसको मैंने ए ऑप्शन दे दिया, फिर two S two S B, फिर two S two P C, फिर वन एस टू पी, ये हो गया डी। चलिए बताइए, इसमें ऑर्डर कंपेयर कीजिए, ए बी सी डी में कौन ज्यादा कौन कम, सबसे ज्यादा मैक्सिमम किसका होगा और मिनिमम किसका होगा ये बताना है। तो आप बोलोगे सर यहां पे ना एन वन एन टू की वैल्यू चेंज सी लग रही है मेरे को, कैसे? आप बोलोगे सर यहां पे अगर मैं N one plus N two की वैल्यू निकालूं तो ये कितना आ रहा है दो, सर यहां पे N one plus N two की वैल्यू निकालूं तो ये कितना आ रहा है सर चार, यहां पे एन वन मतलब ये वाले value N one plus N two की वैल्यू निकालूं तो ये कितना आ रहा है चार, सर यहां पे N one plus N two की वैल्यू निकालूं तो ये कितना आ रहा है तीन। इसका मतलब एन वन एन टू के हिसाब से ये तो सबसे स्ट्रांग है, तो सबसे आगे ए आ गया sir one S one S, उसके बाद डी आ गया सर, फिर इन दोनों पे चलेंगे। अब इन दोनों पे कंपेयर करना, आप बोलोगे सर एन की वैल्यू सेम है, एस एस से ज्यादा स्ट्रांग एस पी होता है, तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे सी और सबसे लास्ट में बी। कितने लोगों का ये ऑर्डर मैच कर गया, दिल बना दीजिए। कितने लोगों का ये ऑर्डर मैच कर गया, फटाफट दिल बना दीजिए। बहुत बढ़िया। फिर मान लो मैं तुमसे पूछता, अच्छा ये बता दो, दूसरा सवाल, टू एस टू एस, इसको ए बोला, टू एस टू पी इसको बी बोला, टू पी टू पी इसको सी बोला, फिर थ्री एस थ्री पी इसको डी बोला। अब क्या ऑर्डर होगा सर बताओ, अब क्या ऑर्डर होगा तुरंत बता दो। बहुत बढ़िया, अरे एक नंबर यार, एक नंबर भाई। अब क्या ऑर्डर आ जाएगा भैया जल्दी बताइए, ए बी सी डी में क्या ऑर्डर होगा? तो आप बोलेंगे सर देखो अगर हम एन वन एन टू की बात करें तो चार चार चार, तो चार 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 तो सबसे पहले जीतेंगे। इनमें से कौन सबसे ज्यादा? पी पी, तो आप बोलोगे सी सबसे ज्यादा सर, फिर बी सर, फिर ए सर, और सबसे आखिरी में कौन? डी। क्या हमारी बात क्लियर है बताइए? Am I clear to all of you? बहुत बढ़िया, सी बी ए डी, बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त भाई जबरदस्त।
अब मैं एक पॉइंट के साथ ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट से बॉन्ड फॉर्मेशन को दिखाऊंगा और फिर इसको गलत साबित करके हम आगे बढ़ जाएंगे, है ना। तो लिखिए, सबसे पहले हम छोटा सा बात करेंगे bond formation of, bond formation of NH3, formation of NH3 by overlapping concept. तो ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट में हमने क्या सिखाया कि सर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जितने होंगे उतना ही कोई बॉन्ड बना सकता है। आप बोलोगे सर नाइट्रोजन का एक बार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो वैलेंस शेल का, तो this is two S two, two P three. Two S two का मतलब इस तरीके से दो इलेक्ट्रॉन और टू पी थ्री का मतलब तीन इस तरीके से इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब नाइट्रोजन की औकात तीन बॉन्ड बनाने की है। मैंने बोला मान लो इस नाइट्रोजन के सामने मैं तीन हाइड्रोजन लेकर के आ जाऊं, तीन हाइड्रोजन लेकर के आ जाऊं और हर एक हाइड्रोजन में ऑपोजिट, इसके ऑपोजिट स्पिन का इलेक्ट्रॉन हो, हर हाइड्रोजन में इसके ऑपोजिट स्पिन का इलेक्ट्रॉन हो, हर एक हाइड्रोजन में इसके ऑपोजिट स्पिन का इलेक्ट्रॉन हो, तो क्या ये बॉन्ड बना लेगा? आप बोलोगे हाँ सर ये बॉन्ड बना लेगा। अब अगर मैं नाइट्रोजन के बॉन्ड की बात करूं, एन एच थ्री की बॉन्ड की बात करूं, तो आप बोलोगे सर इसमें जो बॉन्ड बनेगा वो इनके इनके बीच ऐसे ऐसे बनते जाएगा। सर इस बॉन्ड को अगर आप देखोगे ध्यान से तो सबसे पहला सवाल मेरा यह है कि ये वाला बॉन्ड सिग्मा है या पाई, ये बताओ। ये वाला बॉन्ड सिग्मा है या पाई बताओ, बोलो। पहले मेरे को छोड़ो भाई, देखो हाँ दो बज के, मतलब दो बज के नहीं, आठ बज के दो मिनट हुआ है, अपन दस मिनट में ब्रेक लेंगे, है ना, दस एक मिनट में ब्रेक ले लेंगे, ठीक है। हाँ ब्रेक दे दूंगा भाई, टेंशन मत लो, बट जो मैं पूछ रहा हूं उसका जवाब तो दे दे यार। अगर मैं पूछूं इन दोनों में ये दोनों कौन से बॉन्ड बनेंगे, तो ये है सर टू पी ऑर्बिटल, ये है सर वन एस ऑर्बिटल। अबे वन एस और टू पी में कैसा ओवरलैप पॉसिबल है ये बता मेरे को। अरे वन एस टू पी में कैसा? आप बोलोगे सिग्मा। किसके किसके बीच में सिग्मा बना? आप बोलोगे सर वन एस और टू पी के बीच में। ये कैसा बॉन्ड है? आप बोलेंगे सिग्मा। क्यों सर? एस ऑर्बिटल कहीं आ गया तो सिग्मा ही बनेगा, पाई तो बन ही नहीं सकता। तो ये भी वन एस और टू पी के बीच सिग्मा है सर, ये भी सिग्मा वन एस और टू पी के बीच में। इसका मतलब मैं बोलूंगा देखो यार ये भैया अपना नाइट्रोजन था, इसका दो लोन पेयर यहाँ पे माथे पे इसके बैठा हुआ है और माथे पे बैठ के यहाँ पे एक हाइड्रोजन, ये दूसरा हाइड्रोजन, ये तीसरा हाइड्रोजन, तीनों ही सिग्मा बॉन्ड हैं और सिग्मा वन एस और टू पी के बीच बने हुए हैं, जिसमें वन एस हाइड्रोजन का, टू पी किसका सर? नाइट्रोजन का। आप बोलोगे वाह सर बॉन्ड फॉर्मेशन भी सिखा दिया। मैं बोलूंगा रुको यार थमो, कुछ गड़बड़ी करके इसमें फिर आगे चलेंगे, अभी कुछ गड़बड़ी करेंगे फिर आगे चलेंगे सर। फिर मैंने बोला एक काम करते हैं, अब देखो तो बॉन्ड फॉर्मेशन की बात करते हैं किसकी, अब हम बात करेंगे bond formation of C H four, bond formation of C H four.
मीथेन की बॉन्ड फॉर्मेशन की हम बात करेंगे, सी एच फोर के बॉन्ड फॉर्मेशन की हम बात करेंगे। आइए देखते हैं कैसे। <clears throat> आप बोलोगे सर देखो कार्बन जो है ना, कार्बन के वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो आप सभी बोलेंगे एक सुर में कि सर कार्बन, कार्बन के वैलेंस सेल में इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है two S two two P two. अब यहाँ पे चार बॉन्ड देख के आपको पता है सर कि ये ना कार्बन ने बॉन्ड नहीं बनाया है सर, कार्बन ने बॉन्ड नहीं बनाया, क्यों? क्योंकि कार्बन बॉन्ड बनाता तो दो ही बॉन्ड बना पाता, ये कार्बन के एक्साइटेड स्टेट ने बॉन्ड बनाया है। तो कार्बन का एक्साइटेड स्टेट कुछ इस तरीके से देखने को आपको मिलेगा। बात मेरी सही है? आप बोलेंगे हाँ सर। अब अगर मैं बोला, अब अगर मैं बोला कि सर चार हाइड्रोजन आएगा अपना वन एस लेकर के ऑपोजिट स्पिन के साथ, कितने? चार अलग अलग हाइड्रोजन आएंगे अपने वन एस लेके ऑपोजिट स्पिन के साथ, तो मेरे को बताओ यहां पे बॉन्ड किस तरीके का बन रहा है? आप बोलोगे सर देखो इस वाले ने बॉन्ड बनाया, इस वाले ने बॉन्ड बनाया, इसने बॉन्ड बनाया, इसने बॉन्ड बनाया, कार्बन ने टोटल चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया, एक दो तीन चार। मेरा सवाल आपसे यह है, या मेरा एक क्वेश्चन आपसे यह है कि सर ये तीन बॉन्ड तो एक जैसे हैं, किसके बीच में? टू पी वन एस के बीच में, लेकिन सर ये वाला बॉन्ड तो अलग है ना। इसका मतलब इसमें से सारे कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड में से एक कार्बन हाइड्रोजन जो है वो वन एस टू एस के ओवरलैप से बन रहा है और बाकी के तीन हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है ये बन रहे हैं टू पी वन एस के ओवरलैप से। इसका मतलब तीन कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड एक जैसा होना चाहिए और एक अलग होना चाहिए, जो कि नहीं हो सकता भाई। तो हमें पता है, आपको पता है कि सी एच फोर में ऑल बॉन्ड्स आर सेम, लेकिन ये हमें क्या कह रहा है कि all bonds are not same, all bonds are not same, सारे के सारे बॉन्ड सेम है ही नहीं यार। ये तो धोखा है सर, सरासर धोखा है, सरासर धोखा है। इसका मतलब कुछ गड़बड़ है यहाँ पे। अरे एंगल वेंगल की बात अभी मत करो, क्योंकि ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट में हमें एंगल के बारे में नहीं पता था, अब पता लगेगा हाइब्रिडाइजेशन में। तो आप समझ गए क्या? आप समझ गए क्या यहाँ पे गड़बड़ी क्या है? गड़बड़ी ये थी कि सर हमने कॉन्सेप्ट तो बनाया, लेकिन हमारे कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था, and this was a drawback कि सारे बॉन्ड सेम नहीं है। ये आया ड्रॉबैक, और इसके बाद अब हम स्टार्ट करेंगे हाइब्रिडाइजेशन आफ्टर ब्रेक। थोड़े से ब्रेक के बाद हम हाइब्रिडाइजेशन स्टार्ट करेंगे। और मैं आपको बता दूं, याद रखना, हाइब्रिडाइजेशन के बाद इस चैप्टर का, ये तो क्या था, वो पिच पे हम प्रैक्टिस कर रहे थे, थोड़ी थोड़ी बात सीख रहे थे। हाइब्रिडाइजेशन के बाद, हाइब्रिडाइजेशन के बाद इस चैप्टर का ऐसा टॉपिक शुरू होता है जिससे सवालों का भरमार पड़ा है, जैसे मैं आपको दिखाता हूं। देखो, अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन के बाद बात करूँ ना, तो ये हाइब्रिडाइजेशन है, ये वी एस ई पी आर है। वी एस ई पी आर के बाद आप देखेंगे बहुत सारे सवाल यहाँ पे jee mains के पड़े हुए हैं। ये तो jee mains के ऐसे सवाल हैं जो मैंने यहाँ पे पिक किए हैं, बहुत सारे सवाल नीचे की तरफ पड़े हुए हैं सर, जो हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड है। और आप भी जानते हो कि वी एस ई पी आर और हाइब्रिडाइजेशन से सवाल भर भर के आता है, भर भर के आता है सर।
तो मैं आपको 20 मिनट का ब्रेक देता हूँ, 20 मिनट के ब्रेक के बाद हम मिलेंगे, ठीक है। हाँ, 20 मिनट का ब्रेक, मैं टाइमर स्टार्ट कर देता हूँ। और टाइमर कहाँ गया भैया? हाँ, और आप टेंशन ना लें, आप ये बात से ना घबराएं। अब जो पोर्शन स्टार्ट होने वाला है वो फुल ऑफ क्वेश्चन रहेगा सर, उसमें बहुत सारे सवाल होंगे और वो बहुत मज़ेदार मज़ेदार आरबीआई के साथ अपन सीखेंगे बहुत सारी चीज़ें। तो चलिए 20 मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, है ना। फटाफट आ जाना ब्रेक लेके भैया, कुछ खा पी लो, फिर मिलते हैं।
Hello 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 hello, sir को पढ़ना है, सर आ ही नहीं रहे। हाँ भाई, आवाज आ रही है मेरी? क्या मैं आपको फिर से दिखाई दे रहा हूं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए तो लास्ट मतलब अभी जाते जाते मैं आपको क्या समझा के गया यार, जो हमारा हाइब्रिडाइजेशन वाला कॉन्सेप्ट है ना, सिर्फ हाइब्रिडाइजेशन वाला कॉन्सेप्ट, उसमें थोड़ी सी गड़बड़ी है कि सारे बॉन्ड एक तरीके से नहीं आ रहे। अब हम अगले कॉन्सेप्ट पे चलेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is of hybridization. Hybridization क्या होता है? Orbitals of almost similar energy combine to form hybrid orbital. और इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? This process is called hybridization. Basically अगर आप अपने स्कूल के एग्जाम वगैरह में कभी लिखा होगा किसी जमाने में, तो आपने डेफिनेशन लिखा होगा intermixing of orbital of almost similar energy. तो this is intermixing of orbitals. कैसे orbitals? Of almost similar energy, लगभग लगभग सिमिलर एनर्जी वाले ऑर्बिटल को मिक्स करने को हम क्या कहते हैं? हम क्या कहते हैं? आपका हाइब्रिडाइजेशन। ऑलमोस्ट सिमिलर एनर्जी के ऑर्बिटल्स को मिक्स करेंगे। अब हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट कैसे काम करता है, ये एक बारी हम देख लेते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे और कब और क्या-क्या होता है। हाइब्रिडाइजेशन सेम एनर्जी नहीं, ऑलमोस्ट सिमिलर, ऑलमोस्ट सिमिलर, ठीक है। चलिए एक एक करके देखते हैं। अच्छा, एक सवाल इसके बाद, एक इस पेज के बाद ना ये बात करने के बाद एक सवाल करेंगे ओवरलैपिंग से रिलेटेड। तो चलिए, प्रोसेस ऑफ हाइब्रिडाइजेशन क्या है sir? Intermixing of orbital almost similar energy. तो मान लो मैं यहां पे ऑर्बिटल्स को मिक्स करता हूं, इन ऑर्बिटल्स को मिक्स करने से, इन ऑर्बिटल्स को मिक्स करने से क्या हाइब्रिड ऑर्बिटल बनता है? पहली बात तो ये करेंगे, क्या हाइब्रिड ऑर्बिटल बनता है, पहली बात ये, और दूसरा कि कितने orbital, number of orbitals hybrid orbital. तो अगर मान लो मैं कभी एक एस ऑर्बिटल के साथ एक पी ऑर्बिटल मिलाऊं, तो सुनना मेरी बात, बहुत ही सिंपल सी बात है, जितने हाइब्रिड ऑर्बिटल मिलेंगे, उत-, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल मिलेंगे उतने हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे, समझ लाना ये बात। तो एक एस और एक पी को मिलाया तो आप बोलोगे सर हाइब्रिड ऑर्बिटल कौन सा बना? ये एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल बना। एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल में कितने एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे? आप बोलोगे सर दो एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे, एक एस दूसरा पी, एक एस दूसरा पी। सिंपल है। दूसरे पॉइंट पे चलते हैं। अगर मान लो मैंने एक एस के साथ दो पी मिला दिया, अब क्या होगा सर? आप बोलेंगे सर अब एक एस और दो पी है ना, तो एस लिखो, फिर इसके ऊपर पी लिखो, और कितने पी है वो पावर की तरह लिख दो ऐसे। अब हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा sp2 और इसका नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल कितना होगा? तीन। कई जगह पे दो तीन सवाल और इससे रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं, उनको भी मैं यहां पे लिख देता हूं। देखो कई जगहों पे आपसे पूछ लेगा कि भैया बताओ इसमें परसेंटेज एस का कैरेक्टर कितना है, और पूछ देगा परसेंटेज पी कैरेक्टर कितना है। अगर आपको परसेंटेज एस या परसेंटेज पी कैरेक्टर निकालना है तो एस कैरेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप बोलेंगे एस ऑर्बिटल कितने हैं?
upon total orbital into hundred, है ना। एस ऑर्बिटल को हम टोटल ऑर्बिटल से डिवाइड करेंगे और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसका मतलब अगर पहले केस में हमें निकालना है, एस ऑर्बिटल एक है, टोटल ऑर्बिटल दो है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना आ जाएगा सर, फिफ्टी परसेंट। पी कैरेक्टर निकालना है, पी ऑर्बिटल कितने मिलाए थे, एक, टोटल ऑर्बिटल कितने थे, दो, इंटू हंड्रेड, ये भी कितना आ जाएगा सर, फिफ्टी परसेंट। दूसरे केस में अगर हम देखेंगे तो आप बोलोगे सर इसके केस में एस परसेंटेज जो है वो thirty three point three percent आ जाएगा, पी कैरेक्टर सिक्सटी सिक्स पॉइंट, इसको ऐड करें तो सिक्स, सिक्स आना चाहिए था, बट यहां पे थ्री लिखा है तो यहां पे सेवन परसेंट आ जाएगा। फिर तीसरा हाइब्रिडाइजेशन पे चलते हैं। मैंने क्या किया सर, एक एस और तीन पी मिलाया, अब क्या बन जाएगा, आप बोलोगे हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा S P three. S P three में आपके पास नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल होंगे चार, और ये जो चार हाइब्रिड ऑर्बिटल होंगे इसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर होगा एक ट्वेंटी फाइव और पी कैरेक्टर होगा सेवेंटी फाइव। इसके बाद अगर मान लो मैं एक एस के साथ तीन पी मिला सकता हूं, इससे ज्यादा तो मिला नहीं सकता, फिर मुझे डी मिलाना पड़ेगा। अगर ये डी ऑर्बिटल जो मैंने मिलाया है, अगर ये डी जेड स्क्वायर है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन होगा एस पी थ्री डी, और एस पी थ्री डी में नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल कितने बनेंगे, जितने ऑर्बिटल मिलाए थे, पांच मिलाए थे, पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। परसेंटेज एस हो जाएगा बीस, परसेंटेज पी हो जाएगा सिक्सटी, और डी का भी परसेंटेज इसमें निकल के आएगा that is twenty. बहुत बढ़िया। इसके बाद अगर मैं एक एस के साथ तीन पी मिलाया, फिर एक डी जेड स्क्वायर मिलाया और दूसरा D X square minus Y square मिलाया, तो इस केस में आप बोलेंगे सर हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा S P three D two, और यहां पे टोटल छह हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। परसेंटेज एस का कैरेक्टर कितना हो जाएगा, तो आप बोलेंगे S one upon six into hundred है ना, तो ये हंड्रेड बाई सिक्स परसेंट हो जाएगा, पी जो है वो फिफ्टी परसेंट आ जाएगा सर। फिर अगर हम बात करें, मान लो मैंने एक एस, तीन पी और तीन डी ऑर्बिटल मिलाया, मतलब Z square D X square minus Y square और इसके साथ डी एक्स वाई ले लिया मान लो, तो हाइब्रिडाइजेशन कहलाएगा S P three D three. यहाँ पे टोटल सात हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे और इसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर जो है वो कितना हो जाएगा, तो इसके लिए आप बोलेंगे one into seven upon one into seven, मतलब one upon seven into hundred, तो हंड्रेड बाई सेवन परसेंट ही हो जाएगा, ये हो जाएगा three hundred by seven percent. तो इस तरीके से हम हाइब्रिडाइजेशन निकाल सकते हैं। अब इसमें डरना नहीं है, क्या किया कैसे किया इस पर डरना नहीं है। हाइब्रिडाइजेशन मतलब कौन से ऑर्बिटल मिल रहे हैं उससे मिलकर हाइब्रिडाइजेशन बनता है, कितने एस और कितने पी मिल रहे हैं इससे मिलकर हाइब्रिडाइजेशन बनता है, पहली बात। दूसरी बात, आप जब कभी भी हाइब्रिडाइजेशन निकालेंगे तो कुछ नहीं करना है, जो ऑर्बिटल है उसका नाम लिख दो, कितने कितने ऑर्बिटल है पावर पे लिख दो, बस खत्म। अगर वन है तो वन लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है। कुछ बच्चे बोलेंगे सर एस और एस मिलके हाइब्रिडाइजेशन करेगा क्या? एस और एस मिलके हाइब्रिडाइजेशन नहीं करता है। दो एस ऑर्बिटल मिलके कभी हाइब्रिडाइजेशन नहीं करते हैं, क्योंकि दो एस ऑर्बिटल के लिए बॉन्ड फॉर्मेशन हमेशा याद रखना वो ओवरलैपिंग से एक्सप्लेन हो जाता है, उसके लिए इसकी जरूरत नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? इसके बाद अगर आगे के कुछ पॉइंट्स की हम बात करें तो अब सुनना और समझना जो मैं बताने जा रहा हूं। सर ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स है ना, ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है ये overlap to form, overlap to form bond, ये ओवरलैपिंग करते हैं और बॉन्ड बनाते हैं, बस। कैसे, आइए देखते हैं। अब मान लो मेरे को आपको CH4 का फॉर्मेशन दिखाना है, अब मेरे को आपको CH4 का फॉर्मेशन दिखाना है with the help of, with the help of क्या बताओ बताओ, ओवरलैपिंग प्लस हाइब्रिडाइजेशन। तो आइए देखते हैं formation of CH4, formation of CH4 कैसे करेंगे सर? तो आपने बोला देखो मेरे पास कार्बन एटम था जिसका वैलेंस शेल का hybridisation two S two two P two हो जाएगा। आप बोलोगे हाँ सर। सर ऐसे तो ये चार बॉन्ड बना नहीं सकता, तो ये क्या करेगा सर, ये हाइब्रिडाइजेशन कर लेगा। हाइब्रिडाइजेशन कैसे करेगा देखो सर, ये एक था एस टू एस का ऑर्बिटल, ये था टू पी का ऑर्बिटल। सर इसमें थे दो इलेक्ट्रॉन, इसमें थे दो इलेक्ट्रॉन। अब होगा क्या कि ये सारे के सारे ऑर्बिटल आपस में इंटरमिक्स करेंगे। इंटरमिक्स करने के बाद चार ऑर्बिटल बनाएंगे जो बिल्कुल एक जैसे हैं, उनका नाम होगा sp3। तो चार sp3 orbitals हमें मिलेंगे। कितने? चार sp3 orbitals हमें मिलेंगे। आप बोलोगे ठीक है सर, कैसे मिला? तो सर एक एस ऑर्बिटल और एक दो तीन पी ऑर्बिटल आपस में मिले और चार sp3 hybrid orbital बनाया। ये जितने भी sp3 hybrid orbital हैं ये सभी के सभी क्या करेंगे सर, अपने अंदर जो इलेक्ट्रॉन है उसको रीडिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। रीडिस्ट्रीब्यूट करने के बाद फिर ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाना चालू करेंगे। मतलब ओवरलैपिंग अभी भी होगी सर, ओवरलैपिंग अभी भी होगी, लेकिन अब ओवरलैपिंग किसके किसके बीच में होगी बताइए? तो ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये हाइड्रोजन का वन एस है। तो आप बोलेंगे सर देखो अब ये ओवरलैपिंग इसके बीच में होगी, ये ओवरलैपिंग इसके बीच में, ये इसके बीच में, ये इसके बीच में। इसका मतलब चार ओवरलैपिंग हुई, इसका मतलब चार ओवरलैपिंग हुई और चारों सेम हो गई सर। क्लियर है क्या? क्लियर है ये बात बताइए। और यहां पे भी हम आगे देखेंगे कि ये जितने भी हाइब्रिडाइजेशन है ना, इनका शेप फिक्स होता है। जैसे अगर sp3 की बात करें, ये VSEPR में हम देखेंगे, अगर sp3 की बात करें तो sp3 hybrid orbital अपने आप को टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में, चार ऑर्बिटल अपने आप को टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में इस तरीके से अरेंज करता है, और इस तरीके से अरेंज करने के बाद एस ऑर्बिटल आके यहाँ पे बॉन्ड बना लेते हैं, एस ऑर्बिटल आके यहाँ पे बॉन्ड बना लेते हैं।
यहां पे अगर आप देखेंगे तो अब देखो ये क्या क्या है, ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये वन एस है, ये वन एस है, ये भी वन एस है। सर ये एस पी थ्री है किसका, कार्बन का, ये भी एस पी थ्री है कार्बन का, ये भी एस पी थ्री है कार्बन का, ये भी एस पी थ्री है कार्बन का। इसका मतलब ये सभी के सभी ओवरलैप किस प्रकार के हैं, ये सिग्मा है या पाई है, ये बता दो। आपको देखने में क्या लग रहा है, कितने लोब्स आपस में टकरा रहे हैं बोलिए। आप बोलोगे सर यहां पे दो दो लोब्स टकरा रहे हैं और सभी लोब जो है वो सिग्मा है वन एस और एस पी थ्री के। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए, क्या ये बात क्लियर है बताइए, हाँ या ना? बोलिए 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 बोलिए, क्लियर है? हाँ, सभी लोग सही कमेंट कर रहे हैं, बिल्कुल सही कमेंट कर रहे हैं आप लोग, बिल्कुल बहुत बढ़िया। दो लोब्स टकरा रहे हैं, सिग्मा बॉन्ड है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए क्लियर है, आप बोलेंगे हाँ सर। अब हम आते हैं वीएसईपीआर थ्योरी पे। हम वीबीटी पे बहुत ज्यादा टाइम नहीं देके, मतलब हम हाइब्रिडाइजेशन पे ज्यादा टाइम ना दे करके हम वीएसईपीआर थ्योरी पे आते हैं और वीएसईपीआर थ्योरी से फिर हम सवाल करना सीखेंगे सर। आइए देखते हैं वीएसईपीआर थ्योरी। वीएसईपीआर थ्योरी का पूरा नाम क्या है सर? ये कहता है valence shell electron pair repulsion theory and it is the most important topic of chemical bonding. Chemical bonding में अगर आप मेरे से पूछोगे सर मेरे को पूरा chemical bonding नहीं पढ़ना है, दो से तीन टॉपिक पढ़ के जाने हैं, jee mains हो चाहे jee advanced हो, कौन कौन से टॉपिक पढ़ के चला जाऊं मैं? तीन टॉपिक का नाम अगर मेरे को लेना है या किसी भी टीचर से आप पूछोगे उसको लेना है तो वीएसईपीआर वीबीटी को मिला लेता, क्योंकि मिल के अंत में वो एक ही हो जाते हैं। उसके बाद एमओटी और उसके बाद डाइपोल मोमेंट, ये तीन टॉपिक ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीएसईपीआर की अगर हम बात करें, वही बात करें, अभी घबराओ मत, एक बच्चा है, है ना, आनंद करके जो पूछ रहा है सर कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालेंगे, भाई डर मत, वही सिखाने जा रहा हूं। तो वो वीएसईपीआर में हम अभी बात कर लेंगे, आप डरिए मत। तो VSEPR theory is the most important theory क्योंकि हमें बताता है कि किस हाइब्रिडाइजेशन के हिसाब से कैसे एलिमेंट्स अपने आप को अरेंज करेंगे, इसकी थोड़ी सी चर्चा करते हैं। पूरा नाम इसका क्या है sir? Valence shell electron pair repulsion theory. इसका पूरा नाम क्या है? आप बोलेंगे valence shell electron pair repulsion theory. और इस थ्योरी में हम क्या-क्या बातें करेंगे आइए क्रिस्प में जानते हैं। ये ये कहता है कि एनी एटम है ना, जब कभी भी बॉन्ड बनेगा, मेरी बात सुनना ध्यान से, जब कभी भी बॉन्ड फॉर्मेशन होगा तो किसी भी मॉलिक्यूल में, इन एनी मॉलिक्यूल हमें दो टाइप के एटम देखने को मिलेंगे। किसी मॉलिक्यूल में हमें कितने टाइप के एटम देखने को मिलेंगे? दो टाइप के। एक होगा सेंट्रल एटम, दूसरा होगा टर्मिनल एटम। सेंट्रल एटम कौन? तुम समझ लो तुम बारात में जा रहे हो ना, किसी की शादी में जा रहे हो, तो दूल्हे के साथ बाराती भी आते हैं, तो ये भाई साहब अपना दूल्हा है सेंट्रल एटम, और बाकी सभी के सभी क्या है? बाराती। बाकी सभी के सभी क्या है भाई? बाराती। ठीक है, तो सेंट्रल एटम और टर्मिनल एटम की बात होती है। तो यहां पे पहले वी, पहले वीएसईपीआर की कुछ बात करेंगे, फिर कैसे सेंट्रल एटम पहचाने वो सब बात आपको मैं अभी थोड़ी देर में बताता हूं। वीएसईपीआर ये कहता है कि in मॉलिक्यूल, किसी मॉलिक्यूल में central atom have two types of electron pair, two types of electron pair. कौन कौन से टाइप सर? एक होता है वन is bond pair जो दो एटम के बीच में शेयर्ड है, और दूसरा होता है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो अकेला किसी एटम के पास है। जैसे अगर मैं NH3 की बात करूं, NH3 में ये ऐसा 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 NH3 दिख रहा है अभी आपको, तो इसमें ये वाले दो इलेक्ट्रॉन जो हैं ये सभी के सभी बॉन्ड पेयर को, जिसको टिक कर रहा हूं वो सभी बॉन्ड पेयर को बिलोंग करेंगे। और इसी NH3 की अगर हम बात करें तो इसी NH3 में ये जो ऊपर दो इलेक्ट्रॉन थे इसके सर पे चढ़ के बैठा, ये लोन पेयर को बिलोंग करेगा। लोन पेयर अकेला एक एटम के पास होता है, बॉन्ड पेयर शेयर्ड होते हैं सर, बॉन्ड पेयर शेयर्ड होते हैं। उसके बाद पॉइंट नंबर टू, जब कभी भी आप लोन पेयर बॉन्ड पेयर की बात करो तो दोनों में ही देखो बॉन्ड पेयर के पास भी इलेक्ट्रॉन है, लोन पेयर के पास भी इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों आपस में रिपल्शन करते हैं, है ना। Both bond pair BP and LP undergoes repulsion, undergoes repulsion. क्यों रिपल्शन करेंगे सर? अबे इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से तुम और क्या उम्मीद कर रहे हो? तुम दो इलेक्ट्रॉन से क्या उम्मीद कर रहे हो? रिपल्शन ही होगा ना सर। दो इलेक्ट्रॉन से आप क्या उम्मीद करेंगे? रिपल्शन की ही उम्मीद आप कर सकते हैं। तो दो इलेक्ट्रॉनों के बीच में हमेशा एक ही फोर्स काम करेगा, that is repulsion. और रिपल्शन के बाद अगर हम आगे बात करें तो अब क्या होता है, मॉलिक्यूल या आप कह सकते हो central atom arranges its bond pair and lone pair in three dimension in such a way to minimize, minimize repulsion. इसका क्या मतलब है सर? बड़ा ही सिंपल सा मतलब है। ये ये कहना चाह रहा है कि अगर कोई मॉलिक्यूल है वो अपने आप को स्टेबल करने के लिए रिपल्शन कम करना चाहेगा, वो अपने आप को स्टेबल करने के लिए रिपल्शन कम करना चाहेगा, और इस रिपल्शन कम करने के कारण ही हमें स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए? फिर हम आगे चलते हैं। अब आपको VSEPR में ऐसी बातें बताऊंगा कि सारी बातें एकदम मस्त क्लियर हो जाएंगी, चकाचक हो जाएंगी सारी बातें। सिंपल सी बात है, लॉजिकल सेंस यही कहता है कि सर अगर कहीं रिपल्शन हो रहा है तो स्टेबिलिटी पाने के लिए रिपल्शन को हमें कम करना ही पड़ेगा, हमें कम करना ही पड़ेगा। बहुत बढ़िया।
अच्छा, यहाँ एना कोबरा गैंग वाले भी आए हुए हैं। एक बच्चा कह रहा है sir I am from Anna cobra gang. बहुत बढ़िया, कैसे हैं आप लोग एना कोबरा वाले? हाँ सर, सीए क्या है? सीए मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट, जो बीटेक करने के बाद तू बनेगा। <laughs> चलिए आगे चलते हैं। चलो तो हम यहां से अब बड़े आराम से बातें करेंगे, सुनते जाना मेरी बात, ध्यान से समझना। सर ये जो वीएसीपी है ना, यही ज्योमेट्री डिसाइड करता है। कैसे? आप बोलोगे सर देखो बॉन्ड पेयर लोन पेयर आपस में रिपल्शन करेंगे और इस तरीके से अरेंज होंगे जिससे हमें ज्योमेट्री देखने को मिलेगी, जिससे हमें ज्योमेट्री देखने को मिलेगी। अब सुनते जाइएगा ध्यान से। यहां पे मैं लिखता हूं वीएसीपी, यहां पे मैं लिखता हूं वीएसीपी। कितनी वीएसीपी है? वीएसीपी क्या है सर? वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर, जो कि bond pair plus lone pair के बराबर है। किसके बराबर है भैया? Bond pair plus lone pair के बराबर है। ध्यान सुनते जाना, आप सवाल करेंगे बहुत सारे। Bond pair plus lone pair के बराबर है। वीएसीपी कितनी है उसके हिसाब से हम लिखेंगे number of hybrid orbital, number of hybrid orbital required, कितने हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए होंगे। जब आपको यह पता लग गया कितने हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए होंगे तो आप ये लिख सकते हो कि इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, what will be the hybridization. जब आपको हाइब्रिडाइजेशन पता लग गया तो आप इसकी ज्योमेट्री बता सकते हो सर कि इसकी ज्योमेट्री क्या होगी। चलिए देखते हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि यार मेरे पास ना वीएसीपी का नंबर दो आया है, ध्यान रखना मेरे पास वीएसीपी का नंबर दो आया है। वीएसीपी दो मतलब आपको दो हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए। और मेरे को पता अभी थोड़ी देर पहले सिखाया था कि दो हाइब्रिड ऑर्बिटल का मतलब हाइब्रिडाइजेशन, दो हाइब्रिड ऑर्बिटल कब देखने को मिलता है? जब हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन क्या हो, जब मतलब ये हाइब्रिड ऑर्बिटल का हाइब्रिडाइजेशन है ना, जब हाइब्रिडाइजेशन क्या हो बताओ, कौन से हाइब्रिडाइजेशन में दो हाइब्रिड ऑर्बिटल आपको देखने को मिलेगा? बहुत बढ़िया। तो आप बोलेंगे सर जब हाइब्रिडाइजेशन sp हो और sp hybridisation की जो ज्योमेट्री होती है वो लीनियर होती है सर। लीनियर का मतलब है सेंट्रल एटम इधर है ना, इससे जुड़ा हुआ एक टर्मिनल एटम यहाँ पे, इससे जुड़ा हुआ दूसरा टर्मिनल एटम यहाँ पे, इन दोनों के बीच में 180 डिग्री का एंगल, इसको हम लीनियर बोलते हैं सर। दूसरे पॉइंट पे चलते हैं, ये तो था पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट पे चलते हैं। अगर मान लो कभी वीएसीपी का नंबर तीन हो गया तो आप बोलोगे नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल भी तीन चाहिए होंगे और वीएसीपी तीन के लिए हाइब्रिडाइजेशन sp2 आ जाएगा। सर sp2 hybridisation में ज्योमेट्री कैसी होगी? तो आप बोलोगे इसमें ज्योमेट्री का नाम हम ट्राइगोनल प्लेनर बोलते हैं, ट्राइगोनल प्लेनर। इसका मतलब ये इसी प्लेन पे, इसी सेम प्लेन पे एक ट्रायंगल बनाएंगे जहां पे सेंट्रल एटम बीच में होगा और सेंट्रल एटम का अबाउट 120 डिग्री पे आपको तीन बॉन्ड एंगल्स देखने को मिलेंगे जो कि अपने आप को सबसे ज्यादा एंगल पे एक दूसरे से दूर रख के स्टेबिलिटी को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। बहुत बढ़िया। अगर VSEP 4 आया तो आप बोलोगे चार हाइब्रिड ऑर्बिटल लगेंगे। चार हाइब्रिड ऑर्बिटल के लिए हाइब्रिडाइजेशन sp3 बनाना पड़ेगा। sp3 की ज्योमेट्री जो है वो टेट्राहेड्रल होती है। कैसी होती है? टेट्राहेड्रल। टेट्राहेड्रल आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि बीच में सेंट्रल एटम है और उससे सभी एंगल 109 डिग्री 28 मिनट पे 109 डिग्री 28 मिनट पे आपको देखने को मिल जाएंगे। कुछ लोग बोलेंगे सर यहां पे स्क्वायर प्लेनर भी होता है, सर यहां पे और भी ज्योमेट्री होती है, होती है, लेकिन chemical bonding के अंदर एक्चुअली में स्क्वायर प्लेनर नहीं पढ़ना, वो तो कोऑर्डिनेशन वाले पार्ट में हमें पढ़ना है। आपकी एनसीईआरटी भी यहां पे दिखाती है कि अगर ये हाइब्रिडाइजेशन मान लो sp3 की जगह dsp2 हो जाता तो स्क्वायर प्लेनर होता है, एनसीईआरटी इलेवेंथ में लिखा हुआ है, बट उसके बाद बाकी का कोई सवाल हमें वहां पे नहीं दे रखा। चलो फिर आगे आते हैं। अगर मान लो कभी VSEP 5 हो गई, अब जल्दी जल्दी बताएंगे तो आप बोलोगे पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल, हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा sp3d। अब एक कौन सा डी? सर आप बोलेंगे dz square use होता है यहां पे, ये बता रखा है। इस केस में जो आपको ज्योमेट्री देखने को मिलेगी उसका नाम है ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। नाम क्या है सर? Trigonal bipyramidal. ये कैसा होता है सर, एक बार इसको भी दिखा दो, मजा सा ही आ जाएगा। देख ले भाई टेंशन मत ले, देख ले भाई टेंशन मत ले। देखो अगर हम यहां पे देखें, this is tetrahedral geometry, ये एनसीईआरटी से लेके आया हूं और कहीं से नहीं, ये एनसीईआरटी से लेके आया हूं। आपकी एनसीईआरटी क्या कहती है, मैं थोड़ा सा इसमें लाइट कम कर दूंगा तो आपको अच्छे से दिखेगा, मैं नाइट लाइट एक बार ऑन कर दूंगा तो आपको ये अच्छे से दिखेगा, है ना। एनसीईआरटी इसमें क्या कहती है, देखिए एनसीईआरटी कहती है यह एंगल जो है टेट्राहेड्रल के लिए 109 डिग्री 5 मिनट है। 109 डिग्री 5 मिनट का मतलब क्या है समझोगे तो आपको और क्लियर चीज हो जाएंगी। सर हम लिखते हैं 109 डिग्री 28 मिनट। एक्चुअली में हमें यह पता है 30 मिनट जो है ना या 60 मिनट जो है वो एक डिग्री के बराबर होता है। तो 28 मिनट तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ 30 मिनट जो है, तो 30 मिनट है वो आधे डिग्री के बराबर होगा। तो अप्रोक्सीमेट इन्होंने 109.5 डिग्री लिख दिया। ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, बीच में सेंट्रल एटम, इससे जुड़े चार हमारे पास क्या है सर, चार टर्मिनल एटम्स हैं जो 109 डिग्री 28 मिनट पे जुड़े हुए हैं। हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर क्या इसी को स्टेरिक नंबर भी कहते हैं? आपने अगर डिफरेंट डिफरेंट टीचर से पढ़ रखा होगा तो बहुत सारे लोग इसको स्टेरिक नंबर भी कहते हैं, बहुत सारे लोग इसको सिग्मा भी कह देते हैं, है ना, बहुत सारे लोग इसको सिग्मा भी कह देते हैं। आगे बात करते हैं, हम बात किसकी कर रहे थे सर, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल की। ट्राइगोनल बाइपिरामिडल की ज्योमेट्री आपके सामने यहाँ पे एनसीईआरटी के फोटो में ये दे रखी है कि देखो ये सेंट्रल एटम है, सेंट्रल एटम ने 120 डिग्री पे तीन बॉन्ड बना रखे हैं। मतलब जैसे ऐसे देखो ये सेंट्रल एटम है, सेंट्रल एटम ने 120 डिग्री पे तीन बॉन्ड एक प्लेन पे बना रखे हैं। इस प्लेन के बाहर की तरफ, मतलब आपकी तरफ समझ लो, यहां पे एक बॉन्ड इसने और बनाया और इस प्लेन के अंदर की तरफ एक बॉन्ड इसने और बनाया। तो इस ज्योमेट्री की अगर हम बात करें तो इस ज्योमेट्री को आप देखेंगे, आप बोलेंगे सर देखो बीच में ना एक शेप है ट्रायंगल का, इस शेप के ऊपर भी एक टिप दिख रही है। कहीं पे भी अगर आपको टिप दिखे, कहीं पे भी अगर आपको टिप दिखे उसको हम पिरामिड कह देंगे। नीचे शेप ऊपर टिप, है ना, नीचे शेप ऊपर टिप, that is pyramid. याद रखना, नीचे कोई भी शेप हो ऊपर टिप हो, that is a pyramid. तो नीचे आपको ट्रायंगल दिखा, ऊपर टिप दिखा, तो this is a pyramid. कैसा पिरामिड? ट्रायंगल वाला पिरामिड, तो इसको ट्रायंगुलर पिरामिडल बोल सकते हैं। आप बोलोगे सर एक तरफ और पिरामिड, दो दो पिरामिड इसमें बन गए, तो इसको बाई पिरामिड बोल देंगे। क्या बोल देंगे? Bi pyramid. यहां पे अगर आप एंगल देखेंगे तो आपको एंगल 120 डिग्री और 90 डिग्री दोनों का देखने को मिलेगा। मैं इन सभी के एक एक मॉलिक्यूल आपको बना के दिखाऊंगा, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। फिर इसके बाद अगर हम 6 नंबर की बात करें, अगर हमें 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए तो 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल के लिए, मतलब अगर VACP 6 है तो 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए और हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा sp3d2। sp3d2 में जो d है वो दो d चाहिए होंगे, एक तो dz square और दूसरा dx square minus y square. इस केस में जो ज्योमेट्री बनेगी वो बनती है ऑक्टाहेड्रल। क्या बनती है? ऑक्टाहेड्रल। ऑक्टाहेड्रल कैसा होता है सर? वैसे तो एनसीईआरटी ने बना रखा, मैं आपको बना के दिखा देता हूं। देखो ये मान लो हमारे पास ये सेंट्रल एटम ए है, इस सेंट्रल एटम से स्क्वायर के फॉर्म में 4 एटम जुड़ चुके हैं, है ना, 4 एटम स्क्वायर के फॉर्म में जुड़े हैं और स्क्वायर के बाद दो एटम बाहर, एक एटम बाहर की तरफ और एक एटम अच्छा सॉरी, मैं, मैं म्यूट बाद में कर गया, है ना, मैं म्यूट करना चाह रहा था बट मैंने म्यूट बाद में कर दिया शायद, पहले my mistake और ह्यूज मिस्टेक, डर गए हो गए आप लोग सभी। आह, खैर कोई बात नहीं, चलिए अभी आवाज़ आ रही होगी, अभी आवाज़ आ रही होगी। मैं म्यूट करना चाह रहा था, है ना, before sneezing I wanted to mute but I am very very sorry for the inconvenience caused, is deeply regretted. <laughs> चलिए इसके बाद आगे आते हैं सर, हम बात करेंगे VACP 7 की। अगर VACP 7 की हम चर्चा करें तो VACP 7 में नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल आपको 7 चाहिए होंगे और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है sp3d3, जहाँ पे d जो हम इस्तेमाल करते हैं वो d x square minus y square d z square और एक और d that is d x y use कर लेते हैं। इस केस में ये आपका PBP कहलाता है। जैसे ऊपर वाले को ना हम TBP कह देते हैं, पूरा नाम नहीं लिखते, TBP लिखते हैं, आप JEE के सवालों में भी देखोगे। PBP is nothing but pentagonal bipyramidal, pentagonal bipyramidal.
pyramidal. Clear है क्या ये बात, बताइए, यस और नो? क्या ये बात क्लियर है, बताइए। एक बच्चा अभी परेशान है, सर एक्सजीएफ थ्री प्लेनर और नॉट, अभी सबका स्ट्रक्चर बनाएंगे, टेंशन क्यों ले रहा है? क्या ये बात क्लियर है? फटाफट बनाइए फिर हम आगे चलते हैं। सर पेंटागोनल पिरामिडल कैसा होता है ये इसको एक बार देख लेते हैं यहाँ पे। तो पेंटागोनल पिरामिडल में आपको क्या करना है सर, पहले मतलब पेंटागोनल बाई पिरामिडल में आप सबसे पहले एक पेंटागन बना लो। मान लो ये सेंट्रल एटम ए है, इससे मैंने 72 डिग्री पे एक रेगुलर पेंटागन बना लिया। रेगुलर पेंटागन का एंगल कितना होगा, 72 डिग्री होगा। कैसे निकाला सर? अबे 360 डिग्री को 5 से डिवाइड कर दिया, यही एंगल आएगा। फिर एक बॉन्ड इसके प्लेन से बाहर की तरफ, एक बॉन्ड अंदर की तरफ होगा, और इसको हम ऊपर भी एक टिप नीचे भी एक टिप, तो ये बीच में पेंटागन है, ऊपर टिप नीचे टिप, ऊपर पिरामिड नीचे पिरामिड, तो हमने बोला इसको पेंटागन बाई पिरामिड, हमने बोला पेंटागन बाई पिरामिड। क्या ये बात क्लियर है, बोलिए। अब हम आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड सवाल कर करके देखेंगे, इससे रिलेटेड सवाल कर करके देखेंगे। बताइए क्या आप सवाल करने के लिए तैयार हैं जेई के? क्या आप सवाल करने के लिए तैयार हैं जेई के? सर ये टेबल याद करना है क्या? भाई ये बात तो आप, अबे ये बात तो भाई जेई के किसी भी बच्चे से पूछोगे तो ये बात तो याद होनी ही चाहिए। ये याद नहीं है तो तुम सवाल कैसे करोगे? ये बात नहीं पता है तो सवाल कैसे करोगे यार? सवाल तो करना ही पड़ेगा ना दोस्त। चलिए तो मैं आपको कुछ हाइब्रिडाइजेशन निकाल के फटाफट दिखाता हूं, तुरंत करेंगे हाइब्रिडाइजेशन निकालने का तरीका। अच्छा एक चीज और मैंने आपको ये नहीं बताया कि सेंट्रल एटम कैसे पहचानेंगे, है ना, सेंट्रल एटम को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, इसका तरीका क्या है। सबसे पहला पॉइंट आप याद रखेंगे, सेंट्रल एटम वो एटम होगा जो लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, लीस्ट ईएन वाला। बहुत सारे बच्चे हैं jee mains का एग्जाम भी देना है उनको, और वो बोलेंगे सर ईएन क्या होता है? ईएन का मतलब है लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव, ईएन का मतलब है लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव। दूसरे पॉइंट पे चले, अगर मान लो लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला काम नहीं कर रहा तो एक बात और याद रखना कि sir hydrogen and fluorine can never be, can never be CA, ये कभी सेंट्रल एटम हो ही नहीं सकते सर, हाइड्रोजन और फ्लोरीन कभी सेंट्रल एटम नहीं हो सकते। तो आप में से कुछ बच्चे होंगे जिनका मन मैं जानता हूं तावला होगा, वो बोलेंगे सर एच एफ का एक बारी समझा देना। अबे एच एफ हाइब्रिडाइजेशन से नहीं बनता, ये सिंपल ओवरलैपिंग से इसको एक्सप्लेन किया जा सकता है, इसके लिए हाइब्रिडाइजेशन की जरूरत ही नहीं है भाई, ये सिंपल ओवरलैपिंग का खेल है। आप ओवरलैपिंग बताओ, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? हाँ मुझे पता आप एच एफ पे आओगे, सीधा कोई भी बच्चा एच एफ पे आएगा, या कोई बच्चा बोलेगा एच टू, कोई बच्चा बोलेगा एफ टू, तो इसमें याद रखना है ना, ठीक है। चलिए इसके बाद आप बोलेंगे सर अब इसका बता दिया तो एच सी एल, अब एच सी एल में भी हाइब्रिडाइजेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन यार वहां पे हाइब्रिडाइजेशन क्यों नहीं होता? क्योंकि हाइड्रोजन का कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं है तो सामने वाले का भी नहीं होगा उस केस में। फिर तीसरा पॉइंट यह है कि मान लो ये सभी पॉइंट फेल कर जाए तो आप बोलो atom with maximum number of bond, atom with Maximum number of bond. जैसे मान लो तुम किसी शादी में गए हो, है ना, बारात में तुम जा रहे हो, तो उस बारात में वो कौन सा इंसान होगा जिसके सबसे ज्यादा नोन बंदे होंगे? आप बोलोगे दूल्हे के ही सबसे ज्यादा नोन बंदे होंगे सर, सबसे ज्यादा जानकार दूल्हे के ही होंगे। हाँ, कुछ घुसपैठिए तुम्हारे जैसे भी होंगे जो शादी ब्याह में ऐसे खाने चले जाते हैं, है ना, हाँ, बिन बुलाई बारात में जो चले जाते हैं, लेकिन ज्यादातर तो दूल्हे के रिश्तेदार ही होंगे ना यार, दूल्हे को तो सभी जानता होगा। क्लियर है? चलिए अब हम सवाल करते हैं फटाफट। आपसे सवाल क्या-क्या पूछा जा सकता है, क्वेश्चन में आपसे पूछेगा, देख लो क्वेश्चन में आपसे क्या-क्या पूछेगा। आपसे क्वेश्चन में पूछेगा, आपको पता करना है सबसे पहले बॉन्ड पेयर, है ना, फाइंड, सबसे पहला बॉन्ड पेयर, दूसरा लोन पेयर, तीसरा वीएसईपी, चौथा हाइब्रिडाइजेशन, पांचवा ज्योमेट्री, छठा शेप और सातवां और कुछ स्पेशल सवाल दो चार अलग-अलग करके देखेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहला सवाल, ये सारी बातें हमें पता करनी है किनके किनके लिए। सबसे पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन में आप थोड़ा तेजी से करेंगे। सबसे पहला मैंने मान लो ले लिया BeCl2। भाई मेरे को BeCl2 में सेंट्रल एटम बता दो, तो आप बोलोगे सर क्लोरीन से तो बहुत कम इलेक्ट्रोनेगेटिव बेरिलियम होगा, तो बेरिलियम जो है वो क्या है सर, बेरिलियम जो है वो सेंट्रल एटम है। अब मैं आपको सिखा रहा हूं तरीका करने का इसको, आप पता नहीं किसी तरीके से करते हो, कर भी सकते हो, जो जैसे कर रहा है वैसे कर सकता है, लेकिन जिसको नहीं आता वो सुनिए कैसे VSEP आसानी से निकाल सकते हैं। मैं बोलूंगा जो सेंट्रल एटम है ना उसको लिख दो और उसके कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो लिख दो डॉट के फॉर्म में। मान लो इसके पास ये ग्रुप 2 का एलिमेंट है तो इसके 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमने लिख दिए। अब आपको क्या करना है, टर्मिनल एटम की का ऑक्टेट पूरा करवाना है। सर क्लोरीन ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितने बॉन्ड बनाएगा, आप बोलोगे 2, मतलब एक क्लोरीन एक, तो एक क्लोरीन को एक सिंगल बॉन्ड बना दो, दूसरे क्लोरीन को दूसरा सिंगल बॉन्ड बना दो। इसको बनाते ही आप यहां पे देखेंगे कि ये BeCl2 कितने बॉन्ड बना रहा है, तो आप बोलोगे सर इसके बॉन्ड पेयर 2 हो गए, एक ये वाला दूसरा ये वाला। सर इसके पास लोन पेयर कितने हैं, बेरिलियम के पास 0, कुछ नहीं बचा। इन दोनों को ऐड कर दो तो आपका वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर निकल के आ जाएगा। ये कितना है सर, आप बोलेंगे 2। अगर वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर 2 है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे एसपी। एसपी हाइब्रिडाइजेशन के लिए ज्योमेट्री क्या हो जाएगी, आप बोलेंगे लीनियर, और लीनियर ज्योमेट्री का मतलब इस तरीके से इसका शेप हो जाएगा, बेरिलियम इधर क्लोरीन इधर, इन दोनों के बीच में 180 डिग्री का एंगल। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। दूसरे पे चलते हैं सर। दूसरा स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो मान लो मैंने ले लिया BCl3। आप बोलेंगे सर सेंट्रल एटम कौन है, chlorine. Central atom chlorine, boron के वैलेंस सेल पे 1 2 3 इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ग्रुप 13 का एलिमेंट है। सर क्लोरीन को बॉन्ड बनाने के लिए एक एक सिंगल बॉन्ड बनाना होता है। यहां पे हमने देखा इसके पास बॉन्ड पेयर कितना 3, इसके पास लोन पेयर कितना 0, इसके पास वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना 3। अरे हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया भैया, sp2।
हाँ, sp2 के लिए ज्योमेट्री क्या हो जाती है? आप बोलेंगे ट्राइगोनल, पूरा नहीं लिख रहा, ट्राइगोनल प्लेनर, और ट्राइगोनल प्लेनर में शेप बना के देखना पड़ता है, तो आप बोलोगे बना के देख लेंगे सर, बोरोन इधर, इधर क्लोरीन, इधर क्लोरीन, इधर क्लोरीन, ये सभी के सभी एंगल 120 डिग्री के। मेरी बात क्लियर है? बताइए हाँ है ना? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगले सवाल पे चलते हैं सर, अब आप करते जाएंगे, तीसरे नंबर पे चलते हैं। तीसरे नंबर की अगर हम बात करें तो हम ले लेते हैं आपका सी एच या S N C L two ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं? S N C L two. S N C L two का क्या होगा सर? तो आप बोलेंगे सेंट्रल एटम एस एन है सर। एस एन की अगर हम बात करें, ये कौन से ग्रुप को? ग्रुप 14, चार इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल में, एक दो तीन चार। सर एक क्लोरीन ने सिंगल बॉन्ड, दूसरे क्लोरीन ने सिंगल बॉन्ड, और दो इलेक्ट्रॉन खाली बच गया, उसको गोल करके एक लोन पेयर बना दिया, इसको खाली करके एक लोन पेयर बना दिया। आप बोलेंगे सर बॉन्ड पेयर कितने हैं? एक दो। लोन पेयर कितना है सर? ये एक पेयर है तो लोन पेयर हो गया एक, इसका मतलब इसका वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना हो गया? तीन। याद रखना अगर वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर तीन आया तो बात ऐसी ही होगी। हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा? आप तुरंत बोलेंगे हाइब्रिडाइजेशन is sp2, और इसकी ज्योमेट्री की अगर हम बात करें तो ये भी ट्राइगोनल प्लेनर ही होना चाहिए, टीपी मतलब ट्राइगोनल प्लेनर। लेकिन इसके शेप की बात करें, आप बोलोगे सर शेप थोड़ा गड़बड़ होगा सर, शेप और स्ट्रक्चर में क्या अंतर है, बहुत सारे शेप और ज्योमेट्री में क्या फर्क है, ये बहुत सारे बच्चे पूछते हैं। तो शेप में हम क्या करते हैं सर, लोन पेयर को वही करते हैं जो तुम्हारे साथ किया गया है, इग्नोर। क्या करेंगे भैया? लोन पेयर को इग्नोर कर देंगे सर। तो आप बोलोगे सर देखो टिन है यहाँ पे, टिन के साथ एक क्लोरीन इधर, एक क्लोरीन इधर, और 120 डिग्री के एंगल पे इस तरीके से ही आ जाएगा। फिर अगर हम बात करें तो आप बोलोगे सर अगर मान लो ये एंगल थीटा है तो इस थीटा की वैल्यू क्या होगी? पहला option theta is equal to 120 degree, दूसरा option theta is less than 120 degree, तीसरा option theta is greater than 120 degree. बताइए। तो आप देखेंगे एक बात बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा यहाँ पे कि सर <clears throat> अगर हम VSEP में बात करें तो ये सब रिपल्शन तो लगाते हैं, लेकिन रिपल्शन का ऑर्डर क्या होता है सर? ऑर्डर रिपल्शन का होता है, सबसे ज़्यादा repulsion lone pair lone pair पे लगाएगा, उसके बाद लोन पेयर बॉन्ड पेयर पे रिपल्शन लगाता है, और सबसे कम repulsion bond pair bond pair का होता है। जिसका रिपल्शन सबसे कम होता है उसको कम जगह चाहिए, बड़ा शांत आदमी है, आराम से इत्मीनान से कहीं भी, साधु संत टाइप का आदमी है। तो अगर हम यहाँ पे देखें, आप बोलोगे सर ये तो लोन पेयर आ गया, भैया लोन पेयर तो साधु संत टाइप का आदमी है नहीं, और अगर ये साधु संत टाइप का आदमी नहीं है इसका मतलब ये यहाँ पे बवाल करेगा, बवाल करेगा मतलब इसको एंगल ज़्यादा, इसको जगह ज़्यादा चाहिए, इसको जगह ज़्यादा चाहिए तो इस थीटा को कम होना पड़ेगा, theta must be less than 120 degree. क्यों? क्योंकि सर इन दोनों का रिपल्शन ज़्यादा है इससे, तो ये इसको सिकुड़ना पड़ेगा इसके रिपल्शन के कारण। बहुत बढ़िया। इसके बाद तीन नंबर के बाद चार नंबर में आते हैं। चार नंबर की अगर हम बात करें चार नंबर पे आप ले लीजिए C H four. C H four में सेंट्रल एटम कौन है भैया, फटाफट बताओ। तो आप बोलोगे सर सी एच फोर में सेंट्रल एटम जो है वो कार्बन है। कार्बन के वैलेंस सेल में एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, सभी हाइड्रोजन से जुड़ के हाइड्रोजन को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना डुप्लेट पूरा करने के लिए। तो आप बोलोगे सर यहाँ बॉन्ड पेयर कितना, चार, यहाँ पे लोन पेयर कितना सर, जीरो, सर यहाँ पे वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना, चार, सर हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे S P three, sir geometry क्या हो जाएगी, आप बोलेंगे टेट्राहेड्रल, सर ज्योमेट्री और शेप्स या स्ट्रक्चर दोनों सेम हो जाएगा सर, ये भी टेट्राहेड्रल, क्यों, क्योंकि कोनो लोन पेयर इस पे है ही नहीं, इस पे अगर लोन पेयर होता तो ये डिफरेंट होता। तो ये इस तरीके से हो गया कार्बन, कार्बन से जुड़ा ऊपर हाइड्रोजन, नीचे हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन और इधर हाइड्रोजन, इन सभी के बीच में एंगल 109 डिग्री 28 मिनट। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, जो कि बहुत ही प्यारा है, ये अभी आया नहीं है jee mains में, बट कभी भी आ सकता है, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन है number of hydrogen carbon hydrogen angle बराबर 109 degree 28 minute in C H four is option 1 4, option 2 3, option 3 6, option 4 8। चलिए देखते हैं कौन इसका सही आंसर देता है। कितने 109 डिग्री 28 मिनट के एंगल होंगे, बताइए फटाफट, बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चे सही आंसर भी दे रहे हैं। अच्छा, नाइट लाइट ऑन रह गई है क्या? कुछ बच्चे नाइट लाइट नाइट लाइट लिख रहे हैं, चलो नाइट लाइट बंद कर देते हैं। वैसे नाइट लाइट तुम्हारे लिए अच्छी है, पूछो क्यों, तुम्हें स्ट्रेन कम पड़ेगा। तो आइए सी एच फोर का स्ट्रक्चर देख लेते हैं एक बारी, सी एच फोर का एक बारी स्ट्रक्चर देख लेते हैं, है ना। हाँ देखो ये है कार्बन। आप बोलोगे सर कार्बन से जुड़ा हाइड्रोजन एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक इधर, इन सभी के बीच में कितने डिग्री का एंगल है, 109 डिग्री 28 मिनट का। इन सभी के बीच में कितने डिग्री का एंगल है, 109 डिग्री 28 मिनट का। तो अगर हम बात करें इस हाइड्रोजन को हम ले लेते हैं, इस हाइड्रोजन को, इसको मैंने H1 बोल दिया, ये H2 है, ये H3 है, ये H4 है। तो ये हाइड्रोजन एक, देखो मैं दिखाता हूं इधर ध्यान दीजिएगा, पहला वाला हाइड्रोजन एक, दो और तीन, तीन 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल बनाएगा। तो अगर मैं H1 को लेके चलता हूं तो H1 ने टोटल तीन एंगल ऐसा बनाया। अगर मैं H2 की बात करूं तो अब H2 के साथ कौन कौन से एंगल होंगे सर? तो आप बोलोगे देखो H2 के साथ ये वाला एंगल तो ऑलरेडी काउंटेड है सर H1 में। H2 के साथ जो एंगल काउंट करेंगे हम वो एक, दो। H2 कितने एंगल बनाएगा सर? तो आप बोलेंगे H2 दो एंगल बनाएगा। फिर अगर हम बात करें सर H3 कितना एंगल बनाएगा, H3 की बात करें तो H3 के साथ ये और ये ऑलरेडी काउंटेड है, तो H3 एक ही एंगल बनाएगा H4 के साथ, तो H3 angle बनाएगा एक। टोटल अगर हमने सम किया तो टोटल छह एंगल आएंगे जो 109 डिग्री 28 मिनट के हो जाएंगे। इसका आंसर सी हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। आपको ऑप्शन में comment A B C D करना है, याद रखिएगा, आपको आंसर में comment A B C D करना है सर।
ऑप्शन नंबर वन टू थ्री four नहीं, मतलब आप ए बी सी डी कमेंट करेंगे, A B C D, it will pick A B C D. Clear है क्या? ये बात समझ में आ गई? आपको देखने में आसान लग रहा था बट ये है नहीं उतना, ठीक है। इस तरीके से भी सवाल आपको गुमराह कर सकता है। अगले सवाल पे चलते हैं सर, पांच नंबर पे चलते हैं। पांच नंबर पे हम ले लेते हैं N H three. N H three की अगर हम बात करें, सेंट्रल एटम नाइट्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन हो नहीं सकता। नाइट्रोजन के पास एक दो तीन चार पांच इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और एक लोन पेयर। आप बोलेंगे सर बॉन्ड पेयर कितना तीन, लोन पेयर कितना एक, वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना चार। इसका मतलब हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा एस पी थ्री मेरे यार। एस पी थ्री की अगर हम बात करें तो इसकी ज्योमेट्री तो फिक्स होती है सर, टेट्राहेड्रल, लेकिन यहाँ पे शेप में या स्ट्रक्चर आपका हो तो इसमें कुछ घपला होगा, इसको हमें ड्रॉ करके देखना पड़ेगा। आपने बोला नाइट्रोजन के साथ लोन पेयर चढ़ा दिया, इधर एक हाइड्रोजन, इधर दूसरा हाइड्रोजन, इधर तीसरा हाइड्रोजन। इसकी बात करें तो ये कैसा है सर? आप बोलोगे देखो यार नीचे एक ट्रायंगल बन रहा है और ऊपर नाइट्रोजन एक टिप है, नीचे ट्रायंगल ऊपर टिप। कभी भी टिप अगर बने एक शेप के ऊपर तो उसको हम पिरामिड बोलते हैं। तो ये शेप क्या हो जाएगा सर? इसको हम बोलेंगे नीचे ट्रायंगल है तो ये ट्राइगोनल पिरामिडल हो गया सर, ये ट्राइगोनल पिरामिडल हो गया, ये ट्रायंगुलर पिरामिड भी आप कह सकते हो। This is trigonal pyramidal, this is not tetrahedral. Tetrahedral इसकी ज्योमेट्री थी जिसमें लोन पेयर को भी गिन रहे थे। जब शेप या स्ट्रक्चर निकालते हैं तो लोन पेयर को छुपा के गिनते हैं सर, याद रखिएगा। अब अगर हम यहाँ पे बात करें, ये एंगल कितना होगा सर? अगर हम यहाँ पे इस एंगल को, इस वाले एंगल को मैं थीटा बोल रहा हूं तो आप याद रखिएगा जो थीटा एंगल है ये 107 डिग्री का होता है। This is to be remembered, ये आपको याद रखना है सर, ये एंगल 107 डिग्री का होता है। बहुत बढ़िया। इसके बाद अगला सवाल, चलिए छह नंबर पे चलते हैं, हम पानी की बात कर लेते हैं, एच टू ओ की। एच टू ओ की अगर हम बात करें, एच टू ओ की अगर हम बात करें तो एच टू ओ में आप देखेंगे सेंट्रल एटम ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के वैलेंस सेल में एक दो तीन चार पाँच छः इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर। आप बोलेंगे सर बॉन्ड पेयर कितने? बॉन्ड पेयर हो गए दो, लोन पेयर कितने? लोन पेयर हो गए दो, वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना? ये हो गया चार। हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री हो गया, इसका मतलब इसकी ज्योमेट्री जो है वो टेट्राहेड्रल आ गई। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में शेप कैसा हो जाएगा? आप बोलेंगे थांबा बना करके देखना पड़ेगा। और इसके शेप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप शेप देखेंगे, यहाँ पे आप जो शेप देखेंगे वो होगा आपका, ये है ऑक्सीजन, इससे निकला यहाँ पे हाइड्रोजन, इससे निकला यहाँ पे हाइड्रोजन, एक लोन पेयर इधर और एक लोन पेयर इधर। तो इस शेप को हम क्या नाम देते हैं? इसका तीन नाम है, या तो आप इसको बेंट कह लो, या फिर आप इसको वी शेप कह लो, या फिर कुछ लोग इसको एंगुलर शेप भी कहते हैं। इन तीनों नाम से इसको जाना जाता है। और यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल है ये 104.5 डिग्री का होता है, जो आपको याद रखना है। इन तीनों में तो बॉन्ड एंगल याद रखना है सर।
इन तीनों में तो बॉन्ड एंगल याद रखना है। बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें तो शायद इसका शेप हम लिखना भूल गए थे S N C L two का। S N C L two में लोन पेयर को इग्नोर करेंगे तो इसका शेप भी क्या है आप देखो, इसका शेप भी बेंट है या फिर वी शेप है या फिर <clears throat> आप बोलेंगे ये एंगुलर शेप का है। क्लियर है मेरी बात? बताइए, क्या मेरी बात क्लियर है? बताइए। सर लीनियर क्यों नहीं बना? अबे लीनियर अगर बनाते, अगर लीनियर बनाते तो भैया लोन पेयर और लोन पेयर के बीच का एंगल, यहाँ पे लोन पेयर और लोन पेयर का बीच का एंगल लगभग 120 डिग्री के आसपास हो जाता है, क्योंकि इसका एंगल कम हुआ है। अगर तू लीनियर बनाता तो लोन पेयर और लोन पेयर के बीच का एंगल या लोन पेयर बॉन्ड पेयर के बीच का एंगल 90 डिग्री का होता, जिससे रिपल्शन बढ़ जाता। ये सभी स्ट्रक्चर खुद ऐसे बने हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर रिपल्शन कम हुआ है, क्योंकि यहाँ पर रिपल्शन कम हुआ है। बहुत बढ़िया। चलिए अब सवाल करते हैं कुछ, अब सवाल करते हैं कुछ कुछ, है ना। अब jee mains के सवाल करते हैं, ये फटाफट देखते हैं jee mains के कुछ सवाल। सबसे पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। अच्छा मैं कुछ और बातें बता दूं, देखना ध्यान से। अगर हम टीबीपी स्ट्रक्चर की बात करें, मैं बात कर, अभी तक हम वीएसईपी 4 पे आ गए थे, वीएसईपी 5 की मैं बात कर लेता हूं। वीएसईपी 5 है ना, यहाँ पे लोन पेयर कितना, यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितना। अगर वीएसईपी 5 पे 0 लोन पेयर और 5 बॉन्ड पेयर है तो आपको ज्योमेट्री और शेप दोनों सेम देखने को मिलेगा, है ना। यहाँ ज्योमेट्री लिखा, यहाँ शेप लिखा, आप बोलोगे ये दोनों ही सेम हो जाएंगे और ये टीबीपी बनेगा सर। अगर वीएसईपी कभी 5 आया, एक लोन पेयर हो गया और 4 बॉन्ड पेयर हो गया, उस केस में ज्योमेट्री तो टीबीपी ही होगा, लेकिन उस केस में जो आपका शेप है उसको हम क्या बोलेंगे, तो ये सी सॉ शेप बन जाता है सर। ये क्या बन जाता है, सी सॉ शेप बन जाता है, याद रखिएगा। दूसरे में अगर वीएसईपी कभी 5 आया, 2 लोन पेयर और 3 बॉन्ड पेयर हुआ, इस केस में ज्योमेट्री तो टीबीपी ही रहेगा, इन दोनों को जोड़ के अगर 5 आ रहा है, लोन पेयर के कारण शेप बदलेगा और यहां पे शेप जो है उसको हम या तो टी शेप बोलेंगे या फिर इसको बेंट टी भी बोला जाता है, बेंट टी शेप भी बोलते हैं, क्योंकि लोन पेयर के कारण टी जो है वो सीधा नहीं, थोड़ा सा नीचा हो जाता है। फिर अगर वीएसईपी 5 आया, लोन पेयर कितना है 3, बॉन्ड पेयर कितना है 2, सर ज्योमेट्री तो टीबीपी ही रहेगा, लेकिन यहां पे शेप जो है वो आपका क्या हो जाएगा, आप बोलेंगे यहां पे शेप लीनियर हो जाता है सर 3 लोन पेयर के कारण। दो बातें ध्यान रखिएगा, अभी टीबीपी शेप पे दो तीन बातें और बताऊंगा। इसके बाद अगर वीएसईपी कभी 6 आया, 6 के साथ 6 0 लोन पेयर, 6 बॉन्ड पेयर, तो इसको हम ऑक्टाहेड्रल के साथ ये ऑक्टाहेड्रल ही बोल देंगे। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री भी, ऑक्टाहेड्रल इसका शेप भी, कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई समस्या नहीं।
अगर VSEP 6 है, एक लोन पेयर है और 5 बॉन्ड पेयर है, तो इस केस में ज्योमेट्री तो ऑक्टाहेड्रल होगा, लेकिन आपका शेप जो है वो कहलाता है स्क्वायर पिरामिडल। मैं अभी आपको बना के दिखा दूंगा, जैसे जैसे सवालों में सब मिलेगा सर, मैं आपको सब बना के दिखाऊंगा कि इसको स्क्वायर पिरामिडल क्या क्यों कहते हैं और इसमें कितने एटम इन अ प्लेन है, ये सारी बातें, ये सारी बातें हम करेंगे। क्या ये बात क्लियर है? जल्दी जल्दी बताते जाइए। बहुत सारे jee mains के सवाल अब हम थोड़ी देर में करने वाले हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड तो भर भर के सवाल है सर, jee mains में सवाल भरे पड़े हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। चलिए इसके बाद अगर मान लो हमारे पास VSEP 6 है, लोन पेयर 2 है, बॉन्ड पेयर 4 है, ऑक्टाहेड्रल तो ज्योमेट्री रहेगा ही रहेगा, लेकिन इस केस में जो शेप है वो स्क्वायर पिरामिड की जगह स्क्वायर प्लेनर हो जाता है सर। VSEP 6 में इतने ही वेरिएशन है, इससे ज्यादा वेरिएशन नहीं है। VSEP 7 की अगर हम बात करें, VSEP 7 की अगर हम बात करें तो एक बार इसमें हो सकता है 0 लोन पेयर, 7 बॉन्ड पेयर, तो ज्योमेट्री क्या हो जाएगी सर? आप बोलोगे PBP, pentagonal by pyramidal. इस केस में शेप कैसा हो जाएगा सर? इस केस में शेप भी आपका पीबीपी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर यहां पे अब जो मैं लिखने जा रहा हूं उस पर पहले बहुत सारा स्टार मार्क कर देता हूं, क्योंकि यहां पे जो चीज दिखने में जैसी लगेगी वैसी होती नहीं है। अगर मान लो कभी VSEP 7 आया, एक लोन पेयर आ गया और 6 बॉन्ड पेयर आया, इस केस में ज्योमेट्री तो अपन पीबीपी बोल देंगे, लेकिन इस केस में इसका शेप पीबीपी नहीं होता है, ये डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल होता है सर। ये क्या होता है? Distorted octahedral. बहुत सारे लोग इसको बना के ऐसे कह देते हैं कि सर ये पेंटागोनल पिरामिडल होगा, बट याद रखना ये डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल होता है। और फिर अगर हम चले VSEP 7, 2 lone pair 5 bond pair, PBP ही होगा, और यहां पे शेप जो है वो पेंटागोनल प्लेनर हो जाएगा सर, पेंटागोनल प्लेनर। अब हम क्या करेंगे सर, PYQs करेंगे और उसके थ्रू बहुत सारी बातें नई नई सीखेंगे। पीबीपी का मतलब ये देखो, ये बीच में होता है ना वो पैरासूट वाले लैंडिंग वाले लोग हैं, पैरासूट लेके सीधा लैंड किया है अभी। पीबीपी का मतलब होता है भैया pentagonal bi pyramidal, pentagonal bi pyramidal. चलिए सवाल करने के लिए तैयार हैं, फटाफट थम्स अप कर दीजिए फिर हम आगे चलेंगे। सवाल करने के लिए तैयार हैं, फटाफट थम्स अप कर दीजिए फिर हम आगे चलेंगे। बताइए, हाँ भाई सवाल करने के लिए तैयार है, थम्स अप कर दीजिए, फटाफट आगे चलते हैं। चलिए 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 चलिए, बहुत बढ़िया। सबसे पहला सवाल jee mains का 2022 का आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। सवाल क्या कह रहा है ये देखते हैं। Number of lone pair of electron on central atom and the shape of BrF3 molecule respectively are. BrF3 molecule की हमसे बात कर रहा है। हम क्या करेंगे sir, central atom obviously bromine ही होगा। सर ब्रोमीन के वैलेंस सेल पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पोल ऑन कर देते हैं।
30 सेकंड तो बहुत ज्यादा टाइम है, बट ठीक है। ब्रोमीन के वैलेंस सेल पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर? 1 2 3 4 5 6 7, एक फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन, तीसरा फ्लोरीन और एक लोन पेयर, दो लोन पेयर। इसका मतलब इसके पास लोन पेयर कितना है सर? दो, और दो लोन पेयर के साथ एक ही ऑप्शन सही है, बेंट टी शेप। देख लेते हैं हम बना के। आप बोलोगे सर दो लोन पेयर का मतलब यहां पे टोटल वीएसईपी 5 हो गया, इसका मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3d हो जाएगा और ये टीबीपी में क्रिस्टलाइज, मतलब ये टीबीपी में जाना चाहिए। याद रखना, अब एक बात बहुत इंपॉर्टेंट आरबीआई दे रहा हूं, हैशटैग आरबीआई। कभी भी अगर आपको टीबीपी ज्योमेट्री दिखे, for TBP, for TBP lone pair को एलपी लिख देता हूं, लोन पेयर को, लोन पेयर को पहले इक्विटोरियल पोजीशन पे रखेंगे, इक्विटोरियल पोजीशन पे रखेंगे। आपके मन में सवाल आएगा सर ये इक्विटोरियल एक्सियल क्या है, इक्विटोरियल क्या है, एक्सियल क्या है, इसकी बात कर लेते हैं अभी। देखिए तो मैंने बोला ठीक है सर ये ऐसा आ गया, हाँ सर ऐसा आ गया, इसमें दो लोन पेयर है, इसका मतलब यही सही हो जाएगा। अब देखो ब्रोमीन जैसे हमने बनाया, अब इसके पास टोटल कितने पोजीशन है सर? तो आप बोलोगे सर टोटल दो तरीके का पोजीशन है। जो 180 डिग्री वाला पोजीशन, जो ऐसा वाला 120 डिग्री वाला है, इसको हम इक्विटोरियल बॉन्ड्स कहते हैं। जो ऊपर नीचे वाला है इसको हम एक्सियल बॉन्ड्स कहते हैं। तो टीबीपी में कभी भी अगर लोन पेयर आएगा तो आप बोलोगे सर लोन पेयर जो है ना वो हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पे लगाना। तो दो लोन पेयर मैंने इधर लगा दिया। फिर आप बोलेंगे सर अब तीन फ्लोरीन बच गया, एक इधर लगा दो, एक ऊपर की तरफ, एक नीचे की तरफ। ये आपको टी जैसा दिख रहा है इस तरफ टी जैसा, लेकिन इस लोन पेयर के कारण इसका एंगल थोड़ा झुक जाएगा तो ये बेंट टी हो जाएगा। क्लियर है? बताइए बताइए बताइए। इसका आंसर वैसे तो हमने एक बारी में ही कर लिया था, लोन पेयर निकालते ही आंसर आ गया था, पूरा करने की भी जरूरत नहीं थी। बहुत बढ़िया, आपको आंसर एबीसीडी में ही देना है, जो भी ऑप्शन होगा एबीसीडी में ही देना है। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, इतना फर्जी सवाल आया, बताओ। सवाल है कि the hybridization of phosphorus exhibited in PF5 is sp3, the value of y here is, integer type का सवाल है, इसमें y की वैल्यू बतानी है अगर PF5 में हाइब्रिडाइजेशन SPXDY है। भाई इसको सवाल नहीं कहते हैं। क्या हाइब्रिडाइजेशन होगा? आप बोलोगे सर बहुत ही सिंपल है, फास्फोरस के पास वैलेंस सेल में 1 2 3 4 5 इलेक्ट्रॉन, एक फ्लोरीन, दो फ्लोरीन, तीन फ्लोरीन, चार फ्लोरीन, पांच फ्लोरीन, मतलब बॉन्ड पेयर कितना हो गया 5, लोन पेयर कितना 0, हाइब्रिडाइजेशन इसका sp3d, और sp3d में y की वैल्यू पूछा है, y की वैल्यू सबसे पहला पॉजिटिव इंटीजर ही हो जाएगा। एक बार इसको स्टॉप होने देते हैं, क्या हो जाएगा सर? तो हमसे y की वैल्यू पूछा है, y की value will be sp3d में d के ऊपर क्या नंबर है? 1 है सर।
आजा भाई, पोल कराने में यही दिक्कत है, जितने देर में सवाल नहीं होगा ना उससे आधे टाइम में मतलब पोल के लिए इंतजार करना पड़ेगा। अब बता, एक आंसर है इसका, इसके लिए इतने देर रुकना पड़ा हमें। 29% लोगों ने सही आंसर दिया, बहुत बढ़िया। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखिए, सवाल क्या कह रहा है, identify the incorrect statement for PCl5 from following. सबसे पहला पॉइंट क्या क्या है देखते हैं। PCl5 की अगर हम बात करें, हम देखेंगे, आप बोलोगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर कितना 5, लोन पेयर कितना 0, VACP हो गया 5, इसका मतलब ये sp3d में TBP में चला जाएगा। In this molecule orbital of phosphorus are assumed to undergo sp3d hybridization, बिल्कुल सही बात है, हमसे गलत पूछा है। The geometry of PCl5 is trigonal bipyramidal, बिल्कुल सही बात है। PCl5 has two axial bonds stronger than three equatorial bond, थांबा थांबा। फिर three equatorial bonds of PCl5 lie in a plane, ये बात भी बिल्कुल सही है। जो इक्वेटोरियल बॉन्ड है वो इक्वेटोरियल इसी के लिए क्योंकि एक प्लेन में लाई करते हैं। अब अगर मान लो मेरे को कुछ नहीं पता था तो भी मैं इसका सही ऑप्शन टिक कर सकता था कि सर मतलब इसमें गलत जो है वो स्टेटमेंट सी है। दो तीन बातों का ध्यान रखना सर, जब कभी भी आप टीबीपी बनाते हो और सेम एटम से बनाते हो तो याद रखना यहां पे अगर हम बॉन्ड लेंथ की बात करें, किसकी बात करें, बॉन्ड लेंथ की, तो बॉन्ड लेंथ के लिए हम ये कह सकते हैं कि इक्वेटोरियल बॉन्ड लेंथ जो है ना, इक्वेटोरियल बॉन्ड लेंथ जो है वो हमेशा कम होगा एक्सियल बॉन्ड लेंथ से, मतलब एक्सियल बॉन्ड लेंथ बड़ा होता है। अब बॉन्ड लेंथ अगर ज्यादा है तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी सर। आगे चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही सिंपल भी है, देखते हैं। सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। चलिए देखते हैं कौन इसका आंसर सबसे पहले देता है। सवाल कह रहा है कि बेस्ड अपॉन VSEPR theory, यहाँ पे हमारे पास शेप है, यहाँ पे मॉलिक्यूल है। सबसे पहले XeF4, SF4, Cl3, ClF3 और BF3, एक एक करके इन सभी का शेप बना लेते हैं हम। मैं आपको शेप बनाना सिखा रहा हूं, टेंशन मत लीजिए। अगर हम बात करें किसका, XeF3, XeF4 का, तो आप बोलेंगे सर जेनॉन के वैलेंस सेल में 1 2 3 4 5 6 7 8 इलेक्ट्रॉन है। 8 में से 4 फ्लोरीन के साथ चले गए सर, 4 फ्लोरीन के साथ चले गए और 2 लोन पेयर बच गया। इसका मतलब इसका बॉन्ड पेयर कितना है, आप बोलेंगे बॉन्ड पेयर 4, लोन पेयर 2। ये ऑक्टाहेड्रल में जाना चाहिए। ऑक्टाहेड्रल में लोन पेयर ऊपर और नीचे की तरफ बना दो, ऊपर नीचे लोन पेयर, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन। आप बोलेंगे एक ऐसी ज्योमेट्री है, this is square planar, तो आप सीधा सीधा इसको स्क्वायर प्लेनर टिक कर देंगे। अगर आप SF4 की बात करेंगे, यहां पे आप देखेंगे बॉन्ड पेयर कितना आया 4, लोन पेयर कितना आया 1। बॉन्ड पेयर 4 लोन पेयर 1 के लिए मैंने आपको बताया था टीबीपी में जाता है और ये सीसॉ स्ट्रक्चर होता है, तो इसका आंसर सीसॉ हो गया। ClF3 की बात करें तो ClF3 में आप देखेंगे कि बॉन्ड पेयर कितने हैं सर 3 और लोन पेयर इसमें कितने हैं 2। इसका मतलब ये टी या बेंट टी शेप में जाएगा। फिर आखिरी BF3 की बात करें तो वो अपने आप ट्राइगोनल प्लेनर को मिल जाएगा। देख करके इसका आंसर मार्क कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं।
अगला सवाल देखो कितना इजी इजी सवाल पूछ रहा है। Again question is from JEE Mains 2022। Amongst SF4, XeF4, CF4 and H2O, the number of species with two lone pair of electron, इनमें से कितनी स्पीसीज ऐसी है जिनमें दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है? मैं इसमें ऐड कर देता हूं एक बात, ऑन सेंट्रल एटम। किस पे? On central atom, on central atom. चलिए बताइए, देखते हैं कौन जल्दी बताता है सबसे। बहुत बढ़िया। तो अगर हम बात करें SF4 पे, आप बोलेंगे SF4 के पास 1 2 3 4 5 6 इलेक्ट्रॉन थे, 1 2 3 4 ने बॉन्ड बना लिया, एक लोन पेयर। XeF4 की बात करें, 1 2 3 4 5 6 7 8 इलेक्ट्रॉन थे, 1 2 3 4 बॉन्ड बन गया, इसके पास दो लोन पेयर। CF4 की बात करें, कार्बन के पास 1 2 3 4 थे, चारों ने बॉन्ड बना लिया, कोनो लोन पेयर ना ही। H2 में ऑक्सीजन के पास 6 इलेक्ट्रॉन थे, है ना, दो ने बॉन्ड बना लिया तो दो लोन पेयर। आंसर कितना आ गया सर? किसके पास दो लोन पेयर है? आंसर is 2। कितना टाइम लगा मेरे को ये बताओ, कितना टाइम लगा? मैं यही बता रहा हूं, inorganic will help you gaining time, आपको टाइम बचाने में। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि ऐसा होगा ना कि आपके जो पार्ट सेकंड होगा ना, सेक्शन बी जो होता है, सेक्शन बी में भी अगर आप इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन खोज के कर ले गए, नॉर्मली आज के, आज का पैटर्न अगर आप मेरे से पूछो तो मैं आपको ईमानदारी से बताऊंगा कि अभी का जो रिसेंट पैटर्न है उसके हिसाब से जेई क्या करता है, सेक्शन 1 जो है, सेक्शन ए जिसमें मल्टी चॉइस करेक्ट सवाल आते हैं, उसमें से जिसमें कोई ऑप्शन नहीं होता, 20 में 20 सवाल करने होते हैं, उसमें से 17 से 18 सवाल इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक chemistry से देता है, 2-3 सवाल 4 सवाल फिजिकल chemistry से ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं। फिर अगला सेक्शन जो बी होता है जिसमें 10 में से 5 सवाल करने होते हैं, उन 5 सवालों उनमें से क्या करता है जेई, उनमें से 6 7 8 सवाल कई बारी केवल फिजिकल chemistry से देता है और इक्का दुक्का सवाल किसमें देता है सर? आप बोलोगे इक्का दुक्का सवाल आपको मिलेगा पीसी और मतलब आईओसी और ओसी से। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम है कि अगर आप कैपिटलाइज कर गए तो वहां पे आप बहुत समय सेव करेंगे सर। और जो 2-3 सवाल अगर न्यूमेरिकल आंसर टाइप में आ रहा है उस पे भी भाई पहली गेंद पे चौका मारना, रुकना नहीं है, रुकना नहीं है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखो, सवाल क्या है कि the oxide which contain odd electron in nitrogen atom is, JEE main 2022। इनमें से ऑड इलेक्ट्रॉन किसके पास है भाई बोलो, इनमें से ऑड इलेक्ट्रॉन किसके पास है बोलो। अब ये मैथमेटिक्स का सवाल है, किसी को मैथ्स आता है ना वो कभी भी इसको आंसर कर सकता है। आप बोलोगे सर नाइट्रोजन एटम के पास ना ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, अगर हमने दो नाइट्रोजन एटम ले लिया तो ऑड प्लस ऑड क्या हो जाएगा, मैथ्स का सवाल है भाई, ऑड प्लस ऑड इवन हो जाएगा, है ना। ऑक्सीजन एटम के पास इवन इलेक्ट्रॉन ही होता है, तो ऑक्सीजन एटम हमेशा इवन होगा, ऑक्सीजन को देखो ही मत, ऑड होने के लिए नाइट्रोजन, जहां दो नाइट्रोजन है वो सब इवन हो गए, जहां एक नाइट्रोजन है वो ऑड हो गया। मैंने मैथ्स लगाया और आंसर निकाल दिया। मेरे को नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन के नंबर नहीं पता है, बस ये पता ऑड होता है, बस इतने में भी काम कर सकते हैं सर।
This is the smart way to solve questions in JEE Mains. पूरा टाइम नहीं लगाना है, गधों की तरह पूरी मेहनत करके नहीं आनी है। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। चलिए सवाल क्या कह रहा है, the H O H bond angle in water molecule is 104.5 degree. The lone pair lone pair repulsion of electron is higher than the bond pair bond pair repulsion. इनमें से दोनों सही हैं, सही एक्सप्लेनेशन है, क्या होगा बताइए, बताइए, बोलिए, इनमें से क्या सही होगा बताइए। हाँ भैया क्या होगो? तो आप बोलोगे सर देखो यार पहली बात तो सही कह रहा है, पहला वाला पॉइंट तो बिल्कुल सही है, तो ये असर्शन is false तो गलत हो गया है ना, सही है। दूसरे वाले point lone pair lone pair repulsion of electron is higher than that of bond pair bond pair repulsion, ये वाली बात भी सही है। अरे भैया ये वाली बात भी सही है। तो इसमें आप देखेंगे both A and R are true, true और करेक्ट एक्सप्लेनेशन। फर्जी सवाल, फर्जी सवाल, ठीक है, क्लियर है क्या बताइए। करेक्ट एक्सप्लेनेशन कहाँ है भाई? बट नॉट करेक्ट, अच्छा सॉरी सॉरी, करेक्ट एक्सप्लेनेशन मैं बोल सही रहा था, टिक गलत कर गया, I am sorry for that. चलिए अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, आइए देखते हैं सवाल क्या कह रहा है सर। सवाल कह रहा है central atom in a molecule has two lone pair of electron and form three single bond, the shape of this molecule is. देखते हैं क्या क्या कह रखा है। हमसे कह रखा है central atom in a molecule has two lone pair, तो लोन पेयर की संख्या कितनी, दो, and form three single bond, bond pair कितने, तीन। इसकी वीएसईपी कितनी हो गई, पांच। वीएसईपी पांच में दो लोन पेयर है। आप बोलोगे टी शेप का होगा सर, कितना टाइम लगा, 20-20 सेकंड के सवाल होते हैं सर, मैं सच्ची बता रहा हूं, तुम भैया धुआं धुआं कर दोगे, तुम धुआं धुआं कर दोगे। <clears throat> क्या मेरी बात आप सभी को समझ में आई बताइए, हाँ या ना। अभी तक हमने जितने भी सवाल देखे, अभी तक हमने जितने भी सवाल देखे उसके बारे में मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं, फिर वीएसईपीआर पे थोड़ी सी बात और करेंगे, अभी खत्म नहीं हुआ वीएसईपीआर। अभी तक हमने जितने भी सवाल देखे वो सभी के सभी सवाल, फिर रिपीट कर रहा हूं, वो सभी के सभी सवाल सिंगल बॉन्ड से रिलेटेड थे। अभी हमारे पास ना तो चार्ज आया ना मल्टीपल बॉन्ड आया। अब हम चार्ज और मल्टीपल बॉन्ड वाले स्पीसीज की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि मैं ये मान के चलता हूं अगर सवाल jee advanced का हो वो भी आप कर पाओ आसानी से। बहुत इजी इजी क्वेश्चन इसमें jee advanced के भी आते हैं सर। तो आइए देखते हैं, मैं अब बात किसकी कर रहा हूं कि if species for molecules having charge and double bond and pi bond, ठीक है, ऐसा कोई स्पीसीज हो जिसके पास चार्ज भी हो और पाई बॉन्ड भी हो, उस केस में क्या करेंगे आइए देखते हैं। उस केस में क्या करेंगे आइए देखते हैं। सबसे पहले जैसे मान लो मैंने आपको एक स्ट्रक्चर दिया, मैंने आपको दिया कि NH4 plus के लिए ड्रॉ करो, अ, वीबी या VSEPR से, आप बताओ हाइब्रिडाइजेशन वाइब्रिडाइजेशन बॉन्ड एंगल क्या है। तो आपको ध्यान रखना है चार्ज को हम कैपिटलाइज या बैलेंस आउट कैसे करेंगे, तो याद रखना पहले चार्ज की बात करते हैं। चार्ज के केस में दो तरीके का चार्ज, अगर पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है तो क्या करेंगे, give it to central atom, give it to Ca and reduce that much electron, reduce that much electron. मतलब सेंट्रल एटम को दो भैया, बोलो प्लस वन है, ले भैया तेरा चार्ज, और उससे उतने इलेक्ट्रॉन गायब कर दो, बस उससे उतने इलेक्ट्रॉन गायब कर दो। अगर कभी आपके पास नेगेटिव चार्ज आ गया, अगर कभी आपके पास नेगेटिव चार्ज आ गया तो नेगेटिव चार्ज भी अपन किसको देते हैं, given to central atom, given to central atom and that much electron is added, that much electron is added. But, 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 लेकिन if oxygen atom is present, if oxygen atom is present, each oxygen will have, if oxygen atom is present, then each oxygen will have one negative charge, one negative charge. याद रखिएगा इस बात को, अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है, अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो इस बातों का ध्यान रखें। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर अगर दो सेंट्रल एटम हुए तो, तो दोनों के अबाउट हाइब्रिडाइजेशन निकाल देंगे। सिंपल सी बात है, दोनों के अबाउट हाइब्रिडाइजेशन निकाल देंगे। जैसे मान लो इथेन मॉलिक्यूल है भाई, अबे तो इसमें दोनों के अबाउट हाइब्रिडाइजेशन निकाल दे, दोनों sp3 है, बस सिंपल है, इसमें क्या रॉकेट साइंस लगाएँगे, यहाँ दो दो सेंट्रल एटम है, ये भी और ये भी, है ना। क्यों? जैसा मैंने बताया था कि भैया ऑक्सीजन वगैरह फूफा जी टाइप के लोग होते हैं, और फूफा जी टाइप के लोग अगर आए तो आपको पहले उनको नेगेटिव चार्ज देना होगा। मतलब बेसिक मतलब ये है, बेसिक मतलब ये है कि ऑक्सीजन अगर आया वो बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो नेगेटिव चार्ज किसी और के पास जाने नहीं देगा, वो किसी और के पास जाने नहीं देगा। इसके बाद अगर हम बात करें, हमारे पास मल्टीपल बॉन्ड का केस है, है ना, अगर हमारे पास पाई बॉन्ड का भी केस है तो इसमें एक बात याद रखना, pi bonds are not included. क्या मैंने बोला? Pi bonds are not included in VSEP, pi bond को हम इंक्लूड, इस बार मैं म्यूट करने में सफल रहा आई होप, और अब अनम्यूट भी हो गया हूं जहां तक मुझे लग रहा है। अबे सेकंड मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब, अबे ए भाई एक बात बता, फ्लोरीन तो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फ्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज दे देगा तो वो बॉन्ड बनाएगा? वो बॉन्ड नहीं बनाएगा ना बे, कैसी बात कर रहा है। हाँ तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि सर अगर पाई बॉन्ड हो तो पाई बॉन्ड को सिग्मा को काउंट करेंगे, पाई बॉन्ड को वीएसईपी में काउंट नहीं करेंगे। जैसे ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन क्या करता है सर, डबल बॉन्ड बनाता है सेंट्रल एटम के साथ, है ना। फिर नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन क्या करेगा, सेंट्रल एटम के साथ ट्रिपल बॉन्ड बनाएगा। सल्फर है मान लो, सल्फर क्या करेगा, सेंट्रल एटम के साथ डबल बॉन्ड बनाएगा। इस तरीके से बॉन्ड बनाते हैं सर, ध्यान रखिएगा इन बातों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्या ये बात क्लियर है, बताइए। आगे बढ़ते हैं, सवाल करते हैं, आगे बढ़ते हैं, सवाल करते हैं। सर अगर ऑक्सीजन के प्लेस पे फ्लोरीन हो तब क्या करेंगे? भाई फ्लोरीन को इलेक्ट्रॉन दोगे तो बॉन्ड ही नहीं बनाएगा ना, उसका तो ऑक्टेट पूरा हो गया, काहे पड़े हो फ्लोरीन के पीछे? एफ माइनस का ऑक्टेट पूरा हो जाता है दोस्त, उसके बाद वो बॉन्ड क्यों बनाएगा? चलिए अब हम स्ट्रक्चर बना के देखते हैं कुछ कुछ मॉलिक्यूल का। क्या आप तैयार हैं पाई बॉन्ड वगैरह रिलेटेड स्ट्रक्चर बनाने के लिए? तो जल्दी से थम्स अप बना दीजिए। फिर अब हम बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखने जा रहे हैं। अभी जो बात करने जाएंगे पाई बॉन्ड और नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज केवल सिर्फ पाई बॉन्ड, ये सारी बातें एडवांस में पूछी जाती हैं, ये सारी बातें एडवांस में पूछी जाती हैं। चलिए शुरू करें क्या? बहुत बढ़िया। चलिए मान लो मैंने आपको दिया ड्रॉ द स्ट्रक्चर, आपको स्ट्रक्चर बनाना है। सबसे पहला सिंपल लेते हैं सर, CO2। CO2 का स्ट्रक्चर बनाना, वही सारी कहानी वैसे ही चलेगी। क्या? कार्बन, कार्बन के वैलेंस सेल में एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बना के अपना ऑक्टेट पूरा करेगा। तो आप बोलोगे सर यहां पे वीएसईपी में ना जो बॉन्ड पेयर लिखते हैं उसमें सिग्मा बॉन्ड को काउंट करेंगे। कौन से बॉन्ड को? सिग्मा। तो ये सिग्मा बॉन्ड है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है। आप बोलेंगे सर यहां पे बॉन्ड पेयर कितने? बॉन्ड पेयर मतलब सिर्फ सिग्मा बॉन्ड वाले बॉन्ड पेयर दो। लोन पेयर कितना? आप बोलेंगे जीरो। अरे भैया वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना? आप बोलेंगे दो। अरे भैया हाइब्रिडाइजेशन क्या? आप बोलेंगे एसपी। अरे भैया ज्योमेट्री क्या? आप बोलेंगे लीनियर। और लीनियर ज्योमेट्री में अगर हम बात करें, लीनियर ज्योमेट्री में अगर हम बात करें तो भैया CO2 का स्ट्रक्चर ही बना डालो ना। अब क्या पूछ रहे हो, अब तो सब पता है, बताओ।
क्लियर है क्या? बहुत बढ़िया। थोड़ा सा कठिन करते हैं इसको। अच्छा कठिन भी करोगे? हाँ कठिन करते हैं। एस ओ थ्री का बनाते हैं। आप बोलोगे अरे सर ये भी कोई स्ट्रक्चर है, double bond O, double bond O, double bond O. Sir इसका सीधा लिख देता हूं, बॉन्ड पेयर मतलब बॉन्ड क्या सिग्मा बॉन्ड तीन है, बॉन्ड पेयर में सिग्मा बॉन्ड को यहाँ पे हम काउंट करते हैं, बस याद रखना है ना। बॉन्ड पेयर तीन, लोन पेयर इसका जीरो, तो आप बोलेंगे सर इसका वीएसईपी कितना हो गया तीन, हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3, sp3 hybridisation में sulphur double bond oxygen trigonal planar shape में बन गया। सर CO2 में एक लोन पेयर होगा, भैया उस लोन पेयर को ले लो और उसको अपने पास रख लो, उससे कोई विश मांगो वो पूरी कर देगा। तीसरे नंबर पे आते हैं SO2 का फटाफट मेरे को बता दो, SO2 के बारे में फटाफट मेरे को बता दो भैया, देखें कौन सबसे पहले बताता है। बहुत बढ़िया। तो आप बोलोगे अरे सर SO2 sulphur के वैलेंस सेल में एक दो तीन चार पाँच छह electron, double bond oxygen, double bond oxygen. मैं बोलूंगा सुनना सर हम सिग्मा बॉन्ड पेयर काउंट करते हैं, तो मैं लिख देता हूं सिग्मा बॉन्ड पेयर कितने, दो, लोन पेयर कितना एक, सर वीएससीपी कितनी तीन, हाइब्रिडाइजेशन इसका sp2, sp, अच्छा यहाँ पे sp2 होगा, मैंने गलती से sp3 लिख दिया। sp2 में एक लोन पेयर ऊपर की तरफ, यो डबल बॉन्ड हो, यो डबल बॉन्ड हो, कैसा बना सर बेंट शेप, कितना टाइम लगा है ना। हाँ वो sp2 लिख दिया भाई, टेंशन मत लो, मैंने देख लिया, वो sp2 लिख दिया। बेंट शेप कितना टाइम लगा। CO2 में कोऑर्डिनेट बॉन्ड, भाई कैसा नशा कर रहे हो, CO2 में कोऑर्डिनेट बॉन्ड कौन बना रहा है यार, ये वाला मेरे को भी सीखना है। बहुत सही, चलो इसके बाद आगे आते हैं। अब थोड़ा कठिन करते हैं सर, अब चार्ज का थोड़ा सीखते हैं ना। एक jee advanced का करते हैं। चार नंबर पे jee advanced में SnF3 था। SnF3 के बारे में मेरे को कोई बता देगा, मजा आ जाएगा। SnF3 का स्ट्रक्चर बता दो भाई, Lewis structure of CO2। अरे यार ऐसी ऐसी बातें मत करो। हाँ खट्टी टॉफी खाई है इसने, कुछ भी कर सकता है ये, इसने खट्टी टॉफी खाई है। पापा एरोप्लेन लाए थे, इसके लिए खिलौना लाए थे, मैंने खट्टी टॉफी खाई है, चाचा मेरे लिए हवाई जहाज लाए थे। बताओ। बहुत बढ़िया। SnF3 jee advanced का सवाल कैसे करेंगे आप? भाई सेंट्रल एटम पहचान ले, नाइट्रोजन सल्फर और इनमें सल्फर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है 2.5। आप बोलोगे सल्फर इज सेंट्रल एटम और एक दो तीन चार पाँच छह इलेक्ट्रॉन इसके वैलेंस शेल पे। सर नाइट्रोजन को पकड़ो, ट्रिपल बॉन्ड बना के भैया इसका पेट भर दो, फिर एक फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन और तीसरा फ्लोरीन। यहां पे आप बोलेंगे सर सिग्मा बॉन्ड पेयर कितने हैं? सिग्मा बॉन्ड पेयर टोटल एक दो तीन चार हैं। सर लोन पेयर कितने? Zero. Sir valence shell electron pair कितने? चार। सर हाइब्रिडाइजेशन कितना है? सब थ्री, इस तरीके से होगा। सल्फर के खोपड़े पे ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन, नीचे तीन फ्लोरीन। क्या चमकी है बात, बताइए। क्या ये बात क्लियर है? बोलिए हाँ या ना। क्या ये बात क्लियर है? बोलिए हाँ या ना। बहुत सही सर, बहुत ही सही, बहुत शानदार। चलिए अब थोड़ा चार्ज वार्ज पे खेलते हैं। अ, चार नंबर के बाद पांच नंबर लेते हैं। पांच नंबर में चार्ज पे खेलूं या सिंगल डबल पे खेल लूं? इधर सिंगल डबल खेला है क्या? इधर तो डबल डबल खेला है। अब सिंगल डबल खेलते हैं थोड़ा सा पहले। X G O two F two. Sir single double मत बोला करो, वर्ल्ड कप में सिंगल डबल खेल के चौका नहीं मार के पूरा मैच खराब कर दिया <laughs> है ना। चलो इसको बनाओ फटाफट, हाइब्रिडाइजेशन वगैरह निकाल के बता दो, हाइब्रिडाइजेशन और ज्योमेट्री बत-, से बता दो बस। सिंगल डबल मत बोला करो सर, दिल पे लग जाता है। तो आइए देखते हैं आप क्या बोलेंगे। सर इसमें सेंट्रल एटम कौन? जेनॉन। कितने इलेक्ट्रॉन? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। सर पहले ऑक्सीजन को तवज्जो दो, डबल बॉन्ड वालों को पहले इज्जत दिया करो। फिर एक फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन, एक लोन पेयर। आप बोलेंगे सर बॉन्ड पेयर कौन से? सिग्मा वाले गिनते हैं सर। एक दो तीन चार। लोन पेयर कितने सर? एक। वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन कितना मेरे दोस्त? पांच। और वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर अगर पांच आ गया तो आप बोलेंगे सर इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा? एस पी थ्री डी। अरे भैया कौन सा डी, ये तो कमेंट बॉक्स में लिखो, कौन सा डी, ये तो लिखना पड़ेगा कमेंट बॉक्स में तुम्हें कि ये कौन सा डी यूज कर रहे हैं। फिर हम क्या करेंगे सर, एक लोन पेयर है, लोन पेयर को कहां रखते हैं? आप बोलोगे लोन पेयर को हम रखते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन पे। तो जेनॉन बनाया, इधर लोन पेयर लगाया, ऊपर फ्लोरीन लगाया, नीचे फ्लोरीन लगाया, इधर डबल बॉन्ड हो, इधर डबल बॉन्ड हो। याद रखना ऑक्सीजन यहीं पे लगेगा, फ्लोरीन ऊपर नीचे लगेगा। इसके लिए एक बात और याद रखो, टीबीपी में आरबीआई लिख के इसको लिख लो, हैशटैग आरबीआई, टीबीपी में more electronegative atom, more EN वाला एटम एक्सियल पोजीशन पे, याद रखिएगा इस बात को। बहुत बढ़िया, डी जेड स्क्वायर वाला, बहुत सही। तो आप बोलोगे सर ये कैसा है? सर ये तो सीसा है, सीसा, के शेप, के शेप नहीं बोलते हैं, पता नहीं काहे नहीं बोलते भैया, के से दुश्मनी थी, जो ये बना रहा होगा कोई के नाम का, उसको धोखा दे गया होगा। क्लियर है क्या? चलिए अब थोड़ा सा और स्ट्रक्चर आपको बना दूं चार्ज वार्ज के साथ, फिर आगे बढ़ते हैं। अ, पांच नंबर, वैसे इनमें स्ट्रक्चर कराने का तो पूरा दिन करा सकता हूं मैं, इतने स्ट्रक्चर है। पांच नंबर का छह नंबर पे आते हैं और हम करते हैं अब चार्ज के साथ एन एच फोर प्लस, फिर चार्ज और इनके दोनों के साथ करेंगे। एन एच फोर प्लस की बात कर लो फटाफट। सेंट्रल एटम कौन?
हाँ भाई, सेंट्रल एटम कौन? नाइट्रोजन। सर पॉजिटिव चार्ज है, अरे किसको देंगे? नाइट्रोजन को देंगे। नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन निकाल दो सर, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक दो तीन चार पांच, एक मिटा दो, बोलो पॉजिटिव चार्ज है तुम पे नहीं दे पाएंगे पूरा इलेक्ट्रॉन। एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, ये टोटल बॉन्ड पेयर कितना? चार। लोन पेयर आपको दिख रहा है sir zero. Valence shell electron pair कितना हो जाएगा? चार। हाइब्रिडाइजेशन निकाल दो, ये आ जाएगा एस पी थ्री। फिर इसकी ज्योमेट्री निकालेंगे जो हो जाएगी टेट्राहेड्रल। ज्योमेट्री और शेप दोनों सेम, दोनों ही टेट्राहेड्रल। इसके बाद हम चलेंगे सात नंबर पे और हम बोलेंगे P C L four positive का बना दो, फिर आठ नंबर पे P C L six negative का बना दो। जल्दी बनाओ, जल्दी यहां पे बनाओ। <laughs> वाह बहुत बढ़िया सर, और कितनी देर चलेगा ये चैप्टर? बहुत लंबा है भाई। मुझे याद है लास्ट ईयर ना मैंने इसका एक माइंड मैप भी डाल रखा है इसी चैप्टर का, उसको शायद कितने डेढ़ घंटे में किया था मैंने। कैसे डेढ़ घंटे में किया था मैं ही जान रहा हूँ। एना कोबरा, वाह, एना कोबरा वालों को सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी? फॉर्म वॉर्म भर दिया है ना दोस्त? फॉर्म में करेक्शन का टाइम आया था अभी बीच में, आया है कि चल रहा है देख लेना। अगर किसी ने, एक बच्चा मेरे से पूछ रहा था सर गलती की है तो क्या करूँगा, करेक्शन का टाइम आएगा या आ चुका है या आगे चला भी गया होगा, करेक्शन वरेक्शन कुछ है तो कर लेना, आधार नंबर उधार नंबर है ना। हाँ भाई, तो आप बोलेंगे sir P C L four positive, phosphorus पे इलेक्ट्रॉन कम करो सर, जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालो, एक दो तीन चार, तो ये सीधा लिख रहा हूं मैं, इस तरीके से हो जाएगा चार क्लोरीन इस तरीके से टेट्राहेड्रल शेप का सर। आप बोलोगे सर पॉजिटिव चार्ज, ऐसे बढ़ के ब्रैकेट में दिखा देना क्योंकि यहां पे लिखोगे थोड़ा अटपटा सा लगेगा, ठीक है सर। लास्ट ईयर अर्जुना, वाह भाई, रोहित शर्मा हिटर, कॉपी कर लिया जल्दी बताइए, कॉपी कर लिया, कॉपी, बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आगे आते हैं, फिर हम बात करते हैं इसकी। इसके लिए क्या करेंगे सर, एक इलेक्ट्रॉन दो, किसको? सेंट्रल एटम को दो भाई, कहा है कि फूफा जी है ही नहीं यहाँ पे। तो आप बोलोगे फास्फोरस पास एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन, एक क्लोरीन, दो क्लोरीन, तीन क्लोरीन, चार क्लोरीन, पांच क्लोरीन और छह क्लोरीन। बॉन्ड पेयर कितने? छह। लोन पेयर कितने? जीरो। तो वी ए सी पी इलेक्ट कितने आप बोलोगे छह। सर हाइब्रिडाइजेशन, अरे S P three D two, कौन कौन सा डी है भैया जल्दी बोलो।
कौन कौन सा डी है जल्दी बोलो। बहुत बढ़िया, S P three D two D Z square, और ये ऑक्टाहेड्रल हो जाएगा सर, बना नहीं रहा हूं क्योंकि कुछ है नहीं इस पे अब स्पेशल। अब आते हैं थोड़े मज़ेदार स्ट्रक्चर पे। आठ नंबर के बाद नौ नंबर का स्ट्रक्चर बहुत ही मज़ेदार है होगा। आप बनाइए एन ओ टू पॉजिटिव, इसके बाद आप बनाएंगे सी ओ थ्री टू नेगेटिव, इसके बाद आप बनाएंगे S O four two negative. देखते हैं इन सबको कौन सही बनाता है, जल्दी जल्दी बनाओ यार। डी जेड स्क्वायर, बहुत बढ़िया गुंजन कुमार, बिल्कुल सही। सर बनाना बॉन्ड बता दो, बनाना बॉन्ड बता दूं या बॉन्ड बनाना बता दूं? <laughs> बॉन्ड बनाना सीख लेगा, ज़्यादा ज़रूरी है बनाना बॉन्ड से। बनाना बॉन्ड भी आएगा बे, पहले नॉर्मल तो सीख ले। लास्ट ईयर बहुत सारे स्ट्रक्चर किया था, बिल्कुल मैं कह रहा हूँ उतना स्ट्रक्चर यहाँ कैसे कराऊँ यार, उतना स्ट्रक्चर कराने के लिए मेरे को दो तीन घंटे स्ट्रक्चर कराना पड़ेगा, और जिन्होंने कर रखा है वो तो वो सारे प्रैक्टिस करके जाना, यहीं से सवाल आएगा, यहीं से सवाल आएगा सर, और कहीं से सवाल आ नहीं सकता। हाँ तो एन ओ टू प्लस की बात करते हैं। आप बोलोगे एन ओ टू प्लस पे नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन निकाल दो sir, एक दो तीन चार, sir double bond oxygen double bond oxygen, ये एस पी शेप का हो जाएगा sir, N double bond O double bond O, यो पे positive charge. Sir C O three two minus है कार्बन के वैलेंस सेल पे, एक दो तीन चार, सर नेगेटिव चार्ज है और फूफा जी भी हैं, तो पहले क्या करो, हर फूफा जी को एक सिंगल बॉन्ड और एक नेगेटिव चार्ज, एक सिंगल बॉन्ड एक नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज खत्म हो गया सर। ऑक्सीजन की वैलेंसी दो होती है ना, अब दो पूरा करने का तरीका क्या है, या तो दो नेगेटिव चार्ज दे दो तब बॉन्ड नहीं बनाएगा, एक नेगेटिव चार्ज एक सिंगल बॉन्ड पे बॉन्ड बन जाएगा, या फिर डबल बॉन्ड। तो आप बोलोगे सर दो तो नेगेटिव चार्ज इनको देना ही पड़ेगा और फिर एक डबल बॉन्ड वो बना दिया। तो यहाँ पे अगर हम सिग्मा वाले बॉन्ड पेयर की बात करें, आप बोलोगे ये टोटल है तीन और यहाँ पे लोन पेयर है ही नहीं, तो वी ए सी पी कितनी हो जाएगी सर तीन, और वी ए सी पी तीन में जो स्ट्रक्चर आएगा वो carbon double bond oxygen O minus O minus. एक सवाल और सर, अगर इसको हम थीटा वन बोलते हैं, इसको हम थीटा टू बोलते हैं, तो मेरे को बताओ कौन सा ऑप्शन सही है, थीटा वन बराबर थीटा टू, दूसरा option theta one less than theta two, तीसरा option theta one greater than theta two. चलिए ए बी सी कमेंट कीजिए फटाफट, ए बी सी कमेंट कीजिए इसके रिगार्डिंग कि कौन सा आंसर सही होगा। तब तक हम इसको बना लेते हैं सल्फेट आयन को। सल्फेट आयन में आप बोलेंगे सल्फर के पास एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन, एक ओ नेगेटिव, दूसरा ओ नेगेटिव, एक डबल बॉन्ड ओ और दूसरा डबल बॉन्ड ओ। सर पहले फूफा जी को हमें सिंगल बॉन्ड नेगेटिव चार्ज से जोड़ना ही पड़ेगा, ये फूफा जी की मजबूरी है। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे ऐसा आ गया, तो बॉन्ड पेयर कितने, चार, लोन पेयर जीरो। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में इस तरीके से हो जाएगा, sulphur double bond oxygen O minus, double bond oxygen O minus. कुछ लोग बोलेंगे सर कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा, नहीं होगा दोस्त, कोऑर्डिनेट बॉन्ड नहीं होगा।
इसका आंसर क्या होगा सर? आप बोलेंगे इसका सही आंसर जो है that will be, इसका सही आंसर जो है that will be. वैसे मैं ये मान के चलता हूं कि आप लोगों को रेजोनेंस आता होगा, क्योंकि अभी जीओसी शायद अभी हाल फिलहाल ही हुई है, उसमें रेजोनेंस पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। Reason being due to resonance. Resonance के कारण क्या है, ये सारे बॉन्ड एक जैसे होंगे सर, ये सारे बॉन्ड एक जैसे होंगे। आपको लग रहा होगा कि सर डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड में तो डबल बॉन्ड में चार इलेक्ट्रॉन है ना, ये ज्यादा रिपल्शन करेगा, लेकिन याद रखना ड्यू टू रेजोनेंस यहाँ पे सारे बॉन्ड एंगल सेम होंगे। भैया यहाँ पे भी सारे बॉन्ड एंगल सेम होंगे, सभी एंगल सेम होगा सर, और परफेक्ट एंगल्स आएंगे। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं सर। क्या यहां तक बात आप लोगों को क्लियर है? फिर एक दो स्ट्रक्चर जो बहुत कॉमन है उसकी बात कर लेते हैं। एक स्ट्रक्चर ये बहुत कॉमन है I three negative, एक है I three positive, एक स्ट्रक्चर है आपका X G F five negative. ये सब स्ट्रक्चर बहुत ही ज्यादा कॉमन है सर, बहुत बहुत कॉमन, सुपर डुपर कॉमन। इनकी बात कर लेते हैं सर। सबसे पहले अगर हम बात करें I three negative, I three negative actually में बनता है एक आयोडीन, उससे जुड़े हुए दो अलग अलग आयोडीन और इस पूरे पे एक माइनस चार्ज। तो आप बोलेंगे नेगेटिव चार्ज एक्चुअली आयोडीन के पास है सर, तो आयोडीन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए एक दो तीन चार पांच छह, और नेगेटिव के कारण मतलब सात तो होते ही है, नेगेटिव के कारण आठ, एक आयोडीन, दूसरा आयोडीन यहां से, और एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन लोन पेयर। तो आप बोलेंगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर हो गया दो, इसके पास लोन पेयर हो गया तीन, वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर पांच, इसका मतलब S P three D, S P three D में ये लीनियर हो जाएगा सर इस तरीके से। आयोडीन एक लोन पेयर, दूसरा लोन पेयर, तीसरा लोन पेयर, ऊपर की तरफ एक आयोडीन, नीचे की तरफ एक आयोडीन, ये लीनियर हो गया। क्लियर है? jee mains की अगर हम बात करें, jee mains की अगर हम बात करें तो मेरा सवाल यह है कि jee mains में 2019 में सवाल पूछा total number of lone pair, इसमें सवाल पूछा total lone pair in I three minus, क्या आंसर होगा बताइए? I three minus में टोटल लोन पेयर कितने हैं, फटाफट आंसर बताइए। अच्छा सारे आंसर निकाल चुके हो। I three positive की बात करें तो ये कैसा होगा सर, इसमें आयोडीन है, इससे जुड़े हुए, इस आयोडीन के पास एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन, एक आयोडीन इससे जुड़ा हुआ, दूसरा आयोडीन इससे जुड़ा हुआ, दो लोन पेयर। तो आप बोलोगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर दो, लोन पेयर भी दो, तो ये एस पी थ्री में कैसा हो जाएगा, आयोडीन के साथ ऊपर एक आयोडीन है ना, इधर एक आयोडीन, एक लोन पेयर, या ऐसे कर लो, ये आयोडीन, ऊपर एक लोन पेयर, इधर एक आयोडीन, इधर लोन पेयर, इधर एक आयोडीन, तो ये बेंट शेप का देखने को आपको मिलेगा। बहुत बढ़िया।
कुछ लोग आंसर 9 दे रहे हैं, कुछ लोग आंसर 3 दे रहे हैं। अगर आपसे कभी भी टोटल लोन पेयर बोले तो टोटल लोन पेयर का मतलब है आप central atom plus terminal atom दोनों पे निकालेंगे। सर सेंट्रल एटम के पास तो 3 लोन पेयर है, इसके पास तो 3 लोन पेयर है, लेकिन अगर टर्मिनल एटम आयोडीन की बात करें तो इसके पास 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये एक हो गया, 2 3 4 5 6 7, इसके पास एक इधर चला गया, 2 3 4 5 6 7, इसके पास भी 3 और 3 लोन पेयर हैं, तो सेंट्रल एटम पे 3 और 2 टर्मिनल एटम पे 6 मिल करके टोटल 9 लोन पेयर हो गए। तो ध्यान रखिएगा लोन पेयर सेंट्रल एटम पर पूछा है या टोटल पूछा है, इसको ध्यान रखिएगा सर। <coughs> फिर अगर हम इसकी बात करें XeF5 negative की, बहुत प्यारा स्ट्रक्चर है। XeF5 negative में आप बोलेंगे जेनॉन के पास 1 2 3 4 5 6 7 8 और एक 9 इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। सर इससे जुड़ा 5 फ्लोरीन, 1 2 3 4 5, तो एक लोन पेयर, 2 लोन पेयर, ठीक है। आप बोलेंगे हाँ सर। सर यहां पे अगर आप देखोगे, सर यहां पे अगर आप देखोगे बॉन्ड पेयर कितने, 5, लोन पेयर कितना 2, वीएसीपी कितना, तो आप बोलेंगे वीएसीपी हो गया मेरे दोस्त 7। वीएसीपी 7 पे 2 लोन पेयर है, लोन पेयर ऊपर और नीचे रखते हैं, तो आप बोलोगे सर देखो जेनॉन बना दो, जेनॉन से पेंटागन में 5 फ्लोरीन लगा दो, इन 5 फ्लोरीन के साथ एक लोन पेयर ऊपर की तरफ, एक लोन पेयर नीचे की तरफ, ये सभी प्लेन में रह जाएंगे सर, और ये पेंटागोनल प्लेनर बन जाएंगे। याद रखना हाइब्रिडाइजेशन sp3d3 में ये पेंटागोनल प्लेनर होंगे sir, they are pentagonal planar. क्या मेरी बात क्लियर है आपको, बताइए क्या मेरी बात क्लियर है? चलिए, तो अभी तक हम वीएसईपीआर की ही बात कर रहे थे, अभी तक हम वीएसईपीआर की ही बात कर रहे थे। वीएसईपीआर के बाद अब हम चलते हैं कुछ छोटे-छोटे और बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, फिर हम आ जाएंगे, मतलब छोटे-छोटे इंटरेस्टिंग टॉपिक जैसे ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज की बात करेंगे, है ना, फिर हम बॉन्ड पैरामीटर की बात करेंगे जिससे बहुत सारे सवाल पूछे गए, फिर हम इसके बाद चलेंगे कहाँ पे, डाइपोल मोमेंट पे, उसके बाद हम आखिरी के 3-4 टॉपिक कवर करेंगे जो एमओटी है, एच बॉन्ड है और ये आपका वैन डर वाल फोर्सेस है। <clears throat> चलिए, है ना, तो सबसे पहले हम बात किसकी कर लेते हैं, सबसे पहले हम ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज की चर्चा कर लेते हैं। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, इसकी, इसका हम डिस्कशन कर लेते हैं। कभी भी अगर आप ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज की बात करेंगे तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज को अलग से पढ़ने का क्या तरीका है वो सुनिए। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज में जो ऑड इलेक्ट्रॉन बच गया, ऑड इलेक्ट्रॉन जो खाली रह गया, जो बच गया, उसको लेके प्रॉब्लम हो जाता है। उसको लेके प्रॉब्लम क्या होता है सर? उसको लेके प्रॉब्लम यह होता है कि इसको हम लोन पेयर जैसा ट्रीट करें, मतलब ये लोन पेयर है तो नहीं, लेकिन लोन पेयर जैसा ट्रीट करें, या फिर इसको हम इग्नोर कर दें। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बहुत ही सिंपल सी बात बताता हूं। अगर आप यूपीएसआरसीटीसी की बस में जाते हो, मतलब जिसको रोडवेज कहते हैं यूपी में, यूपी में आप में से बहुत सारे लोग होंगे, रोडवेज बस की बात करें, रोडवेज बस पे आप जा रहे हो तो उसमें शायद मेरे को एग्जैक्ट ईयर तो नहीं पता, बट दस एक साल के बच्चे तक का टिकट शायद नहीं लगता है या हाफ टिकट में काम चल जाता है, ऐसा कुछ सीन है। तो भैया वहाँ बारह बारह पंद्रह पंद्रह साल के लड़के मूछे आ गई हैं, फिर भी बोल देते हैं दस साल का है। एक बार हमको याद है, मैं और मेरे चाचा जी जा रहे थे, मेरा गांव है मतलब जौनपुर से हम प्रतापगढ़ की तरफ जा रहे थे, प्रयागराज वाले रूट से, यूपी की बात है। तो रोडवेज में बैठे हुए थे। जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में एक नदी पड़ती है गोमती नदी, गोमती नदी के पास हम पार कर रहे थे। तब तक टिकट वाला आया, हाँ भैया कहाँ जावा? तो बोले, बोले दो टिकट की एक टिकट, बोला एक ही टिकट। तो सामने एक ठो लड़का बैठा हुआ, भैया अच्छा हट्टा कट्टा ठीक ठाक सा है ना, बोले ये तो दस साल से बहुत ही बड़ा है, ये तो सत्तर अस्सी साल का लग रहा है, मतलब सत्तर अस्सी नहीं तो सत्रह अठारह साल का लग रहा है, इसको अभी लगा देंगे पीट पाट के सबको सेट कर देगा। बोला नहीं नहीं ये तो बहुत छोटा है, इसको अभी अपना पिताजी का नाम याद नहीं है, ये बोल नहीं पाता, तोतला तोतला के बोलता है। अब बताओ ऐसे ऐसे करके ये लोग पैसा बचाता है भाई, है ना। तो वही सीन यहाँ पे है। ऑड इलेक्ट्रॉन जो है ना वो छोटे बच्चे की तरह है। किसकी तरह है ऑड इलेक्ट्रॉन? छोटे बच्चे की तरह। इसके पास दो प्रॉब्लम है। क्या कि सर इसको हम जैसे मान लो अगर यही तुम फ्लाइट में जा रहे हो, फ्लाइट में चीजें क्लियर है कि साल या डेढ़ साल मतलब एटीन मंथ्स तक परमिट है, एटीन मंथ से ऊपर का अगर बच्चा है भैया पूरा टिकट देके तुमको ट्रैवल करना पड़ेगा, पूरा टिकट देके ट्रैवल करना पड़ेगा। वहाँ ऐसा कुछ नहीं है, वो छोटा बच्चा है, जैसे ट्रेन में क्या होता है हाफ टिकट ले लो, अपने ही सीट पे बैठा के लेके चले जाओ। फ्लाइट में ऐसा नहीं है सर, अपने सीट पे आप नहीं बैठा सकते सेफ्टी कंसर्न के कारण। कहीं हवा में चलते चलते फ्लाइट ब्रेक मारे, बच्चा उछल गया, चोट लग गया सिर पे, तो, तो यही सीन यहाँ पे भी है। तो इसके लिए क्या चीजें ध्यान रखने वाली है वो ये है कि आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ टर्मिनल एटम को ध्यान रखना। टीए मतलब टर्मिनल एटम, ईएन मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अगर electronegativity of terminal atom it is more than 2.5, it is more than 2.5, equal to और मोर देन दोनों चलेगा, उस केस में आप बोलेंगे, इस केस में आप बोलेंगे consider odd electron as lone pair, as lone pair and count in VSEP, count in VSEP. VSEP में इसको पूरा काउंट करो, पैसा लगेगा इसका पूरा। लेकिन यही अगर electronegativity of terminal atom is less than 2.5, उस केस में आप क्या करेंगे, इग्नोर it from VSEP, इसको VSEP में काउंट नहीं करेंगे सर। यही तरीका है इससे सवालों को सॉल्व करने का। मैं आपको तीन एग्जाम्पल से पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, मैं आपको तीन एग्जाम्पल से पूरा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। क्लियर है? हाँ बताइए, क्या आप तैयार हैं? चलिए सबसे पहला एग्जाम्पल करते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल अगले पेज पे करते हैं, NO2। NO2 में आप देखेंगे सेंट्रल एटम है, टर्मिनल एटम है। मैं बोलूंगा electronegativity of terminal atom, electronegativity terminal atom कौन, ऑक्सीजन, ये कितना है? आप बोलेंगे ये तो सर 3.5 होता है। इसका मतलब <clears throat> ऑड इलेक्ट्रॉन को हम क्या करेंगे, VSEP में काउंट करेंगे। तो ये बोलने की भी, लिखने की भी जरूरत नहीं थी मुझे वैसे। तो नाइट्रोजन के वैलेंस सेल में 1 2 3 4 5 इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। आपने बोला सर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन बना दो। अब सुनना मेरी बात ध्यान से। सर मैंने आपको एक बात बोला था, पीरियड 2 का एलिमेंट कभी भी, पीरियड 2 का एलिमेंट कभी भी अपना ऑक्टेट एक्सपैंड नहीं कर सकता। क्योंकि ऑक्टेट एक्सपैंड नहीं कर सकता तो अगला बॉन्ड इसको कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना पड़ेगा। कैसे? मान लो अगर मैं इसको फिर से डबल बॉन्ड बना देता तो 1 2 3 4, 1 2 3 4 और ये 5, 9 इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं इसके पास, और ये अकेला इलेक्ट्रॉन रह गया जिसको हमें VSEP में काउंट करना है। तो आप बोलोगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर कितने हैं? इसमें तो हम सिग्मा बॉन्ड पेयर को ही काउंट करते हैं, तो एक सिग्मा यहाँ, एक सिग्मा यहाँ, 2 हो गया। लोन पेयर कितना है सर? ये लोन पेयर जैसा है, लोन पेयर तो नहीं है, बट मजबूरन में हमें मजबूरी में काउंट करना पड़ेगा। आप बोलोगे सर इसका VSEP 3 आ गया, VSEP 3 का मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो गया, और sp2 में ये अकेला लोन पेयर इधर है, ये <clears throat> एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर। ये हो गया NO2, जिसको हम भूरा के नाम से भी जानते हैं क्योंकि it is a brown coloured gas. और अब तो आप लोग 12वीं में आगे हो गए, इससे रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट है, that is brown ring test. Sir 3.5 कैसे पता लगा? याद करना होता है कुछ कुछ एलिमेंट का। सर सारे लोग ब्रेक के लिए मैसेज क्यों कर रहे हैं? मैं पढ़ता ही नहीं भाई ये सब, ब्रेक ब्रेक नहीं पढ़ पाता मैं, मेरे को ब्रेक ब्लाइंडनेस है, मतलब ब्रेक कहीं लिखा होता दिखता ही नहीं है। <laughs> अब ब्रेक को बिना ब्रेक के लिख के दिखाओ।
हाँ, नाइट्रेट आयन का टेस्ट, बिल्कुल बहुत सही। फिर अगर हम बात करें सेकंड में, फिर अगर हम बात करें एक स्ट्रक्चर अपन मान लो ले लेते हैं C F three, free radical है सर, ये फ्री रेडिकल है C F three. C F three free radical की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे कार्बन के वैलेंस सेल में एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन होता है, एक फ्लोरीन इधर, दूसरा फ्लोरीन इधर, तीसरा फ्लोरीन इधर और एक खाली electron. <coughs> Sir electronegativity of fluorine, अरे भैया 4.0, बहुत ज्यादा, तो इसको काउंट करना पड़ेगा। तो हम बोलेंगे बॉन्ड पेयर 3 है, लोन पेयर 1 हो गया, वीएसीपी इसका 4 हो गया सर, और वीएसीपी 4 में ये कार्बन के ऊपर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री के हिसाब से सेट होगा और इसको हम क्या बोलेंगे, नीचे ट्रायंगल ऊपर टिप, ट्राइगोनल पिरामिड। क्या बोलेंगे, ट्राइगोनल पिरामिड। क्या मेरी बात क्लियर है, चमक रही है? बताइए बताइए बताइए। इसी का छोटा भाई है मिथाइल फ्री रेडिकल, इसी का छोटा भाई है मिथाइल फ्री रेडिकल। इसकी बात करें तो कार्बन के पास 1 2 3 4 इलेक्ट्रॉन है सर, एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, तीसरा हाइड्रोजन और एक खाली इलेक्ट्रॉन। इस बार इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ टर्मिनल एटम की अगर हम बात करें, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ टर्मिनल एटम की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे मतलब हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दिस इज 2.1। ओ हो हो हो, इसको इग्नोर कर देंगे सर, इसको इग्नोर कर देंगे। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितना, 3, लोन पेयर में इसको इग्नोर कर दिया तो ये 0। वीएसीपी कितनी आ गई भाई, आप बोलेंगे सर ये आ गई 3। हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp2, इस तरीके से कार्बन sp2 मतलब ट्राइगोनल प्लेनर शेप में ये इस तरीके से जाएगा। और क्या है सर, सर ये जो आपका हाइड्रोजन है ना, ये प्योर ऑर्बिटल में, ये अकेला इलेक्ट्रॉन जो है ना, ये प्योर पी, शुद्ध पी ऑर्बिटल में रहेगा सर, शुद्ध देसी P orbital, pure P orbital में जाएगा। बताइए क्लियर है क्या ये बात क्लियर है? बताइए। बहुत बढ़िया, इंटरवल दे दो, वाह, ये देखो फिल्मी लोग। क्या मेरी बात क्लियर है? Is it clear to all of you? जल्दी बताइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं और इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के बाद आगे चलते हैं। बहुत बढ़िया सर, तो ये बात ध्यान रखिएगा। इसके बाद ऑड, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज से दो तीन बातें और अगर आपको नोट करनी है, हैशटैग आरबीआई, तो सबसे पहला पॉइंट मैं यही बोलूंगा, all odd electron species are paramagnetic. कैसा मैग्नेटिज्म इनमें होता है? ये पैरामैग्नेटिक होते हैं सर, सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रखना है। दूसरे पॉइंट पे चलूं, पैरामैग्नेटिज्म के बाद इनके लिए और कुछ इंपॉर्टेंट है सर, हाँ तो याद रखना, they tend to stabilise, They tend to stabilize, stabilize by two methods. दो तरीके से स्टेबिलिटी गेन करते हैं। सबसे पहला रेडॉक्स करके और दूसरा डाइमराइज करके। सबसे पहला रेडॉक्स करके और दूसरा डाइमराइज करके। सर रेडॉक्स वाला ऑप्शन जो है ना, ये सबके लिए अवेलेबल होता है, अवेलेबल टू ऑल, हर ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए अवेलेबल है, अवेलेबल टू ऑल। डाइमराइज करने वाला सबके लिए अवेलेबल नहीं है, available only, available only for those who whose odd electron is not delocalized. इसका मतलब क्या है समझाता हूं अभी, टेंशन नहीं लेने का। जैसे मान लो अगर मैं NO2 की बात करूं, NO2, तो NO2 क्या करता है सर? रेडॉक्स कर सकता है। आइए दिखाते हैं कैसे। आप NO2 में, क्या आपने NO2 को NO2 plus ion के नाम से सुना है? आप बोलोगे हाँ सर सुना है। क्या आपने NO2 को NO2 minus के नाम से सुना? आप बोलोगे हाँ सर सुना है। मतलब ये इलेक्ट्रॉन गेन या लूज करके, मतलब ये इलेक्ट्रॉन गेन या लूज करके अपने आप को स्टेबल कर सकता है। इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो ऑड इलेक्ट्रॉन पेयर हो गया, इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा तो जो ऑड इलेक्ट्रॉन था वो गया। लेकिन अगर हम यहां पे बात करें कि ये डाइमराइज कर सकता है, लेकिन डाइमराइज सब नहीं कर सकता, जिसके लिए जो ऑड इलेक्ट्रॉन है वो डीलोकलाइज है। जैसे एग्जांपल के लिए आप देखेंगे जो डाइमराइज कर सकता है, करने वाले का एग्जांपल है NO2, जिसके लिए नॉट पॉसिबल है उसका एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं, फिर आपको बताऊंगा। वो NO का एग्जांपल ले लो। सर NO का कभी डाइमर देखा है? N2O2 आपने कभी देखा ही नहीं होगा, N2O2 आपने कभी देखा ही नहीं होगा, देखा ही नहीं होगा सर। सर डाइमराइजेशन का मतलब क्या है? अबे डाइमराइजेशन का कोई मतलब नहीं है, सिंपल दो मॉलिक्यूल मिलेंगे एक हो जाएंगे। एक NO2 मिला दूसरे NO2 से, बोला आओ एक हो जाएं, और ये बन गया N2O4। This is dimerization, this is dimerization. ठीक है, तो अगर हम यहां पे बात करें NO के लिए, अबे ये NO है, मॉलिक्यूल है, नो नहीं है NO। NO में क्या दिक्कत है सर? NO का जो ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, इसके अंदर जो ऑड इलेक्ट्रॉन है revolves between nitrogen and oxygen, मतलब वो एक जगह स्थिर नहीं है, घूम रहा है, कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर। तो जब तुम जाओगे उसके पास कि भैया डाइमराइज करेंगे, तुम गए इलेक्ट्रॉन मिल भी नहीं किया, फिर तुम मुड़े इलेक्ट्रॉन वापस आ गया, फिर तुम गए फिर इलेक्ट्रॉन नहीं मिला। वही कहानी यहां पे होती है, वही कहानी यहां पे होती है। क्या मेरी बात समझ गए बताइए, हाँ या ना?
क्या मेरी बात समझ गए? बोलो, is it clear to all of you, yes और नो? बताओ, बताइए। अबे तुमको खाना खाना, थोड़ी देर खाना खा लो, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको देखते देखते खाना खा लो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ खाना खा लो यार, खाना खाना पाप थोड़ी है, खाना तो भाई जिंदा रहना, खाना तो खाएंगे ही। हाँ जैसे बी एच थ्री का डाइमर बी टू एच सिक्स, बहुत बढ़िया। तो ये बात ध्यान रखिएगा सर, ये तो सब कर सकते हैं। जैसे एनओ क्या करेगा, एनओ बना लेगा एनओ प्लस, देखने को आपको मिल जाएगा अभी थोड़ी देर में। एनओ बना लेगा एनओ माइनस, दोनों कर सकते हैं सर, ये सब कर सकते हैं। <clears throat> चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं, इसके बाद हम आगे चलते हैं, एक सवाल करते हैं, फिर छोटे-छोटे दो तीन टॉपिक और कवर करेंगे। सवाल सवाल सवाल, हाँ चलो सवाल पूछा हमसे कि among the following the linear species is, इनमें से लीनियर स्पीसीज कौन सा है बताइए, इनमें से लीनियर स्पीसीज कौन सा है आपको बताना है। बहुत प्यारा सवाल है, बहुत ही प्यारा सवाल। चलिए जल्दी बताइए इनमें से लीनियर स्पीसीज कौन सा है। <clears throat> तो आप क्या करेंगे, ये भी jee mains का सवाल है। अगर मैं इसकी बात करूं NO2, NO2 किस शेप का है सर? आप बोलेंगे NO2 तो अभी देखा हमने, ये बेंट शेप का है सर। O3 की बात करें, O3 भी कैसा है सर? ये भी बेंट शेप का है सर। सर ClO2 की बात करें, ये कैसा है? ये भी बेंट शेप का है सर। ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर आएगा ऐसे, एक क्लोरीन इधर दूसरा क्लोरीन इधर। सर N3 minus, इसको अजाइड आयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Azide ion. इसके बारे में आपने पी ब्लॉक में पढ़ा होगा कि अजाइड आयन से को अगर हम हीट करते हैं ना, थर्मल डिकम्पोज करते हैं, तो एक्स्ट्रा प्योर नाइट्रोजन आता है, जो कि jee advanced ने दो बारी पूछा है पिछले कुछ साल में। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे अजाइड आयन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, मैं आपको दिखाता हूं। अजाइड आयन का स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि ये नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के साथ डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ दूसरा नाइट्रोजन है, इसके साथ डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ दूसरा नाइट्रोजन है, इस पे नेगेटिव, इस पे नेगेटिव, इस पे पॉजिटिव, ये एक स्ट्रक्चर इसका। दूसरा स्ट्रक्चर क्या है, तो आप बोलेंगे इसका दूसरा स्ट्रक्चर है नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ एक ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन, इससे जुड़ा हुआ एक सिंगल बॉन्ड नाइट्रोजन और इस पे नेगेटिव चार्ज, और ये सिंगल नहीं, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। इस तरीके से ये दोनों स्ट्रक्चर इसके लिए पॉसिबल है सर, याद रखिएगा, ये दोनों स्ट्रक्चर इसके लिए पॉसिबल है, both the structures are possible. क्या मेरी बात क्लियर है? बोलो हाँ या ना।
अब मैंने ऐसे बता दिया। अब अब बच्चे बच्चे यार एक से एक हैं। कुछ बच्चे ऐसे मान लो है ना, जैसे कोई सोशल मीडिया की आईडी मान लो, इंस्टाग्राम ही मान लो, उस पर मैसेज करेंगे, हेलो, ऐसे मैसेज ऐसे करेंगे, हेलो, मान लो मैंने देख भी लिया, मैंने बोला हाँ भाई बोल, बोला ये वाला बता दो, मतलब ऐसे रेस्पेक्ट भी नहीं देते, hello sir I have a doubt can I ask, और ऐसे बोलेंगे वो वाला बता दो पेज नंबर सत्रह। मैंने बोला पेज नंबर सत्रह कब का पेज नंबर सत्रह, तू कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ रहा है, हिंदुस्तान टाइम्स पढ़ रहा है, ये तो बता कौन से न्यूज़पेपर का पेज नंबर सत्रह। <laughs> एक से एक बच्चे हैं भाई, बताया भी जा सकता है लेकिन पूछो तो सर ऐसे हेलो पेज नंबर सत्रह वाला समझ नहीं आया। अब मैं भी परेशान हूँ, कौन सा अखबार पढ़ रहा है यार ये <laughs> है, है ना। तो देख लो इस तरीके से अजाइड का स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट सवाल आता है इससे, मैं फिर बता रहा हूँ डायरेक्ट सवाल आता है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम रेजोनेंस की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। रेजोनेंस के बारे में मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा, सिंपल यहां पे क्या होता है सर, कॉन्जुगेशन होता है। रेजोनेंस के बारे में मैं दो लाइन लिखूंगा जो आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला कि रेजोनेंस से बनने वाले स्ट्रक्चर्स में एक होता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, एक होता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, और सारे के सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का जो सम अप होता है उसको हम बोलते हैं रेजोनेंस हाइब्रिड। क्या बोलते हैं? Resonance hybrid, resonance hybrid. ये रियल है सर, ये एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन हम बनाते इसी को है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को ही बनाते हैं, हम रेजोनेंस हाइब्रिड को नहीं बनाते हैं। इसके बाद अगर हम और बात करें तो याद रखना रेजोनेंस जो है ये एक एवरेजिंग इफेक्ट है। कैसा इफेक्ट है? एवरेजिंग इफेक्ट है। इसका मतलब ये बॉन्ड्स को एवरेज करके आपको आंसर दे देता है। सिंपल, बॉन्ड एंगल एवरेज कर देगा, बॉन्ड लेंथ एवरेज कर देगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ एवरेज कर देगा, यही सारा काम ये करता है। क्लियर है क्या? बताइए, बताइए क्या ये बात क्लियर है? चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। फिर अब हम बात करेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट की जिसका नाम है बॉन्ड पैरामीटर। बॉन्ड पैरामीटर क्या होता है? तो किसी भी बॉन्ड के बारे में, किसी भी बॉन्ड के बारे में हमें जो भी चीज इंफॉर्मेशन देगी उसको हम बॉन्ड पैरामीटर बोलते हैं। और हमारे सिलेबस में हमें जो बॉन्ड पैरामीटर्स पढ़ने हैं उसकी बात कर लेता हूं। सबसे पहला बॉन्ड पैरामीटर हमें जो पढ़ना वो है बॉन्ड लेंथ। दूसरा बॉन्ड पैरामीटर जो हमें पढ़ना है that is bond order. तीसरा बॉन्ड पैरामीटर जो हमें पढ़ना है वो है बॉन्ड स्ट्रेंथ।
या फिर आप इसको बॉन्ड एनर्जी भी कह सकते हो, है ना, एक ही बात है। और चौथा बॉन्ड पैरामीटर जो हमें पढ़ना है that is bond angle. एक एक करके इन सभी की बात हम कर लेते हैं। ये चार बॉन्ड पैरामीटर हमें पढ़ने हैं सर, ये चार बॉन्ड पैरामीटर हमें पढ़ने हैं, ठीक है। अब इन सब का ऑर्डर एक एक करके देखते हैं। बॉन्ड स्ट्रेंथ को ही बॉन्ड एनर्जी भी आप कह सकते हो। सबसे पहले बॉन्ड लेंथ की बात करते हैं सर, है ना। सबसे पहले हम बॉन्ड लेंथ की बात करते हैं। मैं डेफिनेशन देने तो अभी नहीं जाऊंगा क्योंकि डेफिनेशन देने गया तो बहुत टाइम लग जाएगा और हम बहुत टाइम है नहीं एक्चुअली हमारे पास। तो मान लो हमने ए से बी का बॉन्ड बनाया, तो इनके बीच में जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है ना, उसको बॉन्ड लेंथ बोलते हैं, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस। इसको हम क्या बोलते हैं सर? बॉन्ड लेंथ बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? बॉन्ड लेंथ बोलते हैं। अगर आपको कभी भी बॉन्ड लेंथ निकालना है तो बॉन्ड लेंथ निकालने का एक फॉर्मूला भी है। जैसे मान लो इनके बीच के डिस्टेंस को मैं डी ए बी बोलूं तो ये स्टीवेंसन शूमेकर फॉर्मूला इसको कहते हैं। तो बॉन्ड लेंथ निकालने का फॉर्मूला ये किसके बराबर हो जाएगा? ये आर ए मतलब radius of A plus R B मतलब radius of B minus zero point, है ना, minus zero point zero nine delta E N. Delta E N का मतलब इनके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस। इसको हम स्टीवेंसन शूमाकर फॉर्मूला कहते हैं। शूमाकर कह लो, शूमेकर कह लो, है ना। अगर हम यहां पे बात करें तो डी ए बी क्या है सर? ये बॉन्ड लेंथ है, this is bond length. R A क्या है सर? तो this is covalent radius of A, covalent radius of A, और इसको हम आर्मस्ट्रॉन्ग में ही लेंगे अगर ये फॉर्मूला लगाना है तो। R B is covalent radius of B और delta E N is difference in electronegativity, delta E N is difference in electronegativity. क्या बात क्लियर है? बताइए। इस फॉर्मूले से आप लेंथ निकाल सकते हो, पहला तरीका। फिर हम बात करेंगे फैक्टर्स अफेक्टिंग बॉन्ड लेंथ, कौन कौन से फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं, उसको एक एक करके देख लेते हैं। अफेक्टिंग बॉन्ड लेंथ को मैं बी एल लिख दूं, कोई दिक्कत है ना। फैक्टर्स अफेक्टिंग बॉन्ड लेंथ, सबसे पहला फैक्टर है size of atom, size of bonded atom. यहां पे कॉन्सेप्ट कौन सा लगेगा? ड्रीम इलेवन कॉन्सेप्ट। कैसे देखते हैं? अगर मैंने आपसे पूछा compare bond length, compare H X bond length in H F, H C L, H B R, H I. बताओ इनमें से किसका बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा भैया, किसका बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा होगा? तो आप बोलोगे sir, sir H F, H C L, H B R, H I में हाइड्रोजन तो कॉमन है, हाइड्रोजन का साइज तो फिक्स हो गया, उधर जाते जाए तो साइज बढ़ता जा रहा है, अगर एटम का साइज बढ़ेगा तो बॉन्ड लेंथ भी बढ़ेगा, तो बॉन्ड लेंथ will increase. तो आप बोलोगे इसका ऑर्डर ये हो जाएगा, एच आई का बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ा, एच आई का बॉन्ड लेंथ सबसे बड़ा। हाँ बहुत बढ़िया, हाय सभी लोग अपनी, हाँ सेकेंड पॉइंट पे चलते हैं। अगर हम साइज की बात करें तो इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन से भी फर्क पड़ता है, hybridization of atom, central atom कैसे आइए दिखाता हूं। अगर मान लो मैंने ये बनाया कार्बन, कार्बन और इस पर ट्रिपल बॉन्ड, मतलब ये मैंने इथीन बनाया, इथेन बनाया है ना, पहला मैंने इथेन बनाया आपके सामने, दूसरा कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ये इथीन है, और तीसरा इथाइन है सर। यहां पे कार्बन हाइड्रोजन के बॉन्ड लेंथ को मैं नंबर कर देता हूं, ये नंबर वन कर दिया इसको कार्बन हाइड्रोजन, इस कार्बन हाइड्रोजन को टू और इस कार्बन हाइड्रोजन को थ्री। आपसे पूछेगा इसका ऑर्डर कंपेयर करो वन टू थ्री का, तो याद रखना जैसे ही बॉन्ड में परसेंटेज एस कैरेक्टर बढ़ता है, परसेंटेज एस कैरेक्टर जैसे ही बढ़ता है किसी बॉन्ड में, वैसे ही उसकी बॉन्ड लेंथ कम हो जाती है सर। ये कैसे पता लगाएंगे सर? मैंने बोला इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, तो एक कार्बन अगर चार सिंगल बॉन्ड बना रहा है तो उसका हाइब्रिडाइजेशन सीधी सी बात है, अभी आपने पढ़ाई है एस पी थ्री। एक कार्बन अगर एक डबल बॉन्ड बना रहा है और दो सिंगल बॉन्ड, मतलब इस पे बॉन्ड आप देख लो, एक सिंगल सिग्मा काउंट करते हैं, पाई करते नहीं, एक दो तीन, कोई लोन पेयर नहीं है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। इसकी बात करें सिग्मा इधर सिग्मा इधर, दो बॉन्ड पेयर दिख रहा है, तो ये एस पी हाइब्रिडाइजेशन। तो जैसे जैसे परसेंटेज एस कैरेक्टर बढ़ता है बॉन्ड लेंथ कम होता जाता है। तो आप बोलेंगे सर यहां पे ऑर्डर क्या हो जाएगा, यहां पे ऑर्डर हो जाएगा सबसे बड़ा वन, उसके बाद टू और सबसे छोटा थ्री। इसके पीछे बहुत सारे रीजन है। पहला रीजन यह है कि परसेंटेज एस कैरेक्टर बढ़ने से साइज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ जाती है। दूसरा रीजन क्या है, मैं आपको रीजन दिखा देता हूं। अगर मान लो आप मेरे से पूछो कि सर एस पी थ्री, मान लो एस पी थ्री एस और पी मिलके, जैसे एस गोला होता है पी डंबल होता है, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं sir, S P orbitals, S P series बनाते हैं। यहां पे अगर मान लो मैं बनाता हूं तो देखो ये मान लो एस पी टू या एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल है, कैसा एस पी सर, एस पी में ना दोनों का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, मतलब गोलाई भी दिख रही है और डंबल वाला भी चीज दिख रहा है। अगर हम एस पी टू पे चलेंगे तो गोलाई कम हो जाएगी, डंबल वाला कैरेक्टर बढ़ जाएगा। अगर हम एस पी थ्री पे जाएंगे तो गोलाई बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी, डंबल वाला कैरेक्टर बहुत ज्यादा डोमिनेंट हो जाएगा। तो आप यहां पे अगर सेंट्रल एटम देखो तो इनका लेंथ आप देख रहे हो, इसका लेंथ ये है, इसका लेंथ ये है, इसका लेंथ ये है। तो आप पाएंगे कि सर एस पी टू से जब हम एस पी थ्री पे मूव करते हैं तो बॉन्ड लेंथ बढ़ता जाता है।
ठीक है, बताइए क्या ये बात क्लियर है सभी को? Is it is this talk clear to all of you? ऐसा होता है बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर। आप तो बोले सर मछली बना दी आपने। <laughs> ठीक है, तो ये है बॉन्ड लेंथ की मोटा मोटी बातें। उसके बाद बॉन्ड लेंथ एक और चीज पे डिपेंड करता है जिसको हम तीसरे नंबर पे लिख देते हैं बॉन्ड ऑर्डर। तीसरे नंबर पे बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर के बारे में अभी कुछ भी नहीं बताऊंगा, जब हम बॉन्ड ऑर्डर पढ़ेंगे तब सेकंड, अब हमारा अगला टॉपिक ही बॉन्ड ऑर्डर है, वहीं पे करेंगे। बस मैं यहाँ पे इतना बता देता हूं कि अगर कभी भी बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा है तो इस केस में बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगा, ये बात आपको याद रखना है। बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा है, बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगा। ये सारा कंपैरिजन सेम एटम के बीच में, मतलब एक जैसा टाइप के एटम के बीच में, एक जैसे टाइप के बॉन्ड के बीच में कर सकते हैं। Sir what is central atom? No words, only silence, 5 second of silence. Sir NEET के लिए देख सकते हैं, देख तो सकता ही है, बिल्कुल देख लो यार। हाँ भाई आगे चलें अगले पेज पे। बहुत बढ़िया। सर आज का ड्यूरेशन क्या होगा? अ, अगर आप मेरे से पूछो तो जहां तक मुझे लग रहा है, मैं आपको ईमानदारी से बता देता हूं, इसके बाद हमारे पास जो मेजर टॉपिक्स बचते हैं मैं आपको ब-, ब-, वो बता देता हूं, ठीक है। अ, अपन एक काम करेंगे, अपन बैक बॉन्डिंग और ब्रिज बॉन्डिंग, बैक और ब्रिज, इसको ब्लॉक chemistry के लिए रख देते हैं, है ना, क्योंकि इसको ब्लॉक मतलब इसको यहां भी करवा सकता हूं मैं, कोई बड़ी बात नहीं, बट इसको ब्लॉक chemistry के लिए रख देते हैं। इससे क्या होगा, हमारा टाइम बच जाएगा, हम ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे और ज़्यादा टाइम दे पाएंगे, क्योंकि ब्लॉक chemistry में बहुत ज़्यादा बातें बची नहीं है, तो इसको ब्लॉक के लिए रख देते हैं। और, अ, फिर हमारे पास मेजर टॉपिक डाइपोल मोमेंट बच रहा है, है ना। फिर पढ़ाई दूं, ड्रैगो बेंट करवा देना, किटकैट ऐड, वाह किटकैट कब कोई ब्रेक व्रेक नहीं दे रहा मैं। ब्रेक क्या होता है यार, what is break? चलो देखते हैं उसको करना है नहीं करना, वो डिपेंड करता है। पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी कर लेते हैं, है ना। तो हमने बात किसकी कर ली, बॉन्ड ऑर्डर की कर ली, मतलब अब बॉन्ड ऑर्डर की बात करेंगे। सेकंड बॉन्ड पैरामीटर पे हम चलते हैं, that is B लिख लेते हैं बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर की अगर हम बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर सिंपली क्या होता है सर, बीओ से रिप्रेजेंट करते हैं, average number of bond between two atom, average number of bond between two atom. कैसे कैसे कैलकुलेट करते हैं बॉन्ड ऑर्डर, तो चार तरीके हैं इसके कैलकुलेट करने के, जिसमें सबसे पहला तरीका है स्ट्रक्चर देख के गिन लो। स्ट्रक्चर देखो, स्ट्रक्चर से काउंट कर लो, मतलब हमने स्ट्रक्चर देखा, हमारे सामने स्ट्रक्चर है, काउंट कर लिया भाई, गिन के बता दिया। दूसरा तरीका, आप एक फॉर्मूला लगा लो, है ना, जिसमें बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला है sigma plus pi bond upon sigma bond. Simple, ये फॉर्मूला काम कर जाता है इन दोनों जगहों के लिए, इन दोनों केसेस के लिए फॉर्मूला काम कर जाता है। तीसरा तरीका है, अगर आपके पास कभी आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज दे दी है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के केस में आप याद रखना बॉन्ड ऑर्डर सेम होता है, बीओ इनका क्या होता है, सेम। आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब ऐसे दो स्पीसीज जिनमें सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, टोटल इलेक्ट्रॉन अगर सेम है तो बॉन्ड ऑर्डर सेम होगा। और आखिरी में हमारे पास है एमओटी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से भी हम बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करते हैं। We can find bond order with the help of molecular orbital theory. ये चार तरीका है इसको करने का, एक एक करके इनको निकालना सीखते हैं। आप फटाफट कमेंट बॉक्स, मतलब आप इसको लिख दीजिए अगर आपने इसको कॉपी कर लिया है। फिर हम अगले पेज पे चलेंगे, हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे, सीधा बॉन्ड ऑर्डर पर अटैक करेंगे और फिर सवाल करेंगे बॉन्ड ऑर्डर और बाकी के टर्म से रिलेटेड। चलिए, कोई बच्चे कह रहे सर ग्यारह पीएम पे ब्रेक दे देना, इसके पहले ब्रेक कितने पे दिया था, साढ़े आठ बजे, है ना। साढ़े आठ से अगर तीन घंटा अपन पढ़े तो साढ़े ग्यारह तक पढ़ेंगे, और मैं कोशिश करूंगा साढ़े ग्यारह तक अपन जब ब्रेक कर रहे होंगे तो अपन डाइपोल मोमेंट कंप्लीट करके ब्रेक करेंगे, कि फिर तीन टॉपिक बचेगा हमारे पास, एमओटी है ना, एमओटी और वीक फोर्सेस के दो टॉपिक। बहुत बढ़िया, चलिए, है ना। फिर मान लो और हमें कंप्लीट करने में लगभग एक बजे तक अपन कंप्लीट कर लेंगे, साढ़े बारह एक बजे तक अपन कोशिश करेंगे इसको कंप्लीट कर लें। अच्छा, दीवाने गैंग के मेंबर भी यहाँ पे आ चुके हैं, बीच में आना गोबरा वाले थे, कद्दू वाले भी थे और दीवाने गैंग के मेंबर भी सभी जुड़ चुके हैं। बहुत बढ़िया, रोहित शर्मा फॉर फ्रॉम दीवाना गैंग, वाह। तो बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करते हैं। क्वेश्चन आएगा ऐसा है भैया, बहुत ही simple simple question, find bond order of, सबसे पहला भैया एच टू का बॉन्ड ऑर्डर जल्दी जल्दी बताते जाइए, एकदम गोली की रफ्तार से मेरे को आंसर चाहिए, जितने देर में मैं लिख रहा हूं उससे पहले आंसर देना मेरे को। एच टू का बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा सर? एच टू का बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालेंगे? तो कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाएंगे, अबे एच टू का स्ट्रक्चर बनाओ। हाँ सर, दीवाना गैंग क्या है? एक दिन मैं क्लास ले रहा था, कुछ बच्चे लगे हुए थे कि हाय how are you, जैसे मान लो कोई है ना, कोई महिला आ गई क्लास में, या बहुत सारे एंजल प्रिया भी होती हैं, तो hi Priya how are you, where are you from, why are you from, है ना। <laughs> बस चलो, तो अगर हम एच टू की बात करें, bond order bond order bond order जल्दी बोलिए, वन, बहुत सही। दूसरे नंबर पे चलते हैं सर, ओ टू का बॉन्ड ऑर्डर जल्दी बोलिए, तुरंत से पहले बताइए।
अंटर पंटर, हाँ दो। अगर हम तीसरे नंबर पे बात करें सर N2 का बॉन्ड ऑर्डर जल्दी बताइए, N2 का bond order, N2 N2 N2, अरे तीन बॉन्ड है सर, तीन। चार नंबर पे CO2 का बॉन्ड ऑर्डर, कभी भी देख भाई अगर बॉन्ड दो तरफ फैले तो तू गलती ना कर, तू खुद ना फैले, इसके लिए एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो क्या है सर, आप खुद ना फैलो इसके लिए एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो चीज क्या है ध्यान से सुनिएगा सर। ऐसे केस में आप टोटल बॉन्ड काउंट कर लो, आप बोलो बॉन्ड ऑर्डर जो है वो किसके बराबर होता है sir, total sigma plus pi upon sigma. मेरे भाई सिग्मा कितने, एक दो तीन चार, मतलब टोटल बॉन्ड चार हैं, सिग्मा बॉन्ड दो हैं, बॉन्ड ऑर्डर दो आ गया। ये याद रखना सर, ये गलती मत करना। बहुत सारे लोग बॉन्ड ऑर्डर चार बोल देंगे, बोलेंगे चार बॉन्ड है, चार बॉन्ड ऑर्डर, नहीं बे, चार बॉन्ड दो जगह फैला हुआ है। हाँ पांच नंबर पे अभी देखते हैं, यही वाला फॉर्मूला आप यूज करोगे। अब अगर मैंने बोला SO3 का बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा जल्दी बताइए, छह नंबर पे SO2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा जल्दी बताइए। फिर थोड़े चार्ज वाले स्पीसीज पे देके खेलेंगे, फिर थोड़े चार्ज वाले स्पीसीज पे देके खेलेंगे। चलिए अब यहां पे लग गए हैं ये वाले ओपी वो वाले ओपी, पढ़ ले भाई पढ़ ले। हाँ चलो बताओ, SO3 का बॉन्ड ऑर्डर टू, थ्री नहीं सर, अबे ऐसा है ना, sulphur double bond oxygen double bond oxygen double bond oxygen, total bond छह, सिग्मा बॉन्ड तीन, बॉन्ड ऑर्डर ठीक है। SO2 का बॉन्ड ऑर्डर, इसका भी बॉन्ड ऑर्डर टू सर, डरना नहीं है, इसका भी बॉन्ड ऑर्डर टू। इसके बाद चलिए आगे चलते हैं, छह नंबर के बाद सात नंबर पे मैंने बोला CO3 to minus, carbonate में बॉन्ड ऑर्डर कितना, आठ नंबर पे SO4 to minus में बॉन्ड ऑर्डर कितना, नौ नंबर पे SO3 to minus पे बॉन्ड ऑर्डर कितना, दस नंबर पे ClO4 minus पे बॉन्ड ऑर्डर कितना, बताइए। CO3 to minus पे क्या होगा, आप बोलेंगे सर स्ट्रक्चर बनाओ, carbon double bond oxygen single bond O negative single bond O negative, total चार बड़े तीन। SO4 to minus पे sulphur double bond oxygen double bond oxygen single bond O negative single bond O negative. अब जितने भी महानुभाव थे जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड कह रहे थे उनके लिए तो बॉन्ड ऑर्डर आता वन, जो कि नहीं होता है सर। जो महानुभाव यहाँ पे कह रहे थे कि बॉन्ड ऑर्डर, उनके लिए बॉन्ड ऑर्डर वन आता सर, जो कि नहीं होता है। आप बोलेंगे यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा टोटल छह बटे चार। सर SO3 to minus की बात करें तो सल्फर के पास एक लोन पेयर है, लोन पेयर को तो इग्नोर कर दो, फिर double bond O, O minus, O minus और एक लोन पेयर, इसको छोड़ दो। इस पे बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर टोटल बॉन्ड एक दो तीन चार बटे तीन, बात सही है।
क्या बात सही है? बोलो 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 बोलो। अरे हाँ ना, कुछ तो बोल। फिर अगर हम बात करें C L O four minus की, तो आप बोलेंगे इसका स्ट्रक्चर तो आपको पता है भाई, अभी तो पी ब्लॉक पढ़ा होगा थोड़े दिनों पहले, इस तरीके से टेट्राहेड्रल होता है। वैसे तो निकाल भी सकता है डबल बॉन्ड, एक ऑक्सीजन पे नेगेटिव दे दिया, बाकी तीन डबल बॉन्ड हो, तो आप बोलोगे सर इस पे टोटल बॉन्ड सात बटे चार। क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मेरी बात समझ में आई? बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, बताइए, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। तो ये हो गया बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर से रिलेटेड बहुत सारी बातें जो हम आगे करेंगे। अब बॉन्ड लेंथ हो गया, बॉन्ड ऑर्डर हो गया, फिर बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात कर लेते हैं। तीसरे सी पे करते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ। बॉन्ड स्ट्रेंथ को अपन बॉन्ड एनर्जी भी कह सकते हैं। यह हमें बस इतना बताता है कौन से बॉन्ड को तोड़ने में कितनी एनर्जी लगेगी। यहां पे एक बात ध्यान रखना जो मैं बता रहा हूं, एक रिलेशन जो आपको याद रखना है वो ये है कि सर बॉन्ड स्ट्रेंथ या फिर बॉन्ड एनर्जी जो भी कहना चाहो, ये प्रोपोर्शनल होती है किसके, बॉन्ड ऑर्डर के, और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, बॉन्ड लेंथ के। पहला पॉइंट सर, बॉन्ड स्ट्रेंथ से वैसे तो आप सवाल कर लोगे सर, आप बॉन्ड ऑर्डर के ही सवाल आते हैं इससे, लेकिन एक अकेला सवाल जो बॉन्ड स्ट्रेंथ का आता है वो ये है, कंपेयर बॉन्ड एनर्जी ऑफ, या फिर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी भी कह देते हैं, या फिर बॉन्ड स्ट्रेंथ भी कह देते हैं ऑफ X2। X2 में कौन कौन है sir? F2, Cl2, Br2 and I2। मेरे को बताओ इसका क्या ऑर्डर होगा? वेरी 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 इंपॉर्टेंट। मेरे को जहां तक याद आ रहा है, मेरे को जहां तक याद आ रहा है, लास्ट क्लास अर्जुना में बताया था, लास्ट ईयर अर्जुना में जब इनऑर्गेनिक पढ़ा रहा था तो बताया था कि सर इसका ऑर्डर याद रखना, और इसका ऑर्डर हर बार सवाल में आता है। jee mains 2023 में पूछा, ये हर बार पेपर में आता है सर, क्योंकि ये एक्सेप्शनल ऑर्डर है थोड़ा सा। इसका ऑर्डर क्या होगा? धोमका वाला ऑर्डर है सर, जो तुम सोच रहे हो वो नहीं होगा, बॉन्ड लेंथ पे खेल गए, नहीं। इसका ऑर्डर है Cl2 सबसे ज्यादा, फिर Br2, फिर F2 और सबसे पीछे I2। Very very important sir. आप बोलोगे ऐसा क्यों है सर, रीजन भी तो बताओ। आप बोलोगे सर इसका रीजन बता दो प्लीज। इसके पीछे का जो रीजन होता है ना सर, इसके पीछे का जो रीजन होता है वो क्या होता है सर, इनका आपस का इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन, लोन पेयर का रिपल्शन।
सर लोन पेयर का रिपल्शन मतलब, मतलब यह है कि देखिए यार फ्लोरीन छोटा एटम है तो फ्लोरीन का बॉन्ड लेंथ कम होगा, तो इनके बीच के लोन पेयर का जो रिपल्शन है ना भाई, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की दूरी कम है तो मारामारी ज्यादा होगी। क्लोरीन क्या है सर, इससे बड़ा है थोड़ा, इनके बीच भी लोन पेयर है, इनके बीच भी लोन पेयर का रिपल्शन होगा, लेकिन इनके बीच की लोन पेयर का रिपल्शन दूरी के कारण थोड़ा कम हो गया, तो ये हेल्प करता है। ये क्या करता है sir, help in breaking F two, F two को ब्रेक करने में मदद कर देता है सर, और मदद करने के कारण एफ टू टूटना आसान हो जाता है। स्मॉल साइज के कारण इनके आपस के लोन पेयर पे ज़्यादा अच्छा रिपल्शन लगता है और एफ टू का टूटना मददगार हो जाता है। It is helpful. Direct आएगा सर ये सवाल, याद रखना, this question will come directly, this question will come directly. चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। तो बॉन्ड पैरामीटर में अब एक ही टॉपिक बचता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है बॉन्ड पैरामीटर में और सबसे कॉम्प्लिकेटेड, मतलब कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं, जिससे रिलेटेड सबसे ज्यादा सवाल आपको देखने को मिलेंगे और Advanced इस पे बहुत फोकस करता है, that is bond angle. D पे चलते हैं और हम बात किसकी करेंगे sir, bond angle. Bond angle की अगर हम बात करें तो बॉन्ड एंगल किन किन बातों पे डिपेंड करता है। बॉन्ड एंगल होता क्या है, सेंट्रल एटम को बीच में रखो और दो टर्मिनल एटम ले लो, वो जो एंगल आएगा वही बॉन्ड एंगल कहलाएगा, वही बॉन्ड एंगल कहलाएगा। आइए देखते हैं बॉन्ड एंगल कैसे, किन किन बातों पर डिपेंड करता है। वेरी इंपॉर्टेंट, बॉन्ड एंगल को चेक करने का कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, आप डायरेक्टली चेक नहीं कर सकते। जिसमें अगर हम सबसे पहले चले, पहला तरीका क्या है sir, hybridization. If hybridization is different, if hybridization is different, अगर हाइब्रिडाइजेशन ही डिफरेंट है तो इस केस में आपको क्या देखने को मिलेगा, अगर sp hybridisation है, sp2 hybridisation है, sp3, यही तीन हाइब्रिडाइजेशन के सवाल ज्यादा दिखेंगे बॉन्ड एंगल में। तो आप बोलोगे इसमें सर 180 डिग्री का एंगल है, इसमें 120 डिग्री का एंगल है, इसमें 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल है। मैं बोलूंगा बिल्कुल सही कह रहा है। इसके बाद अगर जैसे एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन आपको बोला, फटाफट बताओ आंसर करना, compare bond angle of CO2, SO2 and CH4, फटाफट इनका बॉन्ड एंगल कंपेयर करो, क्या बॉन्ड एंगल आएगा बताइए, बताइए, बताइए क्या बॉन्ड एंगल आएगा इसमें। तो आप बोलोगे सर बहुत ही सिंपल है सर, CO2 का हाइब्रिडाइजेशन sp है और sp में 120 डिग्री का एंगल, 180 डिग्री का एंगल आता है। सर इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, sp2 में 120 डिग्री का एंगल आता है और इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, sp3 में 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल आता है, तो यहाँ पे ऑर्डर जो है वो क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा, फिर ये सबसे कम। बहुत ही सिंपल है सर, क्या ये बात क्लियर है? जी टी एल टी अब बताते जाना मेरे को। जैसे मान लो दूसरा एग्जाम्पल ले लिया, ये पहला था, मेरे को G T L T E T बताते जाना, दूसरा एग्जाम्पल ले लिया मैंने, B C L two, B C L three and C C L four. चलो फटाफट इनमें कंपैरिजन करके बता दो। ऑप्शन है आपके पास तीन। सबसे पहला ऑप्शन है ई टी मतलब इक्वल टू, दूसरा ऑप्शन है एल टी मतलब लेस देन, तीसरा ऑप्शन है जी टी मतलब ग्रेटर देन। इक्वल टू ऐसा, लेस देन ऐसा, ग्रेटर देन ऐसा। बताइए क्या ऑप्शन होगा? <coughs> वहां देख के बता देना कि क्या ऑप्शन होगा। चलिए, तो आप बोलोगे सर अगर हम बात करें हाइब्रिडाइजेशन देख लेते हैं सर, ये है sp, ये है sp2, ये है sp3, इसका मतलब इसका एंगल सबसे कम होगा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा सर, जीटी, है ना? बहुत बढ़िया। अगर मान लो आप सेकंड पॉइंट पे चलते हैं, ये पॉइंट नंबर वन था, if hybridization is same. Point number two में क्या होगा कि if hybridization मतलब हाइब्रिडाइजेशन डिफरेंट था यहाँ पे, if hybridization is same but number of lone pair is different, मतलब लोन पेयर का नंबर डिफरेंट है, उस केस में आप क्या करेंगे? तो इस केस में आप बोलेंगे bond angle is inversely proportional to number of lone pair. जिस पे लोन पेयर ज्यादा उसका बॉन्ड एंगल कम, जिस पे लोन पेयर कम उसका बॉन्ड एंगल ज्यादा। जैसे एग्जांपल के लिए क्वेश्चन मैंने आपको बोला कंपेयर करो बॉन्ड एंगल SO2 और SO3 का, बताओ किसका बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा किसका कम। चलिए देखते हैं कौन इसको सही बताता है। चलिए देखते हैं इसको कौन सही बताता है फटाफट। इनमें से किसका बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा? तो आप बोलोगे सर अगर हम हाइब्रिडाइजेशन निकालने जाएं तो ये भी sp2 है, ये भी sp2 है, अगर दोनों ही sp2 है तो दोनों sp2 में क्या होगा सर, हमें लोन पेयर चेक करना पड़ेगा। आप बोलेंगे सर लोन पेयर इस पे कितना, एक, लोन पेयर इस पे कितना, जीरो, जिस पे लोन पेयर कम उसका बॉन्ड एंगल ज्यादा, तो इसका करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा SO2 का ज्यादा मतलब LT। वो, वो तीन ऑप्शन है आपके पास, है ना, ET, LT, GT, यही आपको कमेंट करना है। चलो इसके बाद हम अगले पे चलते हैं। मान लो ये था, एक और करते हैं सर ऐसा ही, CH4, NH3 and H2O, इनके बॉन्ड एंगल का कंपैरिजन बता दो। पहले हाइब्रिडाइजेशन चेक कर लो क्या सेम है डिफरेंट है। अगर हाइब्रिडाइजेशन सेम या डिफरेंट पे से अंतर आ गया तो फिर दूसरे फैक्टर पे चलेंगे। बताइए भाई, बताइए। बहुत बढ़िया, सारे लोग सही आंसर दे रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। सबसे अच्छी बात यह है कि इतने सारे बच्चे जो है वो अभी भी सही आंसर दे रहे हैं और आंसर दे रहे हैं। शेर सोया नहीं अभी, शेर जाग रहा है।
शेर अभी भी जाग रहा है, बहुत बढ़िया। तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर देखो यार C H four S P three है, एन एच थ्री भी एस पी थ्री है, एच टू ओ भी एस पी थ्री है, अगर ये तीनों ही एस पी थ्री है सर, लोन पेयर इस पे zero, lone pair one, lone pair two, तो बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा सर, कम होने को माँगता सर। क्लियर है? अबे इसका तो बॉन्ड एंगल भी पता है हमें, जी टी ए, वाह बहुत बढ़िया, इसका तो बॉन्ड एंगल भी पता है एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट, एक सौ सात डिग्री। और अगर हम इसकी बात करें आखिरी वाले की, तो आखिरी वाले का आप बोलेंगे one zero four point five degrees. क्या मेरी बात सभी को क्लियर है? बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आगे चलते हैं कि सर अब क्या करेंगे, अब लोन पेयर भी सेम रखेंगे और हाइब्रिडाइजेशन भी सेम रखेंगे, तो चेंज क्या करोगे सर? कुछ तो चेंज करोगे, कुछ तो। Sir where to keep lone pair? अबे where to keep lone pair मतलब नहीं समझा मैं भाई। S P three S P two में कहीं भी लोन पेयर रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। S P three S P two में कहीं भी रख लो, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए तीसरे नंबर पे चलते हैं। तीसरे नंबर की बात करें कि if hybridization is same, number of lone pair is also same but not zero, but not zero. Zero नहीं होना चाहिए सर, सेम होना चाहिए बट जीरो नहीं होना चाहिए। अगर लोन पेयर जीरो है फिर तो कहानी अलग। तो इस केस में आपके पास दो केस अराइज होते हैं, केस वन एंड केस टू। अबे अगर सब चीज सेम है तो बॉन्ड एंगल क्या कंपेयर कर रहा है? H two O H two O का बॉन्ड एंगल थोड़ी कंपेयर करते हैं। तो इसमें केस वन की अगर हम बात करें, केस वन में क्या है सर कि हमारा टर्मिनल एटम भी सेम है, सेंट्रल एटम डिफरेंट है। सेंट्रल एटम क्या है? डिफरेंट। इधर वाले पे चले तो आप बोलोगे सर टर्मिनल एटम डिफरेंट है और सेंट्रल एटम सेम है। Terminal atom is different and central atom is same.
अब भैया तुरंत आंसर कमेंट करके एकदम चौका मारते हैं। आइए देखते हैं। आप बोलोगे सर इसके केस में क्या होगा? सेंट्रल एटम जो है ना भैया दूल्हे राजा है, तो दूल्हे राजा पे ज्यादा जल्दी चीजें डिपेंड करती हैं। तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ सेंट्रल एटम पे। यहाँ पे आप देखेंगे बॉन्ड एंगल जो है जो डिफरेंट है उसी पे खेलेंगे। अब मैंने आपको पहले बताया ड्रीम इलेवन कंसेप्ट, तो बॉन्ड एंगल इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ टर्मिनल एटम पे। जैसे मैं आपसे एक सवाल पूछूं, compare bond angle of S N F two and S N C L two, बताओ इनमें बॉन्ड एंगल क्या होगा? G T L T E T, यहां लिख देता हूं। जी टी बोले तो, एल टी बोले तो, ई टी बोले तो, बताइए क्या होगा यहां पे बॉन्ड एंगल। आप बोलेंगे सर एस एन एफ टू और एस एन सी एल टू की बात करें तो सब सेम है सर, खाली टर्मिनल एटम ही डिफरेंट है। और अगर टर्मिनल एटम डिफरेंट है तो टर्मिनल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना। तो आप बोलोगे सर इन दोनों में से किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी ज्यादा बॉन्ड एंगल उसका कम। आंसर क्या मेरी बात क्लियर है? Is my talk clear going into your brains? ये कैसी इंग्लिश है सर? ये टूटी फ्रूटी इंग्लिश है। हाँ, दिस इज ब्रोकन इंग्लिश। एक होता ना spoken English, this is broken English. <laughs> तोड़ तोड़ के इंग्लिश बोलना। चलिए मैं, मेरी बात समझ में आ गई, सवाल करने के लिए तैयार हैं सर? क्या बॉन्ड एंगल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अलावा भी किसी पे डिपेंड करता? नहीं, बाकी यहां से किसी पे डिपेंड नहीं करता। एक सवाल करेंगे, एक बेहतरीन सवाल का आंसर दे दोगे यार मजा आ जाएगा। एक बेहतरीन सवाल का आंसर देखे करते हैं कौन देता है इसका आंसर। आइए आपका कंप्यूटर स्क्रीन पे ही है, आपको कंपेयर करना है bond angle, bond angle compare करना है आपको सी सी एल फोर का और सी एच फोर का। फटाफट बताइए किसका ज्यादा किसका कम, फटाफट बताइए किसका ज्यादा किसका कम। देखते हैं, देखते हैं कौन इसका सही आंसर देता है। इसके लिए तो मैं ऑप्शन कर देता हूं, this is option A, this is option B, this is option C. भैया पोल करेंगे, पोल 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 पोल। आइए पोल करते हैं, देखते हैं कौन जीतता है एग्जिट पोल में। ये एग्जिट पोल जेई का एग्जिट पोल है, है ना, जैसे चुनाव का एग्जिट पोल करते हैं ना वैसे ही। हाँ भैया बताइए, बहुत सही। अरे मजा आ गया भाई, मजा मजा बांध दिया एकदम, एकदम मजा बांध दिया यार। इसका आंसर क्या हो जाएगा? मौका दे देते हैं इसको।
भैया मौका दे दो। अबे इतने में तो उन्होंने भी बता दिया, वो कद्दू गैंग वाले, एना कोबरा, दीवाने, सबने बता दिया। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, चौदह परसेंट। इसको कहते हैं ब्लैडर, है ना, ब्लंडर मिस्टेक। तुमने क्या किया, तुमने बोला सर ने पढ़ाया कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, तो हर आंसर को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से ही करेंगे। मैंने बोला एक मिनट रुकना दोस्त, अबे एक बात बता, इसका हाइब्रिडाइजेशन है sp3, बहुत अच्छी बात है, इसका भी हाइब्रिडाइजेशन है sp3, बहुत अच्छी बात है। लोन पेयर कितना है, जीरो, लोन पेयर कितना है, जीरो। अबे जब बता रहा था तो यहां पे लिखा था बट नॉट जीरो, इस पे किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। तुमने बोला क्या, भारी मिस्टेक हो गया सर, भारी मिस्टेक हो गया सर। तुमने क्या बोला, आपने यहां पे बोला कि सर यहां पे Cl है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा तो बॉन्ड एंगल कम, और मार दिया खटाक से आंसर। अबे ये तभी होगा जब लोन पेयर आएगा, ये तभी होगा। इस सवाल का तो लीडर बोर्ड देखना बनता है, कम लोगों ने आंसर दिया है। ये हमारे सामने है Ananta Solanke, Anil Kumar, Nishi, tricky tech game, इतना गंदा नाम लिखा भाई, अगर ओएमआर भरना होगा मर जाएगा तू, ओएमआर नहीं भर पाएगा। हिमांशी झा, हर्ष लाल, शुभम कुमार, नीतीश डेरे और सार्थक ब्लॉग्स, वाह। और फिर अक्षय गेमर। आजकल गेमर ब्लॉग यही लोग जन्म ले रहे हैं, इंसान जन्म लेना बंद कर दिया है, मोए मोए कर दिया ना तुम लोगों के साथ, समझे बे, बराबर होगा चाचा। अबे लोन पे, लोन पेयर तो देख ले दोस्त, बात तो पूरी सुन, बात तो पूरी समझ, खाली टर्मिनल एटम पे रगड़े हुए देख के, टर्मिनल एटम टर्मिनल एटम, पूरी बात ध्यान रखनी पड़ती है। हाँ एक और सवाल कराता हूँ, चल एक पहले जेई का सवाल कर लेते हैं, आजा जेई का सवाल कर, जेई 2020 का सवाल कर फटाफट। The compound that has largest HMH bond angle, जहां पे M की वैल्यू ये है, M metal से सेंट्रल मेटल है, बताइए जल्दी, बताइए जल्दी, बताइए जल्दी, बताइए क्या होगा इसका आंसर। अच्छा पोल करा लेते हैं भाई, आजकल तुम पोल में बहुत गलती कर रहे हो, मजा आएगा। इसमें सबसे बड़का एंगल किसका होगा ये बताना है। तो आप बोलोगे सर हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो यो sp3, यो भी sp3, अच्छा इसका तो हाइब्रिडाइजेशन वैसे नहीं होता है, बट तुम्हारा मन कर रहा है लिख देना अभी sp3, कोई बात नहीं, तुम sp3 लिख के ऐसे किसी के सामने मत लिखना, किसी के सामने लिखो गलत हो जाएगा। हाँ ऐसे साइड में लिख के मान लेना कि चल sp3 मान लिया। सर इस पे लोन पेयर एक, अच्छा दो, दो, एक, जीरो, आंसर। लोन पेयर कम, बॉन्ड एंगल ज्यादा, खत्म। कितना टाइम लगा सॉल्व करने में यार, कितना टाइम लगा सॉल्व करने में बता।
कितना टाइम लगा। हाँ इसका हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता, ये ड्रैगो कंपाउंड की श्रेणी में है, लेकिन बॉन्ड एंगल कंपेयर करने के लिए तुम हाइब्रिडाइजेशन मान के अगर कंपेयर कर दोगे कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारा आंसर सही आएगा, है ना। इसका आंसर डी हो गया सर। अब पता नहीं है कितना टाइम लेता है यार, बहुत स्लो है, तुमसे ज्यादा स्लो तो ये है, तुम इससे पहले आंसर कमेंट कर देते हो। थर्टी, थर्टी थ्री बी कौन मार रहा है बे? हाय, ये सभी के सभी जो है ना खट्टी टॉफी वाले आ गए। हमने खट्टी टॉफी खाई है, हम कुछ भी मार सकते हैं। हाँ हमने खट्टी टॉफी खाई है, हम कुछ भी मार सकते हैं। चलो अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, देखे सबसे पहले कौन करके दिखाता है। आइए देखते हैं ये सवाल। Match list one with list two, इसमें सही एंगल कौन कौन सा है ये मैच करना है। जल्दी जल्दी करेंगे सर, जल्दी, खट्टी टॉफी वाले जल्दी भाग जाएं, है ना। हाँ मंतर उंतर फूक के खट्टी टॉफी वालों को भगाना पड़ेगा। ये खट्टी टॉफी वाले कुछ भी कर रहे हैं, सच में कुछ भी कर ही रहे हैं। इसमें अगर हम बात करें तो आप बोलोगे NO2 plus, NO2 plus कैसा हाइब्रिडाइजेशन है सर? एसपी, और कोई लोन पेयर नहीं है, एसपी में कोई लोन पेयर नहीं, मतलब ये 100 इतना है ना। तो आप बोलोगे वन का वन, वन का वन, वन का वन, अबे वन का वन, अबे भाई ये कैसे धोखेबाजी है। ए सी बी बी और पी क्यू आर एस, इसकी तो और पांच तक है भाई, छोड़ दो इसको, इस तरीके से आंसर कमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, आंसर थोड़ा अजीब सा आया है, हम खुद कर लेते हैं। NO2 की बात करते हैं, थांबा रुक जाते हैं इसके लिए। NO2 minus की बात करें तो आप बोलोगे सर NO2 minus जो है एक लोन पेयर होगा ऊपर और इधर कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऑक्सीजन, इधर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इस तरीके से, या सॉरी कोऑर्डिनेट नहीं, इधर O negative, इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होगा। और ये एंगल जो है लोन पेयर के कारण कम होगा 120 से, 120 से कम, 120 से कम 115। NO3 का पूरा परफेक्ट एंगल 120, क्योंकि इसमें रेजोनेंस होगा सर, जहां रेजोनेंस होगा वहां ध्यान रखिएगा। और NO2 का एंगल 132 हो जाएगा। पता है क्यों? क्योंकि इसके पास ना लोन पेयर पूरा नहीं है, ये तो अधकचरा लोन पेयर है ना यार, ये तो आधा अधूरा लोन पेयर है, समझ गए क्या मेरी बात? ये तो आधा अधूरा लोन पेयर है सर, ये पूरा लोन पेयर भी नहीं है, ये पूरा लोन पेयर भी नहीं है दोस्त। और क्योंकि ये पूरा लोन पेयर नहीं है तो ये पूरा रिपल्शन नहीं लगा पाएगा, और यहाँ पे एंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन का रिपल्शन याद रखना हमेशा बॉन्ड पेयर से भी कम होगा। तो इसमें आंसर आप देख लेना क्या आया है, मैं छोड़ देता हूँ इसको, पोल वोल हटा देते हैं इसके लिए, आगे चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल jee mains का ही है, बहुत ही प्यारा सवाल है। इसमें और क्या क्या पूछा है, चलो इसकी बात अभी हम बात करेंगे, बाद में करेंगे, इसमें और भी चीजें आ गई हैं। अब हम बात करते हैं किसकी सर, अब मेरे को ये बता दो, आपको इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट और इलेक्ट्रॉन, अ, डिफिशिएंट बॉन्डिंग के बारे में बताऊं थोड़ा बहुत कि नहीं बताऊं, ये बताऊं।
पोल करा लेते हैं, बता दो सर तो टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, आप समझ लो लगभग एक घंटा और लगेगा जो टाइम लगने वाला था। यस और नो पोल करा लेते हैं, जैसा आप बोलोगे वैसा कर लेंगे। इस पोल को स्टॉप करना पड़ेगा, ये अभी तक नहीं हुआ, बता कितना स्लो है यार। बंटी का पोल स्लो है। <laughs> सर पोल कहाँ आ रहा है? एक बार मैं लाइव क्लास ले रहा था, एक बच्चा ऐसे पूछा सर पोल कहाँ है? मैंने बोला घर के बाहर निकल, रोड पे घूम, देख पोल मिल जाएगा। ये रुक ही नहीं रहा यार, रुक जा भाई, पोल चालू करने दे, फिर यस नो करना, ऐसे समझ में नहीं आएगा। हाँ चलो इसका कोई भी ऑप्शन मार्क कर दो, इस पोल का कोई। अरे यार मैंने क्या सही तुक्का मारा है। पोल पे चलते हैं, वोट टाइप पे चलते हैं, यस और नो। चलिए बताइए, यस नो लिख देना, हाँ यस और नो, बस और कुछ नहीं लिखना, ए बी सी डी मत लिखना भाई, यस और नो। से यस और no in live chat to vote, देखा यहाँ लिखा हुआ लाइव चैट टू वोट, बस आप लिखते रहो। से नहीं राइट, अच्छा सेंड है, हाँ फिर ठीक है, बहुत बढ़िया। आह, ट्याऊ ट्याऊ ट्याऊ, ये जुकाम भी बड़ी कमबख्त चीज है। मतलब मेरे को लगता है तुम लोग भी इरिटेट हो जा रहे होगे क्योंकि मेरा तो माइक यहाँ पे है ना यार, बट कोई नहीं, सह लेंगे थोड़ा। अब बस कर दे, पोल हो गया पूरा। हाँ अब अब यस, अब यस लिखने का कोई फायदा नहीं है। जैसे कुछ बच्चे होता है ना एग्जाम देके आए फिर पूरा पढ़ रहे हैं। 68% ने बोला यस, तो पढ़ा देते हैं इसको। चलो इसके बाद हम बात किसकी करते हैं सर? आओ ब्रिज बॉन्डिंग और बैक बॉन्डिंग की हम चर्चा करेंगे। तो अपनी कॉपी में लिखिए, मतलब अब हम आगे पढ़ने वाले हैं electron deficient bonding. Electron deficient bonding की अगर हम बात करें तो ऐसी स्पीसीज जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है वहां पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग होती है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग को अगर आप देखेंगे तो ये दो तरीके की होती है ना। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग जो है ये टोटल कितने टाइप का होता है सर? तो आप बोलेंगे ये टोटल दो टाइप का होता है। एक का नाम है बैक बॉन्डिंग, एक का नाम क्या है सर? बैक बॉन्डिंग, और दूसरे का नाम क्या है? Bridge bonding. वैसे मैं आपको बता दूं ये पी ब्लॉक में भी पढ़ते हैं, पी ब्लॉक में भी इससे रिलेटेड सवाल आएंगे। ब्रिज बॉन्डिंग, ठीक है, back bonding and bridge bonding.
बैक बॉन्डिंग को हम लिख लेते हैं बी बी वन और बैक ब्रिज बॉन्डिंग को हम लिख लेते हैं बी बी टू। तो जब मैं इसको अभी सोच रहा था तो मेरे दिमाग में ना, हाँ, जब मैं इसको सोच रहा था तो मेरे दिमाग में एक तस्वीर आई जो आजकल बहुत चल रही है। इस बंदे को जानते हो? इस बंदे को जानते हो? बताइए, डू यू नो दिस बंदा? हाँ जी, ये बंदा है जो ब्लॉग बनाता है, हाँ है ना, ये ब्लॉगर है भाई, तुम लोग के जैसे जो एक ब्लॉगर आया था अभी, टिंकू द ब्लॉगर। हाँ, और इसके पास क्या है, जो ब्रिज, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट के पास है, दो दो बीबी, या तो बैक बॉन्डिंग से काम करेगा या ब्रिज बॉन्डिंग से काम करा लेगा। <laughs> ठीक है, या तो बैक बॉन्डिंग से काम करेगा या तो बीबी वन, अगर पहली बीबी से काम नहीं बना तो दूसरी बीबी से मॉलिक्यूल स्टेबलाइज हो जाएगा सर, मॉलिक्यूल स्टेबलाइज हो जाएगा। ठीक है, हाँ, तो यही हम देखने वाले हैं। वैसे आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें सबसे पहले ब्रिज बॉन्डिंग, मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग का जो सबसे पहला तरीका होता है किसी भी एटम को स्टेबलाइज होने का, वो है बैक बॉन्डिंग। तो हम बैक बॉन्डिंग के बारे में कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कंडीशंस वगैरह पढ़ लेते हैं। बैक बॉन्डिंग, तो बैक बॉन्डिंग की अगर आप बात करोगे तो ये हमेशा it is a pi coordinate bond, pi coordinate bond. जैसा अभी बारहवीं के बच्चों ने मेटल कार्बोनिल में पढ़ा होगा, आप लोगों ने मेटल कार्बोनिल में पढ़ा होगा कि मेटल, सेंट्रल मेटल और कार्बोनिल कार्बन के बीच में भी बैक बॉन्डिंग होती है, सिनर्जिक बॉन्ड जिसको हम कहते हैं। तो ये एक बैक बॉन्डिंग है और ये पाई कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है। बैक बॉन्ड तभी पॉसिबल है, it is only possible, it is when one bond already exist. अगर एक बॉन्ड ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तभी बैक बॉन्ड पॉसिबल है, वरना आपको कभी बैक बॉन्ड देखने को नहीं मिलेगा। बैक बॉन्डिंग का कंडीशन क्या क्या है, ध्यान से सुनिएगा। दो तरीके के एटम होंगे, एक होगा डोनर एटम, डोनर एटम एक होगा, किसी भी, किसी भी बैक बॉन्ड में एक डोनर एटम होता है, और एक होगा एक्सेप्टर एटम जो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करेगा। अब अगर हम कंडीशंस की बात करें तो डोनर एटम के पास क्या होना चाहिए भैया, डोनेट क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन पेयर, तो इसके पास लो एनर्जी ऑर्बिटल में क्या होना चाहिए? आप बोलेंगे लोन पेयर होना चाहिए। मतलब कम एनर्जी ऑर्बिटल का होगा तो अच्छी बात है। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये पीरियोडिक टेबल के पीरियड टू या थ्री को बिलोंग कर सकता है, पीरियड टू या थ्री को बिलोंग कर सकता है तो अच्छा है। इसके ऊपर गए तो मजा सा नहीं आएगा। वहीं अगर हम इधर आ जाएं सर एक्सेप्टर एटम के पास क्या होगा, तो आप बोलोगे एक्सेप्टर एटम का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन पेयर को अपने पास एक्सेप्ट करना, तो आप बोलोगे इसके पास लो एनर्जी लेवल में लो एनर्जी वेकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। अगर वेकेंट ऑर्बिटल है ही नहीं तो इलेक्ट्रॉन रखेगा कहां, इसके पास लोन पेयर, इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल। और हमारा एक्सेप्टर एटम भी कहां का होना चाहिए सर, आप बोलोगे ये भी पीरियड टू एंड थ्री का होगा तो चल जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोनों में से एक, at least one of two must belong to, one of two must belong to, कहां को बिलोंग करने चाहिए सर, आप बोलोगे पीरियड टू। दोनों में से एक पीरियड टू को बिलोंग करेगा तभी एफिशिएंट बैक बॉन्डिंग होगी, वरना एफिशिएंट बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, वरना एफिशिएंट बैक बॉन्डिंग नहीं होगी। क्या ये बात क्लियर है, बताइए क्या ये बात क्लियर है? अब हम क्या करेंगे सर, बैक बॉन्डिंग का कुछ केसेस देखेंगे। कुछ केसेस मैं आपको बैक बॉन्डिंग के दो एक दिखाऊंगा और उसके बाद उससे रिलेटेड मैं सारे के सारे एप्लीकेशंस बता दूंगा कि बैक बॉन्डिंग कब, कहां और कैसे कैसे इफेक्ट करते हैं। बैक बॉन्डिंग कब, कहां और कैसे कैसे इफेक्ट करते हैं। बहुत बढ़िया। एक कह रहा शेर को ब्रेक चाहिए, शेर को रोटी खानी है। अबे शेर घास और रोटी नहीं खाता दोस्त। <laughs> एक कह रहा शेर को <laughs> रोटी खानी है, घास खाना है। <laughs> शेर रोटी नहीं खाता है और घास भी। <laughs> चलो ब्रेक देखो, ब्रेक ब्रेक लिखने कोई मतलब नहीं है। साढ़े ग्यारह मतलब साढ़े ग्यारह, इसके पहले मैं कुछ सुनूंगा नहीं, सुन तो ऐसे भी नहीं पाऊंगा कुछ। <laughs> अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ बैक बॉन्डिंग की। अब हम बात करते हैं किसकी sir, application of back bonding की, कि क्या क्या चीजें इससे फर्क पड़ता है। बट मैं एग्जांपल दिखाता हूं। जैसे सबसे प्यारा एग्जांपल है, आपको देखना है तो B F three boron trifluoride का आप देख सकते हो। अगर हम बोरोन ट्राइफ्लोराइड की बात करें, देखिए बोरोन ट्राइफ्लोराइड की बात करें तो आप इसमें क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे देखो सर बोरोन जो है ना यहाँ पे इसका हाइब्रिडाइजेशन है एस पी टू। एस पी टू का मतलब ये तीन फ्लोरीन के साथ इस तरीके से जुड़ा हुआ है और हर फ्लोरीन के पास एक एक तीन तीन लोन पेयर है।
सर हाइब्रिडाइजेशन सेंट्रल एटम का होता है, तो यहां पे ये बोरोन जो है वो sp2 hybridise है। सर किसी भी सबशेल में, किसी भी पी सबशेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं ये बता देना फटाफट, मेरे को बताते जाओ, मैं तुम्ही से पूछूंगा, है ना। आपने बोला बोरोन, बोरोन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आउटरमोस्ट शेल का two S two, two P one, तीन बॉन्ड बनाना है तो एक्साइट करना पड़ेगा, एक्साइट कर दिया, इसने बना लिया two S one, two P two. अब ये तीन इलेक्ट्रॉन हाइब्रिडाइजेशन में चला गया और इसने हाइब्रिडाइजेशन करके sp2 बना लिया। एक पी ऑर्बिटल प्योर है और वेकेंट है, तो आप बोलेंगे सर इसके पास ना sp3 के बावजूद भी एक प्योर पी ऑर्बिटल, शुद्ध देसी पी ऑर्बिटल खाली है। तो होगा क्या सर, ये 2p का इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन का, ये 2p का वेकेंट ऑर्बिटल इसके इलेक्ट्रॉन को बैक बॉन्ड करेगा। कभी ये फ्लोरीन, कभी ये फ्लोरीन, कभी ये फ्लोरीन, ये तीनों बैक बॉन्ड एक एक करके, ऐसा नहीं कि एक साथ तीनों कर देंगे, एक बार में एक फ्लोरीन इसको बैक बॉन्ड करेंगे। और जब एक बार में एक फ्लोरीन इसको बैक बॉन्ड करेंगे तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बन जाएगा। देखो बोरोन है, मान लो ये फ्लोरीन इधर, इस फ्लोरीन ने इस बार बैक बॉन्ड किया तो इस फ्लोरीन के साथ ऐसा, फिर कुछ देर के बाद ये वाला फ्लोरीन के जगह कोई दूसरा फ्लोरीन बैक बॉन्ड करेगा तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा, इसको हटा दो, इधर से बैक बॉन्ड करा दो। <clears throat> फिर मान लो ये वाले फ्लोरीन की जगह कोई दूसरा फ्लोरीन इसको बैक बॉन्ड करेगा, मतलब अब एक ही बचा, तो फिर इसको हटा दो और इधर से बैक बॉन्ड करा लो, और ये घूमता रहेगा सर, ये घूमता रहेगा, घूमता रहेगा। अगर हम इस सबको, अगर हम इस सबको मिला दें तो आप बोलोगे, अगर हम इस सबको मिला दें तो आप बोलोगे सर बी एफ थ्री का जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि कुछ टाइम के लिए ये फ्लोरीन डबल बॉन्ड बनाएगा, कुछ टाइम के लिए ये फ्लोरीन डबल बॉन्ड बनाएगा, कुछ टाइम के लिए ये फ्लोरीन डबल बॉन्ड बनाएगा, ये तीनों डबल बॉन्ड बनाते रहेंगे। तो अगर आप यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर निकालोगे तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा सर, बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा फोर बाई थ्री। लेकिन अगर आप बैक बॉन्डिंग को कंसिडर नहीं करते तो बॉन्ड ऑर्डर इसका आता वन, बॉन्ड ऑर्डर वन के जगह वन पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है सर। बॉन्ड ऑर्डर बढ़ गया, बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ गया, ये बात याद रखना। यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जैसा हो गया, बिल्कुल यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जैसा हो गया। बहुत सही, बहुत सही। हाँ क्यों? क्योंकि इसके पास लोन पेयर था, भाई इसके पास लोन पेयर था, इसके पास खाली ऑर्बिटल थे, घर की ही बात थी, पहले से एक बॉन्ड बना हुआ था तो कोऑर्डिनेट पाई बॉन्ड बन के ये ऐसा हो गया। अब मैं आपको एप्लीकेशन पार्ट बता देता हूं, बैक बॉन्डिंग का एप्लीकेशन पार्ट इंपॉर्टेंट है, वो सुन लीजिए ध्यान से।
है ना। बाकी इसको अपन पी ब्लॉक में एक बार और कर लेंगे, क्योंकि पी ब्लॉक में अपने पास टाइम रहेगा तो कर सकते हैं ना। पी ब्लॉक में अपने पास टाइम रहेगा तो कर सकते हैं। वैसे अभी देख लो यहाँ पे थोड़ी बातें। मैंने क्या बोला सर, मैंने बोला एप्लीकेशन की बात करते हैं। कभी भी अगर बैक बॉन्डिंग होगा, एप्लीकेशन की बात करते हैं कि बीबी के इफेक्ट, वैसे बीबी के साइड इफेक्ट लिखना चाहिए, बट बीबी के इफेक्ट, बीबी का क्या क्या इफेक्ट होता है। सबसे पहला ड्यू टू बीबी बॉन्ड ऑर्डर हमेशा बढ़ेगा, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ने के कारण बॉन्ड लेंथ हमेशा कम होगा और बॉन्ड स्ट्रेंथ हमेशा बढ़ेगा, या बॉन्ड एनर्जी कह लो, बॉन्ड स्ट्रेंथ हमेशा बढ़ेगा। ये एकदम पक्का है सर, होगा ही होगा, ये होगा ही होगा। दूसरे पॉइंट पे आते हैं, ड्यू टू बीबी, बीबी के कारण, ये तो बॉन्ड ऑर्डर की बात थी sir, bond length, bond parameters की बात थी। बॉन्ड, अब हम आ, बात करेंगे किसके, लिविस एसिड और लिविस बेस कैरेक्टर की। तो याद रखना due to BB, Lewis acid and Lewis base strength decreases, ये दोनों ही डिक्रीज करते हैं, ये दोनों ही डिक्रीज करते हैं सर। लिविस एसिड का भी स्ट्रेंथ और लिविस बेस का भी स्ट्रेंथ दोनों डिक्रीज करते हैं। समझे क्या हमारी बात, बताइए क्या हमारी बात समझे? इसके बाद देखो ए, ए, ये जो है ना दो चार लोग कि मुझे अपनी इंस्टा आईडी दे दो, पढ़ ले भाई, तेरे को आईडी मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तेरे पास खुद मैसेज आएगा, है ना, तेरे पास खुद मैसेज आएगा दोस्त, पढ़ ले, एक से एक हो। हाँ भाई चमक गया, हाँ शेर मोटिवेट हो गया, अब शेर पढ़ेगा, शेर अब मोटिवेट हो गया, अब शेर पढ़ेगा और शेर पढ़ेगा और फिर आग लगा देगा। <laughs> तो बीबी के कारण क्या होता है, एसिड कैरेक्टर और बेसिक कैरेक्टर दोनों घट जाता है यार, दोनों ही घट जाता है। तीसरे नंबर पे आते हैं बॉन्ड एंगल की बात करेंगे, याद रखना बॉन्ड एंगल, ठीक है। तो बॉन्ड एंगल में क्या होगा कि ड्यू टू बीबी, बीबी बोले तो बैक बॉन्डिंग भाई, बीबी वन की बात कर रहे हैं, due to BB bond angle either remains same same और डिक्रीजेस, या उल्टा लिख दिया मैंने, और इंक्रीजेस। बॉन्ड एंगल या तो सेम रहेगा या इंक्रीज हो जाएगा, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। सर यहां पे बात ध्यान सुनिएगा कि sir if donor atom is hybridized, is hybridized, अगर डोनर एटम भी हाइब्रिडाइज्ड है, हाइब्रिडाइज्ड, then उस केस में क्या होगा, उस केस में आपको देखने को मिलेगा बॉन्ड एंगल इंक्रीजेस। अगर डोनर एटम हाइब्रिडाइज है तो बॉन्ड एंगल बढ़ जाएगा। Donor atom, if donor atom is not hybridized, अगर डोनर एटम का कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं है, then bond angle remains same. डरना नहीं, अभी सबका एग्जाम्पल देखेंगे, रिमेन्स सेम। इसके बाद आखिरी पॉइंट जो बीबी इफेक्ट जिसको करता है वो क्या है sir, due to back bonding hybridization either remains same और चेंजेस टू एक कम वाला। अब एक कम वाले को कैसे लिखेंगे, मतलब जो हाइब्रिडाइजेशन उससे एक पीछे वाला वीएसईपी का हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा। तो टू के बाद dot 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 लगा देता हूं मैं, आपको एग्जांपल से समझा देता हूं कब कैसे क्या होगा। तो यहां पे भी यही कहानी है कि if donor atom is hybridized और donor atom is not hybridized, इसी से रिलेटेड बात होती है सर। तो डोनर एटम के हाइब्रिडाइजेशन होने से चीजें दिक्कत होती है कि if donor atom is hybridized, उस केस में आप देखेंगे then hybridization changes. अगर donor atom is not hybridized then no change in hybridization, आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। ये है पूरी कहानी बीबी की। हम सवाल करेंगे अब आगे सीधा, we will directly jump to question. ये सारी बातों के साथ हम क्वेश्चन करना चालू करेंगे, ये सारी बातों के साथ हम डायरेक्टली क्वेश्चन करना चालू कर देंगे सर। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए? क्या खाओगे जल्दी बताओ, स्विगी से ऑर्डर करते हैं, क्या खाया जाए? फूड। हाँ भाई क्या है खाना? सर बिरयानी खिला दो, सर जबेली खिला। जबेली क्या होता है बे? हैं? What do you mean by jabeli?
हाँ, जुलाब जामुन है। चलो इसको सवाल देखते हैं इससे रिलेटेड। क्वेश्चन है आपके सामने, compare Lewis acid strength of BCl या BF3, BCl3, BBr3, BI3। चलिए फटाफट कंपेयर कीजिए। चलिए क्या ऑर्डर हो जाएगा? हाँ भाई, तो यहाँ पे ऑर्डर क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे यहाँ पे अगर हम देखें तो हाँ, हो, अबे यार तुम डर ना गए हो। तो आप यहाँ पे देखेंगे, आप बोलेंगे सर देखो अगर हम इनकी बात करें तो इसके पास बोरोन के पास तो टू पी ऑर्बिटल वेकेंट है, टू पी ऑर्बिटल वेकेंट है, टू पी ऑर्बिटल वेकेंट है, टू पी ऑर्बिटल वेकेंट है। सर फ्लोरीन का लोन पेयर टू पी में था, इसका लोन पेयर थ्री पी में था, इसका लोन पेयर थ्री पी में था, इसका लोन पेयर थ्री पी में, अ, सॉरी, इसका लोन पेयर फोर पी में था, इसका लोन पेयर फाइव पी में था। तो आप क्या देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे देखने को ये मिलेगा कि सर इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जो है इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जो बैक बॉन्ड बनेगा वो इसके लिए बनेगा, और अगर बैक बॉन्डिंग अच्छा है तो लेविस एसिड का स्ट्रेंथ कम हो जाएगा, मतलब ये सबसे बेकार लेविस एसिड होगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, क्योंकि ये सभी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल थे, इसकी डेफिशिएंसी घर में ही भर गई, इसकी थोड़ी बहुत भरी, इनकी भर नहीं पाई, इसके कारण ऐसा होता है, इसके कारण ऐसा आपको देखने को मिलेगा सर। क्या ये बात क्लियर है बताइए, am I clear to all of you, बताइए। तो इस तरीके से कई सारे सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे, इस तरीके से कई सारे सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे सर। जल्दी बताइए फिर हम आगे चलते हैं। हाँ भाई, इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं, जैसे एक तो ये हो गया, दूसरा क्वेश्चन है the hybridization of, the hybridization of underlined element, element in following compound B O H whole thrice. इसमें एक बोरोन का और दूसरा ऑक्सीजन का, इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन बताइए, इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन बताइए। ओटीपी आएगा इसमें डाल देना। हाँ बताइए तो क्या हो जाएगा सर। आप इसमें अगर आप देखेंगे तो देखो यहाँ पे भी ना ये बोरिक एसिड है सर, यहाँ पे भी बैक बॉन्डिंग होती है। कैसे आप बोलेंगे, देखो ये बोरोन है, बोरोन से जुड़ा ऑक्सीजन, इधर हाइड्रोजन, ये बोरोन है, बोरोन से जुड़ा ऑक्सीजन, इधर हाइड्रोजन, ये बोरोन है, बोरोन से जुड़ा ऑक्सीजन, इधर हाइड्रोजन। अगर मैं ईमानदारी से देखूं तो आप बोलोगे सर यहाँ दो दो लोन पेयर है और दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर के साथ इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होना चाहिए? आप बोलोगे इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होना चाहिए था अगर बैक बॉन्डिंग नहीं होती तो, but due to back bonding ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको वापस से बैक बॉन्ड करेगा। और यहां पे आप देखोगे सर बोरोन का हाइब्रिडाइजेशन तो क्या है, sp2 था ही, ऑक्सीजन का भी हाइब्रिडाइजेशन चेंज होकर sp2 हो जाएगा, क्योंकि मैंने क्या बोला, अगर डोनर एटम खुद हाइब्रिडाइज्ड है तो उसका हाइब्रिडाइजेशन एक साइड पीछे चला जाता है, एक स्टेप पीछे चला जाता है।
तो ये थी बातें बैक बॉन्डिंग से। अभी हम सवाल के थ्रू और समझेंगे इसको। अब ब्रिज बॉन्डिंग वाले टॉपिक की अगर हम बात करें तो ब्रिज बॉन्डिंग वाले टॉपिक मतलब बी बी टू को हम पी ब्लॉक के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि वहां पे हम डाइबोरेन वगैरह के बारे में पढ़ेंगे तो अच्छे तरीके से इसको सीख लेंगे। चलिए अब हम आगे चलते हैं सर, इसके बाद अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, आगे चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट पे जिसका नाम है डाइपोल मोमेंट। अब हम बात करेंगे एक बहुत important topic, very very important topic dipole moment की। डाइपोल मोमेंट की थोड़ी सी बात करके फिर हम ब्रेक लेंगे। मेरा खाना कितने दिनों पहुंच जाएगा? मेरा खाना ये दिखा रहे हैं कि आ, ला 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 ला, मेरा खाना ये दिखा रहे हैं पंद्रह से बीस मिनट में पहुंचेगा। तो जैसे मेरा खाना आएगा भाई ब्रेक स्टार्ट, जैसे ही मेरा खाना आएगा ब्रेक स्टार्ट, ठीक है। हाँ चलिए, तो अगर हम बात करें डाइपोल मोमेंट की, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में थोड़ी थोड़ी बातें करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आप पहला पॉइंट याद रखिएगा कि it is a vector quantity, और कोई भी अगर वेक्टर हो, any vector quantity have two important things, मतलब दो जरूरी चीजें किसी भी वेक्टर क्वांटिटी में होती है, एक उसका मैग्नीट्यूड, दूसरा डायरेक्शन। तो since it is a vector quantity, इसको हम म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके भी दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स होंगे, सबसे पहला इसका मैग्नीट्यूड और दूसरा डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। अगर हम बात करें किसकी सर, मैग्नीट्यूड की, तो इसके मैग्नीट्यूड का सिंपल सा फॉर्मूला है। इसका मैग्नीट्यूड जो है वो सिंपल होता है सर। कैसे निकालते हैं? तो आप बोलोगे म्यू का जो मैग्नीट्यूड है ये बराबर होता है चार्ज इनटू डिस्टेंस के, चार्ज इनटू डिस्टेंस के बराबर होता है इसका ये। अगर आप अगर आप डायरेक्शन की बात करो तो इसका डायरेक्शन किधर होता है सर? बड़ा ही सिंपल है, इसका डायरेक्शन होता है फ्रॉम लेस ईएन या लेस ईएन का मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव है, less electronegative to more electronegative element, more EN atom. जैसे एग्जांपल के लिए मैं अगर आपसे पूछूं सर एच एफ बॉन्ड में डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन किधर से किधर होगा, एरो किधर से किधर बनाऊं? एक ऑप्शन है इस तरीके से, ये ए ऑप्शन है, और इधर से इधर बी ऑप्शन है। बताइए क्या बनाऊं, ए या बी, कौन सा सही है? बोलिए इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही है सर? ए मतलब एच से एफ की तरफ या एफ से एच की तरफ, बताइए बताइए कौन सा ऑप्शन सही है? आप बोलोगे सर ये वाला। क्यों सर? लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ हम बनाते हैं, बहुत ही बढ़िया। उसके बाद अगर मान लो मैं ऐसा बॉन्ड बना रहा हूं, सी एल एफ थ्री बना रहा हूं, उसमें क्लोरीन फ्लोरीन बॉन्ड है। अब डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन एरो, एरो किसके तरफ होगा सर, फ्लोरीन या किसकी तरफ? दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन मैंने ऐसा बनाया, दिस इज ऑप्शन ए, दूसरा ऑप्शन मैंने ऐसा बनाया, दिस इज ऑप्शन बी। बता दो डायरेक्शन किस तरफ होगा।
बहुत बढ़िया। तो आप फिर बोलेंगे सर बहुत सिंपल है, इसमें भी डायरेक्शन हमारा एक ही साइड होगा, इस तरफ ही होगा। बहुत शानदार, जबरदस्त। अब डाइपोल मोमेंट की अगर हम बात करें तो dipole moment charge into distance से निकालते हैं और बहुत ही सिंपल मजेदार चीजें हैं, आरबीआई के थ्रू इसको समझेंगे। आइए एक एक करके इसको देखते हैं। डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड अगर मान लो हमारे पास it is a vector quantity, तो यहाँ पे वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन काम करता है और वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन में आपको पता है दो वेक्टर अगर मान लो थीटा एंगल से एक दूसरे से अलग है, एक वेक्टर ये है दूसरा वेक्टर ये है, इनके बीच थीटा एंगल है और ये मान लो म्यू है इस तरफ म्यू वन और ये म्यू टू है, तो म्यू वन म्यू टू का नेट जो होगा, नेट रिजल्टेंट कितना निकलेगा सर? इसका फॉर्मूला पता है क्या आपको? हाँ भैया, मैथमेटिक्स के विद्वान, रिजल्टेंट। तो आप बोलेंगे सर म्यू नेट जो इन दोनों के बीच का निकलेगा वो क्या आ जाएगा, root under mu one square plus mu two square plus two mu one mu two cos theta. क्या मेरी बात सही है बताइए? क्या मेरी बात सही है बताइए, हाँ या ना? ये सिंपल वेक्टर है सर, वेक्टर एडिशन की बात है। और इसमें मजेदार बात यह है कि अगर mu one mu two same हो गया, if mu one and mu two is same, तो इसको हम क्या कर सकते हैं बताओ? इसको हम एक शॉर्ट फॉर्म में कुछ और लिख सकते हैं क्या? क्या इसको हम ऐसी कोई चीज लिख सकते हैं कि टू म्यू वन या टू म्यू कॉस थीटा या two mu cos theta by two, ऐसा कुछ शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं? मैं ये पूछ रहा हूं तुमसे, बताइए, तुम लोग तो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो, बताओ भैया। Cos theta by two, sine theta by two कुछ लिखा जा सकता है अगर mu one mu two same हो जाए तो? बताइए। Root two u, root two u cos theta by two, ठीक है, बहुत सारे आंसर आ रहे हैं। आप सोचना मैथमेटिकली इसको यहाँ पे म्यू वन लिख देना तो ये mu one square plus mu two square plus two mu one mu two की जगह टू म्यू स्क्वायर हो जाएगा, है ना। तो ये one plus two cos theta है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ऐसा है ना, one plus two cos theta को क्या लिख सकते हैं, ये वाली बात है। चलिए खैर उस पर तो अभी ज्यादा नहीं जाते, वापस आते हैं इधर। तो इस तरीके से हम इसका रिजल्टेंट पता कर सकते हैं। अब हमारे पास सवाल कैसा आएगा सुनिएगा। हमारे पास जो क्वेश्चन होता है ना, वो क्वेश्चन होता है रिगार्डिंग पोलैरिटी। किसके रिगार्डिंग? पोलैरिटी के रिगार्डिंग। पोलैरिटी के रिगार्डिंग हमारे पास दो टाइप के सवाल देखने को मिलेंगे। सबसे पहला सवाल होगा बॉन्ड की, या मैं बोलूंगा बॉन्ड की polarity, polarity of a bond. दूसरा सवाल आपको मिलेगा polarity of a whole molecule, polarity of a whole molecule. अगर हम बॉन्ड की पोलैरिटी की बात करें तो याद रखना बॉन्ड की पोलैरिटी के लिए if delta E N is equal to zero, हम बोलेंगे बॉन्ड जो है वो कैसा होगा सर, बॉन्ड हमारा नॉन पोलर होगा अगर delta E N non zero है। अगर delta E N non zero है तो आप बोलेंगे हमारा बॉन्ड पोलर है सर। ये बॉन्ड की बात है सर, अभी मॉलिक्यूल की बात नहीं कर रहा।
अगर हमें मॉलिक्यूल पे आना है तो मॉलिक्यूल के लिए हम सिर्फ एक बॉन्ड से नहीं देख सकते, हमें डेल्टा ई एन पे खेलना पड़ेगा, हमें डेल्टा ई एन पे खेलना पड़ेगा, मतलब डेल्टा ई एन की जगह हमें म्यू नेट पे खेलना पड़ेगा। और यहां पे आप बोलोगे अगर आपके पास म्यू नेट जो है वो जीरो है, तब आप बोलेंगे हमारा जो मॉलिक्यूल वाह है वो कैसा होगा सर? म्यू नेट जीरो का मतलब मॉलिक्यूल हमारा नॉन पोलर है, और अगर हमारा म्यू नेट नॉन जीरो है, म्यू नेट नॉन जीरो, इस केस में हम बोलेंगे हमारा जो मॉलिक्यूल वाह है वो पोलर होगा सर। अब यही चीज हमें निकालना सीखना, एक एक करके दो तीन एग्जाम्पल करेंगे, फिर मैं आपको कुछ आरबीआई दूंगा और ऐसे आरबीआई दूंगा भाई, ऐसे आरबीआई दूंगा कि आज के बाद इसकी गारंटी मैं ले सकता हूं कि तू डाइपोल मोमेंट का कोई सवाल करने में दस सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं लेगा, दस सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं लेगा। क्या हमारी बात क्लियर है सर? पार्ले जी मंगा लीजिए, पार्ले जी ही मंगाया है। हाँ भाई क्लियर है? दस मिनट से दस सेकंड ज्यादा टाइम नहीं लगेगा सर। जो मैं बता रहा हूं अभी उसको ध्यान से सुनना। मैं इतना कह रहा हूं कि मान लो आ, मैंने क्या बोला था, लगभग इलेवन थर्टी पे ब्रेक लेंगे, पंद्रह से बीस मिनट, पंद्रह से बीस मिनट ध्यान दे दो, है ना, पंद्रह से बीस मिनट ध्यान दे दो, उसके बाद तुम डाइपोल मोमेंट का एक भी सवाल गलत नहीं करोगे। चले देखते हैं। तो मैं क्या कह रहा था सुनिए, जैसे मान लो मैंने आपको बोला क्वेश्चन, आपको क्या करना, find polarity of bond and molecule. सबसे पहला मैंने आपको ऑप्शन दिया फॉर BeCl2। तो BeCl2 को अगर आप देखोगे तो स्ट्रक्चर बना लो, स्ट्रक्चर बना के बहुत सारी बातें बहुत ही क्लियर हो जाती है। जैसे बेरिलियम है, यहां पे हमने सीधा क्लोरीन जोड़ा, यहां पे हमने क्लोरीन जोड़ा। इसकी अगर हम बात करें तो ये इसको इस तरफ खींचेगा, ये इसको इस तरफ खींचेगा, दोनों सेम ही एटम है, है ना। इन दोनों के बीच अगर आप डेल्टा ई एन की बात करेंगे तो आप बोलोगे एटम डिफरेंट है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नॉन जीरो है, तो मैं लिख दूंगा अगर बॉन्ड की बात मेरे से कोई करेगा तो बॉन्ड यहां पे पोलर है सर, मतलब बॉन्ड्स में डाइपोल मोमेंट है, ठीक है। फिर अगर हम म्यू नेट की बात करें, आप बोलोगे म्यू नेट भी यहां पे जीरो आ जाएगा क्योंकि म्यू इसको इस तरफ खींच रहा है और म्यू इसको इस तरफ खींच रहा है, दोनों बराबर है, equal and opposite dipole moment लग रहे हैं, तो यहां पे इसका म्यू नेट भी जीरो है, इसका मतलब मॉलिक्यूल कैसा है, आप बोलेंगे मॉलिक्यूल नॉन पोलर है सर। क्या मेरी ये बात आपको समझ में आई? बॉन्ड पोलर होने के बाद भी मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो सकता है, क्योंकि बॉन्ड की पोलैरिटी में तो हम सिंपल एक आधा बॉन्ड ही देखते हैं, बॉन्ड की पोलैरिटी में तो हम सिर्फ एक आधा बॉन्ड ही देखते हैं, लेकिन पूरे मॉलिक्यूल की पोलैरिटी में, पूरे मॉलिक्यूल की पोलैरिटी में हम क्या करते हैं सर, हम हर मॉलिक्यूल मतलब हर बॉन्ड की पोलैरिटी का नेट डाइपोल मोमेंट निकालते हैं। फिर सेकंड पे चलते हैं सर, दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, B C L three boron trichloride. इसकी अगर हम बात करें, इसका स्ट्रक्चर आप बनाएंगे इस तरीके से, क्लोरीन क्लोरीन क्लोरीन। आप बोलेंगे सर देखो एटम डिफरेंट है ना, ये दोनों एटम डिफरेंट है, और एटम डिफरेंट होने का मतलब है डेल्टा ई एन नॉन जीरो है। यहां पे आप देखेंगे डेल्टा ई एन जो है वो नॉन जीरो है, और डेल्टा ई एन नॉन जीरो होने का सीधा एक लाइन में आप मतलब लिख सकते हैं कि बॉन्ड कैसा है सर, जल्दी बोलो बॉन्ड कैसा, आप बोलेंगे बॉन्ड तो पोलर है सर। उसके बाद अगर मैं मॉलिक्यूल की बात करूं म्यूनेट की, तो आप बोलोगे देखो यार सर यहां पे जो बॉन्ड एंगल है ना वो 120 डिग्री का है, और 120 डिग्री के एंगल पे अगर हम इन दोनों का नेट डाइपोल मोमेंट निकालें, अगर हम इन दोनों का नेट डाइपोल मोमेंट निकालें तो आप बोलोगे ये बीच में यहां पे आएगा, और ये जो एंगल आएगा ये 60 डिग्री के एंगल पे आएगा, और इसका भी नेट कितना होगा सर, इसका नेट म्यू के बराबर होगा, क्योंकि cos 120 degree is minus one, cos 120 degree sorry minus one by two और माइनस वन बाई टू होने के कारण हमारे पास जो अंडर रूट फॉर्मूला आएगा वो mu one square plus mu two square या म्यू वन म्यू टू तो सेम ही है, सभी क्लोरीन के ही डाइपोल मोमेंट है, तो mu square plus mu square minus mu square हो जाएगा, जो कि अंत में म्यू स्क्वायर के बराबर 120 का आधा 60 डिग्री पे ये दोनों लड़े झगड़ेंगे, कैंसिल हो जाएंगे। और वैसे भी आप जानते हो, वैसे भी आप जानते हो तीन इक्वल एंड ऑपोजिट, अगर मैं फोर्स की बात करूं, फोर्स से तुम ज्यादा अच्छे समझोगे, equal and opposite forces acting at 120 degree, तीन ऐसे फोर्स, तो वहां पे वो क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाता है। Net force acting on this zero, तो net dipole moment acting is zero. तो आप बोलोगे यहाँ पे ये मॉलिक्यूल कैसा है sir, again this molecule is NP लिख दूं, नॉन पोलर। फिर एक और एग्जांपल ले लेते हैं, तीसरा एग्जांपल है SnCl2। अगर हम SnCl2 की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर है टिन इधर और इधर इधर क्लोरीन। अब मैं जो कहने जा रहा हूं उसको बहुत ही ध्यान से सुनना सर, यहाँ पे लोन पेयर शेर है और शेर का डाइपोल मोमेंट शेर ही कैंसिल कर सकता है, बाकी कोई नहीं कर सकता। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखना कि सर इन दोनों क्लोरीन के वजह से अगर आपसे कोई पूछे बॉन्ड में तो आप बोलोगे सर डेल्टा ये नॉन जीरो है, दो डिफरेंट एटम का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कभी भी सेम नहीं हो सकता। मान लो लगभग हो भी रहा है तो भी हम मानेंगे कि वो सेम नहीं है। तो डेल्टा ई एन यहाँ पे नॉन जीरो है, डेल्टा ई एन नॉन जीरो होने का मतलब है यहाँ पे हमारा बॉन्ड कैसा हो गया, आप बोलेंगे बॉन्ड हो गया पोलर। और दूसरी बात सर, शेर का डाइपोल मोमेंट शेर ही कैंसिल कर सकता है, शेर का डाइपोल मोमेंट शेर ही कैंसिल कर सकता है। तो यहां पे दूस-, पहली बात। दूसरी बात, लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट हमेशा अवे फ्रॉम सेंट्रल एटम होता है, तो इसका नेट डाइपोल मोमेंट इसमें कुछ ना कुछ बचेगा। आप बोलेंगे यहाँ पे म्यू नेट नॉन जीरो आएगा, यहाँ पे म्यू नेट नॉन जीरो आएगा, और ये मॉलिक्यूल जो है वो पोलर हो जाएगा सर।
मॉलिक्यूल कैसा होगा सर? पोलर। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए, क्या मेरी बात क्लियर है बताइए, बोलिए बताइए, इज इट क्लियर? अब मैं आपको कुछ आरबीआई देने जा रहा हूँ। आरबीआई देने के बाद अपन ब्रेक लेंगे, आरबीआई देने के बाद अपन ब्रेक लेंगे और ब्रेक लेने के बाद फिर अपन आगे बात करेंगे, है ना। फटाफट इसको कॉपी कीजिए, फिर आरबीआई देता हूं आपको। हाँ भाई बोलो, जल्दी जल्दी बताओ। अब मैं आरबीआई देने जा रहा हूं, बहुत ही ध्यान सुनना। ये आरबीआई इतनी काली आरबीआई, अगर किसी को पता लग गया, जिसको भी पता लग गया भाई तोड़ ताड़ के सवाल रख देगा। हाँ ध्यान से आराम से सुनते जाइएगा। सबसे पहला पॉइंट, हैशटैग आरबीआई। आरबीआई में सबसे पहला पॉइंट यह है कि डाइपोल मोमेंट का जो म्यू होता है, direction of mu of lone pair is away from central atom. Central atom से हमेशा दूर होता है, ये बात याद रखना। और लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट कोई कैंसिल नहीं कर सकता। दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि mu between two different entities, two different entity can never be zero. इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब ये, जैसे मान लो मैंने बेरिलियम लिया, बेरिलियम को यहां पे फ्लोरीन लगा दिया, यहां पे क्लोरीन लगा दिया। आप ये नहीं कह सकते कि अरे सर यहां तो डाइपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा। सर क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इधर खींचेगा, फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इधर खींचेगा। नहीं सर, फ्लोरीन कुछ अलग फोर्स से खींचेगा, क्लोरीन किसी अलग फोर्स से खींचेगा, और क्योंकि दोनों अलग अलग फोर्स से खींचेगा तो इसके कारण क्या होगा, इसके कारण यहाँ पे प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा। तो ये कभी भी जीरो नहीं हो सकता। दो डिफरेंट चीज का डाइपोल मोमेंट कभी जीरो नहीं हो सकता, और लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट सिर्फ लोन पेयर कैंसिल कर सकता है। वो अगले पॉइंट पे लिखने जा रहा हूं कि mu of lone pair can only be cancelled by lone pair. Lone pair का डाइपोल मोमेंट सिर्फ लोन पेयर कैंसिल कर सकता है। कैसे केसेस में, जैसे मान लो यहां पे कोई स्ट्रक्चर है, ऊपर लोन पेयर आ गया, नीचे लोन पेयर आ गया, तो दो रुपए की pencil, dipole moment of mu and mu at 180 degree cancel, ये कैंसिल हो जाएगा सर। दूसरा, अगर मान लो ये 120 डिग्री पे तीन डाइपोल मोमेंट आ गए, इसके लोन पेयर के 120 डिग्री पे तीन, तो भी एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। यही दो केस है जब डाइपोल मोमेंट एक दूसरे को, इसका लोन पेयर का एक दूसरे को कैंसिल कर सकते हैं।
इसके बाद अगर हम आगे बात करें सर, ये था दूसरा पॉइंट, मतलब तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। चौथा पॉइंट आपको मदद करेगा, पता है किस बात पे? चौथा पॉइंट आपको मदद इस बात पे करेगा कि आप बिना मेहनत किए हमेशा डाइपोल मोमेंट निकाल सकते हैं। तो मैं क्या कह रहा हूं, mu net of perfect molecule और symmetrical molecule is always zero. Perfect molecule हो तो भी जीरो है, सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल हो तो भी जीरो है। आप पूछेंगे सर परफेक्ट मॉलिक्यूल का एग्जांपल बता दो। परफेक्ट मॉलिक्यूल का एग्जांपल है ऐसा जिसपे लोन पेयर जीरो हो और टर्मिनल एटम ऑल सेम, सभी के सभी टर्मिनल एटम सेम हो। सर सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल क्या है? सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल ऐसा है जिसमें लोन पेयर आए, जिसमें लोन पेयर अगर आए तो वो सिमेट्रिकल पोजीशंस पे हो। जैसे सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल का एग्जांपल मैं बता देता हूं कौन कौन सा होगा। देखिए मैं वीएसीपी 5, 6 और 7 की बात करूंगा। वीएसीपी 5 में है ये, 6 में है और 7 में है। वीएसीपी 5 में 3 लोन पेयर वाला स्ट्रक्चर, वीएसीपी 6 में 2 लोन पेयर वाला स्ट्रक्चर और वीएसीपी 7 में 2 लोन पेयर वाला स्ट्रक्चर। ये सिमेट्रिकल होता है, मतलब ये लीनियर है सर, ये आपका स्क्वायर प्लेनर है और ये आपका पेंटागोनल प्लेनर है। इनमें जो लोन पेयर है वो ऑपोजिट आता है, 180 डिग्री पे आता है इन दोनों में, और इसमें जो 3 लोन पेयर है वो 120 डिग्री पे आता है। तो ये सब एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। यहीं पे छोड़ के मैं ब्रेक देता हूं आपको। अपन ब्रेक लेते हैं कितने देर का, 20 मिनट का ब्रेक लेते हैं इस बार, है ना। पिछली बार मैं लेट हो गया था क्योंकि हाँ खाना पीना कुछ खा रहा था, उसमें बहुत ज़्यादा गर्म था, <laughs> मुंह भी जला लिया। बट हाँ 3 दिन का, वाह 3 दिन का ब्रेक लेना है। अबे आज वैसे भी आज बढ़िया दिन है भाई, फ्राइडे, हल्का हल्का खींचते रहो, पढ़ते रहो। <laughs> फ्राइडे तो वैसे बहुत बेहतरीन दिन होता है। तो 20 मिनट का ब्रेक, 20 मिनट के ब्रेक के बाद हम मिलेंगे, यहीं से क्वेश्चन करना चालू करेंगे। याद रखना इस कॉन्सेप्ट से आप कितनी तेजी से सवाल कर सकते हो ये देखना मजा आ जाएगा। तो आपका समय शुरू होता है ब्रेक का भी, इसको लिख लीजिए, फिर हम यहीं से सवाल करना चालू करेंगे। सेव करने में बहुत टाइम ले लेगा यार, चलो कर दिया।
ला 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 ला। हाँ भाई, आवाज आ रही है मेरी? जल्दी से बता दो।
जल्दी से बता दो भाई मेरी आवाज आ रही है कि नहीं। इसी में होगी चाबी। बहुत बढ़िया सर, खाना खा लिया? हाँ मैंने तो खा लिया, तुमने खाया? क्या खाना खाया? हाँ भाई शेर आ गया, वाह, अब शेर पढ़ाई करेगा। बाहर ही रख दो ना, कोई नहीं। चलो अब इससे रिलेटेड सवाल करते हैं। अब इससे रिलेटेड बहुत सारे सवाल करके एक एक करके देखते हैं। आइए जेई के सवाल करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। सबसे पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, jee mains 2022 का सवाल कह रहा है among B F two, B F three, H two O, N S three, C C L four, H C L, the number of molecule with non zero net dipole moment is. इनमें से कितने ऐसे मॉलिक्यूल हैं जिनका net dipole moment non zero है? नॉन जीरो का मतलब कितने ऐसे हैं जो पोलर हैं, जो पोलर हैं। तो भाई मेरी एक बात सुनना, अगर किसी के पास एक लोन पेयर है ना, एक लोन पेयर तो कोई भी, एक लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट तो दुनिया का कोई भी ताकतवर इंसान, कितना भी ताकतवर इंसान कैंसिल नहीं कर सकता। आप बोलेंगे हाँ सर बात बिल्कुल सही है। तो अगर हम यहाँ पे देखें बी एफ टू, आप बोलोगे सर ये पी एम है, पी एम बोले तो परफेक्ट मॉलिक्यूल, कैसे? कोई लोन पेयर नहीं, सारे terminal atom same. Sir B F three ये भी पी एम है, पी एम कैसे सर? कोई टर्मिनल एटम नहीं, सारे के कोई मतलब लोन पेयर नहीं, सारे के सारे टर्मिनल एटम सेम। सर इसकी बात करें ये पोलर है क्योंकि इसमें दो लोन पेयर्स हैं और दोनों 180 डिग्री पे नहीं होते, 109 डिग्री के आसपास होते हैं। सर ये भी पोलर है, इसकी बात करें क्योंकि इस पे तो एक लोन पेयर है। इसकी बात करें ये भी परफेक्ट मॉलिक्यूल है सर, मतलब नॉन पोलर। पीएम मतलब पोलर मॉलिक्यूल नहीं, perfect molecule. Perfect molecule non polar होते हैं, नॉन पोलर होते हैं, नॉन पोलर होते हैं। एचसीएल की बात करें ये तो पोलर है सर, सिंगल बॉन्ड है, तो इसमें एक ही डाइपोल मोमेंट है, कोई दूसरा डाइपोल मोमेंट का खेला ही नहीं है। तो आप बोलेंगे इसमें कितने के पास नेट नॉन जीरो है, इसका आंसर हो गया तीन, इसका आंसर हो गया तीन। क्लियर है? इसके बाद एक सवाल जो jee advanced पूछता है बहुत ही कॉमनली, वो है question which of the following molecule, which of the following molecule is both polar and planar. ये jee advanced का बहुत प्यारा सवाल है जो बार बार पूछता है। सबसे पहला ऑप्शन SnCl2, दूसरा XeF4, तीसरा SO2, चौथा XeF2। चलिए बताइए इनमें से कौन सा प्लेनर भी है और पोलर भी? प्लेनर होना चाहिए और पोलर होना चाहिए, देखते हैं। चलिए तो सबसे पहले वाले की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे सर सबसे पहले वाला S N C L two क्या है, ये बेंट शेप का है, मतलब वी शेप का। सर वी शेप तो एक प्लेन में आता है, मतलब ये प्लेनर तो है। उसके बाद इसके डाइपोल मोमेंट की बात करें तो अभी मैंने आपको एक आरबीआई बताया क्या कि अगर किसी के पास एक लोन पेयर है वो तो पोलर होगा। तो आप बोलोगे सर ये प्लेनर भी है एंड पोलर भी है, तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। दूसरे पे आते हैं XeF4 की अगर हम बात करें तो XeF4 पे आप बोलोगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर 4 है, लोन पेयर 2 है और 2 लोन पेयर के साथ ये कैसा स्ट्रक्चर होगा, जेनॉन ऊपर एक लोन पेयर, नीचे एक लोन पेयर, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन, इधर फ्लोरीन। VSEP 6 में 2 लोन पेयर होने पे ये नॉन पोलर हो जाता है, ये नॉन पोलर है लेकिन प्लेनर तो है सर, प्लेनर तो है। SO2 की बात करें, SO2 के साथ आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे बहुत सिंपल सर, SO2 की अगर हम बात करें तो ये सल्फर के ऊपर एक लोन पेयर होता है, double bond O, double bond O. अब लोन पेयर के कारण बहुत ही सिंपल सी बात है, ये प्लेनर तो है बेंट शेप होने के कारण, बट नॉन पोलर है। और आखिरी वाले की बात करें XeF2 की, तो XeF2 आपका लीनियर स्ट्रक्चर है सर, 3 लोन पेयर इसके प्लेन में आ जाएंगे और ऊपर एक फ्लोरीन नीचे एक फ्लोरीन, तो this is a linear structure. 3 lone pair 120 degree angle पे, सब डाइपोल मोमेंट कैंसिल, ऊपर और नीचे फ्लोरीन फ्लोरीन के कारण कैंसिल, तो आप बोलेंगे ये नॉन पोलर है। ये कैसा है, नॉन पोलर है और साथ ही साथ प्लेनार भी है सर। एक गलती जो मैंने कर दी है मैं देख लेता हूँ एक बारी, इसकी अगर अपन बात करें तो ये प्लेनर भी है और नॉन पोलर नहीं, ये पोलर है सर। एक लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट तो कभी कैंसिल नहीं होगा, this is polar. अगर मैंने बोल दिया है नॉन पोलर तो I am sorry for that. तो इसमें अगर आप देखेंगे, इसमें अगर आप देखेंगे तो पहला और <clears throat> तीसरा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। हाँ, SO2 polar है, बिल्कुल मैंने इसको सही कर दिया है। ऐसे खूब सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे इन JEE advance. JEE advance in type के सवाल को बहुत पूछता है। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए? Am I clear to all of you? बताइए। फिर डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड कुछ, अ, स्पेसिफिक बातें जो डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल आते हैं उनकी बात कर लेते हैं। डायरेक्ट सवाल जो डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड आते हैं, देखिए डाइपोल मोमेंट से इसके बाद अगर हम आगे चले तो अगला सवाल जो आता है वो आता है compare Mu of dipole moment of किसका किसका? पहला जो सबसे कॉमन सवाल है वो है C H three F, C H three C L, C H three B R and C H three I. इसके केस में आप क्या देखेंगे सर? आप बोलेंगे जहाँ डेल्टा एन ज्यादा हो वहाँ डाइपोल मोमेंट ज्यादा होना चाहिए। तो इसका करेक्ट ऑर्डर क्या होगा? इसका करेक्ट ऑर्डर क्या होगा? आप बोलोगे बहुत सिंपल है सर। देखो अगर हम डाइपोल मोमेंट की बात करें तो डाइपोल मोमेंट दो चीजों पर डिपेंड करता है, Q into D। Q is charge वाला फैक्टर, और चार्ज कहाँ से डेवलप होता है सर? तो आप बोलेंगे delta E N difference in electronegativity कारण, और D क्या है सर? डिस्टेंस वाला फैक्टर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो C H three, C H three, C H three तो हर जगह ही सेम है, मतलब डिफरेंट डिफरेंस क्या है यहाँ पे? कार्बन फ्लोरीन बॉन्ड है, यहाँ पे कार्बन क्लोरीन बॉन्ड है, यहाँ पे कार्बन ब्रोमीन बॉन्ड है और यहाँ पे कार्बन आयोडीन बॉन्ड है। अगर हम डेल्टा ईएन की बात करें, डेल्टा ईएन का ऑर्डर कंपेयर करें तो आप बोलोगे इसको मान लो मैंने ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया, इस वाले को सी बोल दिया, इस वाले को डी बोल दिया, तो आप बोलोगे सर डेल्टा ईएन की बात करें तो फ्लोरीन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कोई है नहीं, तो डेल्टा ईएन सबसे ज्यादा ए का होगा, फिर बी का होगा, फिर सी का होगा और सबसे कम डी का होगा। अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस के हिसाब आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे सर इसमें सभी में कार्बन कॉमन है, कार्बन को छुपा लो सर, फ्लोरीन से बड़ा क्लोरीन, क्लोरीन से बड़ा आयोडीन, आयोडीन से बड़ा <clears throat> मतलब ब्रोमीन, ब्रोमीन से बड़ा आयोडीन, तो डिस्टेंस का ऑर्डर हो जाएगा ए से बड़ा बी, बी से बड़ा सी एंड सी से बड़ा डी आर। इसका मतलब हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो साइज बढ़ रहा है। अब ये दोनों फैक्टर कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं बताओ मेरे को ईमानदारी से एक बात बताना कि दोनों फैक्टर एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, हाँ या ना? बताइए बताइए बताइए, क्या ये दोनों फैक्टर एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं? आप बोलोगे yes sir, this both factors are contradicting each other. Delta N charge वाला फैक्टर बोल रहा है इसको जिता दो, डिस्टेंस वाला फैक्टर बोल रहा है इसको जिता दो, जीतेगा कौन सर? अंत में जीतेगा वही जो दोनों तरफ से आगे हो, मतलब यहाँ पे जीत किसकी होती है? बी वाले मॉलिक्यूल की, और इसका करेक्ट ऑर्डर जो है वो ये हो जाता है सर, सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट यहाँ पे C H three C L का, इसके बाद सी एच थ्री एफ का, उसके बाद सी एच थ्री बी आर और सबसे पीछे आता है सी एच थ्री आई। यहाँ पे अगर आप ईमानदारी से एक चीज देखेंगे तो आप ये कहेंगे सर इन दोनों के बीच में जो डोमिनेंट फैक्टर है, इन दोनों को डिसाइडिंग, इन दोनों के लिए जो डिसाइडिंग फैक्टर था वो रहा डिस्टेंस, और बाकी सभी के लिए जो डिसाइडिंग फैक्टर रहा यहाँ से लेके यहाँ तक वो आप बोलेंगे रहा डेल्टा ई एन। इसका मतलब इसका डेल्टा ई एन और डिस्टेंस दोनों इतना परफेक्टली मैच था कि इसका डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा हो गया। याद रखिएगा this is a direct question, ये सीधा सीधा सवाल है। पता है क्यों? क्योंकि ऑर्डर थोड़ा गड़बड़ है, ऑर्डर थोड़ा गड़बड़ है। बताइए क्या मेरी बात सही है? क्या मेरी बात आपको समझ में आई? यस और नो बोलिए।
हाँ ये सीधा सवाल है सर, क्योंकि लोग क्या करेंगे, लोग या तो डिस्टेंस के ऑर्डर पे तो जाते ही नहीं है, वो देखेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, एकदम फनफना के इसको मार देंगे ऑर्डर और बोलेंगे बहुत बढ़िया, और आपको पहला ऑप्शन भी मिल जाएगा, ये आपको पहला ऑप्शन भी मिल जाएगा। इसके बाद ऐसा ही एक और सवाल है, ये सारे सवाल जो हम करवा रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दूसरा, दूसरा सवाल जो आता है वो कंपेयर ही है, किसके किसके बीच में, C H four, C H three C L, C H two C L two and C H C L three, इनका डाइपोल मोमेंट कंपेयर कीजिए। मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं, मतलब इसको मैं ए बोल देता हूं या ऐसे कर देते हैं, जी टी एल टी में हो पाएगा, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, तो इसको ए बोल देते हैं, फिर बी, फिर सी, फिर डी। बताइए क्या ऑर्डर होगा sir, A B C D में ऑर्डर बताइए क्या होगा सर, कितना बाकी है। अगर मैं आपको ईमानदारी से बताऊं तो मेरे से पूछोगे तो मेजरली हमारे पास तीन टॉपिक बाकी हैं। एमओटी, एमओटी बहुत ज़्यादा लंबा नहीं लूंगा क्योंकि बहुत बेसिक बेसिक बातें अपन नहीं करेंगे, अपन इंपॉर्टेंट बातें करेंगे एमओटी में क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, और सवाल करना सीखेंगे कि एमओटी के सवाल भाई गोली के रफ्तार से अपन को करने हैं। एमओटी के बाद अगर हम आगे चले तो फिर हमारे पास बचेगा, अ, weak forces and hydrogen bonding. Again weak forces and hydrogen bonding बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, छोटे छोटे टॉपिक हैं, बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट समझना है। बहुत बढ़िया, तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा सर? <clears throat> अगर आप इसका सही ऑर्डर देखें तो आपको लगेगा सर यहां तो तीन क्लोरीन है, तीन क्लोरीन का मतलब ये तो खींच खाच के डाइपोल मोमेंट पता नहीं आसमान उस्मान पार कर देगा सर, ये सीधा स्पेस में मिलेगा इसका डाइपोल मोमेंट सातवें आसमान में। लेकिन गलत, इसका सही ऑर्डर जो है वो क्या है सर? देखिए सबसे कम डाइपोल मोमेंट ए का, क्योंकि ए का डाइपोल मोमेंट जीरो है सर, ये एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, परफेक्ट मॉलिक्यूल है, कोई लोन पेयर नहीं और साथ में सारे के सारे टर्मिनल एटम सेम। ए के बाद डाइपोल मोमेंट आएगा डी का, डी के बाद आएगा सी का और सबसे ज्यादा बी का। यहां पे आप बोलेंगे सर यहां पे रीजन क्या होगा, तो मैं अगर आप मेरे से ईमानदारी से पूछो सच सच वाला रीजन, तो यहां पे सच वाला रीजन जो काम करता है वो आपका काम करता है बेंट्स रूल करके एक नियम है वो काम करता है, जिसके बारे में हम लास्ट में देखेंगे, है ना। बेंट रूल और ड्रैगो रूल हम लास्ट में करेंगे after H bonding, hydrogen bond के बाद, ठीक है। बेंट रूल काम करता है सर। बेंट रूल के कारण क्या होता है कि अगर कोई ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट आ गया तो उसके कारण उसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर कम हो जाता है, बॉन्ड एंगल कम ज्यादा होता है, और बॉन्ड एंगल कम ज्यादा होने के कारण हमें इनमें देखने को क्या मिलता है, हमें इनमें देखने को ये मिलता है सर कि dipole moment bond angle dependent भी है। हमारे फॉर्मूले में mu one mu two cos theta भी आता है, उसके कारण ये ऑर्डर देखने को मिलता। मैं फिर बोलूंगा ये ऑर्डर धोखा वाला ऑर्डर है, जिसको पता है वही कर पाएगा। ऐसे केस में मैं आपको एक सिंपल सा आरबीआई देता हूं कि जिसमें या <clears throat> जिसमें H ज्यादा उसका म्यू ज्यादा, बस जिसमें हाइड्रोजन ज्यादा उसका म्यू ज्यादा। लेकिन CH4 and CCl4 से सावधान। क्यों सर? क्योंकि इनका डायपोल मोमेंट जीरो होता है सर, ये परफेक्ट मॉलिक्यूल है, इनके डायपोल मोमेंट पे खेलने मत लग जाना, इनके डायपोल मोमेंट पर खेलने मत लग जाना। एमओटी अब बस इसके बाद एमओटी ही है, टेंशन ना ले, ठीक है, टेंशन मत ले। उसके बाद, इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो तीसरा पॉइंट, तीसरा एग्जाम्पल जो बहुत कॉमनली आता है वो ये है NH3 and NF3। इसमें से किसका डायपोल मोमेंट ज्यादा? ये भी तो अभी तुम देखोगे jee mains में पता नहीं कितनी बार पूछ चुका है। इसकी अगर अपन बात करें तो आप बोलोगे सर देखो नाइट्रोजन के पास ऊपर लोन पेयर है, इधर हाइड्रोजन है, इधर हाइड्रोजन है, इधर हाइड्रोजन है, इधर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, इधर हाइड्रोजन फ्लोरीन है, इधर फ्लोरीन है, इधर भी फ्लोरीन है। अब इसमें होता क्या है सर, ध्यान से देखिए। आप बोलोगे लोन पेयर तो जिद्दी आदमी है सर, एटम से ऊपर लेके जाएगा। सर इसमें हाइड्रोजन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसका भी डायपोल मोमेंट इस तरफ होगा, तो ये भी नेट डायपोल मोमेंट ऊपर की तरफ ही ऐड करेगा, थोड़ा सा ऐड ही करेगा सर। तो इसका डायपोल मोमेंट, इसका डायपोल मोमेंट दोनों तरफ से एक ही डायरेक्शन में डायपोल मोमेंट लग रहा है। तुम्हें डायपोल मोमेंट नहीं समझ में आता, तुम फोर्स की तरह सोच लो, दोनों तरफ सेम तरफ से फोर्स लग रहा है और ऊपर ही फोर्स लग रहा है, तो हम बोलेंगे अरे सर ऐड हो जाएगा, दोनों डायपोल मोमेंट ऐड होने के कारण बढ़ जाएगा। इसकी बात करते हैं, आप बोलोगे सर फ्लोरीन तो भैया खींच खींच के इसको बर्बाद कर देगा, और फ्लोरीन के कारण नेट डायपोल मोमेंट नीचे। अगर ये म्यू वन है, ये म्यू टू है, तो यहाँ पे म्यू नेट कितना आएगा? आप बोलोगे इसको अगर मान लो मैंने म्यू वन बोला, इसको म्यू टू बोला, तो यहाँ पे म्यू नेट जो आएगा वो mu one minus mu two आएगा, मतलब नेट डायपोल मोमेंट कम हो जाएगा। और नेट डायपोल मोमेंट अगर कम हुआ तो इन दोनों में से डायपोल मोमेंट किसका ज्यादा? आप बोलेंगे इन दोनों में से डायपोल मोमेंट इसका ज्यादा। लेकिन फर्स्ट साइड पे आपको पता है क्या लगेगा? फर्स्ट साइड पे आपको लगेगा कि एन एफ थ्री जो मॉलिक्यूल है सर, एन एफ थ्री, इसमें तो फ्लोरीन है सर, पता नहीं कितना ही खींचेगा, पता नहीं कितना ही खींचेगा, है ना। तो इन बातों से बच के रहना, इन बातों से बच के रहना। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए? अगर मेरी बात क्लियर है तो फटाफट एक बार दिल बना दीजिए, थम्सअप बना दीजिए, फिर हम आगे चलते हैं, थोड़े से बेंजीन के स्ट्रक्चर का डायपोल मोमेंट देख लेंगे और उसके बाद <clears throat> dipole moment से फिर हम अगले टॉपिक पे, जिसका नाम है one of the most important topic molecular orbital theory, उस पे चलेंगे। चलिए बताइए।
बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। फिर हम सवाल करेंगे लास्ट में, P Y Q, P Y Q, P Y Q, फिर एक बार एंड में सब रिवीजन कर लेंगे क्या क्या पढ़ा और उसके बाद खत्म करेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर रिलेटेड टू बेंजीन। तो सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें, यह है बेंजीन जिसका dipole moment mu net zero होता है। बेंजीन इसका म्यू नेट जो है ना वो जीरो होता है सर, कोई डाइपोल मोमेंट इस पे है ही नहीं, कोई डाइपोल मोमेंट ही नहीं है, ठीक है। अब मान लो बेंजीन के डेरिवेटिव्स की अगर हम बात करें, ऑर्थो पैरा तो तुम्हें पता होगा, ऑर्थो मेटा पैरा है ना, बेंजीन के डेरिवेटिव होते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो मैं इसको बना देता हूं, मैंने बोला देख भाई एक काम करते हैं, इसका डाइपोल मोमेंट जो है ना इसका, इसमें एक क्लोरीन है बेंजीन के ऊपर, बाकी तो कुछ है नहीं, बेंजीन का जीरो, एक क्लोरीन, इसके कारण अगर डाइपोल मोमेंट, इसका डाइपोल मोमेंट म्यू जो है उसको मैंने म्यू डैश बोल दिया या म्यू बोल दिया, इसके डाइपोल मोमेंट को म्यू बोल दिया मैंने, है ना, इसका डाइपोल मोमेंट म्यू है, म्यू बराबर म्यू क्यों लिख रहा हूं मैं, ऐसे लिख देता हूं। इसका डाइपोल मोमेंट अगर म्यू है तो आपसे पूछेगा find the dipole moment of, ये दे देगा, वैल्यू भी दे सकता है, आपसे पूछेगा find the dipole moment of किसका किसका। जैसे सबसे पहला मैंने बनाया इस तरीके से, मैंने बोला इसका डाइपोल मोमेंट कितना होगा सर अगर यहां क्लोरीन लगा दिया तो, बताइए जल्दी से, अगर यहां क्लोरीन लगा दिया तो इसका डाइपोल मोमेंट कितना होगा, जल्दी बताओ, बोलो बोलो, हाँ जी, कितना डाइपोल मोमेंट हो जाएगा बताइए। तो आप बोलोगे सर इसका डाइपोल मोमेंट भी म्यू ही है, क्या सर ये क्या पूछ रहे हो। अच्छा, इसका मतलब मैं एक क्लोरीन कहीं भी लगाऊं कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इसके डाइपोल मोमेंट पे, है ना, मैं एक क्लोरीन कहीं भी लगाऊं इसके डाइपोल मोमेंट पे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा, सभी म्यू होंगे सर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बहुत बढ़िया। इसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं अब दो दो क्लोरीन लगाते हैं सर, है ना, दो नंबर तीन नंबर पे आते हैं यहाँ पे, अब दो दो क्लोरीन लगाते हैं तो मैं एक काम करता हूं, मैं बेंजीन का स्केलेटन बना के इसको कॉपी कर लेता हूं, मदद मिल जाएगी बहुत, है ना। बेंजीन के कई सारे स्केलेटन बना के कॉपी कर लिया। अब इसमें क्या करेंगे, क्लोरीन अलग अलग जगह लगाते जाएंगे और आपको तंग करते रहेंगे, है ना। हाँ, इसकी बात करते हैं। मैंने बोला एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, अब डाइपोल मोमेंट कितना, एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, अब डाइपोल मोमेंट कितना, एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, एक बारी क्लोरीन यहां लगाया, अब डाइपोल मोमेंट कितना, फिर तीन तीन लगा लेते हैं, एक दो तीन, फिर एक दो तीन, फिर एक दो तीन, फिर चार भी लगा लेते हैं, एक दो तीन चार। चलिए इनमें देखते हैं। सबसे पहले इसकी बात करते हैं, इसका डाइपोल मोमेंट कितना, तो आप बोलेंगे सर देखो बॉन्ड ऑर्डर जीरो। अरे बॉन्ड ऑर्डर, अभी बॉन्ड ऑर्डर की बात नहीं कर रहे दोस्त। आप बोलेंगे सर आमने सामने है, आमने सामने का मतलब है म्यू इनका जीरो हो गया, डाइपोल मोमेंट जीरो। सर इसकी बात करें, आप बोलोगे सर यहां और यहां इनके बीच में 120 डिग्री का एंगल है, 120 डिग्री का सेम एंगल का मतलब है ये नेट डाइपोल मोमेंट यहां पे लगाएंगे और म्यू के बराबर ही लगाएंगे, एक क्लोरीन का लगाएंगे, ये दोनों मिलके एक क्लोरीन के बराबर का डाइपोल मोमेंट लगाएंगे। बहुत बढ़िया। सर इनकी बात करें तो आप बोलोगे इनके बीच का जो एंगल है वो कितना है, है ना, इनके बीच का एंगल जो है वो कितना है, इनके इनके करके तो मेरे को एक गाना याद आ रहा है, आजकल गाना बहुत चल रहा है, इंकी पिंकी पोंकी, <laughs> है ना। <laughs> तो आप बोलेंगे सर इनके बीच का एंगल 60 डिग्री का है, तो यहाँ पे फॉर्मूला लग जाएगा म्यू वन स्क्वायर प्लस या mu square plus mu square, that is two mu square plus two mu square cos sixty. Cos sixty की वैल्यू कितनी होती है और ये फाइनल वैल्यू कितनी आ जाएगी, जल्दी से बता दीजिए, ये फाइनल वैल्यू कितनी आ जाएगी सर? बहुत बढ़िया, हाँ भाई बताइए, बोलो। तो आप बोलेंगे रूट थ्री म्यू, बहुत बढ़िया। तो है ना, चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। कितना आएगा भाई? Root three mu, root three by two, देख लो भाई। दिक्कत ही तो यही है, जैकेट पहनूं तो गर्मी लगे, जैकेट उतार दूं तो ठीक आए। चलो ऐसे देखते हैं, पहन लेते हैं जैकेट। इसके बाद अगर आप कह रहे हो तो, इसके बाद अगर हम इसकी बात करें तो आप बोलोगे सर यहाँ पे जीरो, इसके कारण ये म्यू के बराबर आ जाएगा। यहाँ की अगर हम बात करें इसकी तो आप बोलोगे देखो सर इन दोनों के लिए हमें पता है यहाँ पे म्यू के बराबर आता और इस क्लोरीन के वजह से म्यू, तो दो म्यू आपस में ऐड हो जाएंगे, ये टू म्यू के बराबर आ जाएगा। इसकी बात करें तो आप बोलोगे सर 120 डिग्री पे तीन फोर्सेस इक्वल है, इक्वल फोर्सेस या इक्वल डाइपोल मोमेंट, ये कैंसिल आउट होके यहाँ पे नेट जीरो डाइपोल मोमेंट बनाएंगे। इसकी बात करें तो यहाँ के लिए आप दो तीन तरीके से खेल सकते हैं, है ना। यहाँ पे अगर आप चाहें तो दो तीन तरीके से खेल सकते हैं। सबसे पहला तरीका आप ऐसे देख लें, यहाँ, यहाँ और यहाँ, इन दोनों के बीच में 120 डिग्री का एंगल है क्या? आप बोलोगे नहीं 120 नहीं है, तो 120 वाले पे नहीं खेलते। हम बोलते हैं देखो ये 180 डिग्री पे आमने सामने है, ये दोनों कैंसिल हो गए, ये दोनों कैंसिल हो गए तो 60 डिग्री के एंगल पे बचा, यहाँ के कारण क्या आ जाएगा सर रूट थ्री म्यू, कितना आ जाएगा रूट थ्री म्यू, ठीक है।
यहाँ पे कितना आ जाएगा, रूट थ्री म्यू। बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से हम सवाल कर सकते हैं। अब आखिरी सवाल इसी पे डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड, डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड आखिरी सवाल होगा। वो क्या है सर कि अगर हम डिफरेंट स्पीसीज लगा दें, जो जेई को बहुत पसंद है। जेई ने दो बारी सवाल पूछा, एक बारी मेंस ने, एक बार एडवांस ने, और बिल्कुल सेम सवाल। एक बारी जेई ने पूछा क्लोरीन क्लोरीन लगाया, एक बारी जेई ने पूछा यहाँ पे मान लो क्लोरीन के जगह मैंने OH लगा दिया, और एक बारी जेई ने बोला यहाँ पे मैंने CN लगा दिया। तो इनके डाइपोल मोमेंट की बात पूछा जेई ने, जेई ने इन तीनों के डाइपोल मोमेंट की बात पूछी कि बताइए इन तीनों का डाइपोल मोमेंट किसका जीरो किसका नॉन जीरो, कौन पोलर है कौन नॉन पोलर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आप बोलेंगे सर ये ना इसका डाइपोल मोमेंट बाहर की तरफ है दोनों, और दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करेगा तो ये नॉन पोलर हो गया, इसके लिए म्यू जो है वो जीरो आ गया सर। सर लेकिन अगर हम इसकी बात करें ना, OH की बात करें तो ध्यान से सुनिएगा, यहां पे क्या दिक्कत है, यहां पे दिक्कत है कि सेम लाइन पे OH है। आप बोलोगे सेम लाइन पे OH है, एक इधर ऑक्सीजन एक इधर ऑक्सीजन। मैं मान लेता हूं कि इसमें कहीं पे भी तू बना ले, बट अपन को ना दो लोन पेयर भी सेट करने हैं और बॉन्ड पेयर भी सेट करना है, मतलब ये सीधी लाइन में हाइड्रोजन नहीं आएगा, हाइड्रोजन कुछ ऐसे एंगल पे आएगा, इधर लोन पेयर इधर लोन पेयर। यहां पे भी क्या है सर, हाइड्रोजन इधर कहीं एंगल पे आएगा और बाकी इस पे लोन पेयर होगा। अब ऐसी प्रॉब्लम है कि सर ये लोन पेयर इधर खींचेगा, ये लोन पेयर इधर, इन दोनों के कारण नेट ऊपर की तरफ, ये लोन पेयर इधर, ये लोन पेयर इधर, इन दोनों के कारण नेट ऊपर की तरफ। अब जब नेट डाइपोल मोमेंट ऊपर की तरफ है तो मेरे को ये बताओ ऊपर की तरफ डाइपोल मोमेंट कैंसिल करने वाला कोई है यहाँ पे, बताइए, बताओ। यहां पे डाइपोल मोमेंट <clears throat> ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ का डाइपोल मोमेंट कैंसिल करने वाला कोई है, ये बताओ मेरे को। Is any dipole moment you are seeing here जो कैंसिल कर दे उसको? तो इसका सही आंसर है नो सर, डाइपोल मोमेंट ऊपर लगेगा ही नहीं। और जब डाइपोल मोमेंट दोस्त ऊपर नहीं लग रहा है, ऊपर कोई कैंसिल ही नहीं कर रहा, तो आप बोलोगे इसका म्यू नेट नॉन जीरो है। इसका मतलब कभी भी ऐसे लोन पेयर आके फंस जाए, कभी भी लोन पेयर आके फंस जाए और अलग-अलग प्लेन में होने के चांसेस हो, तो जनरली ऑक्सीजन हो या सल्फर हो, मान लो ये भी कंपाउंड हो, तो भी आप बोलते कि यहाँ पे डाइपोल मोमेंट ऐसे हो तो सल्फर भी तो वैसा ही है ना, तो भी आप बोलते हैं यहाँ पे भी म्यू नेट जो है वो क्या है, नॉन जीरो। ये सवाल दो बार, सेम सवाल दो बार आया यही चार ऑप्शन में। इसकी बात करें तो आप बोलोगे सर देखो सी एन यू एन की बात करें तो ये नीचे खींचेगा, ये ऊपर खींचेगा, और जब ये ऊपर नीचे खींच ही रहा है तो ये आमने सामने है सर, sp3 hybridisation होने के कारण इस कार्बन की ये आमने सामने है, तो इसका भी म्यू नेट क्या हो जाएगा, जीरो। ये भी सवाल जेई ने बहुत बार पूछ रखा है।
ये भी सवाल जेई ने बहुत बार पूछ रखा है। फिर अगर आप ऑर्गेनिक पढ़ोगे तो ऑर्गेनिक में आप सिस ट्रांस देख सकते हो। सिस का क्या होगा, ट्रांस का क्या होगा। जैसे मान लो ये डबल कार्बन है, इधर हाइड्रोजन लगा दिया, इधर सीएल लगा दिया, इधर सीएल लगा दिया, इधर हाइड्रोजन लगा दिया, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, इधर हाइड्रोजन है, इधर सीएल लगा दिया, फिर इधर सीएल लगा दिया, इधर हाइड्रोजन लगा दिया। ऐसे केस में भी आप सिस ट्रांस के केस में भी डाइपोल मोमेंट कंपेयर कर सकते हो। अगर ट्रांस है तो ट्रांस में ऐसा तो नहीं कि net dipole moment, अ, जीरो एग्जैक्टली हो जाएगा, लेकिन हाँ बहुत कम डाइपोल मोमेंट आएगा ट्रांस का सिस के कंपैरिजन में। ठीक है, ये सारी बातें अपन जानते हैं। अब अपन आगे आते हैं, अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। या कुछ सवाल कर ले पहले बता, डाइपोल मोमेंट से रिलेटेड कुछ सवाल अभी कर ले या एमओटी करने के बाद सवाल करें? हम्म, हम्म, हम्म। एमओटी के बाद सवाल करेंगे, पहले एमओटी कर लेते हैं। एमओटी बहुत प्यारा टॉपिक है, फिर बहुत सारे सवाल करेंगे एमओटी पे। चलिए अब हम बात किसकी करेंगे सर? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की। मजेदार बात यह है कि अभी तक हमने जो भी थ्योरी पढ़ी थी सब, अभी तक हमने जो भी थ्योरी पढ़ी थी आपको पता है हर एक थ्योरी हाइपोथेटिकल थी। इसका मतलब हम जो वीबीटी, वीबीटी पढ़ रहे थे, वीएसईपीआर पढ़ रहे थे, वो सब क्या मजाक था? देखो मजाक तो नहीं कह सकते, मजाक कहना तो गलत हो जाएगा, लेकिन हाँ वो सब हाइपोथेटिकल बातें थी। किसी ने सोचा, सोच के थ्योरी बनाई, थ्योरी बनाई और लगा दी भाई, चलने लग गई थ्योरी, दुनिया को पसंद आ गई, दुनिया ने मान लिया। किसी ने बनाया, दुनिया को पसंद आया, दुनिया ने मान लिया। अब हम बात करेंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की, जो कि one of the most advanced और one of the most accepted theory है for bond formation. Basic difference क्या है नॉर्मल थ्योरी में और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में? तो आप याद रखिएगा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ये कहता है कि मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन, मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन एटॉमिक ऑर्बिटल में नहीं, एटॉमिक ऑर्बिटल या फिर हाइब्रिड ऑर्बिटल में नहीं, में नहीं, बल्कि कहां पाए जाते हैं? तो आप बोलोगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में पाए जाते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होते हैं। सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि सर किसी मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन एटॉमिक ऑर्बिटल में नहीं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होता है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हमेशा याद रखना एक से अधिक न्यूक्लियस के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, it is controlled by multiple nucleus. Atom का ऑर्बिटल क्या है? सिंगल न्यूक्लियस से कंट्रोल होता है। मॉलिक्यूल का ऑर्बिटल मल्टीपल न्यूक्लियस से कंट्रोल होता है। फिर आप बोलेंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जिसको हम एमओ बोलते हैं, एमओ बोले तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनता कैसे है?
का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो इसका फॉर्मेशन भी अब देख लो यार, ये सबसे एडवांस थ्योरी है ना, तो इसका फॉर्मेशन भी बहुत ही साइंटिफिक तरीके से दिया गया। इसका फॉर्मेशन बहुत ही साइंटिफिक तरीके से दिया गया। आपको बताया गया, आप लोगों ने फिजिक्स में एक फेनोमेना पढ़ा है क्या, इंटरफेरेंस ऑफ वेव, वेव का इंटरफेरेंस। तो इन्होंने बोला कि देखो यार ये इंटरफेरेंस से बनता है। किससे बनता है? इंटरफेरेंस से ऑफ वेव। कौन सा वेव सर? अबे ऑर्बिटल के बारे में अगर हम बात करें तो किसी भी इलेक्ट्रॉन, किसी भी एटम का जो ऑर्बिटल है वो किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? साई से रिप्रेजेंट किया जाता है। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से ऑर्बिटल रिप्रेजेंट किया जाता है। तो मतलब वो कहता है इलेक्ट्रॉन वेव के फॉर्म में चल रहा है, तो उस वेव का क्या होगा सर? इंटरफेरेंस होगा। उस वेव का क्या होगा? इंटरफेरेंस होगा। इंटरफेरेंस मतलब mixing of two waves. Waves किस तरीके से मिल सकते हैं सर? तो आप ध्यान रखिएगा, एक होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, दूसरा होता है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। दूसरा क्या होता है? Destructive interference. Constructive interference में क्या होगा सर? एक का क्रेस्ट दूसरे का क्रेस्ट से। ये बेसिक भाषा में छोटे बच्चों की बात है। अगर मैं आपको 11 मतलब ट्वेल्थ या बियॉन्ड की बात करूं तो आप अच्छे शब्दों में ये कह सकते हो कि जब दो वेव का सेम फेज आपस में आके इंटरफेयर करे, सेम फेज आपस में इंटरफेयर कर रहा हो, तो हम उसको कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहेंगे। बोलचाल की भाषा में आप बोलोगे जब एक का क्रेस्ट दूसरे के क्रेस्ट से मिल जाए तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहलाता है। एक वेव का क्रेस्ट दूसरे वेव के, ओ भैया, दूसरे वेव के क्रेस्ट से मिले तो हम उसको क्या बोलते हैं? अगर ये ऐसा है तो यहां पे क्या आप देखो, इसका क्रेस्ट इसके क्रेस्ट से, इसका ट्रफ इसके ट्रफ से, क्रेस्ट क्रेस्ट से, ट्रफ ट्रफ से, क्रेस्ट क्रेस्ट से, ट्रफ ट्रफ से, तो आप देखेंगे इसका रिजल्टेंट जो होगा ना, इसका रिजल्टेंट इस तरीके से बनेगा जिसका एम्पलीट्यूड बढ़ा हुआ होगा, जिसका एम्पलीट्यूड जो है वो बढ़ जाएगा सर, और इसको हम कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को हम स्टेबिलिटी की ओर मानते हैं, और इस कंडीशन में जो हमारा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनता है उसको हम बोलते हैं बी एम ओ, बोले तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। क्या कहते हैं? बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर, एमओ बोलते हैं तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ही है। डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या होता है सर? तो आप बोलेंगे सेम फेज में नहीं, ऑपोजिट फेज में जब ये आपस में एक दूसरे से मिले, ऑपोजिट फेज में जब ये आपस में एक दूसरे से मिले, तो इसका मतलब ऐसा है जैसा आप अपने घर वगैरह में देख सकते हो, आपके घर में कहीं मोबाइल का नेटवर्क बहुत ही तगड़ा आता होगा, आपके घर में कहीं मोबाइल का नेटवर्क बहुत तगड़ा आता होगा, कहीं कहीं नेटवर्क आता ही नहीं है, वही सीन यहाँ पे भी है। तो मैंने क्या बोला कि भैया इसका वेव अलग है, है ना, मतलब अगर मैं ज्यादा फिजिक्स के टर्म में बोलूं, है ना, एकदम टेक्निकल टर्म बोलूं, तो मैं बोलूंगा जब ऑपोजिट फेजेस में मिले, ऑपोजिट फेजेस थोड़ा हेवी टर्म हो जाता है, तो मैं बोल देता हूं भैया जब इसका क्रेस्ट जब एक का क्रेस्ट दूसरे के ट्रफ से मिल जाए, इसका क्रेस्ट ट्रफ से मिले, ट्रफ क्रेस्ट से मिले, ऐसा उल्टा मिले, तो इस केस में आपको क्या देखने को मिलेगा? इस केस में आपको देखने को मिलेगा, जैसे आप टीवी पे अपने देखते हो ना, आ, किसी मूवी वूवी में, ड्रामा वगैरह में दिखाता है कि कंप्यूटर स्क्रीन पे से ट्यून ट्यून सीधी लाइन, हाँ डॉक्टर बाहर निकला बोला अफसोस, तो ये वही वाला केस है सर। यहाँ पे आपको इसका ये और छोटा होता हुआ देखने को मिल जाएगा, एम्पलीट्यूड और छोटा होता हुआ देखने को मिल जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? और इस केस में जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनता है उसको हम बोलते हैं ABMO, anti bonding molecular orbital. तो हमारे पास दो तरीके के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हुए। वैसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और भी होता है, नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी होता है, पर ठीक है अभी हम इन्हीं दोनों के बारे में पढ़ेंगे। हमारे सिलेबस में जो एमओटी है, हमारे सिलेबस में जो एमओटी है वो अप टू नियॉन पढ़ना है, मतलब अप टू 20 इलेक्ट्रॉन के स्पीसीज के लिए ही पढ़ना है, इसके आगे हमें पढ़ना ही नहीं है, तो हमारे लिए इससे ज़्यादा काम नहीं आता है। और हमें सेम टाइप के, हमें सेम टाइप के एलिमेंट के लिए ही पढ़ना है। चलिए इसके बाद अगर हम आगे चलें, अगर हम आगे चलें तो सुनिए क्या होगा बातें। अगर हम आगे चले तो ठीक है सर, हमने बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना दिया, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना दिया। बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग के अलावा मैं आपको एक बात बताता हूं, ये बात याद रखना कि number of the number of molecular orbital formed is equal to number of atomic orbital interacting, number of atomic orbital interacting, इसको बोलते हैं LCAO, linear combination of atomic orbital, है ना, कि जितने एटॉमिक ऑर्बिटल होंगे उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे। अब जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा हमारे सिलेबस के हिसाब से, वैसे तो ये चीज हमेशा नहीं लिख सकते, जितने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे उसमें से हाफ हाफ हिस्सों में बट जाएंगे। जितने भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बने वो हाफ हाफ हिस्सों में बट जाएंगे। हाफ इसमें से बीएमओ बनेगा और हाफ इसमें से एबीएमओ बनेगा सर, ये बात का ध्यान रखना। आधा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, आधा anti bonding molecular orbital. BMO में अगर इलेक्ट्रॉन गया तो ये स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, ये क्या करेगा सर, स्टेबिलिटी को एनहांस करेगा। एबीएमओ में अलग अगर इलेक्ट्रॉन गया तो ये स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगा, ये स्टेबिलिटी को कम करता है सर। यहां तक की बात सिंपल है, यहां तक की बात सिंपल है। अब हम आगे चलते हैं कि सर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे, हम कैसे भरते हैं इलेक्ट्रॉन को। तो देखिए सर, इसको बनाने का तरीका अगर आप देखेंगे, वैसे तो मैं नॉर्मली ऐसा बोलता हूं कि अगर एबीएमओ बनाने का सवाल जनरली नहीं आता है, ये मैं बोला करता था क्लास में, और क्यों? क्योंकि बहुत ईजी है, स्कूल लेवल का सवाल है। मैं ये बात हमेशा बोलता था कि सर नॉर्मली आपको ये चीज देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि ये स्कूल लेवल के सवाल होते हैं, लेकिन jee advanced ने पिछले बार यही उठा के दे दिया, एफ टू का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल क्या होता है, यही पूछ दिया सर। सोचो jee advanced ने पूछ दिया। तो सुनिए, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम अगर अप टू ट्वेंटी बनाना है तो मैं आपको दो डायग्राम दिखाऊंगा, इन दोनों डायग्राम को ध्यान से देख लेना। सर सबसे पहले मैं यहाँ पे एटॉमिक ऑर्बिटल, इस तरफ बाहर की तरफ एटॉमिक ऑर्बिटल बनाऊंगा और जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं एनर्जी बढ़ती जा रही है। तो नीचे मैंने वन एस ऑर्बिटल बनाया, इधर भी एक वन एस ऑर्बिटल, दोनों की एनर्जी बराबर ही है। ये दोनों जब मिलेंगे तो दो ऑर्बिटल बनाएंगे, एक की एनर्जी कम होगी जिसको हम बोलेंगे बी एम ओ, एक की एनर्जी ज्यादा होंगे जिसको हम बोलेंगे ए बी एम ओ। तो बी एम ओ जो है वो किससे बना, वन एस से। अब मेरे, मैं जो आपसे सवाल पूछ रहा हूं उसका जवाब देते जाना। सर जब दो, सर जब दो वन एस ऑर्बिटल मिलेंगे तो सिग्मा बॉन्ड बनना चाहिए या पाई बॉन्ड बनना चाहिए, बताओ। जब दो वन एस ऑर्बिटल मिलेंगे तो सिग्मा बॉन्ड बनना चाहिए या पाई बॉन्ड बनना चाहिए? तो आप बोलोगे sir one S one S तो सिग्मा ही बनाएगा, तो इसका नाम हम लिख देते हैं सिग्मा। किससे बना है सिग्मा? वन एस से। सर ऊपर वाला ऑर्बिटल ज्यादा एनर्जी का है, ज्यादा एनर्जी का है तो इसको वन एस लिखेंगे और ऊपर स्टार लगा देंगे। तो हमेशा याद रखना ए बी एम ओ के साथ स्टार लगता है, स्टार का मतलब वो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। फिर आप बोलोगे सर वन एस के जैसा ही टू एस ऑर्बिटल भी होगा, मैं बोलूंगा बिल्कुल सही कह रहे हो भाई, बिल्कुल सही फरमाया है। ये टू एस ऑर्बिटल जो है, दो टू एस ऑर्बिटल मिलेंगे तो दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, एक उसमें से बॉन्डिंग वाला बनेगा, एक उसमें से एंटी बॉन्डिंग वाला बनेगा। जो बॉन्डिंग वाला है उसको सिग्मा टू एस बोल देंगे, जो एंटी बॉन्डिंग वाला है उसको सिग्मा स्टार टू एस बोल देंगे सर। अब अगर हम ऊपर चले, इसके ऊपर टू एस के ऊपर कौन आता है, टू पी आता है। टू पी की बात करेंगे तो आप बोलोगे सर देखो टू पी में ना टोटल तीन ऑर्बिटल्स हैं, कितने? तीन ऑर्बिटल हैं। तीन ऑर्बिटल मिलेंगे, तीन और तीन छह ऑर्बिटल मिलेंगे, छह मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होंगे। छह में से तीन जो है वो बॉन्डिंग के, तीन एंटी बॉन्डिंग के। तो आप यहां पे अगर देखेंगे ध्यान से, तो आप यहां पे देखेंगे तो आप यहां पे बोलेंगे सर देखो ये इस तरीके से बनेगा, मैं जो बना के दिखा रहा हूं उसको ध्यान से देखना, ध्यान से भी सुनना और समझना। मैंने बोला सर नीचे दो ऑर्बिटल बनेंगे, एक होगा पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, क्योंकि हम ये मानते हैं जब भी हम एमओटी बनाते हैं तो हम ये मान के बनाते हैं कि हमारा जेड एक्सिस जो है ना वो बॉन्डिंग एक्सिस है, मतलब वो सिग्मा बॉन्ड बनाना है हम जेड एक्सिस से बना रहे हैं, जेड एक्सिस से सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं। उसके बाद बहुत सारे बच्चे बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं, भाई सवाल तो तभी बता पाऊंगा ना जब एक बार इसको कंप्लीट कर लूं। <clears throat> कुछ बच्चे बोले सर स्टार वाले लेस स्टेबल है, हाँ बिल्कुल अनस्टेबिलिटी है, अनस्टेबल है वो। उसके बाद ऊपर आएगा sir sigma two P Z. अब पी ऑर्बिटल अगर टोटल तीन पी ऑर्बिटल हैं तो एक ही सिग्मा बनेगा, बाकी तो पाई बॉन्ड बनेंगे, तो ये बन गया सिग्मा। अब बाकी जो बनेंगे वो पाई बन जाएंगे। ऊपर चलेंगे तो इसके ऊपर क्या आएगा सर, इसके ऊपर पाई वाला पहले आएगा, तो ये है pi star two P X बराबर pi star two P Y, और इसके ऊपर आएगा एक ऑर्बिटल जो कि है सिग्मा स्टार टू पी जेड। ये जो पूरा सिनेरियो मैंने बनाया है इसको ऐसा हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यूज करते हैं फॉर अप टू 14 इलेक्ट्रॉन। 14 इलेक्ट्रॉन तक की स्पीसीज है तब इसको यूज करेंगे। यहां तक नीचे, यहां तक तो सब सेम है, ऊपर डिफरेंस होता है, वो डिफरेंस है उसको याद करने का तरीका आप इसके लिए याद करेंगे 2121 एक कोड याद कर लेंगे। मतलब पी जो हम बनाएंगे उसमें 2 1 फिर 2 फिर 1, मतलब पहले पाई सिग्मा फिर पाई सिग्मा, इस तरीके से हम बनाएंगे। इसके बाद अगर हम आगे चलते हैं, अगर हमारे पास total number of electron greater than है ना, इलेक्ट्रॉन मोर देन 14 हुआ, मोर देन 14 हुआ तो कैसा बनेगा एमओटी, तब एमओटी कैसा बनेगा। तो मैं कोशिश करता हूं अगर ये कॉपी हो जाए तो मेहनत बच जाएगी। अगर इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 14 हुआ तो एमओटी कैसा बनेगा ये देखते हैं। वाह, लेकिन बहुत गड़बड़ हो जाएगा, हैंग कर जाता है यार। चलो ठीक है यहाँ पे है ना। हाँ। तो इलेक्ट्रॉन इज ग्रेटर देन 14 तो एमओटी कैसा बनेगा देखना। सर ये नीचे वाला मामला बदलेगा बस, और कुछ नहीं बदलेगा। ये नीचे वाला मामला थोड़ा सा बदल जाएगा, थोड़ा सा बदलेगा मतलब सर, सर ये पाई ऊपर चला जाएगा और सिग्मा नीचे आ जाएगा। डरना नहीं है, घबराना नहीं है कि अरे सर ये क्या हो गया, क्यों हुआ सर ये ऐसा क्यों हुआ सर, हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। तुम्हारे साथ नहीं, मैं तुम्हें पूरा रीजन बताऊंगा, है ना। वैसे नीट में तो बताने की जरूरत नहीं पड़ती है, बट हाँ jee वाले हो है ना हम, तो हमारे लिए ये रीज़न इंपॉर्टेंट है। देखिएगा मैं आपको पूरा प्रॉपर रीज़न बताऊंगा इसका, बिल्कुल घबराना नहीं है। तो यहाँ पे क्या हुआ सर, यहाँ पे नीचे की तरफ आएगा सिग्मा टू पी जेड और इसके ऊपर आएगा पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई। बराबर क्यों? क्योंकि इन दोनों की एनर्जी बराबर होती है। तो इन दोनों में जो फर्क है वो फर्क है पी ऑर्बिटल का। यहां पे हमने पी को भरा 1 2 2 1, मतलब सिग्मा पाई पाई सिग्मा। ये डिफरेंस है सर, ये डिफरेंस है सर, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये डिफरेंस है सर इन दोनों में, ये डिफरेंस है क्या कि सर यहां पे सिग्मा नीचे आ रहा है, यहां पे सिग्मा ऊपर चला गया सर, इस वाले में सिग्मा ऊपर चला गया। इसके पीछे का रीजन क्या है, मैं आपको रीजन समझाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आपको रीजन समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये वाला ये सही चीज है सर, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल ट्रेंड है कि सर सिग्मा नीचे आता है, पाई उसके बाद पाई की एनर्जी सिग्मा से कम होती है। ये थोड़ा एबनॉर्मल है, पाई नीचे आ गया सिग्मा ऊपर गया, क्यों ऐसा सर? तो इसके पीछे जो रीजन दिया जाता है वो है एसपी मिक्सिंग, और jee advanced का फेवरेट है sir SP mixing. JEE advanced का ये फेवरेट टॉपिक है एसपी मिक्सिंग। पता है क्यों? क्योंकि jee advanced बोलता अगर एसपी मिक्सिंग ऑपरेट नहीं कर रहा है तो। एसपी मिक्सिंग में क्या होता है सुनना और समझना। जैसे मान लो एसपी मिक्सिंग कब तक ऑपरेट करता है, तो 14 इलेक्ट्रॉन तक ऑपरेट करता है। 14 इलेक्ट्रॉन तक में होता क्या है देखना। अगर मैं बात करूं तो अप टू 14 इलेक्ट्रॉन, मैं अगले पेज पे लिखता हूं, अप टू 14 इलेक्ट्रॉन, मिट मत भाई, अप टू 14 इलेक्ट्रॉन वाली स्पीसीज में आपको देखने को मिलेगा 2s एंड 2p के बीच गैप कम होता है, के बीच गैप कम होता है। अब सुनते जाना मेरी बात। अब 2s 2p के बीच गैप कम है भाई, यहां पे हमने बनाया 2s, ये मान लो 2s है, ये है 2p। अब मेरे को बता 2s का एंटी बॉन्डिंग जो है, 2s का एंटी बॉन्डिंग है जो है, ये इससे ऊपर होगा या नीचे होगा बताओ? 2s का एंटी बॉन्डिंग अपसाइड होगा या डाउन साइड होगा बताइए, बोलिए बताइए। It will be on the upper side और डाउन, डाउनवर्ड साइड, किस तरफ होगा? तो आप बोलेंगे सर सीधी सी बात है, इसका एंटी बॉन्डिंग ऊपर की तरफ होगा। ये है sigma two S anti bonding, ऐसे ही बना देता हूं, पूरा एकदम डिजाइनदार नहीं बनाया। सर अगर हम टू पी की बात करें तो टू पी के लिए आप बोलोगे sir sigma two P Z नीचे होना चाहिए, यहां पे आया सिग्मा टू पी जेड, यहां पे कौन आया? Sigma two P Z. आपको नहीं लगता इन दोनों में गैप कम है? गैप इज वेरी लो, और क्योंकि गैप इनके बीच बहुत ही ज्यादा कम है तो इनके बीच में रिपल्सिव फोर्सेस विल एक्ट, है ना, रिपल्शन विल एक्ट और बहुत स्ट्रांगली एक्ट करेगा। क्यों? अबे दोनों में इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो जैसे ही तुमने इसमें इलेक्ट्रॉन रखना चाहा, इस दोनों के इलेक्ट्रॉन इतने आसपास हैं, इस दोनों के इलेक्ट्रॉन इतने आसपास हैं, इसके बाद भी, इसके बाद भी आप क्या करेंगे? आप बोलेंगे सर इनमें रिपल्शन होगा। और इस रिपल्शन को ओवरकम करने के लिए क्या होता है, ये वन एस जो है ना, ये वन एस जो है जो कि लगभग यहां होना चाहिए था, ये वन एस ऑर्बिटल जो कि लगभग यहां पे होना चाहिए था सर, यहां पे इसको यहां होना चाहिए था, मतलब ये, ये वाला पीजेड वाला ये ऊपर चला जाता है थोड़ा सा, बोलता मैं पाई के ऊपर चला जाता हूं तो इनके बीच का गैप ठीक ठाक सा हो जाएगा। इस वजह से ऐसा देखने को मिलता है, इसको हम कहते हैं एसपी मिक्सिंग। अगर कभी आपको बोला जाए एसपी मिक्सिंग ऑपरेट नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे लिख देता हूं एक चीज बहुत ही क्लियरली, अगर कभी आपको बोला जाए in any case if you are given SP mixing not operative, जो कि jee advanced का सवाल है, है ना, एसपी मिक्सिंग इज, अगर कभी ऐसा दिया SP mixing is not operative या नॉट ऑपरेटिंग, उस केस में आप क्या करेंगे सर, उस केस में आप 14 एंड मोर, 14 है ना, उस केस में आप मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन वाला इलेक्ट्रॉन वाला एमओटी फॉलो करेंगे। मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन वाला मतलब मैंने नंबर बताया था क्या, 1 2 2 1, सिग्मा पाई पाई सिग्मा, ये वाला आप फॉलो करेंगे। क्या ये बात क्लियर है? बताइए। वाह, लक्स वन, <laughs> ये लक्स वन क्या है बे? लक्स तो लुमिनस इंटेंसिटी की यूनिट होती है। अच्छा, तुम लोग लक्स वाले हो। अच्छा, 10 में लक्स। <laughs> वाह, बहुत बढ़िया। क्या कोई क्लास 10 का भी है? मैं हूँ क्लास 10 का, मैं अभी 10वीं कक्षा में हूँ, मैं अच्छे से पढ़ाई कर रहा हूँ और मैंने खट्टी टॉफी खाई है, मैं कुछ भी पढ़ा सकता हूँ। How long sir? बस <clears throat> मैं कोशिश कर रहा हूँ जितनी जल्दी ख़त्म कर सकें, बट क्वेश्चन करेंगे ना अभी। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, पहली बात अभी ये कुछ बच्चे पूछ रहे हैं सर बीएमओ में नोड होगा नहीं होगा, नोड है नहीं है, इसकी बात अभी आगे करेंगे, अभी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में आगे बातें करेंगे, रुक जाओ पहले इसको समझ लो, पहले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम समझ लो। तो इस तरीके से हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं सर। अब हम क्या करेंगे, जब इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो सारे नियम कानून फॉलो करेंगे। कौन कौन से? अबाउ प्रिंसिपल, मतलब पहले लोअर एनर्जी फिर हायर एनर्जी, फिर हुंड रूल। हुंड रूल कहता है कि सभी में सिंगली इलेक्ट्रॉन फिल करो, मतलब जिसकी एनर्जी सेम है उसमें सिंगली इलेक्ट्रॉन फिल करो, then pairing will take place. और आखिरी वाले की अगर हम बात करें तो आखिरी वाला रूल कहता है पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, एन ऑर्बिटल चाहे वो मॉलिक्यूलर हो या एटॉमिक हो, can accommodate a maximum of 2 electron with opposite spin. ठीक है, चलिए अब मैं आपको बोलता हूं, देखो यार इससे रिलेटेड सवाल क्या क्या आते हैं, क्वेश्चन क्या क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछेगा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का, electronic configuration and diagram, molecular orbital diagram, MO diagram, ये दो चीजें पूछेंगी। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम बात करें तो सिंपल है, अप टू 14 इलेक्ट्रॉन के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहला इलेक्ट्रॉन सिग्मा वन एस में जाएगा, कितने इलेक्ट्रॉन ऊपर लिख देना, 2 तक मैक्सिमम पॉसिबल है। इससे ज्यादा एनर्जी होती है सिग्मा टू एस की, या sorry sigma anti bonding one S की। फिर इलेक्ट्रॉन चला जाएगा सिग्मा टू एस में, फिर इलेक्ट्रॉन जाएगा sigma anti bonding two S में, फिर इलेक्ट्रॉन जाएगा अप टू 14 इलेक्ट्रॉन है ना, तो अपन फॉलो करेंगे 21 21 21 21, इसका मतलब पहले पाई आएगा, तो पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, यहाँ पे दो ऑर्बिटल हो गए तो 4 इलेक्ट्रॉन आएंगे, इससे ज्यादा सिग्मा टू पी जेड, इसके बाद pi anti bonding two P X बराबर pi anti bonding two P Y, और सबसे लास्ट में आएगा sigma anti bonding two P Z. ये है नॉर्मल ट्रेंड इसका। फिर अगर हम बात करें मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन, तो नियम क्या बताया, वन टू टू वन, इसका मतलब सर पहले सिग्मा फिर पाई, यहां पे बाकी तो सेम चलेगा सर, यहां से लेके यहां तक की कहानी तो सेम है सर, एज it is ऐसी ही चलेगी। डिफरेंस खाली यहां पे है, इन दोनों में डिफरेंस है सर। इन दोनों में क्या डिफरेंस है आइए देखते हैं। इसके बाद आप बोलेंगे आएगा सिग्मा टू पी जेड, फिर पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई मेरे भाई। इसके बाद फिर सेम है सर, फिर जो यहां, हाँ भाई, फिर जो यहां वही वहां, एकदम डिटो सेम है सर, वन टू टू वन देख लीजिए। तो अगर आप मेरे को बोलो सर हाईलाइट कर दो क्या फर्क है, दिख नहीं पा रहा सर हमें, मैं बोलूंगा यहां पे फर्क है बस और कहीं नहीं। यहां पे अल्टी पल्टी हो गया है सर, यहां पे अल्टी पल्टी है, बाकी सब सेम है। क्लियर है? इसमें इलेक्ट्रॉन भर देंगे, बाकी सारी काम आराम से हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, बाकी सब आराम से हो जाएगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब मैं आपको देने जा रहा हूँ, अभी हमारे बीच कितने बच्चे बचे हैं, अब जो तेरह सौ साठ बच्चे बचे हैं उनको मैं जेई के इतिहास के सबसे खतरनाक आरबीआई देने जा रहा हूँ और एमओटी। वो एमओटी के सवाल आप पंद्रह सेकेंड, दस सेकेंड, पाँच सेकेंड ऐसे करेंगे सर। इस तरीके से आप एमओटी के सवाल करना स्टार्ट करेंगे। आइए देखते हैं। एमओटी से रिलेटेड जो आपसे सवाल पूछा जाएगा वो यही है सर। सबसे पहला एमओटी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इसके बाद आपसे अगला सवाल ये पूछा जाएगा बॉन्ड ऑर्डर के बारे में। अगला सवाल जो आपसे क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाएगा वो क्या पूछा जाएगा sir, bond order. Molecular orbital में कभी भी बॉन्ड ऑर्डर निकालना है तो आप बोलेंगे इसका फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ बॉन्डिंग और बीएमओ, मतलब ऐसे एन बी मैं लिख देता हूँ minus N A by two, जहां पे एन बी एन ए का मतलब क्या है, एन बी का मतलब है BMO electron, bonding molecular orbital में आने वाले इलेक्ट्रॉन, एन ए का मतलब है ए बी एम ओ में आने वाले इलेक्ट्रॉन। इन दोनों के नंबर को हम माइनस करते हैं, टू से डिवाइड करते हैं, ये बॉन्ड ऑर्डर डायरेक्टली दे देता है, ये डायरेक्टली दे देता है सर, ये बात याद रखिएगा। इसके बाद अगर हम बॉन्ड ऑर्डर के बाद की बात करें तो एग्जिस्टेंस की बात हमसे पूछी जाती है कि कोई मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। तो एग्जिस्टेंस के लिए बस दो बात याद रखना कि if bond order is not zero आप बोलेंगे मॉलिक्यूल विल एग्जिस्ट, है ना, और if bond order is equal to zero आप बोलेंगे डज नॉट एग्जिस्ट। क्या बोलेंगे, मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट।
ठीक है, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा मैग्नेटिक नेचर के बारे में। किसके बारे में? Magnetic nature. Magnetic nature से क्या सवाल आएगा सर कि कोई भी स्पीसीज पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक। पैरामैग्नेटिक होने के लिए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। पैरामैग्नेटिक होने के लिए उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम से निकाल सकते हैं देख करके, बाकी दूसरा भी तरीका वो मैं बताऊंगा। और डायामैग्नेटिक होने के लिए नो या जीरो लिख देता हूं, नो का नंबर आप समझ लोगे, जीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। और अगर मैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के नंबर को एन मानता हूं तो एक और फॉर्मूला आपसे पूछा जाएगा, spin only magnetic moment mu S, जिसको हम कहते हैं स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट, जो कि आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में भी पढ़ा होगा, इसका फॉर्मूला आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ा होगा। इसका फॉर्मूला होता है root under n into n plus two और यूनिट होती है बोहर मैग्नेटॉन, जो हमें ये बता के देता है कि कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसके हिसाब से हम ये बातें कर सकते हैं। क्लियर है? क्लियर है क्या ये बात? अब हम आगे चलते हैं सीधा सीधा, अब हम आगे चलते हैं सीधा सीधा set of RBIs to solve molecular orbital theory question in fraction of seconds. आइए देखना शुरू करते हैं। सबसे पहला, अगर कभी आपके पास सवाल किसका हो सर, फिर रिपीट कर रहा हूं, कभी भी सवाल बॉन्ड ऑर्डर का हो, है ना, अगर आपके पास सवाल हो बॉन्ड ऑर्डर का, आप लिखेंगे यहां पे बीच में बॉन्ड ऑर्डर, यहां लिखेंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इसके लेफ्ट में भी लिख देंगे number of electrons. Bond order 3 से शुरू करो, 0.5 0.5 कम करते जाओ, 3.0, 2.5, 2.0, 1.5, 1.0, 0.5 और 0.0। उसके बाद सर इलेक्ट्रॉन लिख दो दोनों तरफ, 14 लिख दो, 14 14, एक तरफ बढ़ाते जाओ, 15, 16, 17, 18, 19, 20, एक तरफ कम करते जाओ, 13, 12, 11, 10, 9, 8। डायरेक्ट बॉन्ड ऑर्डर आ गया सर। जो बॉन्ड ऑर्डर सामने लिखा है, जितने इलेक्ट्रॉन के लिए जो बॉन्ड ऑर्डर लिखा वही answer. No need to calculate, no need to draw MOT, ना एमओटी बनाने की जरूरत है ना किसी चीज की जरूरत है, सीधा आंसर कर सकते हैं, सीधा। इसके बाद अगर आपसे कभी कोई मैग्नेटिक नेचर पूछे, क्या पूछे सर, कभी कोई मैग्नेटिक नेचर पूछे, तो मैग्नेटिक नेचर में आप total number of electron count कर लेना। If total number of electron कैसा है सर, अगर ये ऑड नंबर आया तब तो आंख बंद करके बोल देना कि ये क्या होगा सर, ये एक पैरामैग्नेटिक स्पीसीज है। कैसी स्पीसीज है? पैरामैग्नेटिक। और ये भी मैं आपको बता दूं, ये बात कोई बोलेगा नहीं बट मैं आपको बता देता हूं, अगर ये पैरामैग्नेटिक स्पीसीज ऑड नंबर की है तो इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन का नंबर हमेशा वन आएगा, ये बात याद रखना। Unpaired electron will be one, बस। अगर ये कभी इवन नंबर आ गया तो इवन नंबर के केस में ये डायामैग्नेटिक होगा, लेकिन यहां धोखे की बात नहीं, धोखे की एक बात है सर, ये डायामैग्नेटिक तो होगा, डाया भाई जी हट जा यहां से, डायामैग्नेटिक, लेकिन हर बार इवन नंबर पे डायामैग्नेटिक नहीं होगा sir, it is except ten and ten and sixteen electron, दस और सोलह इलेक्ट्रॉन के लिए ये पैरामैग्नेटिक होगा, एक्सेप्ट इतना इनके लिए ये पैरामैग्नेटिक होता है sir. Even after being even number it is paramagnetic. और इन दोनों के लिए नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है वो दो आते हैं, इसका मतलब इसका मैग्नेटिक मोमेंट निकालोगे तो ये रूट अंडर एट आएगा। ये बात याद रखना, ये बात याद रखना। फिर अगर आपसे कोई मॉलिक्यूल के एग्जिस्टेंस की बात करें तो याद रखना, इफ टोटल बादल रूप में है ना, इसको बी के जी आप कह सकते हो, बी या इसको आप बी आर जी कह सकते हो, बोले तो बादल रूपी ज्ञान। ये क्या कहता है, if total number of electron is four comma eight comma twenty then molecule does not exist. अब अपन सवाल करने के लिए तैयार हैं, अब अपन सवाल करने के लिए तैयार हैं। देखो भैया क्या भौकाली तरीके से अपन सवाल कर सकते हैं, किस भौकाली तरीके से अपन इस पे सवाल करेंगे, अटैक करेंगे। अब चलिए let's attack on questions of JEE mains. पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे jee mains 2022 का, 2023 के भी सवाल हैं सर, लेकिन वो एंड में है, है ना, लास्ट में उसको रखा है, उसको एंड में करेंगे सर। चलिए <clears throat> सवाल है the correct order of bond order of फलाना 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 रेस्पेक्टिवली। क्या करेंगे, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे सर। कार्बन पे टोटल इलेक्ट्रॉन कितना होता है, आप बोलेंगे कार्बन पे दो, कार्बन पे बारह माइनस टू चौदह इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन पे चौदह माइनस टू सोलह इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन पे बोलो बोलो ऑक्सीजन पे सोलह माइनस टू अट्ठारह electron, bond order three two one. तो हमसे क्या पूछा, the correct order of bond order, सबसे ज्यादा सी टू टू माइनस का हो जाएगा ऑप्शन। कितना टाइम लगा, इलेक्ट्रॉन गिनने भर का टाइम लगा है बस, याद रखना, इलेक्ट्रॉन काउंट करने भर का टाइम लगा है बस। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। Again the question is from JEE Mains 2020। आपका समय शुरू होता है। The bond order and magnetic characteristic of C N negative is, C N minus का मैग्नेटिक कैरेक्टरिस्टिक और बॉन्ड ऑर्डर आपसे पूछा है, बताइए क्या आएगा, फटाफट बताइए। देखे भाई कौन इसको सही करता है। तो आप बोलोगे सी एन माइनस में कितने इलेक्ट्रॉन है, कार्बन पे 6, 7, 13 और एक नेगेटिव का 14 इलेक्ट्रॉन। 14 इलेक्ट्रॉन का मतलब बॉन्ड ऑर्डर 3, और 14 इलेक्ट्रॉन में डाया है पैरा, पैरा मैग्नेटिक नहीं सर, डाया मैग्नेटिक। Answer B. कितना टाइम लगा, कितना टाइम लगा भाई? 77%, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, सवाल ये होना चाहिए, ये रहा सवाल। कह रहा है if the magnetic moment of dioxygen species इतना मे बी, मतलब इनमें से कौन सा स्पीसीज डाइऑक्सीजन का है जिसका मैग्नेटिक मोमेंट 1.73 बीएम होगा। मैं आपको ये बता दूं, म्यू एस की जो भी वैल्यू है ना, इसका जो इंटीग्रल पार्ट होगा, कौन सा part, integral part, it will always be equal to number of unpaired electron. ये नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के बराबर होगा। तो 1.73 का मतलब एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, बात याद रखना। आप बोलोगे इस पे ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इस पे भी ऑड है, इस पे ऑड नहीं है, इवन है, इस पे ऑड है, इस पे इवन है, ये नहीं हो सकता, इस पे इवन है, नहीं हो सकता। अभी बताया था ना। 2 कब आएगा, 2 कब आएगा सर? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब 16 या 10 होगा, बाकी केसेस में 1 आएगा ऑड के केस में। तो आप बोलोगे आंसर सर कितना टाइम लगा भाई, मैंने कुछ कैलकुलेट नहीं किया, एक भी चीज नहीं लिखी मैंने, I have not written even a single thing, मैं बिना पेन के इसको कर सकता हूं सॉल्व। यही मैजिक है आरपीआई का, यही तो मैजिक है दोस्त। और इसको देखो कितने सारे बच्चों ने गलत किया। अबे O2 हो ही नहीं सकता बे, O2 में 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, दो, टू, टी डब्ल्यू ओ टू। हाँ, 65% लोग लीडर बोर्ड देख लेते हैं किसने किसने सही किया। फुट कवर ये का होता है बे। अगले सवाल पे चलते हैं। अभी तो jee advanced का सवाल मैं नहीं करा रहा क्योंकि इतना रद्दी सवाल है, कराने लायक ही नहीं है। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा सवाल, आपका समय शुरू होता है अब। अ भाई टाइमर चालू करने दे। हाँ, सवाल क्या है? Among the following molecule which one is diamagnetic and has shortest bond length. Shortest bond length का मतलब आप समझ गए, पहले तो डायामैग्नेटिक खोज लो, फिर शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ का मतलब बॉन्ड ऑर्डर चेक कर लो, बॉन्ड ऑर्डर से चेक कर सकते हैं। सर पोल्स कैसे होता है, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर।
आप एबीसीडी कमेंट कर दो, पोल अपने आप हो जाएगा। हाँ भाई, कैसे निकालेंगे? Total number of electron count कर लेते हैं। कैसे निकालेंगे दोस्त? Total number of electron count कर लेते हैं, क्योंकि बॉन्ड ऑर्डर का सवाल है। Magnetic, diamagnetic, which one is diamagnetic? Diamagnetic की बात करें तो ये नहीं है, ये 18 इलेक्ट्रॉन, ये 16 इलेक्ट्रॉन और ये 14 इलेक्ट्रॉन। तो डायामैग्नेटिक ये भी, which one is diamagnetic? तो ये दोनों पैरामैग्नेटिक है, 16 16 इलेक्ट्रॉन वाले, ये दोनों डायामैग्नेटिक हैं। डायामैग्नेटिक में एक बार ये सी टू टू नेगेटिव, एक बार ये ओ टू टू नेगेटिव। अब इन दोनों में से कौन आंसर होगा भाई बोल दो। पोल कहाँ चला गया? पोल दिया ही नहीं था क्या इसमें? <coughs> ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर चेक कर लेना, बॉन्ड ऑर्डर चेक करके आंसर कर दे। आगे बढ़ते हैं सर, ये भी कोई सवाल में सवाल है। अगला सवाल, Among the following molecule expected to stabilize by anion formation। बहुत प्यारा सवाल। अच्छा मैंने पोल दे दिया था इसमें, अच्छा चलो इसका आंसर इसमें देख लेंगे। अनायन फॉर्मेशन से स्टेबलाइजेशन का मतलब जो है, आपके पास मान लो एक स्पीसीज है C2, तो आपको C2 से बनाना है C2 minus. क्या बनाना है? C2 minus. और अगर कोई स्टेबलाइज कर रहा है इसका मतलब है बॉन्ड ऑर्डर इसका बढ़ना चाहिए। बॉन्ड ऑर्डर कब बढ़ेगा सर? याद रखना जब हम we will move towards 14 electron, we are moving towards 14 electron. अगर हम 14 इलेक्ट्रॉन के तरफ मूव कर रहे हैं तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा है, उससे दूर जा रहे हैं तो बॉन्ड ऑर्डर घट रहा है। देखते हैं C2 की बात करें सर, इस पे कितना 12 इलेक्ट्रॉन है, 12 से अपन 13 पे जाएंगे, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा। NO की बात करें 15 है, 15 से एक इलेक्ट्रॉन बढ़ाने पे 16 पे जाएंगे, बॉन्ड ऑर्डर घटेगा। F2 की बात करें सर 18 इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन बढ़ाएंगे 19 पे जाएंगे, बॉन्ड ऑर्डर घटेगा। O2 की बात करें सर <clears throat> कितना है सर 16 है, 16 से एक इलेक्ट्रॉन बढ़ाएंगे 17 पे जाएंगे, बॉन्ड ऑर्डर घटेगा। इसका आंसर हो गया ए। ये तो मान लो पिछले वाले का आंसर था, ये नहीं ले पाया इस वाले का आंसर, बट ठीक है, बात समझ गए। अगले सवाल पे चलते हैं, अगले सवाल का पोल करते हैं। चलो अगला सवाल इसी तरीके से गोली की रफ्तार से आप आंसर करेंगे। देखिए आपका समय शुरू होता है अब। सवाल है among the following species the diamagnetic molecule is, इसमें से डायामैग्नेटिक मॉलिक्यूल कौन है बताइए। <coughs> बताइए डायामैग्नेटिक मॉलिक्यूल कौन है। अब इसका आंसर दे दो भाई। डायामैग्नेटिक मतलब इवन इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, 10 और 16 नहीं होना चाहिए। ये 10 है, ये 15 है, ये 16 है और ये आंसर है।
मेरे को लगता है बहुत सारे लोग ए आंसर कमेंट कर रहे थे, इस चक्कर में फंस गए। अबे चाचा क्या कर रहे हो, हट। चलो एक सवाल और करते हैं। कितने सवाल है jee mains 2022 के भरे पड़े हैं यार सवाल, मैं छोड़ के चला जाऊंगा, तू करते रहना, पूरे दिन बैठ के करते रहे, पंद्रह पंद्रह सेकंड में सही सवाल करेगा। सवाल है, consider the ion and molecule for increasing bond order, correct option. Bond order का सही ऑप्शन, बढ़ता हुआ ऑप्शन क्या है? कहां पे बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा है? सर 2023 के क्वेश्चन एकदम लास्ट में है, सारे क्वेश्चन हैं एक साथ ही हैं। 2023 के सारे क्वेश्चन देख यहाँ पे मिलेंगे तेरे को, इधर है सब 23 के सवाल एकदम एंड में, पेज नंबर 200 के आसपास है ना, ये सब 23 के हैं और बहुत फर्जी सवाल है यार। चल एक 23 का सवाल जब तू इतना जिद कर रहा है तो करा देता हूँ, तू भी क्या याद रखेगा। ऊपर खींच ले भाई, ब्रुम ब्रुम ब्रुम, कहाँ है यार हम, कि पहुंच ही नहीं रहे। ओ भाई साहब, अभी तो ये सवाल दिया था पहले ना, इस सवाल का आंसर क्या हो जाएगा सर? आप टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर लो, इस पे इलेक्ट्रॉन 18, इस पे इलेक्ट्रॉन 17, इस पे इलेक्ट्रॉन 16, इस पे इलेक्ट्रॉन 15, 15 इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा होगा, 15 16 बीच में गड़बड़, 15 16 17 18, सही option A option is the correct option, A option is the correct option. अरे कितने भी सवाल दूंगा सही कर लोगे यार, कोई दिक्कत नहीं होगी। 50%। बी ऑप्शन बहुत सारे लोगों ने कर दिया क्योंकि इन दोनों में देखा नहीं होगा, है ना, आंसर देखते ही टिक किया होगा आंख बंद करके। अगले सवाल पे चलते हैं, 2023 का सवाल है। How may may of the following are paramagnetic, देख लेते हैं। How many of the following are paramagnetic having spin only magnetic moment बराबर 2.8 बोर मैग्नेटॉन। बता इसको भाई, ये मैं, मैंने तुम्हें जो आरबीआई दिया ना 15 सेकंड का सवाल है, मैंने जो आरबीआई दिया ना भाई 15 सेकंड का सवाल है। म्यू अगर देखो, अगर कोई डायामैग्नेटिक होगा तो भाई साहब उसके लिए तो म्यू एस की वैल्यू जीरो ही हो जाएगी, और इसकी गारंटी मैं दे सकता हूं भाई पूरे इंडिया में तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा ऐसा खतरनाक खतरनाक कॉन्सेप्ट एमओटी से रिलेटेड।
बताइए। एक बच्चा कह रहा सर नींद नहीं आ रही आपको? नहीं भाई, और जबकि मैंने सुबह क्लास की रिकॉर्डिंग भी करी है दो। <laughs> आपके क्लास के पहले दो रिकॉर्डिंग भी करी है बीमार होने के बावजूद। यकीनन सर हेयर, अरे वाह बहुत बढ़िया। तो अगर हम इसकी बात करें कैसे करेंगे? आप बोलेंगे सर देखो 2.8 मतलब दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, दो यूपी। सर दो यूपी 10 और 16 इलेक्ट्रॉन में ही आता है, आपने बता रखा है। एसएम सर का आरबीआई है यार, 10 इलेक्ट्रॉन नहीं 16 इलेक्ट्रॉन हाँ, 10 इलेक्ट्रॉन हाँ, 12 में से 2 गया 10 इलेक्ट्रॉन हाँ, 14 में 2 बढ़ गया 16 इलेक्ट्रॉन हाँ, ये नहीं, ये नहीं, एल आई टू हटा दे, बी टू हटा दे, फालतू सवाल है। आंसर कितना हो गया सर? 4। मजा आया? बताओ कितने टाइम में कर दिया? इलेक्ट्रॉन काउंट करके कर दिया दोस्त आंसर। 5 आ रहा क्या? मैंने गलती की ना, 1 2 3 4, 4 ही तो है। कितना टाइम लगा यार, कितना टाइम लगा बोल, है ना? अब बता आरबीआई कैसा बवाल चीज है कि नहीं है? क्या बवाल चीज बनाया हो सर। 2023 का एक और सवाल कर ले, ये ले तू भी क्या याद रखेगा ये। अच्छा ये 2022 का है, 2022 का एक सवाल कर ले। Bonding in which become stronger on the basis of MOT by removal of an electron. इसका मतलब इनमें से किससे इलेक्ट्रॉन निकाल करके स्टेबिलिटी मिलेगी, बता इनमें से किससे इलेक्ट्रॉन निकाल करके स्टेबिलिटी मिलेगी, बताइए। इलेक्ट्रॉन निकाल करके कहां पहुंचना चाहिए हमें? हमें 14 इलेक्ट्रॉन तक पहुंचना चाहिए। आप बोलोगे 15 है, 15 से 14 पे पहुंच जाएंगे, बढ़ जाएगी स्टेबिलिटी। सर ये 14 है, 14 से 13 पे गए, दूर चले गए, स्टेबिलिटी घट गई सर। सर ये 16 है, 16 से 15 पे पहुंचेंगे, स्टेबिलिटी बढ़ गई सर। सर ये 12 है, 12 से 11 पे पहुंचेंगे, स्टेबिलिटी घट गई सर। 10 है, 10 से 9 पे पहुंचेंगे, स्टेबिलिटी घट गई। इसका मतलब इसका answer A and C only हो जाएगा। C option is the correct option. ये सब सवाल एक बार आरबीआई पढ़ने के बाद तुम ख्याबी लेम टाइप से करोगे ऐसे, है ना? कुछ करना ही नहीं है यार, पेन when नहीं उठाना है। एमओटी विदाउट पेन, पेन से करें हमारे दुश्मन। चलिए एक सवाल और करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। फिर मैं आपको एमओटी पे 2-3 बातें और बता दूंगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। चलो फिर यहां पे पूछा आपसे लिस्ट 1 लिस्ट 2, मॉलिक्यूल है, बॉन्ड ऑर्डर है, बताइए इन सबका बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा भैया? क्या करेंगे? टोटल इलेक्ट्रॉन निकाल के फेंक के मारेंगे बॉन्ड ऑर्डर, सॉल्व थोड़ी करेंगे। नियॉन 2 20 इलेक्ट्रॉन 0, एन टू 14 इलेक्ट्रॉन 3, 18 पे 1, 16 पे 2, आंसर। जितना टाइम में दुनिया सवाल पढ़ेगी उतने टाइम में हम आंसर देके आगे बढ़ जाएंगे। दुनिया पढ़े सवाल, हम चले आगे भैया।
क्या मेरी बात आपको समझ आ रही है? इलेक्ट्रॉन काउंट करके सीधा बॉन्ड ऑर्डर लिख सकते हो। Molecular orbital theory most of the cases में बनाने की जरूरत ही नहीं है, मोस्ट ऑफ द केस में बनाने की जरूरत ही नहीं है। चलिए अब इसके बाद मैं आपको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता देता हूं कि सर अगर हमें ऑर्बिटल्स दे रखा हो तो हम कैसे पहचानेंगे, how will identify sigma and identification of identification of sigma and pi, also BMO and ABMO. पहला मतलब type 1, when orbitals are given, जब आपको ऑर्बिटल गिवन होगा सर उस केस में क्या करोगे? सुनिए, अगर आपको ऑर्बिटल गिवन है तो ऐसे केस में आप दो बातों का ध्यान रखना। देखो, अगर पॉजिटिव से पॉजिटिव मिल रहा है तो ये बीएमओ होगा, अगर नेगेटिव से नेगेटिव मिल रहा है तो भी ये बीएमओ होगा, अगर पॉजिटिव से नेगेटिव मिल रहा है या नेगेटिव से पॉजिटिव मिल रहा है तो इस केस में आप बोलोगे जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहे हैं वो एबीएमओ है सर, मतलब स्टार वाले हैं। बाकी कितने लोब्स टकरा रहे हैं उसके हिसाब से सिग्मा पाई कर लो, बाकी नंबर ऑफ लोब्स से आप डिसाइड कर लेंगे कि सिग्मा है और पाई। आप बोलोगे सर एक ऑर्बिटल में पॉजिटिव चार्ज कैसे हो सकता है जब उसमें इलेक्ट्रॉन है तो? मैंने बोला दोस्त ये वो पॉजिटिव चार्ज नहीं है जो तू सोच रहा है। अपन ने ऐसा बनाया था क्रेस्ट ट्रफ। पॉजिटिव का मतलब है क्रेस्ट की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन वेव के क्रेस्ट की बात कर रहे हैं, नेगेटिव का मतलब ट्रफ की बात कर रहे हैं। तो पॉजिटिव से पॉजिटिव का मतलब है क्रेस्ट से क्रेस्ट टकरा रहा है, नेगेटिव से नेगेटिव की बात कर रहे हैं तो नेगेटिव से नेगेटिव की बात कर रहे हैं तो उसके लिए दूसरा, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें किसकी सर, इसमें एग्जाम्पल के लिए मान लो मैंने ऐसे बनाया, ये वन एस है, ये वन एस है, कौन सा ऑर्बिटल बनेगा बता दो भाई, कौन सा ऑर्बिटल बनेगा, बीएमओ एबीएमओ बताइए, बोलो भाई जल्दी जल्दी बताओ कौन सा ऑर्बिटल बनेगा, बीएमओ या एबीएमओ। टेंशन मत लो, अभी मैं करके दिखाता हूं। तो आप बोलोगे सर पॉजिटिव से पॉजिटिव टकराया, बीएमओ बनेगा। कौन सा? अबे वन एस वन एस हमेशा सिग्मा बनाता है सर, तो सिग्मा वन एस लिख दो, और ये बीएमओ ही है, स्टार नहीं लगाया मतलब बीएमओ है। बहुत बढ़िया। मैंने बोला ये वन एस था, आपने मान लिया। ये भी वन एस था, आपने मान लिया। मैंने बोला पॉजिटिव से नेगेटिव टकराया, अब क्या बनेगा बताइए जल्दी से। मैंने बोला पॉजिटिव से नेगेटिव टकराया, अब क्या बनेगा? आप बोलोगे सर ये बात भी कोई बात है, यहां पे सिग्मा ही बनेगा पर एंटी बॉन्डिंग वन एस बन जाएगा, ए बी एम ओ बनेगा sir, it will lead to formation of A B M O. बहुत बढ़िया, A B M O, B M O. आगे चलते हैं सर, ये पी है, है ना, और ये भी पी है। अबे ये क्या हो गया? मैंने बोला ये दोनों टकरा रहे हैं, एक बार नेगेटिव से नेगेटिव टकरा रहा है और यहां पे पॉजिटिव से नेगेटिव टकरा रहा है, क्या बनेगा बताओ? ये मान लो पी एक्स है, ये भी पी एक्स है, two P X two P X, ये मान लो two P X two P X है, बताइए क्या क्या बनेगा दोनों में? सबसे पहले वाले में पहले ये देख लो कितने लोब टकरा रहे हैं। आप बोलोगे सर दो लोब टकरा रहे हैं, दो लोब टकराने का मतलब है बड़ा सा लिख दो सिग्मा। बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग बाद में, किसका? टू पी एक्स का, ठीक है sir. Bonding anti bonding sir negative negative bonding खत्म। इसकी बात करें सर दो लोब टकरा रहे हैं, अच्छा सिग्मा, सर किसका सिग्मा? टू पी एक्स से मिलकर बना हुआ sigma. Sir bonding anti bonding, anti bonding sir क्योंकि क्रेस्ट ट्रफ से टकरा रहा है। क्लियर है बताइए हाँ या ना? क्या बात क्लियर है? इसके बाद आगे अगर मान लो सारे पॉसिबिलिटी मैं आपको दिखा रहा हूं दोस्त, देख लो, हाँ तुम छोड़ नहीं सकते jee advanced का भी सवाल याद रखना। अगर मान लो मैंने बोला कि ये मेरे पास py है, ये मेरे पास py है, two P Y two P Y है, थ्री पी वाई भी हो सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि हर बार टू पी वाई हो। मैंने बोला देख भाई पॉजिटिव से पॉजिटिव और नेगेटिव से नेगेटिव, बता क्या बनेगा। तो आप सबसे पहले मेरे को ये बताओ कितने लोब टकरा रहे हैं, आप मेरे को ये बता दो कितने लोब्स टकरा रहे हैं सर, जल्दी बताइए। How many lobes are intersecting here? तो आप बोलेंगे सर यहां पे जो टोटल लोब टकरा रहे हैं वो है एक दो तीन चार। चार लोब का मतलब ये पाई बॉन्ड बनाएगा, और किसका पाई? ये टू पी वाई का पाई बनाएगा, और ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर है क्योंकि प्लस से प्लस माइनस से माइनस। अगर यहां पे मैंने बोला ये प्लस ये माइनस, ये माइनस ये प्लस, अब, अब आप बोलोगे सर ये पाई एंटी बॉन्डिंग हो गया सर, और किसका एंटी बॉन्डिंग हो गया? टू पी वाई का। क्या मेरी बात समझ गए? टाइप वन के जितने भी सवाल होंगे आप सबका आंसर कर देंगे, बताइए हाँ या ना। सिग्मा पाई पहचान लोगे? बोलो yes no yes no yes no, फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दो।
ठीक है। इसके बाद अगर अगला पॉइंट है कि अगर मान लो आपको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का, अगला पॉइंट क्या है सर, अगर आपको एमओ का टाइप टू क्या होगा, आपको एमओ का इलेक्ट्रॉन क्लाउड दे रखा हो, इलेक्ट्रॉन क्लाउड डायग्राम दे रखा हो, एमओ का इलेक्ट्रॉन क्लाउड डायग्राम दिया हो। इस केस में हम कैसे सॉल्व करेंगे, इस केस में हम कैसे सॉल्व करेंगे कि क्या होगा और कैसे होंगी चीजें। ठीक है, तो पहली बात, मान लो ये दो न्यूक्लियस है, क्या है सर ये दो न्यूक्लियस, अगर इन दो न्यूक्लियस के बीच में, अगर इन दो न्यूक्लियस के बीच में आपको क्या देखने को मिला, इन दो न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन क्लाउड आपको देखने को मिला, दो न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन क्लाउड देखने को मिला, इसका मतलब आप बोलेंगे सर ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। अब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी दो तरीके का हो सकता है, एक तो सिग्मा, दूसरा पाई। सर सिग्मा कब होगा, जब आप देखेंगे इसको ज्वाइन करने वाले एक्सिस पे, इन दोनों न्यूक्लियस को ज्वाइन करने वाले एक्सिस पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, ऐसा इलेक्ट्रॉन क्लाउड है जो इसको ज्वाइन करने वाले एक्सिस पे भी है, तो आप बोलेंगे सिग्मा बीएमओ है। सर ये पाई बीएमओ कब होगा, आप बोलोगे जब इन दोनों को ज्वाइन करने, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच इलेक्ट्रॉन क्लाउड तो है, बट इसको ज्वाइन करने वाले एक्सिस पे कोई इलेक्ट्रॉन क्लाउड नहीं है, एक ऊपर की तरफ है एक नीचे की तरफ है, है इन दोनों के बीच में। इस केस में आप बोलेंगे ये पाई बीएमओ है सर, ये पाई बीएमओ है। बहुत सारे बच्चे परेशान है कि सर क्लास कब खत्म होगी। क्लास खत्म मान लो अभी से 45 मिनट्स टू 1 आवर में, 45 मिनट्स टू 1 आवर, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें सर एबीएमओ कब बनेगा, अगर मान लो इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में यहां पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी नहीं है, यहां पे नो इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी, इस केस में आप बोलेंगे आपको देखने को मिलेगा ABMO, anti bonding molecular orbital. फिर आप बोलेंगे एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी सिग्मा पाई हो सकता है सर, तो उस केस में भी आप यही करेंगे कि अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड यहां यहां है, है ना, या बीच में थोड़ा थोड़ा है, तो आप बोल देंगे सर ये सिग्मा वाला है, और अगर ऊपर और नीचे की तरफ है, इसके इस लाइन पे, ये सीधी लाइन जो है इसके ऊपर और नीचे की तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, तो आप पाई वाला बोल के इसको आगे करा सकते हैं। चलिए अब ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम यहीं पे खत्म होता है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के बाद हम आगे चलेंगे और हम आगे बात करेंगे वीक फोर्सेस के बारे में और फिर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बारे में। तो शुरू करते हैं सेकंड लास्ट टॉपिक, है ना, लास्ट लास्ट के टॉपिक्स अपन शुरू करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले हम वीक फोर्सेस के बारे में बात करेंगे।
गर्म पानी दे दो यार, अच्छा रहेगा, बच्चों की और मेरी दोनों की दुआएं लगेंगी आपको। हाँ भाई, अगर हम बात करें सर वीक फोर्सेस के बारे में, तो मैंने आपको क्लास की शुरुआत में बताया था कि वीक फोर्सेस जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं वीक फोर्सेस? दो टाइप के। कौन कौन से सर? एक होता है इन्वॉल्विंग आयन, इन्वॉल्विंग आयन, और दूसरा होता है नॉट इन्वॉल्विंग आयन। मैंने आपको क्लास की शुरुआत में यह भी बताया था, पांच बजे की बात है, कि ये जो इन्वॉल्विंग और नॉट इन्वॉल्विंग आयन होते हैं, ये जो इन्वॉल्विंग आयन और नॉट इन्वॉल्विंग आयन होते हैं, इनमें इनको हम फोर्सेस कहते हैं या इंटरैक्शन कहते हैं, बॉन्ड नहीं कहते। तो इन्वॉल्विंग आयन में जो आता है उसको पहले को हम कहते हैं ion dipole interaction. Ion dipole interaction को मैं आई ए लिख दूंगा। दूसरा होता है आयन इंड्यूस्ड डाइपोल इंटरैक्शन। अभी सबका मतलब मैं बताऊंगा, टेंशन ना लो। इंड्यूस्ड डाइपोल इंटरैक्शन। वहीं अगर हम चले नॉट इन्वॉल्विंग आयंस पे, तो नॉट इन्वॉल्विंग आयन वाले जितने भी फोर्सेस होते हैं इनको हम कहते हैं वॉन्डरवॉल फोर्सेस। क्या कहते हैं? Van der Waals forces. और वॉन्डरवॉल फोर्सेस की अगर हम बात करें, वॉन्डरवॉल फोर्सेस की अगर हम बात करें तो इसमें कौन-कौन से फोर्स आते हैं? तीन फोर्स देखने को आपको मिलेंगे। सबसे पहला डाइपोल डाइपोल इंटरैक्शन, जिसको आप शॉर्ट में डीडी, डीडी इंटरैक्शन भी कह सकते हो, डाइपोल डाइपोल इंटरैक्शन। दूसरे इंटरैक्शन की अगर हम बात करें तो डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल इंटरैक्शन, और आखिरी की अगर हम बात करें तो instantaneous dipole and induced dipole interaction. ठीक है, अब अगर मैं आपको बताऊं तो सुनते जाइए, समझते जाइए, आराम से, इत्मीनान से, आराम से और इत्मीनान से सुनते और समझते जाइए। ठीक है, हाँ चलिए देखते हैं, क्या यहां तक बात क्लियर है बताइए। कोई बच्चे कह रहे दस घंटे पूरे कर दो, देखो मैं घंटे तो नहीं देख रहा, बट ईमानदारी से इस चैप्टर में हम यहां तक पहुंच गए हैं अभी, बहुत अच्छी बात है। हम स्ट्रॉन्ग वीक फोर्सेस तक पहुंच गए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और सवाल करते करते पहुंचे हैं, ऐसा नहीं कि सवाल नहीं किया है हमने।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें सबसे पहले, इसके बाद अगर हम बात करें सबसे पहले इन सभी फोर्सेस के बारे में हम थोड़ी-थोड़ी बात जान लेते हैं, क्योंकि कोई बहुत रॉकेट साइंस है नहीं इनमें। देखो, कभी अगर आपको आयन लिखा हुआ मिले तो आयन का मतलब क्या होगा? Charged species. आयन का मतलब या तो वो कटायन होगा या अनायन, कटायन और अनायन। कभी आपको अगर डाइपोल लिखने को मिले कि डाइपोल, तो डाइपोल का मतलब आप समझेंगे पोलर मॉलिक्यूल। कैसा मॉलिक्यूल? Polar molecule. कभी आपको इंड्यूस्ड डाइपोल लिखा हुआ मिले या इंस्टेंटेनियस डाइपोल, इंड्यूस्ड या फिर इंस्टेंटेनियस डाइपोल, तो इसका मतलब आप समझेंगे non polar molecule, non polar molecule. क्या मेरी बात क्लियर है आपको? यहां तक सारी बात क्लियर है? बताइए। तीन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे, तीन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको सारी बातें क्रिस्टल क्लियर है। तो सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं सर ये वाला इंटरेक्शन किसके किसके बीच में लगेगा, तो आप बोलोगे सर ये वाला इंटरेक्शन एक आयन प्लस पोलर मॉलिक्यूल के बीच लगेगा। सर ये वाला इंटरेक्शन किसके बीच लगेगा, तो आप बोलोगे ion plus non polar molecule के बीच लगेगा। अभी मैं तुमसे सवाल पूछूंगा, देखना तुम खुद आंसर देने चालू कर दोगे। सर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन किसके बीच लगेगा, तो आप बोलोगे पोलर प्लस पोलर मॉलिक्यूल के बीच, एक पोलर और दूसरा भी अगर पोलर है तो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन लगेगा। डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल कब लगेगा, तो आप बोलोगे सर कहीं भी डाइपोल का मतलब एक मॉलिक्यूल पोलर है और इंड्यूस्ड का मतलब एक मॉलिक्यूल नॉन पोलर है। फिर अगर हम बात करें सर इंस्टेंटेनियस डाइपोल और इंड्यूस्ड डाइपोल कब लगेगा, तो आप बोलोगे दो नॉन पोलर चीजों के बीच में, non polar plus non polar, मतलब ये सबसे बेकार टाइप का, मतलब सबसे कमजोर फोर्स होगा सर। और इसी फोर्स को हम, तीसरे वाले फोर्स को हम दो नाम से जानते हैं, एक हम इसको कहते हैं लंदन फोर्स या फिर हम इसको एक डिस्पर्सन फोर्स के नाम से भी जानते हैं। और याद रखना मेरी एक बात, मेरी एक बात बहुत ही ध्यान से याद रखना कि जितने भी नोबल गैसेस होते हैं उनके बीच में यही फोर्स, तीसरे नंबर का फोर्स काम करता है, इनके बीच तीसरे नंबर का फोर्स काम करता है। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आप मेरे को फटाफट जवाब देना, इनके बीच कौन सा इंटरेक्शन काम करेगा, dipole dipole, dipole induce dipole या इस तरीके से, है ना। चलिए सबसे पहला मॉलिक्यूल मैं देता हूं, आप मेरे को आंसर देते जाना। पहला मॉलिक्यूल मैंने बोला कि मेरे पास एक है Cl नेगेटिव और दूसरा है मेरे पास Cl2। यहां पे कौन सा इंटरेक्शन काम कर रहा है सर? ये कैसा मॉलिक्यूल है बताओ? आयन, पोलर, नॉन पोलर। आप बोलोगे सर ये आयन है। ये कैसा है सर? ये नॉन पोलर है। तो नॉन पोलर को हम क्या लिखते हैं? अगर अकेला एक ही नॉन पोलर कहीं पे आया तो उसको हम इंड्यूस्ड लिखते हैं, अगर दो नॉन पोलर कहीं पे आया तो एक को इंड्यूस्ड एक को इंस्टेंटेनियस। तो आप बोलोगे सर ये है आयन, आयन इंड्यूस्ड डाइपोल। क्या मेरी बात समझ में आई?
इंटरेक्शन। क्या मेरी ये बात आपको समझ में आई? अभी मैं दूसरा एग्जांपल दूंगा, घबराइए मत। अगर यहीं पे मैं आपको ऐसा बोलता दूसरे नंबर पे कि भैया Cl नेगेटिव और इसके साथ में मेरे पास HCl है, अब बताओ ये कैसा इंटरेक्शन है? बोलो। बहुत बढ़िया। अब बताओ ये कैसा इंटरेक्शन है सर? एक बच्चा है हसमुख नाम का, बहुत परेशान है, किस किस के छह सब्जेक्ट हैं ट्वेल्थ में और याद तो किस किस के मार्क्स फिल किए, क्या कह रहा है? तो आप बोलोगे सर ये आयन है, ये डाइपोल है। बहुत सिंपल सर, आयन डाइपोल। अरे गजब, आयन डाइपोल, बहुत सही भैया। मैंने बोला अच्छा एक और बता दे फिर, ले HCl और इसके साथ CCl4, बता कौन सा इंटरेक्शन? HCl और CCl4, बता कौन सा इंटरेक्शन, बोलिए। तो आप बोलोगे सर HCl polar, CCl4 non polar, तो ये डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल है। क्या मेरी बात क्लियर है बताइए, एम आई क्लियर? बहुत बढ़िया। डी आई डी, हाँ आप ऐसे कह सकते हैं, डाइपोल को डी बोल दो, इंड्यूस्ड डाइपोल को आई डी बोल दो और इंस्टेंटेनियस डाइपोल को आई एन डी बोल दो, ठीक है। चलो इससे ज्यादा काम आसान हो जाएगा। फिर चौथे नंबर पे चलते हैं। चौथे नंबर पे मैंने आपको बोला हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में कैसा फोर्स काम करेगा ये बताओ। तो आप बोलेंगे सर हाइड्रोजन वहां नॉन पोलर है, दूसरा का हाइड्रोजन भी नॉन पोलर है, तो ये एक बार तो हो गया इंस्टेंटेनियस डाइपोल। अगर दोनों आ गया तो instantaneous dipole plus induced dipole, ये instantaneous dipole plus induced dipole force काम कर रहा है, इसका मतलब ये लंदन फोर्स काम कर रहा है सर। इस तरीके से आप किसी सवाल का भी जवाब दे सकते हैं। सबसे पहला और सबसे बेसिक सवाल यही है। फिर हम बात करेंगे एनर्जी डिपेंडेंस, है ना, फिर हम बात करेंगे एनर्जी का ऑर्डर, एनर्जी ऑर्डर मतलब एनर्जी इनके साथ इंटरेक्शन एनर्जी जो है या फोर्स की एनर्जी जो है वो किस तरीके से डिपेंड करती है। सबसे पहले इसमें मैं लिखूंगा एक बॉन्ड के बारे में जो आयन और आयन के बीच में लगता है। याद रखना आयन और आयन के बीच में हम इंटरेक्शन नहीं कहते, this is an ionic bond, ये आयनिक बॉन्ड है सर। और आयनिक बॉन्ड के लिए जो इंटरेक्शन एनर्जी है ये प्रोपोर्शनल होती है वन अपॉन आर की पावर वन, जहां पे आर इंटर मतलब इन दो मॉलिक्यूल के बीच में डिस्टेंस है, इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस है।
फिर दूसरे पे चलते हैं, एक आयन लिया, एक हमने डाइपोल ले लिया, तो आयन डाइपोल के लिए इंटरेक्शन एनर्जी वन अपॉन आर की पावर टू के प्रोपोर्शनल हो जाती है। तीसरे में चलते हैं, एक आयन लिया, दूसरा इंड्यूस्ड डाइपोल लिया, इस केस में ये interaction energy proportional to one upon R की पावर थ्री हो जाती है। चौथे पे चलते हैं, हमने डाइपोल के साथ डाइपोल ले लिया, यहां पे ये energy proportional to one upon R की पावर थ्री हो जाती है। चौथे के बाद पांचवें पे चलते हैं, हमने डाइपोल के साथ इंड्यूस्ड डाइपोल लिया, यहां पे ये energy proportional to one upon R की पावर सिक्स हो जाती है। और लास्ट में हमने इंस्टेंटेनियस डाइपोल के साथ इंड्यूस्ड डाइपोल को लिया, और इस केस में ये एनर्जी, डायरेक्ट सवाल है सर, याद रखना, jee mains में दो बारी पूछा है पिछले दो सालों में, वन अपॉन आर की पावर सिक्स के प्रोपोर्शनल हो जाती है। मतलब एक दो तीन तीन छः छः, एक दो तीन तीन छः छः के ऑर्डर में आप याद रखेंगे। इसमें आपकी एनसीईआरटी कहती है एज पर एनसीईआरटी, पर ये स्टेट्स ऑफ मैटर की एनसीईआरटी में मैं ये भी बता देता हूं, ये स्टेट्स ऑफ मैटर की एनसीईआरटी में है, तो आप यहां ये याद रखेंगे कि आपकी एनसीईआरटी कहती अगर ये रोटेटिंग डाइपोल है, मतलब ऐसा डाइपोल जो रोटेट कर रहा है, अगर ये रोटेटिंग नेचर का है तो यहां पे जो इंटरेक्शन एनर्जी है वो वन अपॉन आर की पावर सिक्स हो जाती है, मतलब रोटेशन के चलते इंटरेक्शन एनर्जी और ज्यादा कम हो जाती है। यहां तक बात क्लियर है, जल्दी बताइए फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहां तक बात क्लियर है, जल्दी बताइए फिर हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, रजिस्ट्रेशन में आप लोगों से मार्क्स पूछ रहा है, मार्क्स कौन से पूछ रहा है यार? मार्क्स कुछ भी लिख दो यार, मार्क्स तो कुछ भी लिख दो दोस्त, मार्क्स में क्या है बताइए। कॉपी कर लिया फटाफट, फिर हम आगे चलते हैं। इसके बाद लास्ट, मतलब लास्ट ऐसे ऑफिशियली लास्ट टॉपिक है, दो छोटे छोटे टॉपिक, बेंट और ड्रैगो रूल, छोटे छोटे, मतलब हम अपने जेई के हिसाब से बस पढ़ लेंगे तो उसको और कर लेंगे। बहुत बढ़िया, एक मोल मार्क्स, वाह, सात करोड़। अब हम बात किसकी करते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की। अगर आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करो, मेरे से पूछो क्या है हाइड्रोजन बॉन्ड, क्या है हाइड्रोजन बॉन्ड में? लप्पू सा तो बॉन्ड है, लप्पू सा नहीं है सर, बड़ा इंपॉर्टेंट बॉन्ड है। हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो एक special type of, it is an special type of Dipole dipole interaction, dipole dipole और कुछ केस में डाइपोल आयन इंटरेक्शन होता है, कुछ केस में आयन भी इसमें इन्वॉल्व होता है सर। वाह, एक कह रहा सर ओगी एंड द कॉकरोच का एपिसोड चल रहा है, बहुत बढ़िया बड़े भैया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, ये स्पेशल केस का है, आपको देखना है कभी भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग, भाई तेरा पूरा का पूरा फोकस किस पे होना चाहिए, सताया हुआ हाइड्रोजन। सताया हुआ हाइड्रोजन मतलब टॉर्चर्ड हाइड्रोजन। सर ये तो हम हमारे जैसी स्थिति में हाइड्रोजन है, हाँ आप कह सकते हो बिल्कुल, तुम्हारे जैसी स्थिति में जो हाइड्रोजन है, कैसा हाइड्रोजन, सताया हुआ हाइड्रोजन। कैसे खोजेंगे कौन हाइड्रोजन सताया हुआ है, तो आप बोलेंगे hydrogen attach to fluorine, oxygen और नाइट्रोजन, डायरेक्टली अटैच इनसे अगर कोई हाइड्रोजन एटम है, इनसे डायरेक्टली अटैच्ड कोई हाइड्रोजन एटम है, तो ये हाइड्रोजन सताया हुआ है sir, this is a tortured hydrogen. अब जब सताया हुआ हाइड्रोजन दिखा किसी को, किसी को दया आ गई, दया आ गई, उसने बोला हम इलेक्ट्रॉन देंगे। अब देखो हाइड्रोजन बेचारे की स्थिति इतनी खराब है, हाइड्रोजन बेचारे की स्थिति इतनी खराब है कि बेचारा जहाँ जा रहा है वही इसको लूट रहा है। इसकी स्थिति कैसी है पता है आपने? ये मूवी देखी है कौआ बिरयानी? कौआ बिरयानी में क्या होता है, पहले उसका बैग लूट लेता है कि भाई साहब क्या आप मेरा बैग देखेंगे? हम क्यों देखेंगे, हमको थोड़ा, फिर अब हम तो आपका बैग देख लिए, अब आप मेरा बैग देखिए, बैग मार दिया बेचारे का। फिर अपना दोस्त जीतू को फोन करने गया, नहीं वहीं अपना दोस्त जीतू को फोन करने गया, वहाँ से बटुआ मार दिया। फिर नहाने गया, कपड़ा मार दिया। फिर हॉस्पिटल में गया, किडनी मार दिया। <laughs> तो इसके साथ भाई साहब हाँ बहुत बुरी कंडीशन थी। तो ये सताया हुआ हाइड्रोजन, अब सताया हुआ हाइड्रोजन भी ऐसा ही है। इसको सताया किसने? फ्लोरीन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन ने। जाएगा किसके पास? ये खोजता भी किसको है सर? फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन को। तो बेसिकली हम कहते हैं एक ऐसा हाइड्रोजन जो डायरेक्टली या सैंडविच्ड हो बिटवीन फ्लोरीन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, वो क्या करता है? वो करता है आपका एच बॉन्डिंग। ठीक है, इसका मतलब ये फ्लोरीन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन से डायरेक्टली अटैच्ड होना चाहिए, डायरेक्ट अटैचमेंट।
तभी कहा जाता है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से अटैचमेंट ना रखें, है ना। हाँ, शीशा हो या दिल हो आखिर टूट ही जाता है। और सामने भी वही है, मतलब जिसने दिल तोड़ा, जिस टाइप के स्पीसीज ने दिल तोड़ा, जहां भी उसी के पास रहा है। इसको कहते हैं भैया जीवन, इसको कहते हैं जीवन, है ना। हाँ, अब आप बोलेंगे ठीक है सर, सताया हुआ हाइड्रोजन अगर हम कहीं खोज लेंगे वहां पे एच बॉन्डिंग हो जाएगा, बहुत अच्छी बात है, समझ गए। आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ एच बॉन्डिंग की। किसकी बात करेंगे sir? Types of H bonding. तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको दो टाइप का देखने को मिलेगा। अभी आप ऑर्गेनिक पढ़ रहे थे, बहुत शायद ऑर्गेनिक से पहले आपकी शुरुआत हुई थी, है ना, मतलब chemical bonding के बाद आती तो ठीक होता, बट ठीक है ऑर्गेनिक से आपकी शुरुआत हुई थी तो ऑर्गेनिक आपने पढ़ी होगी बहुत कुछ, उसकी बात करेंगे। अब देखिएगा ऑर्गेनिक के बहुत सारे कॉन्सेप्ट इससे बनते हैं। तो टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करें तो दो टाइप के हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमें देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? एक है इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग। इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर का मतलब होता है विद इन अ मॉलिक्यूल, इसका मतलब होता है विद इन अ मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल के अंदर। वहीं अगर हम बात करें सर इंट्रामोलिकुलर का मतलब विद इन अ मॉलिक्यूल, एक और है इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग, मतलब बिटवीन टू मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल के बीच, बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स। जनरली आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड में देखने को मिलेगा और बेंजीन डेरिवेटिव में देखने को मिलेगा। बेंजीन डेरिवेटिव की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे अगर किसी बेंजीन डेरिवेटिव पे की हम बात करें तो बेंजीन डेरिवेटिव के लिए पैरा पोजीशन जो है वो परफेक्ट होता है फॉर इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग। और यही बेंजीन डेरिवेटिव पे अगर हम यहां बात करें तो आप पाएंगे इसके लिए और ओ उल्टा लिख दिया मैंने, सॉरी, यहां पे ऑर्थो पोजीशन परफेक्ट होता है फॉर इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग, और वहीं पे मेटा और पैरा पोजीशन परफेक्ट होता है इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग पे, मेटा एंड पैरा। फिर अगला पॉइंट सर, कहीं पे अगर इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग हो रहा है तो वहां पे याद रखना रिंग फॉर्मेशन होगा, और रिंग फॉर्मेशन का ये क्राइटेरिया है कि अगर रिंग फॉर्मेशन जो है वो फाइव टू सिक्स मेंबर का है तब तो बहुत स्टेबल होगा इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग, वरना ये बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं होगा। मैं एग्जाम्पल से आपको दिखाना चाहूंगा, आगे चलते हैं अगले पेज पे एग्जाम्पल दिखाते हैं। कॉपी कर लिया है तो सी के एल लिख दीजिए, फिर हम अगले पेज पे चलेंगे, एग्जाम्पल देखेंगे और फिर हम सवाल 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 करेंगे। सर रात के डेढ़ बजे क्लास चल रही है, सल्यूट है आपको। एक बच्चा लिख रहा है सर टेक माय नेम, नाम नहीं लूंगा भाई, फ्री में नाम नहीं लेता मैं।
<laughs> सर टू एक्स से पढ़ा दीजिए, जल्दी करो इसको, कॉपी कर लिया। अब देखते जा मेरी बात सुन। जैसे मैं एक कंपाउंड देता हूं, अभी मैं देख रहा था आप लोग सभी नोमेनक्लेचर नोमेनक्लेचर एक दिन खेल रहे थे, तो भैया इस कंपाउंड का नाम बता दो, इसको हम क्या बोलते हैं भैया, इसको क्या बोलते हैं? सर कल एग्जाम है chemistry, कल chemistry एग्जाम है, पेन जरूर लेके जाएं। <laughs> इसको क्या बोलते हैं? बहुत बढ़िया, प्रियांशु सोनी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। एक बोल रहा है फेनॉल, अबे इतना मारूंगा ना, ये सैलिसाइलिक एसिड है और ये काम आता है एस्पिरिन के मैन्युफैक्चरिंग में। अगर हम देखें तो ये दोनों पैरा पोजीशन पे है, मतलब सॉरी आई एम सॉरी, ये दोनों ऑर्थो पोजीशन पे है, है ना। ऑर्थो पोजीशन पे इसमें एच बॉन्डिंग का कंडीशन देखते हैं, क्राइटेरिया है, एच बॉन्डिंग बन सकता है, एच बॉन्ड हो सकता है इसमें, देखते हैं। मैंने बोला यहाँ पे ये ऑक्सीजन है, इससे जुड़ा ये हाइड्रोजन, इसकी अगर हम बात करें तो ये कार्बन, सिंगल बॉन्ड इधर जुड़ा होगा कार्बन, कार्बन से जुड़ा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इधर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। अब अगर मैं बात करूं कि मान लेते हैं ये दोनों एच बॉन्डिंग करते हैं, ऐसा मान लेते हैं, तो क्या यहां पे एच बॉन्डिंग हो सकती है? नंबर काउंट करो, एक दो तीन चार पांच छह, कितने मेंबर की रिंग बन रही है? छह मेंबर की। आप बोलेंगे ये इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग के लिए परफेक्ट एग्जांपल है। मैंने बोला एक काम करते हैं, इसको ना मैं मेटा पोजीशन पे बना देता हूं, OH यहां रखता हूं और C double bond O OH इधर बना देता हूं मेटा पोजीशन पे। अब बताओ क्या ये इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग कर सकता है? ये तो कर सकता था सर, ये तो कर सकता था। अभी बॉन्ड किसका स्ट्रांग है इसकी बात करेंगे, लोड नहीं लो, कौन सा बॉन्ड स्ट्रांग है इसकी बात अभी आगे करेंगे, लेकिन पहले इसकी चर्चा कर लेते हैं। तो आप बताओ क्या ये इंट्रामोलिकुलर कर सकता? मैंने बोला चल मान लेते हैं कर लेता है, भाई हमें पता है ना, गिनती ही तो करनी है, कितने एटम बनते हैं। आप बोलेंगे एक दो तीन चार पांच छह सात, सात मेंबर की रिंग है सर, इंट्रामोलिकुलर नहीं करेगा। इंट्रामोलिकुलर नहीं करेगा तो इसके पास एक ही ऑप्शन है, that is, इसके पास एक ही ऑप्शन है, that is क्या? आप बोलेंगे सर ये इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग कर सकता है, इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग कर सकता है। फिर मैंने क्या किया, एक बार इसको पैरा पोजीशन पे लगा दिया, और पैरा पोजीशन पे लगाने के बाद मैंने इसको उल्टा करके इस तरीके से लिखा OH, और इधर C double bond O O H. अब जब इसको यहां पे लगाए तो आप फिर बोलोगे सर यहां से यहां बॉन्ड बनाने का मतलब ये तो और बहुत सारे एटम आ जाएंगे बीच में, रिंग बहुत बड़ी हो जाएगी। इसका मतलब अपन क्या करेंगे सर, इसका एक और एग्जांपल लेके इधर आगे बना लो, इधर, ओहो इधर कर लो, एक इसको नीचे कर लो। तो इसमें आप देखेंगे, आप बोलेंगे सर देखो यहां पे एच बॉन्डिंग हो जाएगी, यहां पे एच बॉन्डिंग हो जाएगी sir, this way H bonding will act. और यहां पे एच बॉन्डिंग हो जाएगी तो दो मॉलिक्यूल के बीच में बनी है, तो फिर ये इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड करेगा। इसका मतलब एक ही जगह हमने इंट्रामॉलिक्यूलर देखा, बाकी जगह तो हमने इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग देखा। अब मैं आपको इसके इफेक्ट बता देता हूं, क्या-क्या चीजें होंगी, क्या-क्या चीजें होंगी, है ना। सर सात मेंबर की रिंग नहीं बनेगी तभी तो यहां काटा है बे, इंटरमॉलिक्यूलर लिखा है, यहां नो इंट्रा लिख देता हूं दोस्त, इंट्रामॉलिक्यूलर नहीं कर पाओगे आप, ये वाला नहीं बनेगा, ठीक है। हाँ तभी तो इसको काटा है ना, अंदर काटा क्यों है कि नहीं होगा, ये इंटरमॉलिक्यूलर करेगा, ऊपर कोई और इधर कोई और, किसी और चेन से जुड़ेगा। अब देखो जो मैं कहना चाहता हूं उसको बड़े ध्यान से सुनना। सर कभी भी यहां पे मैं लिखता हूं क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं और इंटरमॉलिक्यूलर में क्या क्या होंगी वो, मतलब इंट्रामॉलिक्यूलर एच बॉन्ड में और इंटरमॉलिक्यूलर में, इनमें क्या क्या फर्क पड़ेगा। सबसे पहला अगर हम बात करें मॉलिक्यूलर मास की, तो कभी भी अगर इंट्रामॉलिक्यूलर एच बॉन्ड होगा तो मॉलिक्यूलर मास पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा सर, नो चेंज, जो मॉलिक्यूल जैसा था वैसा ही पड़ा रहेगा। लेकिन इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग में मॉलिक्यूलर मास बढ़ जाएगा क्योंकि एक से अधिक मॉलिक्यूल आपस में मिल जाएंगे, ठीक है। क्या ये बात सही है? इसके बाद अगर हम बात करें मॉलिक्यूलर मास की बात थी है, उसके बाद अगर हम बात करें विस्कोसिटी की, तो आप बोलोगे अगर कोई मॉलिक्यूल आपस में ही बॉन्ड बना रहा है तो उस केस में विस्कोसिटी कम हो जाएगी और इंटरमॉलिक्यूलर के केस में विस्कोसिटी बढ़ जाएगी। दो मॉलिक्यूल आपस में बॉन्ड बना रहे हैं तो उनको एक दूसरे के ऊपर सरफेस पे फ्लो करना मुश्किल फील होगा। फिर तीसरे पॉइंट पे अगर हम बात करें इनका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या होगा, आप बोलोगे ये बेचारा अकेला है, मास इसका जितना था उतना ही है, इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा और मेल्टिंग पॉइंट भी लिख लो साथ में। ये भाई साहब कई सारे मॉलिक्यूल एक साथ हैं, इनको उड़ाना मुश्किल होगा तो इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो गया। चौथे पॉइंट पे चलते हैं, वेपर प्रेशर की बात करते हैं। अगर मान लो ये वोलाटाइल है, if a liquid substance is volatile, जो कि most of the organic compound होते हैं, तो उस केस में आप क्या बोलोगे सर? अगर इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग है तो इसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा सर। आप लोगों ने पढ़ा होगा, अ, लिक्विड सॉल्यूशन के अंदर कि sir vapour pressure and boiling point are inversely proportional, जिसका वेपर प्रेशर ज्यादा होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट कम। तो इस केस में आप क्या देखेंगे, इसका वेपर प्रेशर ज्यादा और इसका वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, क्योंकि आसानी से उड़ेगा नहीं सर, इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, it is not easily volatile. क्या मेरी बात समझ में आए? बोलिए हाँ या ना।
बताइए, बोलिए, क्या ये क्लियर है सर? विस्कोसिटी क्या है? विस्कोसिटी फ्लो होता है एक दूसरे के ऊपर, एक सब्सटेंस का लैमिनार फ्लो होता है एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। सॉल्युबिलिटी की बात नहीं करते सर इससे अभी, सॉल्युबिलिटी के लिए और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। चलिए अब इसके बाद हम आगे आते हैं, बस दो पांच मिनट की बातें और, और फिर हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग को एंड करेंगे। फिर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आता है स्ट्रेंथ ऑफ एच बॉन्डिंग। कौन सा concept? Strength of H bonding. अगर हम स्ट्रेंथ ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करें तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ दो चीजों पर डिपेंड करती है, जिसमें सबसे पहला है delta E N, difference in electronegativity, और दूसरा है number of H bond, number of H bond formed. Delta E N ज्यादा, स्ट्रेंथ ज्यादा, number of H bond form ज्यादा, स्ट्रेंथ ज्यादा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब इस पे आगे चर्चा करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं सर हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस चीज को इफेक्ट करता है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो हमें पढ़नी है वो पढ़ना है order of boiling and melting point, order of boiling point and melting point. ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमें बहुत बार पढ़ना होगा सर। अगर आपको कभी भी बॉइलिंग पॉइंट में, पहले बॉइलिंग पॉइंट की बात कर लेता हूं, सेम ऑर्डर मेल्टिंग पॉइंट पे होगा। Most of the question is will be from boiling point. अगर हमें बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर कंपेयर करना है तो बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड किस पे करता है? It is directly proportional to intermolecular forces. Intra नहीं, intermolecular forces sir. It is directly proportional to intermolecular forces. तो सबसे पहला हम क्या करेंगे सर, कैसे चेंज करेंगे? सबसे पहला कि ये टाइप ऑफ फोर्स पे डिपेंड करेगा, टाइप ऑफ इंटरैक्शन पे डिपेंड करेगा कि किस टाइप का इंटरैक्शन है। Boiling point, melting point interaction पे डिपेंड करेगा। जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम हीलियम की बात करें तो आप बोलोगे सर हीलियम और हीलियम एटम के बीच में जो फोर्स लगता है वो लंदन फोर्स लगता है, ये दुनिया का सबसे पुअर फोर्स है, तो इनका बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा कम होगा सर। क्यों? क्योंकि इनको मतलब इनको आसानी से हम लिक्विफाई और ये सब चीजें करने में बहुत दिक्कत आएगी सर हमें, है ना। इनको आसानी से हम क्या करते हैं, लिक्विफाई नहीं कर सकते हैं सर। बॉइलिंग पॉइंट का मतलब आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर लिक्विड और गैस का इक्विलिब्रियम सेटअप, ये बॉइलिंग पॉइंट कहलाएगा। दूसरा, अगर मान लो टाइप ऑफ इंटरैक्शन सेम है, इफ इंटरैक्शन इज सेम, तब हम क्या देखते हैं सर? उस केस में आप बोलेंगे हम देखते हैं मॉलिक्यूलर मास। तो मॉलिक्यूलर मास का फैक्टर क्या है सर? मॉलिक्यूलर मास जिसका ज्यादा उसका boiling point and melting point ज्यादा।
फिर आखिरी में अगर मान लो मॉलिक्यूलर मास भी सेम है, if molecular mass is also same, इस केस में हम क्या देखते हैं? तो आप बोलोगे ये लास्ट केस है, इसमें हम देखते हैं ब्रांचिंग, या फिर आप कह सकते हो सरफेस एरिया। क्या कहते हैं हम? सरफेस एरिया ज्यादा तो बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा। ये तीन तरीका है जिस तरीके से आप बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट को जज कर सकते हो, आप इन दोनों को जज कर सकते हो। ये तीन तरीके हैं सर। एक एक करके इन तीनों तरीके की हम बात करते हैं, एक एक करके सवाल करते हैं। अब सीधा सवाल पे चलते हैं ना, बताइए। ड्यूरेशन अब कुछ नहीं, मैंने बोला था ना दो बजे तक लगभग खत्म कर देंगे, तो बस छोटे छोटे टॉपिक बचे, फिर सवाल करके 2023 के सवाल करेंगे, कुछ 2021-21 के सवाल, और फिर खत्म कर देंगे, टेंशन मत ले। Almost we are at the end, we are at the verge of ending, ठीक है। चलिए, जैसे मान लो मैं कुछ कुछ एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूं। मैंने पूछा भैया मेरे को बताओ, मैंने पूछा compare, compare boiling point of, सबसे पहला CH4 and CH3Cl, बताइए इनमें से बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा? तो तुम पहले पकड़ो कि कौन। एक बच्चा पूछ रहा सर लिथियम प्लस माइनस का बॉन्ड ऑर्डर बता दो, इसका भी अभी सवाल मैं बता दूंगा, सवाल कर लेंगे इसका, टेंशन मत ले। आप बोलोगे सर ये तो नॉन पोलर मॉलिक्यूल है और ये पोलर मॉलिक्यूल है, ऑब्वियसली पोलर मॉलिक्यूल ही जीतेगा सर, सोचना भी मत नॉन पोलर मॉलिक्यूल के बारे में, ऑब्वियसली नॉन पोलर मॉलिक्यूल ही जीतेगा, सोचना भी मत सर। क्यों? क्योंकि ये पोलर होगा क्लोरीन के कारण, और यहां पे फोर्स जो लगेगा वो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन लगेगा, वहां पे सबसे वीकेस्ट फोर्स लगेगा। अच्छा सेकंड पे चलते हैं। हमने बोला सर CH4 और CCl4 का बता दो यार, इनमें से किसका बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा? बताइए इनमें से किसका बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा? ऑर्डर वाले सवाल ही कर रहे हैं, बताओ ना तुम अभी करो, तुम्हारे सामने ही कर रहे हैं। आप बोलोगे सर इनमें से, सर ये भी नॉन पोलर, ये भी नॉन पोलर, लेकिन इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो जाएगा सर। रीजन बीइंग कि सर मॉलिक्यूलर मास, अगर बाकी सारी चीजें सेम हो गई तो भैया मॉलिक्यूलर मास देख ले। मैंने बोला बहुत बढ़िया, तीसरे पे चलते हैं। मैं ये मान रहा हूं कि आप लोगों ने ऑर्गेनिक थोड़ी सी पढ़ी है। ये एक स्ट्रक्चर है पेंटेन का, ये सेम फॉर्मूले के साथ स्ट्रक्चर, ये सेम फॉर्मूले के साथ स्ट्रक्चर। मॉलिक्यूलर फार्मूला तीनों का सेम है सर, और मॉलिक्यूलर फार्मूला इन तीनों में क्या है आप देखेंगे C five H twelve. बता मेरे को बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट किसका ज्यादा? आप बोलोगे सर सबका फॉर्मूला सेम है, पहली बात, और सभी नॉन पोलर है। अब क्या करेंगे? अब हम बोलेंगे सरफेस एरिया पे जाएंगे सर, ये एन पेंटेन है, ये आइसो और ये नियो। तो आप बोलेंगे सर हम सरफेस एरिया पे यहां पे खेल जाएंगे। किस पे खेल जाएंगे? सरफेस एरिया। और सरफेस एरिया पे जैसे ही खेलेंगे आप बोलोगे सर इसका सरफेस एरिया सबसे ज्यादा, इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा। क्या मेरी बात क्लियर है? एकदम दिल बना दो। अगर मेरी बात एकदम क्रिस्टल क्लियर है तो दिल बना दो, यस सर एकदम चकाचक है, कोई दिक्कत ही नहीं है सर, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। बहुत बढ़िया। अब जो मेन सवाल, अभी तक तो ऐसे फर्जी सवाल कर रहे थे सर, ये सब फर्जी सवाल है, ये सब तो तुम किसी भी दिन उठ के कर दोगे। ब्रांचिंग ज्यादा है सर, इसमें ब्रांचिंग बहुत ज्यादा है, ब्रांचिंग ज्यादा है तो एरिया कम हो गया, उसमें ब्रांचिंग कम थी, सीधी चेन चार ही थी तो एरिया ज्यादा। एरिया पे खेलेंगे सर, यहाँ पे एरिया पे खेलेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद जो मजेदार सवाल है वो ये है, सबसे पहला चौथे पे चलते हैं, H F, H two O and N H three, इनके बीच बता दो यार, मजा आ जाएगा। इनके बीच बता दे भाई, मजा सा आ जाएगा। H F, H two O N, चलो इनके बीच बता दो कि इनके बीच कैसे करेंगे, क्या करेंगे, बताइए। तो आप इनके लिए क्या करेंगे सर? आप इनके लिए बोलेंगे देखो यार इनके लिए ना खेला थोड़ा गड़बड़ है, खेला हो गया यहाँ पे। यहाँ पे जो ऑर्डर है वो एच टू ओ का सबसे ज्यादा होगा, फिर एच एफ का आएगा और सबसे कम एन एच थ्री का आएगा। आप बोलोगे सर ये जादूगरी कैसे हो गया? तो सुनना सर, इसके केस में आप बात करेंगे डेल्टा ई एन की, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है सर, डेल्टा ई एन की बात करेंगे। अगर हम हाइड्रोजन फ्लोरीन बॉन्ड के डेल्टा ई एन की बात करें तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1, इसकी 4.0, यहाँ पे डेल्टा ई एन जो है वो 1.9 आया। अगर हम एच टू ओ की बात करेंगे तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन में हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1, ऑक्सीजन की 3.5, यहाँ पे डेल्टा ई एन 1.4 आया। अगर हम हाइड्रोजन नाइट्रोजन की बात करेंगे तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3.0, इसकी 2.1, यहाँ पे कितना आ गया सर, 0.9 आ गया। तो सर डेल्टा ई एन के हिसाब से तो इसको हमें विजयी घोषित कर देना चाहिए था।
है ना। डेल्टा एन के हिसाब से अगर हम चले तो हमें उसको जिता देना चाहिए था सर, लेकिन जिंदगी इतना आसान थोड़ी होता sir. How to identify polar और नॉन पोलर। अरे पोलर नॉन पोलर आइडेंटिफाई करने के लिए हम डाइपोल मोमेंट देख लेते हैं यार। पोलर नॉन पोलर आइडेंटिफाई करने के लिए हम डाइपोल मोमेंट देख लेते हैं, है ना। तो अगर हम इसकी बात करें, अगर हम इसकी बात करें, यहाँ पे आप क्या पाएंगे, आप यहाँ पे देख के बहुत सिंपल बोलेंगे सर इसके हिसाब से तो ऑर्डर ये गलत है, लेकिन सही ऑर्डर यही है sir. Reason being, reason being number of H bond, याद रखना, नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड। अगर हम पानी की बात करें ना, तो पानी का एक molecule, one water molecule forms a total of four hydrogen bond. कितने हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है सर? चार हाइड्रोजन बॉन्ड। इसका मतलब पानी को अगर आपको वेपर में कन्वर्ट करना है तो कितने हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे? चार हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा सर, तब जाके पानी वेपराइज होगा। लेकिन वहीं एच एफ के अंदर दो हाइड्रोजन बॉन्ड से आपका काम चल जाएगा। कैसे चार? तो आप देखो इसका ऑक्सीजन जो है वो दो एच बॉन्ड बनाता है, इसका हाइड्रोजन दोनों एक एक एच बॉन्ड बनाते हैं। पानी वाटर मॉलिक्यूल के दोनों हाइड्रोजन एक एक एच बॉन्ड बनाते हैं। तो number of water, number of H bond formed by water molecule is four. H F दो बनाता है, एन एच थ्री भी दो बनाता है। इसका मतलब number of H bond double होने के कारण ये हमें ऐसा देखने को मिलता है सर। क्या मेरी बात क्लियर है आप सभी को बताइए? क्या मेरी बात क्लियर है आप सभी को बताइए, बताइए क्या मेरी बात क्लियर है? चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट मैं आपको दो चीजें दिखाऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी की टेबल ढाप के लाया हूं, मतलब समझ गए, हाँ, एनसीईआरटी की टेबल से चोरी करके लाया हूं। एनसीईआरटी की टेबल के हिसाब से दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट जो ध्यान रखिएगा। सबसे पहला आ जाएगा आपका ग्रुप, अ, फिफ्टीन पे। ग्रुप फिफ्टीन के हाइड्राइड्स की बात करते हैं। कौन कौन सा है? एन एच थ्री, फिर पी एस थ्री, फिर ए एस एस थ्री, फिर एस बी एस थ्री और बी I S three भी है, बॉइलिंग पॉइंट में, मेल्टिंग पॉइंट में नहीं है। इनमें आपसे पूछेगा बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर। आपके सामने एनसीईआरटी की टेबल लाया हूं और फिर उसको एक्सप्लेन करूंगा क्यों ये ऑर्डर आया, कैसे। सबसे पहले हम बॉइलिंग पॉइंट की बात कर लेते हैं। बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा ये है, दूसरे नंबर पे ये है, तीसरे नंबर पे ये है, चौथे नंबर पे ये है और पांचवें नंबर पे ये है। मतलब अगर हमें ऑर्डर लिखना है तो वन टू, फिर ये यहां से बीच में आना चाहिए, यहां बीच में उड़ के आ गया सर।
ये बीच में क्यों आया सर? तो आप बोलोगे देखो बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में ऐसे तो डोमिनेंट फैक्टर जो है वो मास है सर, डोमिनेंट फैक्टर जो है मास है, लेकिन यहाँ पे एच बॉन्डिंग डोमिनेट कर गया इन दोनों के बाद, तो ये ऑर्डर आ गया। बहुत इंपॉर्टेंट है सर, याद रखना। जनरली सेम नहीं, इन तीनों के लिए गड़बड़ ऑर्डर है सर, इसी के लिए ये तीन इंपॉर्टेंट है। तीन हाइड्राइड ग्रुप 15, 16, 17 बहुत कॉमन, बहुत सारे सवाल आते हैं। फिर अगर हम बात करें सर मेल्टिंग पॉइंट की, मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या है sir? B I S three की बात नहीं करते मेल्टिंग पॉइंट में, इसमें सबसे पहले ये आया, फिर दूसरे नंबर पे, फिर तीसरे नंबर पे, फिर चौथे नंबर पे। अब यहाँ पे एच बॉन्डिंग डोमिनेट कर गया, पहले एच बॉन्डिंग को जिता दो फिर मास को जिता देना, पहले एच बॉन्डिंग फिर मास को जिता देना, ठीक है। बताइए क्या बात क्लियर है? याद रखना ऑर्डर, याद रखना आपके सामने, इसी के लिए मैं एनसीईआरटी, ये एनसीईआरटी में हर बच्चे के पास है और इसकी गारंटी मैं देता हूँ, देख लो अभी बता रहा हूँ, है ना। हो सकता है jee mains का कभी पेपर का सॉल्यूशन कराऊं तो उस टाइम पे बताऊँगा फिर से वापस, अभी बता दे रहा हूँ सर, इस जो मैं टेबल में छह ऑर्डर दिखा रहा हूँ ना, छह और एक एच टू वाला ऑर्डर सात, उन सात में से कोई ना कोई ऑर्डर आएगा ही आएगा। एक पेपर में आ जाए, दो पेपर में आ जाए, चाहे चार पेपर में आ जाए, लेकिन आएगा ही आएगा। अगर हम यहाँ पे बात करें, आप बोलोगे देखो ये बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है ग्रुप 16 के लिए, H two O, H two S, H two S E and H two T E. यहाँ पे हम बात कर लेते हैं पहले बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर की। तो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर ये वाला है, आप देखेंगे बॉइलिंग पॉइंट पे this is 1, this is 2, 3, 4, मतलब बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर यहाँ पे उल्टा हो गया सर। क्या यहाँ पे उल्टा ऐसे हो गया कि एच टू ओ सबसे आगे चला गया सर। रीजन बीइंग एच टू ओ बहुत सारे एच बॉन्ड बनाता है ना सर, चार चार एच बॉन्ड बनाता है भाई, चार एच बॉन्ड की बराबरी करे तो कौन करे। मेल्टिंग पॉइंट पे भी यही सेम सीन है। क्या एच टू ओ सर एक नंबर पे है, फिर ये 2 3 4। एच टू ओ के लिए कहानी सिंपल है सर, एच टू एस सबसे कम, फिर एच टू एस ई, फिर एच टू टी, मतलब मास के हिसाब से अरेंज कर दो, लेकिन पानी को सबसे आगे कर दो, क्योंकि पानी भैया चार चार एच बॉन्ड बनाता है, है ना, चार चार एच बॉन्ड भी नहीं बनाता है। वही अगर हम मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट के बाद अगर हम ग्रुप 17 की बात करें तो ग्रुप 17 में आप ऑर्डर देखेंगे, इसमें भी ऑर्डर मजेदार है। क्या अगर हम मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर देखें तो देखो सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका है सर, आप बोलेंगे एच आई का। एच आई के बाद किसका हुआ, एच एफ का। एच एफ के बाद किसका हुआ सर, एच सी एल का। और सबसे कम, अच्छा एच सी एल, कोई गायब हो गया क्या, एच एफ के बाद एच बी आर, उसके बाद सबसे कम एच सी एल।
वहीं अगर हम बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या है? बॉइलिंग पॉइंट में एच एफ जीत जाता है सर, एच एफ सबसे ज़्यादा, फिर एच आई, फिर एच बी आर और लास्ट में एच सी एल। इसका मतलब इन दोनों ऑर्डर में भी आप देखो यहां और यहां फर्क है ना। तो तू मेरे को बता, जेई को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आएगा ये, जेई को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आएगा, बताइए। अब आप बोलोगे सर ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीजन है सर? तो इसके पीछे रीजन सिंपल ये है कि जब आप मेल्टिंग पॉइंट निकालते हो तो आप सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम चेक करते हो, जब आप बॉइलिंग पॉइंट निकालते हो तब आप लिक्विड गैस का इक्विलिब्रियम चेक करते हो। अब इनमें क्या होता है कि कई बारी गैसियस स्टेट में जब आप बात करते हैं ना, गैसियस स्टेट में जब आप बात करते हैं तो एच बॉन्डिंग का स्ट्रेंथ अलग लेवल पे काम करता है, सॉलिड से लिक्विड के ट्रांजिशन में एच बॉन्डिंग का स्ट्रेंथ अलग लेवल पे काम करता है। क्या मेरी बात समझ में आई? याद रखना ये सभी के सभी ऑर्डर। इसके बाद तीन छोटी-छोटी बातें, एक है मॉलिक्यूल जो एग्जिस्ट नहीं करता, दूसरा है ड्रैगो रूल, तीसरा है बेंट रूल। ये तीन छोटी-छोटी बातों की हम चर्चा करेंगे और फिर हम सवाल करके आज का सेशन एंड करने वाले हैं। तो लास्ट तीन टॉपिक पांच-पांच मिनट के बचते हैं। सबसे पहले molecule that does not exist, इसकी बात कर लेते हैं थोड़ा सा sir. Molecule that does not exist की अगर हम बात करें तो वैसे अगर हम केवल यहां पे देखें, एक तो एमओटी से निकाल लेते हैं molecule that does not exist जिसका बॉन्ड ऑर्डर जीरो आ रहा है। अगर हम यहां पे देखें, यहां पे क्या करेंगे सर, आप बोलोगे तीन फैक्टर हैं जो इसको डिसाइड करते हैं। सबसे पहला फैक्टर है, अगर हम बोले तो unavailability of d orbital for period two element. Period two element के पास डी ऑर्बिटल नहीं है तो वो अपना ऑक्टेट एक्सपैंड नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं बात करूं कि सर फास्फोरस जो है PCl5 बनाता है लेकिन नाइट्रोजन NCl5 नहीं बना सकता। सल्फर SF6 बनाता है लेकिन ऑक्सीजन OF6 नहीं बना सकता सर, क्योंकि इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है ही नहीं। सर आयोडीन जो है वो IF7 बनाता है, या इसमें तो फ्लोरीन ला ही नहीं सकते, बट ठीक है आप समझ गए, ये अपना ऑक्टेट एक्सपैंड नहीं कर सकते सर। <clears throat> दूसरा फैक्टर होता है हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन का फैक्टर क्या है सर कि if all terminal atom, if all TA is hydrogen, अगर सभी टर्मिनल एटम हाइड्रोजन है then d orbital will not be used in hybridization, d orbital can not be used in hybridization. Hydrogen की औकात ही नहीं है डी ऑर्बिटल तक इलेक्ट्रॉन एक्साइट करा दे। इसका मतलब जहां पे हाइब्रिडाइजेशन में डी आएगा वो हो ही नहीं सकता, वो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करेगा। एग्जाम्पल के लिए देखो यहां पे लिख रखा है SF6 exist करता है सर, लेकिन SH6 exist नहीं करता। क्यों? क्योंकि इसके हाइब्रिडाइजेशन में क्या आता है sp3d2, D आया, H वाला एग्जिस्ट नहीं करेगा। PF5 exist करता है सर, लेकिन PH5 exist नहीं करता। PH5 का कौन सा वर्जन एग्जिस्ट करता है? आप बोलोगे सर PH3 तक एग्जिस्ट करता है, क्योंकि PH3 sp3 के तरह काम हो जाएगा सर।
आखिरी वाले की बात करें स्टेरिक हिंड्रेंस। स्टेरिक हिंड्रेंस भी एक प्रॉब्लम है। अब जैसे मान लो तुम में से कोई कभी जिम गया नहीं, मैं तुम लोगों को 40-40 किलो का डंबल दे दूं, तुम उठा पाओगे? मर जाओगे, वहां नीचे जमीन में धंस जाओगे भाई। सर 80 किलो हमारा ही वजन नहीं है, हम कैसे उठाएंगे? और डंबल तो बहुत कॉन्सेंट्रेटेड वेट होता है, और ज्यादा मुश्किल होगा। ये वाला डंबल तुम उठा लोगे, तुम्हारे लिए ये वाला डंबल सही है, है ना? हाँ, शेर, शेर अभी स्पैमिंग कर रहा है, शेर अभी स्पैमिंग कर रहा है। इसके बाद शेर उठेगा और फिर फॉर्म भरेगा जेई का। <laughs> स्टेरिक हिंड्रेंस में क्या दिक्कत है सर? जैसे देखो मैं आपको बोला I F seven exist करता है क्योंकि फ्लोरीन छोटे छोटे हैं सर, फ्लोरीन एटम छोटा है, लेकिन आई सी एल सेवन आपको कभी देखने को नहीं मिलेगा सर। क्यों? क्योंकि chlorine atom are bigger in size. वहीं अगर हम बात करें सर, आ, आप ये देख लो एस एफ सिक्स एग्जिस्ट करता है क्योंकि फ्लोरीन का स्मॉल साइज है। वहीं अगर हम बात करें एस सी एल सिक्स, आप बोलेंगे ये डज not exist, exist ही नहीं करेगा सर, इतना बड़ा क्लोरीन बेचारा सल्फर 6 क्लोरीन संभाल ही नहीं पाएगा, खुद को संभाले, फ्लोरीन को संभाले, किसको संभाले सर, किसको संभाले बताइए। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं, ये बातें थी मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट। इसके बाद हम आगे चलते हैं बेंट <coughs> रूल की बात करते हैं। वैसे बेंट रूल हायर क्लासेस में पढ़ाया जाता है, हायर क्लासेस बोले तो एमएससी वाले पढ़ते होंगे, बीएससी एमएससी है ना। मैंने भी भैया बीटेक कर रखा है तो बहुत ज़्यादा तो मैं भी नहीं जानता था पहले, अब जानने लगा हूँ। तो बेंट रूल हायर क्लासेस में पढ़ते हैं। बेंट रूल हमें यह बताता है, एक बड़ा मजेदार रूल है। बेंट रूल हमें यह बताता है कि जो हमें लगता है ना हर ऑर्बिटल में परसेंटेज एस कैरेक्टर सेम है, वैसा नहीं होता। ये क्या कहता है, ज्यादा ईएन वाला सेंट्रल एटम का उस हाइब्रिड ऑर्बिटल से बॉन्ड करेगा जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर, जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर कम है, जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर कम है। ये क्या बोल दिया सर, सुनना मेरी बात ध्यान से, एक एग्जांपल से मैं समझा देता हूं। जैसे मान लो ये ब्रोमीन है या ये बोरोन है, बोरोन से मैंने 3 एटम जोड़े, कौन कौन से, एक मैंने जोड़ दिया फ्लोरीन, दूसरा मैंने जोड़ दिया क्लोरीन, तीसरा मैंने जोड़ दिया आयोडीन। आप इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालोगे, आप बोलोगे सर इसमें क्या है, इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 होगा, परसेंटेज एस कैरेक्टर इसमें बराबर। लेकिन सच्चाई क्या होगी पता है, हर बॉन्ड का परसेंटेज एस कैरेक्टर अलग होगा, हर बॉन्ड का अलग होगा। पता है क्यों? क्योंकि बोरोन क्या बोलेगा कि देखो यार मेरा जो परसेंटेज एस कैरेक्टर है ना, मैं किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम को नहीं दूंगा। इसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर की अगर हम बात करें, इसमें अगर हम परसेंटेज एस कैरेक्टर की बात करें, ये बॉन्ड नंबर 1 है या ए लिख देता हूं, है ना, ये बॉन्ड ए है, ये बॉन्ड छोटका बी है, ये बॉन्ड छोटका सी है, तो आप देखेंगे बोरोन का परसेंटेज एस कैरेक्टर, वैसे हमारे हिसाब से ये sp2 hybridise है तो परसेंटेज एस कैरेक्टर हर जगह कितना होना चाहिए था सर, 33.3% होना चाहिए था, 1/3। लेकिन होगा नहीं सर, क्या होगा कि बोरोन का वहां पे एस कैरेक्टर बढ़ जाएगा जब सामने वाला एटम कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर ये सारे एटम सेम होते तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, तब तो बराबर हो जाता, लेकिन जैसे ही सामने वाला जिनमें आपको बांटना है, जैसे मान लो तुम किसी दिन है ना कपड़े बांटने गए या कभी खाना वाना बांटने गए कभी पे, तुमने देखा कि किसी बंदे की कंडीशन सच में बहुत खराब है और एक ऐसे फर्जी बंदा आ गया कि अरे हमको भी दे दो, हम भी बहुत गरीब हैं, और इधर जेबा में इधर आईफोन का 3 ठो कैमरा दिख रहा है तुमको, तो तुम किसको पहले, तुम पहले मदद किसकी करोगे? जिसके पास एक्चुअली में तुम्हें लग रहा है कमी है या जिसका आईफोन चमक रहा है उसकी? बताओ, बोलो। तो आप बोलेंगे सर ऑब्वियस सी बात है, हम मदद उसकी करेंगे जिसके पास एक्चुअल में कमी है। वही सेम सीन यहां पे है। आप क्या बोलेंगे सर यहां पे आयोडीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो इसको ज्यादा परसेंटेज एस कैरेक्टर देंगे, तो बोरोन का percentage S character bond A में सबसे ज्यादा होगा, फिर बॉन्ड बी में होगा, फिर बॉन्ड सी में होगा। अगर आप ईमानदारी से कहें तो देखो एग्जैक्ट परसेंटेज तो नहीं कह सकता, बट मैं एक रफ एस्टिमेट ले लेता हूं कि मान लो यहां पे ये हो जाएगा 40, यहां पे ये हो जाएगा 34, और 40 और 34 जोड़ा कितना हो गया, तो आप बोलेंगे सर ये हो गया 74, इसका मतलब 26 के लगभग यहां हो जाएगा, मतलब परसेंटेज बढ़ गया, इक्वल परसेंटेज नहीं गया। <laughs> एक कह रहा आईफोन वाले की, फिर उसको बोलूंगा मेरी बढ़िया फोटो खींच, फिर उसको मैं, फिर शेर अपनी बढ़िया फोटो को इंस्टाग्राम पे अपलोड करेगा, है ना। <laughs> अब यहां पे क्या होता है सर, एंगल जो है ना बॉन्ड एंगल, वो परसेंटेज एस कैरेक्टर से प्रोपोर्शनल होता है। तो मैंने बोला कॉस थीटा जो बॉन्ड एंगल है वो S upon S minus one या फिर P minus one upon P है, जहां पे S and P are percentage S character in bond pairs. Bond pair में परसेंटेज एस कैरेक्टर है sir, S and P character है, ठीक है, सिंपल सा रूल है सर। इसका मतलब हर बॉन्ड में परसेंटेज एस कैरेक्टर सेम नहीं होता। Very complicated, not important for even mains और एडवांस, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस हाँ याद रखना कि बॉन्ड में आपस में भी परसेंटेज एस कैरेक्टर अलग-अलग हो सकता है, इससे कुछ चीजें एक्सप्लेन की जा सकती है। आखिरी topic of the day, last topic of the day, that is Drago rule. ये ड्रैगो है सर, ड्रैगन को नहीं काटा है, नाम ही ड्रैगो था जिनने उन्हें दिया था। ड्रैगो अंकल ने बोला कि कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं, few compounds are, few compounds does not undergo hybridization, does not have any hybridization and are called ड्रैगो कंपाउंड। इनको हम क्या कहते हैं? ड्रैगो कंपाउंड कहते हैं। इनका कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता। हाइब्रिडाइजेशन क्यों नहीं होता सर? क्योंकि इनमें जो बॉन्ड पैरामीटर है ना, स्पेशली बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल जो है इनमें, स्पेशली बॉन्ड एंगल, ये आपको कैसा देखने को मिलता है? तो आप पाएँगे इसमें जो बॉन्ड पैरामीटर है, स्पेशली बॉन्ड एंगल, ये हमें प्योर ऑर्बिटल जैसा देखने को मिलता है। ये किसका देखने को मिलता है? Pure orbital. Pure orbital के बीच में जैसा एंगल है वैसा ही एंगल हमें यहाँ पे भी देखने को मिलता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम नाइट्रोजन के ग्रुप का हाइड्राइड्स लें, N S three, P H three, A S H three और S B S three. फिर अगर हम ऑक्सीजन फैमिली में चल जाएं, H two O, H two S, H two S E, H two T. तो ड्रैगो अंकल ये बोलते हैं कि इस कंपाउंड का हाइब्रिडाइजेशन sp3 है और इसका भी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, लेकिन यहां से लेके जो जितने कंपाउंड है ना, ये नीचे वाले, इन सभी के लिए आप लिखेंगे इन सभी का कोनो हाइब्रिडाइजेशन नहीं, इन सभी का नो हाइब्रिडाइजेशन। पता है क्यों? क्योंकि इनमें जो बॉन्ड एंगल आता है ना वो 90 डिग्री का आता है। इनमें जो बॉन्ड एंगल आता है वो 90 डिग्री का आता है। कितने का आता है? 90 डिग्री का। अब 90 डिग्री का बॉन्ड एंगल आ रहा है तो मेरे को एक बात बता, अबे हाइब्रिड sp3 hybrid orbital के बीच तो एंगल होता है 109 डिग्री 4 मिनट का, मतलब 109 डिग्री 28 मिनट का, और पी ऑर्बिटल के बीच में, पी ऑर्बिटल के बीच में एंगल होता है 90 डिग्री का। P X, P Y, P Z आपस में 90 डिग्री पे इंक्लाइंड होते हैं। तो अगर 90 डिग्री का एंगल आ रहा है तो मैं ये क्यों ना मानूं कि ये पी ऑर्बिटल्स है, मैं ये क्यों ना मानूं कि ये पी ऑर्बिटल है? तो इसमें प्योर ऑर्बिटल्स होते हैं, इसमें कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता। ये था हमारा ड्रैगो रूल और इसी के साथ हमारा ये डिस्कशन आज का पूरी तरीके से खत्म होता है। अब हम करेंगे PYQs, PYQs, PYQs। आइए शुरू करते हैं, आइए शुरू करते हैं। चलिए सवालों पे PYQs करने के लिए आप रेडी है? जल्दी से बताइए, फिर हम स्टार्ट कर देंगे। चलिए अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, jee mains 2022 का सवाल है कि in the structure of SF4 the lone pair on sulphur is in, कहां पे है लोन पेयर बताइए। हाँ भाई, लोन पेयर कहां पे है बताइए। अभी लिथियम प्लस का करा देंगे बॉन्ड ऑर्डर, जेई एस्पायरेंट भाई टेंशन मत ले, बहुत इजी है यार, वो तो कुछ है ही नहीं।
क्या आंसर हो जाएगा इसका? आप बोलेंगे सर देखो अगर हम बात करें एस एफ फोर, ये वी एस ई पी पांच है, वी एस ई पी पांच में लोन पेयर कहां पे जाता है सर? आप बोलेंगे इक्वेटोरियल पोजीशन पे, एस एम सर ने बार बार बोला है। तो equatorial position and there are two lone pair bond pair repulsion. ठीक है सर, एक ही लोन पेयर है और, अ, लोन पेयर के साथ अगर आप देखेंगे ऐसे, और ऊपर बॉन्ड पेयर नीचे बॉन्ड पेयर, तो इनके इनके बीच में दो रिपल्शन होगा। बिल्कुल सही जवाब। अगले सवाल पे चलते हैं। The correct order of melting point of hydride in group 16। Group 16 का हाइड्राइड, मैंने बोला ना ये आता ही है सर, इसके बिना सवाल ही नहीं बनता। हाइड्राइड का और मेल्टिंग पॉइंट, हाइड्राइड का और मेल्टिंग पॉइंट, मैंने क्या बोला, ऑक्सीजन के केस में दोस्त ऑक्सीजन को जिता दे, चाहे मेल्टिंग हो चाहे बॉइलिंग हो, ऑक्सीजन को जिता दे। उसके बाद मॉलिक्यूलर मास पे खेल जा। गलत गलत, टी एस ई एस, ये सही ऑप्शन, सीधा सी नहीं सर ए। अबे इसको जिताने के बाद यहां पे मॉलिक्यूलर मास, जिसका मास ज्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट हो या मेल्टिंग पॉइंट हो ज्यादा, लेकिन चार एच बॉन्ड के कारण इसको जिता दे भाई पानी को। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे jee mains 2022 का सवाल ये कह रहा है कि the number of electron deficient molecule among following is, इसमें से कितने मॉलिक्यूल ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हैं, बताइए। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कितने मॉलिक्यूल हैं इसमें, जल्दी बताइए। जाना गुप्ता हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, जो कह रही हैं कि सर मैं पहले पाँच बजे से देख रही हूँ। अच्छी बात है। क्या हो जाएगा सर? तो अगर हम पी एस थ्री की बात करें, आप बोलोगे यो क्या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, यो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, यो नहीं है, यो नहीं है, बी सी एल थ्री भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और एल आई एच भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। लेकिन अगर मैं बी सी एल थ्री की बात करूं तो क्या बी सी एल थ्री में डेफिशिएंसी उस तरीके की है जैसे आपको दिखेगी, या बी सी एल थ्री में बैक बॉन्डिंग के कारण डेफिशिएंसी कम हो जाएगी? क्यों? क्योंकि sir boron is an element of two P और क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन पेयर होगा ये बिलोंग करता है थ्री पी को, तो टू पी और थ्री पी में हमें पाई बॉन्ड देखने को मिल सकता है और ये पाई बॉन्ड कॉम्परेटिवली अच्छी क्वालिटी का होगा। तो अभी आपका सवाल है, आपके रिसर्च का सवाल है, आपके रिसर्च का सवाल है सर, आपको ये खोजना है जाके घर पे। थोड़ी सी मेहनत तुम भी करो दोस्त, थोड़ी सी मेहनत तुम भी करो तो मजा आएगा। चलिए ये आपको खोजना है बी सी एल थ्री के बारे में। इसके बाद हम आगे चलते हैं। सवाल क्या है देखते हैं। P C L five is well known but N C L five is not because, बोलो भैया क्या कारण है एन सी एल फाइव में किस चीज की औकात नहीं है? अरे सर पीरियड टू का एलिमेंट, पीरियड टू का एलिमेंट होगा तो इसके पास औकात नहीं है किस चीज की, इसके पास औकात नहीं है सर एक्सपैंड करने की अपना octet. Nitrogen is less reactive, फर्जी बात है, doesn't have d orbital in its valence shell, answer. अगले सवाल पे चलते हैं। अब तुम देखो तुम्हें कितना टाइम लग रहा है ऐसे सवालों को करने में, ये देखो तुम, है ना। अब इसके बाद में एक सिंपल सा सवाल, एक तो आओ ये सवाल कर लो। In the following molecule hybridization of carbon A B C respectively, A B C carbon का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा? मैंने बताया था कार्बन अगर चार सिंगल बॉन्ड बनाए तो एस पी थ्री, एक डबल बॉन्ड बनाए तो एस पी टू, दो डबल बॉन्ड बना दे या एक ट्रिपल बॉन्ड बना दे तो एस पी। देखते हैं पहले वाले कार्बन का एस पी थ्री, दूसरे वाले कार्बन का एस पी टू, सी वाला मतलब ये कार्बन है एस पी टू, तो इसका आंसर क्या हो गया S P three, S P two, S P two. चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, फिर हम 2023 पे आ जाएंगे। ऐसे टाइप के सवाल खूब देखने को मिलते हैं, याद रखिएगा। Which of the following are isostructural pair. Isostructural pair का मतलब है जिनका स्ट्रक्चर या फिर शेप जो है वो क्या हो, सेम हो जाए सर, शेप सेम हो जाए, ये बात ध्यान रखिएगा, इनको हम आइसोस्ट्रक्चरल पेयर कहते हैं। सर आइसोस्ट्रक्चरल पेयर आपको पीरियोडिक मतलब अपने, अ, कहां कहां देखने को मिलेंगे, मैं आपको बहुत ही एक फाइन लाइन बताता हूं और बहुत प्यारी बात बताऊंगा जिसपे बहुत सारे बच्चे फोकस नहीं करते, ध्यान नहीं देते, सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहले अगर हम बात करें if bond pair and lone pair are same, तब तो आपको आइसोस्ट्रक्चरल मिल जाएगा सर, इस केस में आइसोस्ट्रक्चरल मिल जाएगा। लेकिन ये नहीं होने के बावजूद भी, ये नहीं होने के बावजूद भी आपको आइसोस्ट्रक्चरल पेयर देखने को मिल सकता है। कैसे देखिए, अगर दो आइसोस्ट्रक्चरल पेयर की मैं बात कर रहा हूं जो दोनों आरबीआई के तौर पे आपको दे रहा हूं, हैशटैग आरबीआई, आप देखेंगे अगर वीएसीपी तीन में लोन पेयर एक कैसा होता है सर, आप बोलेंगे बेंट शेप का। वीएसीपी चार में लोन पेयर दो कैसा होता है सर, बेंट शेप का, तो एक आरबीआई ये हो गया। दूसरा वीएसीपी दो में लोन पेयर जीरो कैसा होता है सर, लीनियर। वीएसीपी पांच में तीन लोन पेयर कैसा होता है सर, लीनियर। तो ये दूसरा हो गया जो वीएसीपी सेम ना होने के बावजूद भी आइसोस्ट्रक्चरल होते हैं सर। बाकी बात तो वो वाली बात तो सब जानता है, इसका जो ध्यान रखेगा वो एडवांस के भी सवाल अच्छे से कर पाएगा। ये देखते हैं S O four two minus C R O four two minus, आप बोलेंगे सेम है sir. N S three N O three minus ये सेम नहीं है सर, वीएसीपी अलग अलग है और बॉन्ड पेयर भी अलग अलग है। S I C L four and T I C L four और B C L four और B R C L three ये नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो गया सर, इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, आगे बढ़ सकते। सर कितने क्वेश्चन कर ले ये चैप्टर पक्का करने के लिए? इस चैप्टर के मैं आपको बोलूंगा 2019 से सारे PYQ लगा लो, ये चैप्टर एकदम पक्का हो जाएगा सर, इससे ज्यादा कुछ है ही नहीं। अगला सवाल, अगला सवाल है the correct shape of and I I I bond angle respectively in I three minus ion is, बताइए कितना आएगा। ये तो हमने सवाल कर लिया है ना। हाँ बताइए, ये तो हमने सवाल कर लिया सर, अभी बताइए इसका आंसर क्या होगा। आप बोलोगे sir I three minus linear होता है सर, पांच वीएसईपी के साथ तीन लोन पेयर और एंगल 180 डिग्री, आंसर। अगले सवाल पे, मतलब पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है। अगला सवाल, Which of the following species have an unequal bond length? Unequal bond length कहां देखने को मिलेगा सर? अनइक्वल बॉन्ड लेंथ का सवाल कभी भी देखने को मिले, सबसे पहला फोकस याद रखना आप करेंगे वीएसईपी, दो वीएसईपी पे फोकस करेंगे, एक तो पांच दूसरा सात। वीएसईपी पांच और सात में अनइक्वल बॉन्ड लेंथ देखने को मिलेगा। वीएसईपी सात से तुम्हें ज्यादा सवाल ही देखने को नहीं मिलेगा सर। तो वीएसईपी पांच पे चलते हैं। इस पे वीएसईपी पांच है? नहीं सर। पांच है? नहीं सर। इस पे वीएसईपी पांच है? नहीं सर, चार ही है। इस पे वीएसईपी पांच है? हाँ सर, आंसर सीधा सर। सर ऑक्टाहेड्रल में सारे बॉन्ड एक जैसे दिखते हैं, सारे बॉन्ड। वीएसईपी पांच और वीएसईपी सात, टीबीपी और पीबीपी में बॉन्ड्स अलग-अलग होते हैं सर, है ना, इनमें बॉन्ड्स अलग-अलग होते हैं। इसके बाद अगले सवाल पे चलते हैं, ये भी बढ़िया सवाल है। देखिए सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है कि if A B four molecule is polar molecule, a possible geometry of A B four is, इसका पॉसिबल ज्योमेट्री क्या होगा ए बी फोर का, बताइए। ए बी फोर मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कई सारे, इसका मतलब लोन पेयर हमें नहीं पता है, है ना, लोन पेयर हमें नहीं पता। अब देखो ए बी फोर का मतलब है बॉन्ड पेयर इसके पास चार है। सर स्क्वायर पिरामिडल स्ट्रक्चर अगर आपको बनाना है, स्क्वायर पिरामिडल स्ट्रक्चर जिसका एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं, इसका एग्जांपल है B R F five. B R F five कैसे बनेगा सर? आप बोलेंगे ब्रोमीन के पास एक दो तीन चार पांच छह सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पांच ब्रोमीन ने घेर लिया, मतलब फ्लोरीन ने, और एक लोन पेयर। तो आप बोलेंगे सर ये ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में जाना चाहिए इस तरीके से, फ्लोरीन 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 और एक फ्लोरीन नीचे की तरफ और ऊपर एक लोन पेयर। इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है sir. B R F five का स्ट्रक्चर कुछ छाते की तरह होता है, छातानुमा स्ट्रक्चर। छातानुमा स्ट्रक्चर कैसे सर? ये बीच में सेंट्रल एटम है जो ऊपर की तरफ है, याद रखना ये सेंट्रल एटम है जो ऊपर में है। ये फ्लोरीन है सर, ये फ्लोरीन इसके प्लेन में नहीं है, पता है क्यों? क्योंकि ऊपर लोन पेयर है। लोन पेयर ने ये जो सीधा प्लेन में होना चाहिए था इसको रिपल्शन करके नीचे कर दिया सर, झुका दिया है। यहाँ पे चार फ्लोरीन है, दो एक एक का गैप देख ले छाते में, दो इधर हो गए, तीन और इधर चार, है ना। तो ये चार फ्लोरीन एटम भी इस पे हैं, चारों फ्लोरीन एटम प्लेन के नीचे की तरफ है, प्लेन पे नहीं है। चारों फ्लोरीन एटम प्लेन के नीचे की तरफ है और नीचे एक और फ्लोरीन एटम है सर। तो बी आर एफ फाइव की अगर हम बात करें तो इसका स्ट्रक्चर अगर आप बनाएंगे तो आप बोलेंगे देखो यार ये स्क्वायर है और नीचे पिरामिड है, टिप है, तो ये स्क्वायर पिरामिडल है सर, ठीक है। तो स्क्वायर पिरामिडल में आपने देख लिया, अभी हमें पांच एटम की जरूरत पड़, हमें पांच टर्मिनल एटम की जरूरत पड़ती है।
ये छाता, ये छाता लाइट के लिए शील्डिंग इफेक्ट का काम करता है दोस्त, ठीक है। आप बोलोगे रेक्टेंगुलर प्लेनर, ये तो फर्जी नाम ही नहीं सुना सर, फेंक दो इसको। सर टेट्राहेड्रल अगर ज्योमेट्री होता और चारों मॉलिक्यूल सेम होते तो ये परफेक्ट मॉलिक्यूल हो जाता, नहीं पॉसिबल है। स्क्वायर प्लेनर, आप बोलोगे सर स्क्वायर प्लेनर के केस की अगर हम बात करें, is a polar molecule and possible geometry of this is square planar भी नहीं हो सकता यार। अगर स्क्वायर प्लेनर होगा तो भी ये नॉन पोलर हो जाएगा, बी चारों इधर, ये लोन पेयर, ये लोन पेयर, है ना। तो इसका मतलब रेक्टेंगुलर प्लेनर। अगर आप सवाल का आंसर देखोगे तो मैं तो बोल दूंगा भाई रेक्टेंगुलर प्लेनर की तरफ चले जाओ, लेकिन इसका कोई आंसर नहीं है। मेरे को लगता है कुछ गड़बड़ है इसमें, there is some गड़बड़, हाँ there is some गड़बड़। वैसे सवाल पे देखे टेट्राहेड्रल कैसे होगा बे, एक बात बता, टेट्राहेड्रल मतलब ए बी फोर का एग्जांपल ले ले, सी एच फोर ले ले, सी एच फोर कैसे पोलर हो जाएगा? परफेक्ट मॉलिक्यूल है सर, हो ही नहीं सकता। चार बॉन्ड बना रहा है ना दोस्त, है, तो इसमें कुछ गड़बड़ सा लग रहा है मेरे को। खैर आगे चलते हैं। अगर आप मेरे से पूछते कौन सा ज्योमेट्री होता तो इसमें ए बी फोर में जो पोलर हो सकता है वो एस एफ फोर हो सकता है, जो कि सीसॉ शेप का होता है। कैसा होता है? सीसॉ शेप का ये पोलर होता है क्योंकि इस पे एक ही लोन पेयर है। खैर आगे चलते हैं इसके बाद अगले सवाल पे। <coughs> चलिए ये रहा आपके पास सवाल, the molecular geometry of S F six is octahedral, what is the geometry of S F four including lone pair of electron if any. Lone pair of electron को इंक्लूड करके इसकी ज्योमेट्री क्या होगी बताइए। लोन पेयर को इंक्लूड करना है, सवाल में साफ साफ लिखा है। सर बस कीजिए, बस सवाल ही कर रहा हूं, अब सवाल करके एंड कर दूंगा यार, सवाल तो कर ले थोड़े। अभी तक हमने लगभग लगभग सौ एक सौ बीस सवाल किए होंगे सब मिला के, खुद करा के और ये सब दस पंद्रह और कर ले फिर छोड़ देता हूं। क्या आंसर हो जाएगा? आप बोलोगे सर ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, क्योंकि इसकी वीएससीपी कितनी आ जाएगी? पांच। आंसर कितना टाइम लग रहा है तू देख, पंद्रह पंद्रह सेकंड में तो आप आंसर कर रहे हो सर। इससे पहले मैं सवाल पूछूं, एलआई का एक सवाल, एक बच्चा बहुत देर से परेशान था, उसकी बात कर लेते हैं। पूछ रहा है कि according to molecular orbital theory which of the following statement is true. L I two plus की बात कर रहा है, है ना, एल आई टू प्लस की अपन बात कर लेते हैं। अगर अपन लिथियम की बात करें सर, लिथियम की, तो लिथियम के पास एल आई टू के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? आप बोलोगे एक के पास तीन होते हैं, दो के पास छह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। सर आठ इलेक्ट्रॉन की स्पीसीज तक की मैंने बात की, आठ के नीचे की बात नहीं की। पता है क्यों? क्योंकि आठ के नीचे के लिए आप ऐसे लिख लो ना भाई, इसमें तो कुछ होता ही नहीं है। चार भर लो, एक बोलो सिग्मा वन एस, दूसरा sigma anti bonding one S, फिर सिग्मा टू एस, फिर sigma anti bonding two S. इसमें कुछ है ही नहीं रॉकेट साइंस।
सर छह इलेक्ट्रॉन भरना है, आओ भरते हैं, एक दो तीन चार पांच छह। अब क्या है सर? सर एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना है, ऐड कर दे, एल आई माइनस बन जाएगा। देख ले यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया, ये बन गया एल आई टू माइनस। एक इलेक्ट्रॉन सब्ट्रैक्ट कर दिया, बन जाएगा एल आई टू प्लस। इसी तरीके से एक दो तीन चार पाँच, है ना, ये बन गया एल आई टू प्लस। अब इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर निकाल ले, बॉन्ड ऑर्डर निकाल के देख ले क्या आता है। वैसे है ना, बॉन्ड ऑर्डर निकाल के देख ले कि क्या बातें आती हैं। वैसे एल आई वगैरह जो मॉलिक्यूल होता है बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं होता, अगर स्टेबल होता तो हमें देखने को मिलता। चल अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट इसको कीजिए। सवाल कह रहा है choose the correct order of bond strength of overlapping among following orbital. और ये एस मतलब ये सिग्मा ओवरलैप की हम बात कर रहे हैं, सिग्मा ओवरलैप की बात कर रहे हैं, बताइए कौन सा सही है। हाँ भाई बताओ। तो आप बोलोगे sir choose the correct order of bond strength by overlapping, ठीक है सर। यहां पे हमने देखा N, N one N two की value, N one N two की वैल्यू, एन वन एन टू की वैल्यू उसके लिए कम थी। उसके बाद यहां पे एक गड़बड़ है सर, अगर हम एस एस और एस पी में बात करें, आप बोलोगे एस पी का ऑर्डर ज्यादा होना चाहिए, तो ये गलत स्टेटमेंट है। Two S two P, two S two S, two P two P पीछे आ गया, ये भी गलत है sir. Two S two S, two S two P, two P two P, ये भी गलत है सर। इसकी अगर अपन बात करें तो वन एस वन एस ठीक है, one S two P and one S two S, तो आप बोलोगे ये सही ऑप्शन है क्योंकि एस पी और एस एस में एस पी का ज़्यादा होना चाहिए और पी पी का सबसे ज़्यादा, तो इसका सही ऑप्शन है डी। पंद्रह सेकंड का सवाल था, लेकिन ध्यान से सर, ये सब जो सवाल है ये खुद लेके आया हूँ अपने से खोज खोज के, तो इन सवालों को ध्यान से करना। अगला सवाल ये बेहतरीन सवाल है sir. If X axis is internuclear axis, pi bond is formed by the overlap between, इनमें से किसका ओवरलैप करेंगे तो पाई बॉन्ड बनेगा। बहुत प्यारा सवाल है। हमारे पास इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कौन सा है? एक्स, मतलब बॉन्ड हम एक्स एक्सिस के अबाउट बना रहे हैं, है ना, बॉन्ड हम एक्स एक्सिस के अबाउट बना रहे हैं। तो पीएक्स, अब तुम सोचो ना भाई पीएक्स कभी लेके आएंगे तो पाई बॉन्ड बनाएगा एक्स एक्सिस के अबाउट? कभी नहीं बना सकता, पीएक्स ऑप्शन ही नहीं हो सकता सर, फर्जी बात है, आंसर सोचना ही नहीं है। अब तुम बोलोगे सर दिखाना एक बारी, मैं बोलूंगा लो भाई तुम भी क्या याद रखोगे। ओवरलैपिंग ओवरलैपिंग तो ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जो तुम जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। ये है डी ऑर्बिटल, पड़ा हुआ है अभी, ये पड़ा रहेगा ये बहुत दिनों तक। ये है डी ऑर्बिटल, ये डी एक्स वाई हो गया ऐसे, और ये हो गया आपका पी वाई। लाएंगे सामने एक्स एक्सिस के अबाउट, कितने लोग टकरा रहे हैं दोस्त बोलो, अबे कितने लोग टकरा रहे हैं सर? दो लोग टकरा रहे हैं आपके सामने, आपने देख लिया। दो लोग टकराने का मतलब जल्दी जल्दी बोलो क्या आंसर होगा, सीधी सी बात है। आगे चलते हैं सर।
अरे हमारी बतिया समझ में आ रही है? एक सवाल जो एडवांस में आ सकता है कभी, देखिए ध्यान से। सवाल है कि फलाना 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 मॉलिक्यूल है, which of the following shape does not describe any of the above species. इनमें से कौन सा शेप ऐसा है जो किसी स्पीसीज को डिस्क्राइब नहीं करता? चलिए देखते हैं। सबसे पहला T E F five negative. T E F five negative में टेलूरियम जो है वो ऑक्सीजन फैमिली का मेंबर है, तो टोटल छह इलेक्ट्रॉन नेगेटिव के कारण सात, एक दो तीन चार पांच छह सात। सर एक फ्लोरीन, दो फ्लोरीन, तीन फ्लोरीन, चार फ्लोरीन, पांच फ्लोरीन और एक लोन पेयर। तो आप बोलेंगे सर इसके पास बॉन्ड पेयर कितना? पांच, इसके पास लोन पेयर कितना? एक। इसका मतलब ये छाता वाला स्ट्रक्चर है, स्क्वायर पिरामिडल है सर, स्क्वायर पिरामिडल नहीं, ये है हमारे पास। फिर आगे चलते हैं sir XeF two, XeF two बनाना भी मत, लीनियर होता है सर, लीनियर है हमारे पास। I three plus, I three plus हमने बनाया था, बेंट शेप का होता है, इसमें बेंट शेप ऑप्शन नहीं दिया है, चलो कोई बात नहीं। XeF4 बनाना मत सर, स्क्वायर प्लेनर कैसा होता है? स्क्वायर प्लेनर, ये भी है हमारे पास ऑप्शन में। PCl3, PCl3 आपका फॉस्फोरस पे एक लोन पेयर ऊपर, नीचे क्लोरीन, क्लोरीन और क्लोरीन, ये कैसा है सर? आप बोलेंगे ये ट्राइगोनल पिरामिडल है, है ना। तो ये हमारा आंसर हो गया। ये शेप किसी में नहीं है, हमारे पास ट्राइगोनल पिरामिडल था, प्लेनर नहीं था सर, तो ये हमारा आंसर हो गया। क्लियर है क्या? XeF6 का स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा भैया बता दो फटाफट, XeF6 का बता दो कैसा होगा स्ट्रक्चर, मेरे को XeF6 का स्ट्रक्चर दे दो, बहुत इंपॉर्टेंट। ये मैंने आपको स्टार मार्क करके इसका स्ट्रक्चर लिखवाया था। हम्म। <coughs> देखो अभी कितने क्वेश्चन पढ़ रहे हैं अब तो। अच्छा अभी भी तीस चालीस सवाल बचे हुए हैं यार, सवाल तो बहुत लाया था। चल अब 2023 के सवालों पे आ जाते हैं सीधा, है ना। 2023 के सवाल करते हैं फिर खत्म करेंगे। कुछ सवाल मैं खोज के लाया था बढ़िया बढ़िया, बट कोई नहीं, 2023 के सवाल करते हैं फिर खत्म करेंगे, वैसे भी अब बहुत टाइम हो गया है। डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल, बिल्कुल सही, जितने लोग डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल बोल रहे हैं बिल्कुल सही सर, इसका शेप है डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल या फिर इसको केप्ड ऑक्टाहेड्रल भी बोलते हैं। डायरेक्ट सवाल बहुत बार पूछा जाएगा, डायरेक्ट सवाल बहुत बार पूछा जाएगा। चलिए इसके बाद हम आगे आते हैं, सीधा चलते हैं कहाँ पे सर, जेई 2023 के सवालों पे। एक बॉन्ड एंगल का सवाल कर लो जाते जाते। चलो सवाल कह रहा है the correct order of bond angle is, इनमें से correct order of bond angle आपको बताना है। आपके पास है पी एक्स थ्री सभी के बार है ना, पी एक्स थ्री है, एक्स बदल बदल के है, फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन। बताइए इसमें क्या ऑर्डर होगा सर? होमवर्क कर लेंगे, फिर होमवर्क में तुम बोलोगे इसका आंसर दे दो सर।
है? <laughs> इसका आंसर क्या होगा? तो आप बोलोगे सर देखो जैसे जैसे टर्मिनल एटम है ना, टर्मिनल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे जैसे बढ़ते जाएगी बॉन्ड एंगल क्या होता जाएगा, कम। पता है क्यों? क्योंकि इसके पास लोन पेयर है, कितना, एक, और सभी का हाइब्रिडाइजेशन सेम है। तो टर्मिनल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जहाँ ज्यादा हुई बॉन्ड एंगल कम हुआ। सबसे ज्यादा फ्लोरीन में, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन, तो इसका बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा हो जाएगा। पता है क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है। इसका सही आंसर हो गया B. Electronegativity of terminal atom is inversely proportional to bond angle, है ना, तो इसका आंसर बी हो जाएगा सर। चलिए अबे दो तीन सवाल तो कर लो यार 2023 के। वैसे 23 के सवाल कोई बहुत खास है नहीं, बट कर ले। ओहो कितने अच्छे अच्छे सवाल छोड़ना पड़ रहे हैं मुझे, दुख हो रहा है। चलो सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये, the number of species from the following which have square pyramidal structure. Species कहाँ है? <laughs> मैं दे देता हूं, है ना। स्पीसीज कहाँ है? B R F five, X G F four, T E, अबे ये क्या हो गया, T E F five minus, X G F six, P C L six minus. चलो बताओ, इसमें से कर लो यार, इसमें से कर लो। बोर्ड भी थक गया सर। हाँ बस अब खत्म कर देते हैं। चलो अब बोर्ड ने भी जवाब दे दिया। <laughs> बस अब खत्म करते हैं। एक कह रहा मास्टर साहब अब तो रहने दो, अब बस खत्म करते हैं। क्वेश्चन कर रहे हैं यार। <coughs> तो आप बोलेंगे सर इसमें इसका स्ट्रक्चर कैसा है? इसका स्ट्रक्चर तो स्क्वायर पिरामिडल है, छतरी वाला स्ट्रक्चर। छतरी वाला स्ट्रक्चर कब देखने को मिलता है? आप बोलेंगे सर जब बॉन्ड पेयर टोटल 5 हो जाए और लोन पेयर 1 हो जाए। इसमें नहीं है सर, इसमें भी आपको बॉन्ड पेयर 5 देखने को मिलेगा और लोन पेयर 1 देखने को मिलेगा। सर इसमें कैसे नहीं है? अबे 4 फ्लोरीन 5 बॉन्ड कैसे बना देंगे? 6 फ्लोरीन 5 बॉन्ड कैसे बना सकते हैं? 6 क्लोरीन 5 बॉन्ड कैसे बना सकते हैं? लॉजिक तो लगाएँगे ना सर, बिना लॉजिक के कैसे करेंगे? तो आप बोलोगे इसका टोटल आंसर हो गया 2। कितना हो गया? 2। एक सवाल और करूँगा फिर छोड़ दूँगा, जा लास्ट सवाल फिर छोड़ दूँगा। चल तू भी क्या याद रखेगा।
चलो इसकी बात करते हैं। सवाल क्या है? सवाल है the sum of lone pair present on central atom of inter halogen I F five and I F seven. Central atom पे कितने कितने लोन पेयर हैं बता दो, आंसर करो, खत्म करते हैं आज की क्लास। बस पीडीएफ तो मिल ही जाएगी भाई, पीडीएफ में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये इंटीजर टाइप सवाल है। स्टार्ट करते हैं। एक आखिरी पोल, फिर हम लीडर बोर्ड देखेंगे। एक आखिरी पोल, फिर हम लीडर बोर्ड देखेंगे, है ना। हाँ, बाकी क्वेश्चन होमवर्क डाल देते हैं। एक आखिरी पोल, तो इसमें कितना हो जाएगा सर? आप बोलेंगे सर I F five के पास सेंट्रल एटम लिखा है ना, हाँ, एक लोन पेयर है और इसके पास जीरो। एक प्लस जीरो कितना होता है सर? एक प्लस जीरो एक ही होता है सर। एक प्लस जीरो कितना होता है? एक होता है सर। सिंपल सी बात है। <laughs> सो रिजल्ट 85% लोगों ने आखिरी सवाल भी सही दिया है, बहुत बढ़िया। एक बार अपन लीडर बोर्ड देख लेते हैं कौन कौन हमारे साथ जुड़ा था। जुनैद हसरत, अं-, अंतरा। अच्छा यार एक चीज इसमें और होता है, पता है क्या? आ, कई बारी अगर 12 बजे के बाद होता है ना, दिन चेंज होता है तो लीडर बोर्ड चला जाता है। तो ये लीडर बोर्ड आज के दिन का होगा, कल के दिन का नहीं। तो ठीक है भाई, जितने लोग हैं उन सभी को बहुत सारी बधाइयाँ लीडर बोर्ड पे आने के लिए। लीडर बोर्ड से ज़्यादा ज़रूरी jee mains के लिस्ट में आना है, है ना। अच्छे से भैया एग्जाम देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मैं बहुत सारे सवाल होमवर्क दे दूंगा, बहुत सारे सवाल होमवर्क दूंगा, उनको प्लीज़ कर लेना। jee mains के 2023 के सवाल अगर आप देखेंगे आपको हंसी आएगी सवाल देख करके, ये भी मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ। You will just laugh to see the question कि कितने ईजी ईजी सवाल आए हैं। जाते जाते एक छोटा सा फोटो लेके आया हूँ, बड़ी मज़ेदार। <laughs> शेर अभी सो रहा है, बहुत सारे शेर आप में से है जो अभी सो रहा है। फिर क्या होगा सर? फिर जो है शेर उठेगा, शेर उठेगा, उठने के बाद यूट्यूब पे जाएगा और सर्च करेगा। क्या सर्च करेगा? How to crack JEE in one day, <laughs> है ना। शेर उठेगा, फिर सर्च करेगा how to crack JEE in one day, और <laughs> वो वीडियो देखेगा, उसमें लिखा रहेगा you don't need one day, you need only 30 second, तो देख के सो जाएगा फिर शेर। <laughs> तो चलिए इसी के साथ आज की क्लास एंड करने के पहले जो लोग इनको जानते हैं उनके लिए पपलू भैया का नमस्कार। सभी को पपलू भैया का नमस्कार। जो नहीं जानते उनको बता दूं, अब हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा। आज की क्लास में हमने सबसे पहले केमिकल बॉन्ड से शुरुआत किया, क्या होता है बॉन्ड। इसके बाद हमने आयनिक बॉन्ड को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा और उसके बारे में मैं आपको ईमानदारी से एक बात ये कह सकता हूं कि आपने फजान रूल को कभी, आपने फजान रूल को कभी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की मदद से नहीं समझा होगा, गॉस लॉ के मदद से नहीं समझा होगा। हमने गॉस लॉ की मदद से, फिजिक्स के कॉन्सेप्ट की मदद से फजान रूल समझा। इसके बाद अगर हम आगे बात करें आयनिक बॉन्ड के बाद, फिर हम ओवरलैपिंग पे चले। ओवरलैपिंग पे हमने, अ, बलून्स की मदद से ओवरलैपिंग के बारे में समझा और फिर यहीं पे हम हाइब्रिडाइजेशन पे आ गए। हाइब्रिडाइजेशन कंप्लीट करने के बाद, हाइब्रिडाइजेशन को अच्छी तरीके से पढ़ने के बाद फिर हमने यहाँ पे V S C P R theory पढ़ी और V S C P R theory पढ़ के हमने बहुत सारे सवाल किए। इससे रिलेटेड सवाल स्ट्रक्चर से आते हैं, हाइब्रिडाइजेशन से आते हैं, आइसोस्ट्रक्चरल स्पीशीज से आते हैं, कितने लोन पेयर हैं उससे, कितना एंगल है, इन सब चीज़ों से रिलेटेड इससे खूब सारे सवाल आते हैं। उसके बाद हम बॉन्ड पैरामीटर पढ़ने लगे और बॉन्ड पैरामीटर को पढ़ने के बाद बीच में हमने थोड़ा सा, अ, बीबी यानी बैक बॉन्डिंग के बारे में पढ़ा। ब्रिज बॉन्डिंग के बारे में अभी नहीं पढ़ा क्योंकि उसको पी ब्लॉक में पढ़ लेंगे, वहां पे हमें स्ट्रक्चर वगैरह भी वहीं पढ़ते हैं, सवाल भी PYQs हमें उसी में मोस्टली मिलते हैं। इसके बाद अगर हम आगे बात करें सर, अ, बैक बॉन्डिंग के बाद, इसके बाद अगर हम बैक बॉन्डिंग के बाद बात करें, बैक बॉन्डिंग के बाद फिर हम चले गए डाइपोल मोमेंट पे। डाइपोल मोमेंट के बाद फिर हमने वीक फोर्सेस के बारे में पढ़ा। मैं इन शॉर्ट आपको ये सब चैप्टर बता देता हूं क्या-क्या इंपॉर्टेंट है इसमें। इसके बाद हमने वीक फोर्सेस के बारे में पढ़ा और वीक फोर्सेस के बाद फिर एच बॉन्डिंग पढ़ा। एच बॉन्डिंग के बाद हम आ गए लास्ट टॉपिक पे, छोटे मोटे कुछ टॉपिक पे, और फिर हमने साथ ही साथ खूब सारे PYQs किए। कुछ PYQs मैं इसमें होमवर्क दे दूंगा, उन PYQs को आप कर लेना, है ना। इसी के साथ अब हम मिलेंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खूब मन लगा के पढ़ाई करते रहें। और अगर आपको सेशन बढ़िया लगा, आपने एंजॉय किया सेशन को, तो हैशटैग सी बी लिख के दिल बना देना। मतलब अब chemical bonding का सवाल तो कर ही लेंगे, एमओटी वगैरह चमक गया और एमओटी में आपको कॉन्फिडेंस आ गया तो हैशटैग एमओटी लिख के भी दिल बना देना कमेंट बॉक्स में। आफ्टर द लेक्चर एंड्स, मिलते हैं हम अगले लेक्चर में। आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। जेई का पेपर अच्छे से देना, अच्छे से तैयारी करना। Please strengthen yourself, time बहुत कम है, मौसम भी खराब हो रहा है, मेरे जैसे बीमार ना पड़े। It will hamper your preparation at the last minute. जो बारहवीं के स्टूडेंट है उससे मैं बस दो बातें कहना चाहूँगा कि jee main का पहला अटेम्प्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है कि सेकंड अटेम्प्ट तक आपके पास बोर्ड का प्रेशर रहेगा लगातार एक महीने। घर वाले हमेशा यह ताना देंगे कि ऐसा ना हो जेई जेई करते रहो और बोर्ड में फेल हो जाओ। और ये ताने इतने ज़्यादा प्रबल होते हैं, ये इतने ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं ना बोर्ड और समाज के, कि आप कहीं से कुछ नहीं कर पाओगे, आप खुद डिमोटिवेट हो जाओगे अगर आप जेई की तैयारी करने बैठे। तो I request all the student who are appearing for the twelfth board कि ये अटेम्प्ट आप अपना लास्ट अटेम्प्ट मान के इसको देना और बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करके देना, क्योंकि अगर पहला अटेम्प्ट अच्छा चला गया ना यार, फिर आराम से एडवांस की तैयारी करेंगे अपन, पहली बात। दूसरी बात, बोर्ड की भी अच्छे से तैयारी एक महीने रगड़ के तैयारी करेंगे। जो ड्रॉपर के बच्चे उनमें बहुत सारे ऐसे होंगे जो लेट बिगिनर्स होंगे। लेट बिगिनर्स के लिए मैं कह सकता हूँ कि ठीक है, आपको एक और मौका मिलेगा, इस पर आप अपना बेस्ट देने की फिर भी कोशिश करें, क्योंकि आपने पिछले साल भी चीज़ें पढ़ रखी हैं, ऐसा तो नहीं एकदम ही ब्लैंक हो, है ना। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। हम मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, खूब मन लगा के पढ़ाई करते रहें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।